हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब लोग? गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। कैसी चल रही है पढ़ाई लिखाई? हाँ, कैसी चल रही है पढ़ाई लिखाई? बढ़िया। ये गुड इवनिंग सबको। अब आप एग्ज़ाम पास में आने, अब तो महीने भी बीत गए यार, अब तो दिन आ गए एग्ज़ाम, अब दिन बचे हैं, कुछ दिन बचे हैं, उन दिनों का इंतज़ार चल रहा है। फिर 7 मई 2023 को हम सब लोग एग्ज़ाम देंगे, एग्ज़ाम फोड़ फाड़ के बाहर आएंगे। हाँ हाँ सर, ठीक है, तैयारी करते रहिए, एग्ज़ाम जितना पास आता है उतनी ज़्यादा अपनी स्पीड बढ़ाइए और ज़्यादा अच्छा रहेगा अपने लिए भी। यस, बहुत बढ़िया, अच्छे मार्क्स आ रहे हैं, अच्छी बात है, अच्छे मार्क्स आ रहे हैं तो अच्छी बात है भाई। डर लगना ठीक है, नेचुरल है यार, डर तुम्हें ही नहीं सबको ही लग रहा है, जितने लोग आते हैं, ठीक है ना। अभी तो पता चला है नया डेटा अपने पास आ चुका है, 21 लाख लोग, रिकॉर्ड ब्रेक चल रहा है। देखो देखने में कितना बड़ा लग रहा है ना कि 21 लाख लोग मिलके एग्जाम देंगे, लेकिन तुम ये सोचो, इससे एक चीज़ पता चल रही है कि 21 लोगों में से एक लोग का तो सिलेक्शन होना है, 21 में से एक का तो सिलेक्शन होना ही होना है, ठीक है, 21 में से एक का सिलेक्शन तो होना ही होना है। तुम अब डिसाइड करो तुम 21 लोगों में से एक बन सकते हो क्या? एक वो लोग हो जो क्या कर सकते हैं, एक वो बन सकते हो जिसका सिलेक्शन हो रहा हो, ठीक है। बस पढ़ाई करो, रिवीजन करते रहो, क्वेश्चंस करते रहो। अगर उम्मीद को फॉलो कर रहे हो, स्ट्रिक्टली उम्मीद को फॉलो कर रहे हो तो उम्मीद को स्ट्रिक्टली फॉलो कर लो भाई, क्योंकि उम्मीद अपने पास जितनी ज़्यादा अच्छे ढंग से कर सकते हो उम्मीद को, उतनी ज़्यादा उतनी ज़्यादा मार्क्स अपने आप ही बढ़ते जाएंगे। थोड़ा शुरुआत में टाइम लगता है, बट हाँ धीरे धीरे प्रैक्टिस करेंगे तो आ जाएगा। रिवीजन में टाइम लग जाएगा, ठीक है, रिवीजन में टाइम लग जाता है, तो रिवीजन का टाइम जो है, रिवीजन का टाइम थोड़ा सा जल्दी जल्दी थोड़ा फास्ट करने की कोशिश करो। अब जैसे मान लो ELECTROCHEMISTRY में क्लास की तरह पढ़ाऊंगा तो 12-15 घंटे में पढ़ाऊंगा ना यार, लेकिन हाँ यहाँ पे भी तो हम लोग फास्ट में ही चल रहे होते हैं। फास्ट मतलब उम्मीद में क्या होता है कि चीज़ें थोड़ा सा जल्दी जल्दी, यहाँ पे 5 एग्जाम्पल होते हैं, वहाँ पे 3 एग्जाम्पल, 2 एग्जाम्पल करा के हम आगे चलते हैं, क्योंकि अब एग्जाम पास में है तो जल्दी जल्दी खत्म किया जाए। अभी ट्वेल्थ में ही बैकलॉग हो गया, ट्वेल्थ तो अभी स्टार्ट हुआ होगा, ठीक है। यस यस, कोई दिक्कत नहीं। ऑर्गेनिक में या जिसमें भी दिक्कत आ रही है पढ़ाई करने की कोशिश करो, ठीक है। जितना कर सकते हो ना, जितना जितना कर सकते हो बेस्ट पॉसिबल वे में तैयारी कीजिए, और एग्जाम को पास रख के ये सोच के कि हाँ यार 21 लाख, हाँ तुम्हें भी पता ही नहीं है क्या, न्यूज़ आ गई है शायद अब तो, ठीक है, अब तो न्यूज़ आ गई है, हाँ दाढ़ी भी बढ़ गई है यार, ठीक है। टेस्ट में मार्क्स इंक्रीज करने का भाई बहुत ज़्यादा कोई ऐसा शॉर्टकट नहीं है, लेकिन हाँ ये पता है टेस्ट में मार्क्स कैसे इंक्रीज होंगे। तो अगर आप क्वेश्चन प्रैक्टिस करते हो, चीज़ों को रिलेट करते हो, देखते हो, तो चीज़ें अपने आप ही ठीक होती हैं, धीरे धीरे टाइम के साथ ठीक होनी शुरू हो जाती हैं। भाई मेरा वॉल्यूम इतना ही है, तुम अपना वॉल्यूम यार उधर माइक में, सॉरी मतलब उसका बढ़ा सकते हो, ओके।
हाँ ओके चलो। तो आज हम लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर पढ़ने वाले हैं और सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर इसलिए है बिकॉज ये चैप्टर के अंदर थर्मोडायनेमिक्स भी आता है, electrochemistry के अंदर थर्मोडायनेमिक्स भी आएगा, केमिकल इक्विलिब्रियम भी आएगा, आयनिक इक्विलिब्रियम भी आएगा। बहुत ही ज्यादा मतलब इंटरेस्टिंग सा चैप्टर है, बहुत ही इंटरेस्टिंग सा चैप्टर है, ठीक है। आज करेंगे, ऑब्वियस है ये चैप्टर कंप्लीट करेंगे और आज के करने से यार देख भाई सीधी सी बात है, उम्मीद जितना कराया जाता है उससे भी सिलेक्शन होगा। अगर तुम्हें लग ना रहा हो तो पिछले साल का सिलेक्शन वो देखो, उसमें पता चल जाएगा। उम्मीद से क्या होता है कि लास्ट में आके ना पुश मिल जाता है और कुछ नहीं। आपको आता तो है ही अभी जस्ट जस्ट। हाँ भाई अभी कोई मुझे कोटा विद्यापीठ में मिला था, बहुत बढ़िया। हाँ मैं भी विद्यापीठ से तो आ ही रहा हूँ दौड़ दौड़ के। यस चलो, हाँ क्वेश्चन प्रैक्टिस इंपॉर्टेंट है और जितना ज़्यादा हो सकता है उतनी ज़्यादा एनसीईआरटी एक्सरसाइज करने की ज़रूरत है नहीं। बस भाई इतना ही करो, इतना ही बस प्रैक्टिस करते रहो, इतना ही ज़्यादा टाइम के साथ। टाइम को दो पार्ट में तोड़ दो। मैं सिंपल सा अभी एक जितने लोगों का एग्जाम और जिन लोगों को रिवीजन करना है, देखो अभी दो टाइप के लोग होंगे हमारी लाइफ में ना। मैं एक सिंपल सा तरीका बताता हूँ बिकॉज एग्जाम पास में, तो अभी आपका टाइम ड्यूरेशन बस दो पार्ट में टूट जाए। एक होता है आपको जिस चैप्टर में कॉन्फिडेंस नहीं है, जैसे मुझे लगता है कि सर मुझे ना अल्डिहाइड कीटोन में कॉन्फिडेंस नहीं है, मुझे रिवीजन करना पड़ेगा, उसका क्लास नोट्स देखना पड़ेगा, उसका रिवीजन करो, उसका रिवीजन क्लास नोट्स हो गया, PYQs हो गया, ये करो। दूसरा, दिन का एक पार्ट इसको तोड़ दो। दिन का एक पार्ट क्या हो गया क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए। भाई क्वेश्चन प्रैक्टिस, क्वेश्चन प्रैक्टिस या तो तुम डायरेक्ट क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर लो या फिर टेस्ट देख लो अपने पास जितने भी AITS हो रहे हैं। तो दिन को दो पार्ट में तोड़ दो, एक प्रैक्टिस कम से कम, और क्वेश्चन प्रैक्टिस का भी टाइम अगर हो सकता है तो इस वाले टाइम को फिक्स करने की कोशिश करो, क्योंकि ये टाइम सबसे ज्यादा एफिशिएंट रहने का टाइम है। ये टू टू फाइव थर्टी वाला टाइम जो होता है, टू टू फाइव थर्टी वाला टाइम भैया, अगर इस टाइम पे अगर आपको नींद भी आ रही है ना तो बहुत अपने आप से मतलब गुनाह कर रहे हो, पाप कर रहे हो आप, ठीक है ना। तो ये ट्राई कम से कम ट्राई करो कि यार क्वेश्चन प्रैक्टिस कम से कम तीन घंटे साढ़े तीन घंटे तो करना ही करना है। उसके बाद जिस चैप्टर को लगता है कि वीक चैप्टर, जो भी आपके वीक चैप्टर्स हों, जो भी आपके वीक चैप्टर्स होंगे ना, उनको आप फटाफट क्या करना शुरू करो, वीक चैप्टर्स को क्या करना शुरू करो कि सर उसका रिवीजन, उसका प्रैक्टिस, उसकी चीजें करना शुरू करो। तो ये चीजें ट्राई करो, ओके। ये भाई ड्यूरेशन किसी का कुछ भी हो सकता है। कोई बोल रहा है सर ड्यूरेशन बताओ, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ आपका हो सकता है कोई बायोमोलिक्यूल्स रिवाइज ना करे उसको ऐसे ही याद रहे, किसी को हो सकता है पॉलीमर्स ऐसे ही याद रहता हो, किसी को हो सकता है सरफेस केमिस्ट्री याद ना रहता हो। तो हर एक बंदे का अपना अपना वीकर पोर्शन होगा। लेकिन, लेकिन भाई ये जो चीजें हैं ना, ये रिवीजन, इसका क्लास नोट्स आप कर सकते हो, इसमें क्लास नोट्स आपने जो पहले किए होंगे या फिर PYQs कर सकते हो। अगर आपने ये नहीं किए हैं तो आप डायरेक्ट उम्मीद वाला फॉलो करना शुरू करो, उम्मीद सीरीज फॉलो कर लो, लेकिन हाँ कोशिश तो करो, ठीक है। AITS दो भाई, नहीं दोगे तो हमेशा पीछे ही रहोगे, ठीक है। मॉक टेस्ट दे रहे हो तो ऑब्वियस है वो भी सेम चीज़ है, मॉक टेस्ट भी वही सेम चीज़ है, आराम से कर सकते हो, ठीक है।
हाँ भाई, आप बोल रहे हैं कि आज से करेंगे तो क्रैक हो जाएगा, तो पहले कहाँ थे यार, पहले भी करना था ना, यही मैसेज पहले भी कर सकते थे ना। ओके हाँ, electrochemistry अच्छा चैप्टर है, बहुत डर लगने की जरूरत नहीं है, आज से करेंगे करेंगे यार, आज ही खत्म करेंगे इस चैप्टर को, आज शुरू करेंगे और आज ही खत्म करेंगे, ठीक है। हाँ कोई दिक्कत नहीं, आज बस शुरुआत का एक घंटा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, शुरुआत का एक घंटा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्योंकि उसमें इस चैप्टर का मेजर चीज़ें फिनिश हो जाएंगे, ठीक है। तो सब लोगों को मेरी तरफ से electrochemistry से कम से कम दो क्वेश्चन, मिनिमम टू क्वेश्चंस होने, मिनिमम मिनिमम टू क्वेश्चंस होंगे, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद अगर मैं बात करूं तो उसके बाद आज हम लोग electrochemistry चैप्टर को मेजर चार पार्ट में तोड़ देते हैं। तो मेजर चार पार्ट जो हमारे पास होगा, सबसे बड़ा पार्ट और सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट कौन सा है? Electrochemical cell. Electrochemical cell, electrochemical cell, ये Electrochemical cell को हम लोग पहले पढ़ेंगे, मैं सबसे पहले इसको पढ़ाऊंगा। उसके बाद ये फिजिक्स वाला पार्ट है, बस यहाँ यूनिट डायमेंशन का बहुत गेम होता है तो ये वाला पार्ट पढ़ेंगे। उसके बाद हम लोग Electrolysis पे आ जाएंगे, Faraday's law of electrolysis पे आ जाएंगे, Faraday's law of electrolysis के ऊपर डिस्कशन करेंगे। एंड इसका जो लास्ट पोर्शन होगा, जो लास्ट का एक घंटा होगा, वो product of electrolysis and batteries के ऊपर बात चलेगी, कितने टाइप की बैटरीज होती हैं, प्राइमरी, सेकेंडरी, इन सब के बारे में बात हो रही होंगी। तो ये सिर्फ और सिर्फ यही चार टॉपिक्स हैं जिनको हमें कंट्रोल करना है, जिनको हमें कॉन्फिडेंस में लेके आना है, और इन्हीं चार टॉपिक्स के ऊपर कम से कम दो क्वेश्चन मिल जाएंगे, वो भी होते हैं ताजा ताजा क्वेश्चंस मिलना। आज पढ़ोगे बीस पच्चीस दिन बाद एग्जाम में मिल जाएगा। तो कोशिश करो, कोशिश करो कि भाई यही वाला पोर्शन अपने को आज पूरा का पूरा कंप्लीट करना है। नोट्स लिखने की जरूरत नहीं, बस चीजों को सुनते रहिए। जहां पे बोला जाए शॉर्ट नोट्स, शॉर्ट नोट्स लिख लीजिए या स्क्रीनशॉट खींच के रख लीजिए। बस करना क्या है, जो क्वेश्चंस आज क्लास में होंगे उन्हीं को रिपीट करना है और थोड़ा सा ट्राई करो कि हाँ यार आज के आज फिनिश कर लो इसको। ड्यूरेशन ऑफ लेक्चर मुझे भी नहीं पता, जितने टाइम तक चलता जाएगा चलता जाएगा। अगर आपको पढ़ना है, ठीक है, तो पढ़ते रहिए। अगर आपको लगता है कि नहीं मैं लाइव नहीं करना चाहता तो आप इसको रिकॉर्डेड में भी देख सकते हैं, ऐसा कुछ भी कंपल्सन नहीं। एज अ टीचर मैं बहुत बोलता हूँ, रेयर बोलता हूँ कि हाँ यार क्लास अटेंड करो, क्लास आप चाहो रिकॉर्डेड में भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, आप अपने हिसाब से आप अपना टाइम टेबल बनाओ। ओके चलो, कम से कम पाँच घंटे तो लगेंगे, मिनिमम पाँच घंटे छः घंटे तो लगेंगे, ठीक है। चलो अब देखो अपने पास, हम लोग इस चैप्टर में आए तो चैप्टर में होता क्या है, इस चैप्टर के बारे में बात करेंगे तो चैप्टर में क्या हो रहा होगा। Electrochemistry की बात करें तो electrochemistry में होता क्या है, आखिर मैं electrochemistry को ही डिफाइन करने पे आऊं तो एक्चुअली ये चैप्टर में electrochemistry में हो क्या रहा है, एक्चुअली ये चैप्टर किसको डील करता है, डील्स विथ, डील्स विथ किसके बारे में डील करेगा, तो सर ये डील करता है ये पूरा chapter chemical energy, chemical energy और इलेक्ट्रिकल एनर्जी के बीच में। ये किसके किसके बीच में डीलिंग करता है, केमिकल एनर्जी और इलेक्ट्रिकल एनर्जी के बीच में डिस्कशन करता है। मतलब ये दो लोगों के बीच का डिस्कशन है, केमिकल एनर्जी और इलेक्ट्रिकल एनर्जी का। अगर केमिकल एनर्जी किसमें कन्वर्ट हो रही है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, ये प्रोसेस अपने आप होता है स्पॉन्टेनियस रिएक्शन से होता है, स्पॉन्टेनियस रिएक्शन से होता है। जो रिएक्शन खुद से अपने आप हो जाए और वो केमिकल एनर्जी किसमें कन्वर्ट हो जाए, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, और इसी को नाम हम लोग दे देते हैं Electrochemical cell. इसका नाम क्या रख देते हैं हम लोग, Electrochemical cell. जो स्पॉन्टेनियस रिएक्शन, जो केमिकल रिएक्शन अपने आप होगा, जो स्पॉन्टेनियस रिएक्शन अपने आप होगा और वो उससे जो बैटरी बनेगी उसको क्या बोलेंगे, उससे जो बैटरी बनेगी उसको क्या बोलेंगे, Electrochemical cell. उसको क्या बोलेंगे, Electrochemical cell. Electrochemical cell कौन सा होगा, जो स्पॉन्टेनियस रिएक्शन से केमिकल एनर्जी कन्वर्ट करके किसमें, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में चली जाएगी। अगर अपोजिट होगा, अगर इलेक्ट्रिकल एनर्जी का यूज करते हैं तो हम लोग ये किसके लिए यूज करते हैं, इलेक्ट्रिकल एनर्जी हम लोग किसके लिए यूज करते हैं, ध्यान रखना, नॉन स्पॉन्टेनियस रिएक्शन को कराने के लिए। और यहां पे जो बैटरी यूज करते हैं उसको हम लोग क्या नाम दे देते हैं, इलेक्ट्रोलिटिक सेल बोल देते हैं। मतलब सर ये दो लोग आपस में कन्वर्जन करते हैं, ये देख लो, इस सेल को क्या नाम देते हैं। अगर आप केमिकल एनर्जी को किसमें, केमिकल रिएक्शंस की एनर्जी को किसमें कन्वर्ट कर रहे हो, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। केमिकल रिएक्शंस की एनर्जी को किसमें कन्वर्ट कर रहे हो, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, तो ये वाला स्पॉन्टेनियस रिएक्शन से होगा। और इससे जो बैटरी बनाते हैं वो क्या बोल देते हैं, उससे जो बैटरी बनाते हैं वो क्या बोल देते हैं हम लोग, जो बैटरी बनती है उसका नाम क्या रख देते हैं, Electrochemical cell. अगर अपोजिट चल रहे हो, इलेक्ट्रिकल एनर्जी की बात करें, अगर इलेक्ट्रिकल एनर्जी किधर की तरफ आ रही है, केमिकल एनर्जी की तरफ, इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रिकल एनर्जी किधर की तरफ आ रही है, केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट हो रही है, रिएक्शंस में कन्वर्ट हो रही है, ये किसके लिए होगी, नॉन स्पॉन्टेनियस के लिए। और इसका नाम क्या रख देंगे, इलेक्ट्रोलिटिक सेल। इसका नाम क्या रख देंगे, इलेक्ट्रोलिटिक सेल। पक्का। अच्छा, अब दो टाइप के सेल आ गए, इन दोनों के बीच में जो इलेक्ट्रोलाइट्स यूज करते हैं उनके बीच के बारे में बात कर रहे होंगे, तो उसी के बारे में बात करेंगे कंडक्शन। तो देखो ना, अपने पास तीन major topic, electrochemical cell, electrolytic cell. तुम बोलोगे सर पहले एक काम करते हैं, किसी एक को पढ़ना शुरू करते हैं, किसी एक को पढ़ना शुरू करते हैं, ठीक है, किसी एक को पढ़ना शुरू करते हैं। क्या फर्क पड़ रहा है, कौन से सर लेने वाले थे, कौन से नहीं लेने वाले थे, क्या फर्क पड़ रहा है, पढ़ लेना भाई, ठीक है। लगातार तो एक ही मैसेज लगातार दिए जा रहा है, ठीक है, स्पैमर को आज कोई काम नहीं लग रहा। हाँ चलो, तो मैं ये बोला था Electrochemical cell स्पॉन्टेनियस रिएक्शन। पहले मैंने सोचा, मैंने कहा बहुत बड़ा डाउट है, फिर मैं पढ़ने की कोशिश करा दूर से ही, ठीक है, तो ये देख रहा था। चलो केमिकल एनर्जी इलेक्ट्रिकल। अब मुझसे बोला गया कि सर स्पॉन्टेनियस और नॉन स्पॉन्टेनियस रिएक्शन कौन सी होती है, स्पॉन्टेनियस और नॉन स्पॉन्टेनियस रिएक्शन कौन सी होती है, स्पॉन्टेनियस और नॉन स्पॉन्टेनियस रिएक्शन कौन सी होती है भाई साहब। स्पॉन्टेनियस कौन सी होती है, जहां पे सर नॉन स्पॉन्टेनियस और स्पॉन्टेनियस गिब्स एनर्जी जहां पॉजिटिव हो गई वहां पे क्या हो जाएगी, नॉन स्पॉन्टेनियस, और गिब्स एनर्जी जहां नेगेटिव हो जाती है वो कौन सी कहलाती है, स्पॉन्टेनियस कहलाती है। वो कौन सी कहती है, स्पॉन्टेनियस कहलाती है। वो कौन सी कहलाती है, स्पॉन्टेनियस कहलाती है, पक्का। अच्छा, अब मुझसे बोला गया कि सर ऐसा कैसे हो रहा होगा, ऐसा कैसे होगा कि यार कोई भी बंदा कोई केमिकल रिएक्शन स्पॉन्टेनियस हो रहा है उससे आप वोल्टेज जनरेट कर लोगे, बैटरी कैसे जनरेट कर लोगे, अरे बैटरी कैसे जनरेट कर लोगे, वोल्टेज कैसे जनरेट कर लोगे। तो एक सिंपल सा रिएक्शन देखा गया, दे ध्यान से देखना, मान लो अगर मैं ऐसा रख दूं यहां पे, देखना ध्यान से, और यहां से क्वेश्चन स्टार्ट होगा, यहां से चीजें अब स्टार्ट होंगी भैया, चैप्टर अब धीरे धीरे स्टार्ट हो रहा है। अगर मैं इसके अंदर क्या रख दूं, एक्वस, एक्वस अगर कॉपर सल्फेट रख देता हूं, कॉपर सल्फेट का कलर जो होता है वो क्या होता है, ब्लू होता है। ये नॉर्मल ब्लू कलर है, ध्यान से देखो अपने पास electrochemistry स्टार्ट कैसी होती है, बैटरी बनती कैसे है। इसने बोला सर एक्वस कॉपर सल्फेट रख दीजिए और इसके अंदर गलती से मैं क्या कर रहा हूं, एक जिंक का रॉड रख देता हूं, एक जिंक का रॉड रख देता हूं, ये जिंक रॉड रख देता हूं, ये जिंक का रॉड रख देता हूं। अब होगा क्या, होगा क्या, कुछ देर बाद, कुछ देर बाद क्या दिखना शुरू होगा मुझे, कुछ देर बाद मुझे क्या दिखना शुरू हो जाएगा कि भैया जिंक का जो रॉड रखा था ना, जो रॉड पहले ऐसे था, जो रॉड पहले ऐसे था, वो धीरे धीरे, वो धीरे धीरे क्या होना शुरू हो गया है, शेप चेंज करना शुरू हो चुका है। और जो ये ब्लू कलर था, देखना ध्यान से, जो blue colour of the solution था, जो blue colour of the solution था, कुछ जिंक, ये जो जिंक का जो पहले की कंडीशन थी, धीरे धीरे ये रॉड जो है जिंक की रॉड, ये धीरे धीरे पतली होनी शुरू हो गई। ऐसा क्यों हो रहा है, ध्यान से देख लो अपने पास भाई, ऐसा क्यों हो रहा है, देखना अपने पास। पहले क्या हुआ, blue colour of solution, blue colour क्या होना शुरू हुआ, फेड होना शुरू हो गया। ब्लू कलर क्या होना शुरू हो गया, फेड होना शुरू हो गया। लोगों ने बोला ऐसा क्यों हो रहा है भाई, जिंक डाला, जिंक क्या कर रहा है, जिंक कर क्या रहा है, ब्लू कलर को कम कैसे कर दे रहा है। ऊपर से जो वेट ऑफ रॉड है, जो वेट ऑफ रॉड है वो क्या हो गया अपने पास, डिक्रीज होने लगा। वेट ऑफ रॉड क्या होने लगा, डिक्रीज होने लगा। लोगों ने बोला ऐसा क्या हो रहा है भाई, जिंक रॉड कॉपर सल्फेट में डाल दिया, जिंक रॉड कॉपर सल्फेट में अगर डाल दिया तो क्या हो रहा है ऐसा कि भैया जिंक रॉड इसमें आके ब्लू कलर खत्म करने लगा, वेट ऑफ रॉड कम होने लगा, ऐसा क्या हो रहा है। फिर किसने बोला सर एक चीज, एक चीज और है, यहां पे, यहां पे ये देखना कुछ मिल गया कि भाई यहां पे ना कुछ पॉजिटिव चार्ज बढ़ना शुरू हो गया, इधर पॉजिटिव चार्ज इधर बढ़ना शुरू हो गया, ऐसा कैसे कैसे हो रहा है। तो यहां पे लोगों ने दिमाग लाना शुरू किया भाई ऐसा क्यों हो रहा होगा, ऐसा कैसे हो रहा होगा। जब जिंक, मतलब जिंक क्या कर रहा है, खुद को ऑक्सीडाइज कर रहा है। ओवरऑल देखोगे तो रिएक्शन में क्या हो रहा होगा, ऐसे बनेगा। ये रिएक्शन जो है, ये रिएक्शन ओवरऑल हो रही है और ये रिएक्शन अपने आप हो रही है, इसीलिए Electrochemical cell में ये देखा गया कि भैया ब्लू कलर कम होने का रीजन क्या है कि कॉपर सल्फेट में से जो कॉपर है वो किसमें कन्वर्ट हो रहा है, सॉलिड में। यहां नीचे क्या होना शुरू हो गया, कॉपर के नीचे क्या होना शुरू हो गया, कॉपर का पीपीटी बनना शुरू हो गया, कुछ पीपीटी बनना शुरू हो गया, ब्राउनिश पीपीटी जो कॉपर सल्फेट का होगा, ब्राउनिश पीपीटी बनना शुरू हो गया। तो लोगों ने बोला ऐसा क्यों हो रहा है, तो brownish PPT formation takes place. अब ये सब चीजें होनी शुरू हुई, लोगों ने बोला अच्छा भाई ये सब क्यों हो रहा है, तो लोगों ने देखा अच्छा यहाँ पे एक रेडॉक्स रिएक्शन हो रही है, एक रेडॉक्स रिएक्शन हो रही है जिसके अंदर क्या कर रहे हैं हम लोग, जिंक क्या कर रहा है, रेडॉक्स रिएक्शन हो रही है, जिंक क्या कर रहा है, जिंक क्या कर रहा है सर, जिंक कॉपर को क्या कर रहा है, रिड्यूस कर रहा है और खुद को क्या कर रहा है, ऑक्सीडाइज। लोगों ने बोला इससे हमें क्या मतलब, भाई जिंक अपना काम कर रहा है, लोगों ने बोला इससे हमें क्या मतलब, तो भाई साहब इससे हमें क्या मतलब है, इसको निकालना शुरू करते हैं। तो उन्होंने यार हुआ कैसे यार, ये कॉपर सल्फेट था, धीरे धीरे ये नीचे पीपीटी बन गया, ये ब्राउनिश पीपीटी बन रहा है, ये ब्राउनिश पीपीटी बन रहा है, ऐसा क्यों हो रहा है? तो फिर लोगों ने बोला एक काम करते हैं, इस रेडॉक्स रिएक्शन में क्या होता है, आप रेडॉक्स रिएक्शन देख लेना, सुनना ध्यान से। इस रेडॉक्स रिएक्शन में हो क्या रहा है, जिंक क्या कर रहा होगा, जिंक क्या कर रहा होगा, ध्यान से देखना। इस रेडॉक्स रिएक्शन में जिंक क्या कर रहा होगा, जिंक प्लस टू बनाएगा और दो इलेक्ट्रॉन्स क्या करेगा, रिलीज करेगा। जिंक प्लस टू बनाएगा और दो इलेक्ट्रॉन्स क्या करेगा, रिलीज करेगा। अच्छा सर, कॉपर के साथ क्या हो रहा होगा, कॉपर को क्या मिल रहा होगा, दो इलेक्ट्रॉन मिल रहा होगा और ये क्या बना रहा होगा, कॉपर। यही तो दोनों को ऐड कर दो तो ये और ये कैंसिल आउट हो गया और ये रिएक्शन हमें दिख रही है। लोगों ने बोला भाई साहब ये रिएक्शन खुद से हो रही है, स्पॉन्टेनियसली हो रही है, बस हमने देखा नहीं सही से, ये रिएक्शन खुद से हो रही है। जिंक क्या कर रहा है, कॉपर को खुद ही डिस्प्लेस कर दे रहा है। तो लोगों ने बोला एक काम करते हैं यार, इलेक्ट्रॉन की जरूरत, इलेक्ट्रॉन ना मोशन में चल रहा है, जहां इलेक्ट्रॉन मोशन में आएगा, मतलब जहां इलेक्ट्रॉन मोशन में रहता है उसके अपोजिट डायरेक्शन में क्या जनरेट होता है, करंट। उसके अपोजिट डायरेक्शन में क्या जनरेट होता है, करंट। तो अपोजिट डायरेक्शन में क्या जनरेट होता है, करंट जनरेट होता है। तो लोगों के दिमाग में आ गया कि कॉन्सेप्ट, अरे यार सही है, ये रिएक्शन अपने आप हो रही है और इसमें इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर हो रहा है। एक काम करते हैं, ये रिएक्शन को हम ऐसे ना करा के थोड़ा सेपरेट करके कर लें तो हमारा काम बन जाएगा। और इसी पे अपना काम बनना शुरू हुआ। देखो जो रिएक्शन हमने ऐसे करी थी, इसी को अगर हम सही से करने चले तो अब मेरे पास क्या आएगा, देखना ध्यान से। अब मैं अलग-अलग बनाना शुरू करता हूं, देख लो भाई, क्योंकि पहला आवर इसीलिए इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर का, क्योंकि इसके बाद आपको सारी चीजें रटनी पड़ सकती हैं, इसलिए बोल रहा हूं ध्यान से देख लो अपने पास, ध्यान से देख लेना प्लीज। देखो अपने पास क्या होने वाला है। मैंने बोला अब मैं क्या करूंगा, जिंक का रॉड अलग यूज करूंगा। पहले जो रिएक्शन एक साथ कर रहे थे उसको मैं अलग-अलग करने की कोशिश करता हूं। अब मैं यहां पे कॉपर सल्फेट, इधर जो है कॉपर का, कॉपर का रॉड यूज करूंगा। यहां पे मैंने क्या डाल दिया, यहां पे मैंने क्या डाल दिया, जिंक सल्फेट डाल दिया। यहां पे देखो लो ध्यान से बेटा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चीजें हैं, इसीलिए ये चैप्टर बहुत डिफिकल्ट बन जाता है। प्लीज जो पढ़ने वाले हैं वो ध्यान से देख लो। इधर क्या होगा, जिंक सल्फेट होगा। ये क्या हो रहा होगा, इधर मैं देखूंगा तो इधर मेरे पास क्या आ जाएगा, कॉपर सल्फेट। जितना चैप्टर का जिस्ट है ना बेटा, अभी 15-20 मिनट में खत्म हो जाएगा, उसके बाद सिर्फ और सिर्फ एप्लीकेशन के ऊपर बात चलेगी। यहां क्या डाल दिया, एक्वस कॉपर सल्फेट। अगर मुझसे किसी ने बोला, अगर मुझसे किसी ने बोला, ठीक है, अगर मुझसे किसी ने बोला, ठीक है, हाँ, अगर किसी ने बोला कि भाई हो गया। चलो, अगर किसी ने बोला कि भाई साहब ये दोनों अलग अलग आपने क्यों बनाए, सर ये तो जिंक और रॉड है, ये जिंक सल्फेट हो गया, उधर कॉपर रॉड। एक बात बताओ इनिशियली क्या होगा, पहले इनिशियली में बात करो, इनिशियली क्या होगा सर, जितना जिंक प्लस टू होगा, जितना जिंक प्लस टू होगा और जितना सल्फेट होगा दोनों इक्वल होंगे। क्यों? क्योंकि सर नॉर्मल सॉल्यूशन, अभी तो कुछ रिएक्शन स्टार्ट भी नहीं करी। इनिशियली यहां भी देखोगे, इनिशियली यहां भी देखोगे, ध्यान से देख लो बेटा, क्योंकि इसका सब थ्योरी थ्योरी आएगी, काम की चीज यहीं पे, काम की चीज यहीं पे, इसलिए बोल रहा हूं इनिशियली जितना कॉपर प्लस टू होगा उतना ही क्या हो जाएगा, सल्फेट माइनस टू हो जाएगा। देख लो Electrochemical series में, Electrochemical series में क्या काम करना है, Electrochemical series में कैसे बात करनी है, ये देखना। मुझे बोला गया Electrochemical series में इनिशियली ऐसे रखा गया। अब यहां देख, जिंक रॉड की बात कर रहा था मैं, जिंक रॉड में देखूं तो मुझे किसने बोला सर एक काम करते, जिंक अपने आप से रिएक्शन तो करेगा नहीं, कॉपर भी अपने आप से रिएक्शन नहीं करेगा। अब मुझे बोला गया सर एक काम करते, इन दोनों को ना, इन दोनों को, इन दोनों को क्या करना शुरू करे, इन दोनों को अगर मैं क्या करूं, एक वायर के थ्रू, एक कनेक्टिंग कंडक्टिंग वायर के थ्रू कनेक्ट कर दूं तो, एक कंडक्टिंग वायर के थ्रू कनेक्ट कर दूं तो उससे क्या होने वाला है, ये कंडक्टिंग वायर है, याद रखना ये क्या है, कंडक्टिंग वायर है। जैसे ही कंडक्टिंग वायर से कनेक्ट करूंगा अब क्या होगा, अब क्या होगा, देखो जिंक मेटल है तो मेटल क्या करेगा, ध्यान से देखना, जिंक मेटल है, जिंक मेटल क्या करना शुरू करेगा, जिंक और कॉपर कांटेक्ट में आ गए, और जिंक क्या करने वाला है, कॉपर को डिस्प्लेस करने वाला है। तो कैसे करेगा देखना ध्यान से, ये जिंक, जिंक क्या करेगा, खुद को ऑक्सीडाइज करेगा, जिंक खुद को ऑक्सीडाइज करेगा, जिंक प्लस टू बनाएगा। मतलब सर जिंक क्या कर रहा है, खुद को ऑक्सीडाइज करके जिंक प्लस टू और टू इलेक्ट्रॉन्स रिलीज करेगा। देख लो जो रिएक्शन पहले हो रही थी वही रिएक्शन अभी करवा रहा हूं। पहले मैंने एक ही कंटेनर रखा था, अब मैंने क्या किया, इन दोनों को अलग अलग कर दिया, अब मैंने इन दोनों को अलग अलग कर दिया। ये रिएक्शन देखना अपने पास, ये रिएक्शन कहां पे हो रही है, यहां ऑक्सीडेशन हो रहा है, ये रिएक्शन ऑक्सीडेशन हो रहा है। और जब भी आपको ऑक्सीडेशन होता है इन Electrochemical cell, ऑक्सीडेशन को, ऑक्सीडेशन वाले टर्मिनल को हम लोग क्या बोल देते हैं, एनोड बोल देते हैं। ऑक्सीडेशन जब भी होगा Electrochemical cell में उसको हम लोग क्या बोल देते हैं, Electrochemical cell में। अगर Electrochemical cell में जब भी ऑक्सीडेशन लेंगे क्या होगा, एनोड होगा। देख लो क्या किया मैंने, जिंक खुद को ऑक्सीडाइज कर रहा है, इलेक्ट्रॉन लूज कर रहा है, खुद को ऑक्सीडाइज कर रहा है। अब तुम बोलो सर इलेक्ट्रॉन से हमें क्या लेना, भाई जिंक किधर जंप कर गया, सॉल्यूशन में। अब जिंक क्या करने वाला है, जिंक को देखो भाई ये इलेक्ट्रॉन्स लूज करेगा। अब ये इलेक्ट्रॉन्स लूज करेगा तो इलेक्ट्रॉन किधर की तरफ मूव करेगा, कंडक्टिंग वायर लगाया हुआ है, इलेक्ट्रॉन किधर की तरफ मूव करेगा, इस साइड। किसको, किसको चाहिए था इलेक्ट्रॉन्स सर, किसको चाहिए था इलेक्ट्रॉन, जिंक ने लूज किया, इलेक्ट्रॉन्स किसको चाहिए था, कॉपर को। जैसे ही ये कॉपर को इलेक्ट्रॉन मिलेगा, ये देख लो अपने पास copper plus two, copper plus two, copper plus two को जैसे ही इलेक्ट्रॉन मिलेगा वो किस में कन्वर्ट कर जाएगा, कॉपर में, और किधर आके डिपॉजिट हो जाएगा, किधर आके डिपॉजिट हो जाएगा, कॉपर पे। किधर आके डिपॉजिट हो जाएगा, कॉपर, ये सॉरी जिंक कॉपर रॉड पे, पक्का।
ध्यान से देखना प्लीज, देखो अब यहाँ पे कॉपर के साथ क्या हो रहा है, कॉपर प्लस टू, दो इलेक्ट्रॉन्स गेन करके क्या बना रहा है, कॉपर। और ये जो रिएक्शन हो रही है ये कौन सी रिएक्शन हो रही है, रिडक्शन। और जब भी रिडक्शन होता है वो कहां पे होता है, कैथोड पे होता है। जब भी रिडक्शन होता है वो कहां होता है, कैथोड पे होता है। कब जब भी रिडक्शन होगा कहां पे होगा, कैथोड पे होगा। ध्यान से देख ले भाई, जब भी रिडक्शन होगा कहां पे होगा, कैथोड पे होगा। एक बात बताना मुझे, एक बात बताना, हुआ क्या, जो प्रोसेस आप अलग-अलग कर रहे थे आज हम लोग सब लोग एक साथ कर रहे हैं, आज हम लोग एक साथ कर रहे हैं। कैसे सर, हमने क्या किया, जिंक को ऑक्सीडाइज किया और कॉपर को रिड्यूस किया। फायदा क्या हुआ, इसके फायदे में हमें यह फायदा है कि इलेक्ट्रॉन कहां से कहां जा रहा है। इलेक्ट्रॉन ये वाला टर्मिनल को हमने क्या नाम दे दिया, ये टर्मिनल क्या कहलाएगा, एनोड, और ये वाला टर्मिनल क्या कहलाएगा, ये वाला टर्मिनल क्या कहलाएगा, कैथोड। सर एनोड से इलेक्ट्रॉन्स किधर की तरफ जाते हैं, कैथोड साइड। ध्यान से सुनना, एनोड से किधर की तरफ जाते हैं, कैथोड साइड। और जब इलेक्ट्रॉन्स जिस डायरेक्शन में जाते हैं उसके अपोजिट डायरेक्शन में क्या मूव करता है, करंट मूव करता है। अगर इलेक्ट्रॉन्स का डायरेक्शन एनोड टू कैथोड है तो करंट का डायरेक्शन किधर होगा, कैथोड टू किधर होगा, एनोड होगा। ध्यान से देखना, अगर इलेक्ट्रॉन का डायरेक्शन एनोड टू कैथोड है तो करंट का डायरेक्शन किधर होगा, उल्टा चलेगा। सर ये पूरा पिक्चर ना अभी एक एक चीज इसी के ऊपर सारा का सारा थ्योरी बनेगा, इसलिए ध्यान सुनना। एक चीज और बताओ, सुन लो कहानी, सुन लो कहानी, फिर एक बार मैं सारी थ्योरी कराऊंगा। मैं इसलिए अभी चैप्टर के शुरुआत में बोल रहा हूँ भैया, शुरुआत के एक घंटे बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसके शुरुआत के एक घंटे के बाद आपके लिए ये पूरा चैप्टर या तो समझ में आएगा और नहीं तो भैया पूरा का पूरा रटना पड़ सकता है। मैं क्या बोला, मैंने बोला शुरुआत में कि यार ये रिएक्शन ना नॉर्मली ऑब्जर्व की गई तो हमें क्या देखने को मिला कि जिंक ना कॉपर को डिस्प्लेस कर दे रहा है। ध्यान से सुनना, जिंक ना कॉपर को डिस्प्लेस कर दे रहा है, जिंक ना कॉपर प्लस टू को डिस्प्लेस करके खुद को क्या कर रहा है, ऑक्सीडाइज कर ले रहा है। लोगों ने बोला यार हमें इससे क्या फायदा, ये स्पॉन्टेनियस रिएक्शन है, ये एक स्पॉन्टेनियस रिएक्शन है, ये एक स्पॉन्टेनियस रिएक्शन है, और जब स्पॉन्टेनियस रिएक्शन है तो सर इसी को हम लोग अलग-अलग तरीके से कर दें, अगर हम दोनों को अलग-अलग कंटेनर में कर दें तो हमारे पास क्या होगा सर, इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो बन जाएगा। और जब इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो आएगा, जब इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो आएगा तो इलेक्ट्रॉन्स के फ्लो के अपोजिट डायरेक्शन में क्या जनरेट होगा, करंट जनरेट होगा। तो बैटरी बन गई, क्योंकि हम बैटरी किसके लिए बनाते हैं, हम बैटरी किसके लिए बनाते हैं, हम बैटरी बनाते हैं, हम बैटरी बनाते हैं किसके लिए, वोल्टेज के लिए। तो वे-, वेल्ट अपने पास करंट आने लगा। अच्छा अब देखो यहाँ पे क्वेश्चन क्या क्या बनेगा, मुझे एक सिंपल सी बताना, अब जो लोग समझ रहे हैं या जो लोग कोशिश कर रहे हैं ये देखना, एक सिंपल सी बताना, जिंक का रॉड एनोड की थिकनेस क्या होगी, प्लीज आप रिप्लाई करना, अब कमेंट सेक्शन में आओ। एनोड की थिकनेस क्या होगी, एनोड की थिकनेस क्या होगी, एनोड की थिकनेस क्या होगी, इंक्रीज होगी या डिक्रीज होगी। जिंक क्या कर रहा है, जिंक जेडन प्लस टू बना रहा है, वो बार बार किधर की तरफ आएगा, सॉल्यूशन की तरफ। अब बताओगे जिंक, जिंक रॉड की एनोड की थिकनेस क्या होगी, डिक्रीज होगी या इंक्रीज होगी, एनोड की थिकनेस क्या होगी, डिक्रीज होगी या इंक्रीज होगी, एनोड की थिकनेस क्या होगी, इंक्रीज होगी या डिक्रीज होगी। ठीक है।
पक्का क्या होगा? डिक्रीज होगा। ध्यान सुनना, क्योंकि क्वेश्चन में कुछ भी हो सकता है बेटा। electrochemistry डिफिकल्ट पता है क्यों बनता है? क्योंकि आप हर एक चीज को रटते हो। अगर आप थोड़ा सा कॉन्सेप्ट लगा लोगे ना, आपको पता चल जाएगा भाई जिंक क्या कर रहा है, खुद को ऑक्सीडाइज कर रहा है। जिंक जब खुद को ऑक्सीडाइज करेगा तो रॉड धीरे धीरे क्या होना शुरू हो जाएगा, पतला होना शुरू हो जाएगा। तो weight of rod, electrode, anode का, एनोड का, एनोड क्या होना शुरू हो जाएगा, थिक होना शुरू, थिन होना शुरू हो जाएगा। चलो अब अपोजिट बताना। अब अगर ये पतला होने लगा, मैं ऐसा लिख सकता हूं। अब मैं देखो धीरे धीरे यहां पे ऐड करता हूं इन Electrochemical cell. अगर मैं इसको ऐड कर दूं, देखना ध्यान से, अब मुझे बताना in electrochemical cell, electrochemical cell बेटा देख ले अभी कहानी शुरू हुई है। Electrochemical cell पहला पॉइंट है सर, इलेक्ट्रॉन कहां से कहां ट्रेवल करता है? इलेक्ट्रॉन फ्लोज फ्रॉम किधर की तरफ, किधर से? Anode to, electron flows from anode to cathode. भैया रटना नहीं है, सारी चीजें अपने को बस। अगर करंट की बात करें तो करंट किधर से किधर फ्लो करता है? करंट फ्लोज फ्रॉम, करंट किधर से किधर फ्लो करता है? Current flows from cathode to anode. Current किधर से किधर फ्लो करेगा? कैथोड टू एनोड फ्लो करेगा, यही होगा। मैं अगर लिखना शुरू करूं during electrochemical cell, sir mass of या वेट ऑफ, वेट ऑफ या थिकनेस ऑफ, थिकनेस लिख देता हूं, थिकनेस ऑफ एनोड क्या होने वाला है? थिकनेस ऑफ एनोड क्या होगा? डिक्रीज होगा। थिकनेस ऑफ एनोड क्या होगा? डिक्रीज। और अपोजिट लिखना चाहूं, थिकनेस ऑफ कैथोड क्या होगा? थिकनेस ऑफ कैथोड क्या होगा? Decrease, sir increase. Thickness of cathode क्या होगा? इंक्रीज होगा। कैसे? अरे सर आपके पास पड़ा हुआ है। कॉपर क्या करेगा? देखो, देखो ना अपने पास कॉपर क्या करने वाला है? कॉपर अपने पास ये copper plus two, copper plus two किधर की तरफ जाएगा? कॉपर पे डिपॉजिट होगा। देख बेटा सारे पॉइंट्स एक साथ करेंगे, सारे पॉइंट्स एक साथ करेंगे, ठीक है, सारे पॉइंट्स एक साथ करने वाले, ध्यान से देख लो अपने पास सारे पॉइंट एक साथ। सर इसकी थिकनेस कम होगी, उसकी थिकनेस ज्यादा होगी। एक चीज मैंने लिखवाई है, इनिशियली क्या था, अब खुद से सोचना। तुम्हें सॉल्ट ब्रिज जो लोग रटते हैं ना भैया, सॉल्ट ब्रिज का कॉन्सेप्ट आज समझ में आ जाएगा कि सॉल्ट ब्रिज होता क्या है, और तब तुम बताना कि भैया क्या चीज होती है। ये देख लो अपने पास, ये सॉल्ट ब्रिज का कॉन्सेप्ट देख लो भाई, सॉल्ट ब्रिज का कॉन्सेप्ट देख लो क्या हो रहा है। सॉल्ट ब्रिज का कॉन्सेप्ट आता है तो भाई सॉल्ट ब्रिज का कॉन्सेप्ट कैसे आता है ये देखना ध्यान से। मुझे किसने बोला कि सर जिंक रॉड है, यहाँ कॉपर है। इनिशियली क्या था, जितना जिंक प्लस टू था उतना ही सल्फेट था। देखो ध्यान से एनोड पे ये देखना, धीरे धीरे इस सॉल्यूशन में क्या होगा, इस धीरे धीरे इस सॉल्यूशन में क्या हो रहा होगा भाई साहब। सर धीरे धीरे इस पे कौन सा चार्ज आएगा, इस सॉल्यूशन में zinc plus two, zinc plus two का, जिंक प्लस टू की Concentration बढ़ेगी। ध्यान से देखना अपने पास, जिंक प्लस टू की Concentration बढ़ेगी, क्यों? क्योंकि जिंक प्लस टू सॉल्यूशन में आएगा, और जब जिंक प्लस टू सॉल्यूशन में आएगा तो इसकी सर पॉजिटिव पॉजिटिव इधर चार्ज आ जाएगा पक्का। अब देख लो सर यहाँ पे कॉपर प्लस टू, पहले शुरुआत में कॉपर प्लस टू जितना पॉजिटिव था उतना ही निगेटिव था, जितना पॉजिटिव था उतना ही निगेटिव था, लेकिन धीरे धीरे ये पॉजिटिव चार्ज चलता चला गया, पॉजिटिव चार्ज जाके डिक्रीज होता गया, पॉजिटिव चार्ज धीरे धीरे डिक्रीज हुआ, तो इधर क्या चार्ज आना शुरू होगा, निगेटिव चार्ज आना शुरू होगा। सर इस लिक्विड में, इस लिक्विड में कौन सा चार्ज आ जाएगा, पॉजिटिव, और इस लिक्विड में कौन सा चार्ज आ जाएगा, निगेटिव। इस लिक्विड में कौन सा चार्ज आ जाएगा, इस पर पॉजिटिव आ जाएगा, इधर क्या आ जाएगा, निगेटिव। क्यों? अरे सर इधर तो पॉजिटिव कूद के आ रहा है तो पॉजिटिव ऐसे ही बढ़ गया, और इधर पॉजिटिव कहां चला गया, डिपॉजिट हो गया, तो इधर क्या हो जाएगा, निगेटिव। अब देखो, अब देखो क्या बोल रहा है सर, ये लिक्विड पॉजिटिव हो गया, ये लिक्विड निगेटिव। एक बात बता, अगर ये लिक्विड पॉजिटिव हो गया तो इलेक्ट्रॉन को जाने देगा क्या? इलेक्ट्रॉन को कभी जाने नहीं देगा। इसी को खत्म करने के लिए ये जो पॉजिटिव चार्ज आया और ये जो नेगेटिव चार्ज आया, इसको बोलते हैं लिक्विड लिक्विड का potential, इसको बोलते हैं लिक्विड लिक्विड का potential. ध्यान से सुन लेना, इसको बोलते हैं लिक्विड लिक्विड का potential. और इसी को खत्म करने के लिए ये पॉजिटिव चार्ज फिनिश हो जाए, ये नेगेटिव चार्ज फिनिश हो जाए, इसी को खत्म करने के लिए हम लोग यहां लगाते हैं कौन सी चीज, हम लोग यहां लगाते हैं सॉल्ट ब्रिज, ताकि क्या कर दिया जाए, ये पॉजिटिव चार्ज पूरा खत्म हो जाए, ये नेगेटिव चार्ज पूरा खत्म हो जाए। सॉल्ट ब्रिज की बात करें तो सॉल्ट ब्रिज का एक ही काम है, सॉल्ट ब्रिज का एक ही काम है, मेजर काम क्या है कि सर ये लिक्विड का जो अंदर potential बन रहा है पॉजिटिव और जो अंदर निगेटिव बन रहा है, इसको क्या करे सर, खत्म कर दे। पक्का सर सॉल्ट ब्रिज की बात समझो, कोई भी चीज रटो मत, क्योंकि अगर ये पिक्चर जो अभी बना रहा हूं ना, इसी के ऊपर पूरा आधा घंटा जाने वाला है। इसके ऊपर अगर आपने कहानी सुन ली तो आपको समझ में आ जाएगा सॉल्ट ब्रिज का सबसे इंपॉर्टेंट फंक्शन क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट यूज क्या है कि भैया लिक्विड लिक्विड का potential क्या हो जाएगा, लिक्विड लिक्विड का potential. ये देखना तू कुछ देर बाद मान ले किसने बोला सर ऐसे, अरे भाई कुछ देर बाद जिंक प्लस टू इधर आएगा तो इधर क्या हो जाएगा इस सॉल्यूशन में, शुरुआत में देखो न्यूट्रल है, जितना प्लस टू है उतना ही माइनस टू है, लेकिन कुछ देर बाद तो पॉजिटिव हो जाएगा ना, यहां कुछ देर बाद क्या हो जाएगा, निगेटिव हो जाएगा। तो भाई साहब आपको खत्म करना है तो खत्म करने के लिए क्या करें, कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन। भाई कॉपर सल्फेट क्यों खत्म हो जाएगा यार, बैटरी ऐसे थोड़ा ना डेड बना देंगे। हाँ सॉल्ट ब्रिज नहीं लगाओगे ना तो कुछ देर बाद क्या होगा, इलेक्ट्रॉन का फ्लो खत्म हो जाएगा। अगर सॉल्ट ब्रिज यूज नहीं करोगे तो ये पॉजिटिव चार्ज नेगेटिव को जाने नहीं देगा। अच्छा कोई बोल रहा है एनोड का चार्ज क्या होगा, एक बात बताइए, इलेक्ट्रॉन जो रिलीज करता है उसके ऊपर कौन सा चार्ज होता है, नेगेटिव, और कैथोड के ऊपर कौन सा चार्ज हो जाएगा, पॉजिटिव। सर ये मतलब चलो मुझे लगा इतना तो आता होगा। तो सॉल्ट ब्रिज का काम क्या होता है, ये जो बीच में बनाया गया ब्रिज, इसका एक ही काम है, मेजर मेन फंक्शन क्या है, लिक्विड लिक्विड जंक्शन potential को खत्म करना। तो Electrochemical cell के तीन चार कंपोनेंट है, ध्यान से सुनना। Electrochemical cell के तीन चार कंपोजिशन है, ध्यान से सुनना। अब क्या है सर, Electrochemical cell में पहले होता है एनोड, क्या होता है, नेगेटिव चार्ज। एक होता है कैथोड, उसके ऊपर क्या होता है, पॉजिटिव चार्ज।
कोई पूछे एनोड जहां ऑक्सीडेशन होता है, कैथोड जहां रिडक्शन होता है, एनोड जहां से इलेक्ट्रॉन किधर की तरफ जाता है, कैथोड साइड, और कैथोड क्या है जहां से करंट किधर की तरफ जाता है, एनोड साइड। देख लो अपने पास ये सॉल्यूशन, ये आधा, ये आधा, इसका रिएक्शन, एनोड का रिएक्शन, ये आधा रिएक्शन इधर हो रहा है, रिडक्शन कैथोड का रिएक्शन ये हो रहा है, इन दोनों को कनेक्ट कर दिया, एक कंडक्टिंग वायर से कनेक्ट किया, ऊपर इलेक्ट्रॉन्स का मूवमेंट ऐसा हो रहा है, नीचे से न्यूट्रलाइज करने के लिए हम लोग क्या यूज कर रहे हैं, सॉल्ट ब्रिज यूज कर रहे हैं, नीचे से न्यूट्रलाइज करने के लिए क्या यूज कर रहे हैं, सॉल्ट ब्रिज यूज कर रहे हैं। पक्का सबसे पहला सेल जो बनाया गया या सबसे पहली जो चीजें बताई गई वो यही था। हो जाएगा सर, श्योर हो। अब कोई भी Electrochemical cell बोलेगा, ध्यान से सुनना, अब मैं इधर लिख भी देता हूं, मैं अभी यहां पॉइंट्स लिख रहा था, मैं ये बोल रहा हूं अगर आपसे कोई पॉइंट पूछना चाहे तो क्या क्या होगा सर, धीरे धीरे जैसे जैसे टाइम के साथ। सॉल्ट ब्रिज किस लिए यूज करते हैं, सॉल्ट ब्रिज हम लोग इसलिए यूज करते हैं, सॉल्ट ब्रिज क्या होता है सब पढ़ेंगे अभी, रुक जाओ। Salt bridge is use to minimize, salt bridge is used to minimize liquid liquid junction potential. Liquid liquid का जंक्शन potential जो होगा, जो लिक्विड लिक्विड का जंक्शन potential डेवलप हो रहा था उसको खत्म करने के लिए कैसे करता है? अरे कुछ नहीं भाई, एक बात बता, तुझे क्या करना है, इस पॉजिटिव को खत्म करना है, तो पॉजिटिव खत्म करने के लिए क्या डाल देगा, इधर से निगेटिव डाल देगा, तो इधर से निगेटिव डालेगा तो ये पॉजिटिव खत्म, यहां से पॉजिटिव डाल देगा तो निगेटिव खत्म, ये इधर की तरफ पॉजिटिव डाल देना, हो गया, इतना ही करना है। एनोड पे पॉजिटिव का है, एनोड पे नेगेटिव है भाई, इलेक्ट्रॉन्स रिलीज कर रहा है, एनोड रिलीज कर रहा है, इलेक्ट्रॉन्स रिलीज कर रहा है, ठीक है। तो अपने पास क्या हो जाएगा, एनोड पे नेगेटिव आएगा, कैथोड पे क्या आ जाएगा, पॉजिटिव, इलेक्ट्रॉन्स इधर से। हाँ, इलेक्ट्रोलिटिक सेल में अलग चलता है, Electrochemical cell पढ़ रहे हैं सर, हमने स्टार्ट क्या किया है देख ले भाई, कुछ अलग ही चल रहा है। हम लोग कौन सी चीज पढ़ रहे हैं electrochemistry में, पहले क्या पढ़ना शुरू कर रहे हैं, Electrochemical cell कि स्पॉन्टेनियस रिएक्शन है। अगर कोई स्पॉन्टेनियस रिएक्शन है, अगर स्पॉन्टेनियस रिएक्शन है तो स्पॉन्टेनियस रिएक्शन पे, स्पॉन्टेनियस रिएक्शन पे क्या होता है कि सर ये होता है, एनोड पे निगेटिव होता है। हाँ, सॉल्यूशन के अंदर क्या होगा, ऑब्वियस है ना भाई, ये निगेटिव है, सॉल्यूशन के अंदर क्या होगा, जिंक प्लस टू बना के सॉल्यूशन में कौन सा चार्ज लेके आएगा, पॉजिटिव। तो आप ये भी याद रख सकते हो कि भैया एनोड पे जो चार्ज होता है उसके अंदर का चार्ज क्या होगा, सॉल्यूशन का चार्ज क्या होगा, अपोजिट। यहां देख लो कैथोड पे चार्ज क्या है, पॉजिटिव, अंदर सॉल्यूशन के अंदर कौन सा चार्ज है, नेगेटिव। भाई तेरी मर्जी है, रटना चाहे रट ले, नहीं तो सिंपल से कॉन्सेप्ट है, समझने की कोशिश करो, ठीक है, समझने की कोशिश करो, ठीक है। ये वाला देख लो, इनिशियली दोनों इक्वल थे, बाद में क्या हो गया, जिंक प्लस टू ज्यादा हो गया। यहां इनिशियली इक्वल थे लेकिन बाद में क्या हो गया, कॉपर प्लस टू कम हो गया, सल्फेट की वैल्यू ज्यादा हो गई, एक नेगेटिव हो गया, एक पॉजिटिव हो गया। तो ये सारी चीजें हो जाएगा, यहां तक खत्म करें। अब मुझे पता चल गया कि यार Electrochemical cell में कोई भी रिएक्शन पॉजिटिव हो सकता है, कोई भी नेगेटिव हो सकता है। इसी को हम लोग एक नाम देते हैं, इसी बैटरी को जो पढ़ रहे हो आप, जो ये लाइंस लिख रहा हूं मैं, ये सारी लाइंस को हम लोग क्या बोल देते हैं, Electrochemical cell. ये लाइंस अपने पास Electrochemical cell हो जाता है, हो जाएगा।
श्योर हो? अच्छा, अब देख लो Electrochemical cell कोई बहुत बड़ी चीज नहीं है, लेकिन हाँ बात यह है कि सबको यूज आना चाहिए, पता होना चाहिए कि Electrode क्या है, कैथोड क्या है। देख ले भाई, अब यही सब चीजें तुझे एलिमेंट्स के फॉर्म में मिलेंगे, डेफिनेशन के फॉर्म में मिलेंगे, तू बोलेगा अरे सर ये क्या हो गया, ये क्या हो गया। अरे Electrode क्या है, कुछ नहीं है कि मेटालिक रॉड है, बार है, स्ट्रिप है अपने पास। अब आपसे क्वेश्चन पूछे एनोड क्या होता है, देखो ना एनोड क्या है सर, जहां पे ऑक्सीडेशन होता है। एनोड क्या करता है, इलेक्ट्रॉन को भेजता है। एनोड के ऊपर कौन सा चार्ज होता है, नेगेटिव चार्ज होता है। कैथोड क्या होता है, छोटे छोटे वर्ड्स में आपसे क्वेश्चन कराए जाएंगे, छोटे छोटे वर्ड्स में आपसे क्वेश्चन कराए जाएंगे कि सर Electrode जिसपे क्या होता है, रिडक्शन होता है, यहां ऑक्सीडेशन होता है। अगर ये इलेक्ट्रॉन्स को लूज करता है तो ये इलेक्ट्रॉन्स को क्या करता है, रिसीव करता है। इसके ऊपर कौन सा चार्ज होगा, इसके ऊपर कौन सा चार्ज होगा, पॉजिटिव चार्ज। इसके ऊपर कौन सा चार्ज होगा, पॉजिटिव चार्ज। तो आपसे अब वर्ड्स का गेम खेला जाएगा, ठीक है, आपसे अब वर्ड्स का गेम खेला जाएगा, एनोड का, Electrode का, कैथोड का, आपसे ये वर्ड्स बोले जाएंगे। ड्यूरिंग Electrochemical cell एनोड की थिकनेस क्या होती है, डिक्रीज। कैथोड की थिकनेस क्या होती है, इंक्रीज। कैथोड की थिकनेस क्या होती है, इंक्रीज। Electrochemical cell में देखोगे कोई elect हीट थोड़ा ना इवॉल्व करता है, बस यहाँ पे क्या हो रहा होता है कि हाँ भाई इलेक्ट्रॉन्स का ट्रांसफर होता है, हीट का इवोल्यूशन नहीं हो रहा होता है। इलेक्ट्रॉन्स का क्या होता है, ट्रांसफर हो रहा होता है। सॉल्यूशन हमेशा क्या रहता है, न्यूट्रल रहता है। क्यों भाई? क्योंकि आपने क्या यूज कर रखा है, सॉल्ट ब्रिज यूज कर रखा है। सर आपने क्या यूज कर रखा है, सॉल्ट ब्रिज यूज कर रखा है। कुछ टाइम के बाद ऑब्वियस है रिएक्शन क्या होता है, कुछ देर बाद बैटरी खत्म हो जाती है ना भाई, कुछ टाइम के बाद क्या हो जाएगी, बैटरी खत्म हो जाएगी। तो सॉल्ट ब्रिज क्या होता है, Electrode potential क्या होता है, Electrode क्या होता है, इसी को हम लोग देखेंगे, इसी को हम लोग देखना शुरू करते तो आज ही हम लोग देखना शुरू करेंगे इसी को। अगर जिंक और कॉपर का Electrode पकड़ते हैं, जिंक और कॉपर का पकड़ते हैं जिसको पढ़ रहे थे उसी का नाम हमने क्या रख दिया, डैनियल सेल रख दिया। डैनियल सेल का वोल्टेज देखोगे, इससे कितना वोल्टेज जनरेट होता है, तो उसको हम लोग क्या बोल देते हैं कि सर ये 1.1 वोल्टेज जनरेट करता है। जो बैटरी मैंने अभी बनाई, जो बैटरी मैंने अभी बनाई, जो बैटरी मैंने अभी बनाई, उसमें क्या किया कि सर जिंक और कॉपर की रिएक्शन हो तो हो रही थी, ये देखो ना ऐसी रिएक्शन तो थी, ऐसी तो रिएक्शन हो रही थी, ये सॉल्ट ब्रिज डाल दिया गया, ये देख लो इधर से इधर इलेक्ट्रॉन फ्लो कर रहा है, इधर देख लो इसके ऊपर कितना चार्ज है, नेगेटिव, ये क्या है, पॉजिटिव, इधर इलेक्ट्रॉन इधर मूव कर रहा है, करंट किधर मूव करेगा, पीछे की तरफ मूव करेगा, करंट किधर मूव करेगा, इस साइड मूव करेगा। तो आपसे ये रिएक्शन करवाई जा रही है। आप डैनियल सेल, अब देखो भाई यही सब सॉल्ट ब्रिज में मूव करते हैं, आयंस मूव करते हैं, ऑब्वियस सॉल्ट ब्रिज के अंदर क्या होगा, आयंस मूव करेंगे, ठीक है, सॉल्ट ब्रिज के अंदर क्या होगा, आयंस मूव करेंगे, बस ये देख लो। अब देखो ये चीज देखना ध्यान से देखो, जो लोग पढ़ रहे थे भैया ये क्वेश्चन देख लो, कैसे कैसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे ये देख लीजिए। आप देखो यहां जिंक का रॉड देख लो, ये जिंक का रॉड धीरे धीरे क्या होना शुरू हो जाएगा, वीक होना शुरू हो जाएगा। ये जिंक का रॉड धीरे धीरे वीक होना शुरू हो जाएगा, यहां कॉपर एक्स्ट्रा डिपॉजिट होना शुरू हो जाएगा, देखोगे थिकनेस बढ़ जाएगी इसकी। यहां सल्फेट आयन ज्यादा हो गया, नेगेटिव चार्ज ज्यादा हो गया, तो यहां सॉल्ट ब्रिज लगा दिया गया। सॉल्ट ब्रिज क्या करेगा, इधर पॉजिटिव भेजेगा, इधर क्या भेजेगा, नेगेटिव। ऐसे करके काम कर रहा होता है, ऐसे करके काम कर रहा होता है। डैनियल सेल अपने पास, इसका वोल्टेज कितना हो जाता है, 1.1 वन वोल्ट। बल्ब लगाओगे जल जाएगा, बल्ब लगाओगे जल जाएगा। तो Electrochemical cell का मेन फीचर देखो, एनोड पे क्या होता है, हमेशा लेफ्ट हैंड साइड में एनोड लिखते हैं और राइट हैंड साइड में क्या लिखते हैं, कैथोड लिखते हैं। एक नॉर्मल टर्मिनेशन है, एक नॉर्मल टर्मिनेशन है कि लेफ्ट हैंड साइड में क्या लिखते हैं, एनोड, और राइट हैंड साइड में क्या लिखते हैं, कैथोड। इन दोनों का सर्किट कंप्लीट करने के लिए क्या यूज करते हैं, सॉल्ट ब्रिज। ये छोटी छोटी चीजें। Electrochemistry का सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट चीज है Electrochemical cell. Electrochemical cell की अगर फंक्शनिंग आपको समझ में आती है, Electrochemical cell की फंक्शनिंग आपको समझ में आती है कि भाई कैसे मूव करा रहे हैं, किस तरह से चीजें हो रही हैं, किस तरह से चीजें हो रही हैं, तो फिर अपने को कोई दिक्कत नहीं। जिसको लगता हो देख ले भाई, सॉल्ट ब्रिज का काम क्या था, सॉल्ट ब्रिज क्या काम कर रहा है, सॉल्ट ब्रिज किस तरह का काम कर रहा है। सॉल्ट ब्रिज को देखो तो सॉल्ट ब्रिज क्या होता है, यू शेप्ड ग्लास ट्यूब, जिसके अंदर क्या होता है, एक अगर अगर का पेस्ट होता है। यू शेप्ड ग्लास ट्यूब जिसके अंदर क्या होता है, अगर अगर का पेस्ट होता है। यू शेप्ड ग्लास ट्यूब जिसके अंदर क्या होता है, अगर अगर का पेस्ट होता है। सॉल्ट ब्रिज क्या कर रहा होता है, कैथोड और एनोड को कनेक्ट करता है। अगर सॉल्ट ब्रिज ना लिया जाए, पता चला भैया सॉल्ट ब्रिज जैसे ही लोगे, सॉल्ट ब्रिज अगर नहीं लोगे, रिएक्शन फटाफट कहां चली जाएगी, इक्विलिब्रियम पे। ये सेंटेंस वाइज क्वेश्चंस देख लेना, ये सेंटेंस वाइज क्वेश्चन देख लेना कि सेंटेंस वाइज क्वेश्चंस क्या होगा, सेंटेंस वाइज क्वेश्चंस का कैसे होगा। ये क्या करता है, इक्विलिब्रियम पे नहीं जाने देता है, ताकि दोनों साइड का चार्ज बैलेंस कर पाए। इक्विलिब्रियम। अब ये सब जो लाइंस है ना, एनसीईआरटी की लाइंस है भाई साहब, आपको कभी भी क्वेश्चन ऐसा मिल सकता है। एनसीईआरटी की लाइंस है, एनसीईआरटी की लाइंस है कि भैया सॉल्ट ब्रिज अगर अगर क्या, भाई कोई बोल रहा है अगर अगर, ठीक है भाई, अगर अगर तुम्हें ही पता होना चाहिए, ऐसे तुम बायो स्टूडेंट हो तुम्हें ज्यादा अच्छे से पता होना चाहिए। मैं ये बोल रहा हूँ सॉल्ट ब्रिज की बात कर रहा हूँ। सॉल्ट ब्रिज क्या कर रहा होता है कि भाई इसके अंदर केमिकल जंक्शन को खत्म। दूसरा इसका फंक्शन कोई पूछेगा, थ्योरेटिकल क्वेश्चन, सॉल्ट ब्रिज का काम थ्योरेटिकल क्वेश्चन को, ये देखो सॉल्ट ब्रिज कैसे काम करता है, इसका फंक्शन देखना बहुत इंपॉर्टेंट है। पहली चीज, it completes the circuit and allows the flow of current. अगर सॉल्ट ब्रिज हटा दोगे ना भैया, आपका वोल्टेज कितना हो जाएगा, जीरो। अगर आपने सॉल्ट ब्रिज हटा दिया, अगर आपने सॉल्ट ब्रिज हटा दिया तो आपका वोल्टेज क्या हो जाएगा, zero. It maintains the electrical neutrality. ये अवॉइड करता है किसका, एक हाफ सेल से दूसरे हाफ सेल का डिफ्यूजन अवॉइड करता है। ये एक हाफ सेल से दूसरे हाफ सेल का डिफ्यूजन वो करता है। ये मिनिमाइज करता है किसको, it minimizes the liquid liquid junction potential, it minimizes the liquid liquid junction potential, ये मिनिमाइज करता है। तो इसके कुछ अपने पास फंक्शंस याद रखिएगा। और अगर नोट की बात की जाए तो यहाँ पे एक बहुत सुंदर सा नोट लिखा हुआ है कि अगर कोई भी सॉल्ट ब्रिज ना हो, if there is no salt bridge, भैया आपका वोल्टेज क्या हो जाएगा, जीरो। आपका इलेक्ट्रिकल सर्किट क्या रह जाएगा, इनकम्प्लीट। और आपको ही पता है अगर आपका इलेक्ट्रिकल सर्किट इनकम्प्लीट है, अगर आपका इलेक्ट्रिकल सर्किट इनकम्प्लीट है तो उस केस में आपको सर, आपको वोल्टेज ना, बस बैटरी काम ही नहीं करेगी ना यार, आपका सर्किट ही कंप्लीट नहीं है तो बैटरी किस बात की। आप फिजिक्स में इतना तो पढ़ ही चुके हो कि अगर सर्किट ही कंप्लीट नहीं हो रही है तो किस बात का अपने पास, ठीक है।
अच्छा, कोई बोल रहा है सर सॉल्ट ब्रिज में कौन सा सॉल्ट यूज करते हैं, उसकी दो कंडीशंस होती है। सॉल्ट ब्रिज के जो अंदर सॉल्ट्स यूज करते हैं, इलेक्ट्रोलाइट्स जो यूज करते हैं, इलेक्ट्रोलाइट्स जो यूज करते हैं, electrolytes used in salt bridge, उसके लिए कंडीशन होती है। Electrolytes used in salt bridge जो हम लोग यूज करते हैं उसकी कंडीशंस होती है क्या कि सर ये क्या करे, do not, do not react, एक तो आपस में रिएक्ट ना करे, ठीक है, दूसरा do not react with electrolytes, do not react ऐसे ही रखो विथ ईच अदर, आपस में रिएक्शन ना करे। दूसरा इसके लिए एक सिंपल सी चीज और रहती है कि आयनिक मोबिलिटी जो होनी चाहिए, आयनिक मोबिलिटी जो होनी चाहिए, आयनिक मोबिलिटी जो होनी चाहिए कटायन और एनायंस के, कटायंस और एनायंस का वो क्या होना चाहिए, कटायंस और एनायंस का वो क्या होना चाहिए, must be equal, must be same. Ionic mobility या वेलोसिटी, आयनिक मोबिलिटी मतलब कि सर वेलोसिटी ऑफ आयन, दोनों का जो वेलोसिटी होना चाहिए वो क्या होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए। ये दो कंडीशन याद रखना, ये दो कंडीशन याद रखना कि भैया ये दो कंडीशन, एक तो आपस में रिएक्ट ना कर जाए, दूसरा आपस में प्रेसिपिटेट ना बना ले, दूसरा वेलोसिटी या आयनिक मोबिलिटी कटायन और एनायन की क्या होनी चाहिए से अपने पास, हाँ अपने पास do not react with each other मतलब क्या, एक बंदे ने सही लिखा है, not react with, do not react और participate in main, main chemical, participate in main chemical main cell reaction, जो रिएक्शन है सेल की रिएक्शन हो उसमें वो ना घुस जाए, बस ये ध्यान रखना, पक्का हो जाएगा। अच्छा, किसने बोला सर सॉल्ट ब्रिज हो गया, सॉल्ट ब्रिज की कंडीशंस आ गई, सॉल्ट ब्रिज हो गया, सॉल्ट ब्रिज की कंडीशंस आ गई। सॉल्ट ब्रिज है क्या, U shaped, U shaped glass tube है जिसके अंदर ये चीजें होती है, लिक्विड लिक्विड जंक्शन पोटेंशियल को मिनिमाइज करता है, ये करता है, वो करता है। आप सबने फिजिक्स में वोल्टेज पढ़ लिया है, फिजिक्स में वोल्टेज पढ़ लिया है। मैं ये बोल रहा हूं, अब मैं ये यूज बोल रहा हूं कि भैया ये काम करते हैं, एक काम करते हैं, अगर डैनियल सेल मैंने बना दिया, अगर मैंने डैनियल सेल बना दिया, मुझे वोल्टेज कितना मिल गया 1.1 वोल्ट, मुझे इस वोल्टेज कितना मिल गया 1.1 वोल्ट। भैया ध्यान सुनना, मैंने स्टार्ट कहां से किया है, मैंने स्टार्ट किया है ELECTROCHEMISTRY में Electrochemical cell. Electrochemical cell बनता कैसे है, उसका क्या यूज है, क्या चीजें होती हैं, एनोड पे क्या होता है, कैथोड पे क्या होता है, ये चीजें रिवीजन कर लेना, क्योंकि अभी बहुत सारी चीजें होंगी बेटा अगले एक दो घंटे में। शुरुआत में ही बोल रहा हूँ, आज का अपना एक दो घंटा शुरुआत का बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उसके बाद अपने को दिक्कत नहीं आएगी भाई, उसके बाद अपने को दिक्कत नहीं आएगी। उसके बाद बहुत छोटी छोटी चीजें होती है, बहुत छोटी छोटी चीजें आने वाली, बहुत छोटी छोटी चीजें आएंगी, इसलिए बोल रहा हूँ ध्यान से सुन लो। ये बैटरी कैसे बनी, ये सेल कैसे बना, पता चल गया। अब थोड़ा फिजिक्स लगाता हूं, अब थोड़ा फिजिक्स लगाता हूं, तो अब थोड़ा फिजिक्स, क्या फिजिक्स भाई, 1.1 वोल्टेज का जन-, 1.1 वोल्टेज जनरेट करके ये बैटरी देगा। अब थोड़ा तुम फिजिक्स की बात करते हैं, और ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि एनसीईआरटी में, एनसीईआरटी में बात करोगे ना भाई साहब, एनसीईआरटी में ये चीज ना आप अगर खोल के देखोगे तो एनसीईआरटी के पहले या दूसरे पेज में लेफ्ट हैंड साइड पे ये पिक्चर्स दी हैं जो मैं आपके लिए लेके आया हूं। ये अभी NEET में नहीं आया, मेंस वालों को दे दिया इसके ऊपर क्वेश्चन, क्योंकि एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, इसलिए बोल रहा हूं। ये देखना अपने पास, ये देखना, ये तीन अपने पास तीन चीजें बात डिस्कस कर रहा हूं।
अब सर ये नॉर्मल वोल्टेज है, अगर आपका एक्सटर्नल वोल्टेज, याद रखो ये नॉर्मल बैटरी थी, उसके ऊपर मैंने रियोस्टेट लगा दिया और एक्सटर्नल वोल्टेज किया, ध्यान से सुनना, अगर एक्सटर्नल वोल्टेज अगर आपका इक्वल है 1.1 वोल्ट, आपका अपना वोल्टेज कितना है, आपका अपना वोल्टेज कितना था 1.1, आपका एक्सटर्नल वोल्टेज कितना हो गया 1.1। आपको ही पता है आप दोनों में से कोई वर्क नहीं कर पाएगा, करंट क्या हो जाएगा जीरो। सर देख लो अगर एक्सटर्नल वोल्टेज क्या हो गया 1.1 volt, sir no flow of electrons, no chemical reaction. Sir ये कंडीशन ना मैं नहीं बता रहा हूं, एनसीईआरटी में गिवन है, इसीलिए बोल रहा हूं ध्यान से सुन लो। ये कंडीशंस देख लो, मैं पहली कंडीशन बता रहा हूं कि भैया आपका बैटरी का वोल्टेज कितना है 1.1 वोल्ट, अगर मैंने बाहर से भी उतना ही वोल्टेज लगा दिया मतलब आपकी बैटरी क्या हो जाएगी, फेल होनी शुरू हो जाएगी। बाहर से भी उतनी वोल्टेज लगा दिया तो याद रखना कोई कोई इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट नहीं, कोई करंट नहीं। लेकिन दो कंडीशंस आ रही हैं, अगर आपका एक्सटर्नल वोल्टेज, अगर आपका एक्सटर्नल वोल्टेज, अगर एक्सटर्नल वोल्टेज कितना हो गया लेस देन 1.1 वोल्ट हो गया, अगर आपका एक्सटर्नल वोल्टेज लेस देन 1.1 वोल्ट हुआ मतलब कौन डोमिनेट करेगा। मैं बोल रहा हूं मेरा अपना वोल्टेज कितना है 1.1, मेरे सामने वाला वोल्टेज कितना है 1.1 वोल्ट से कम है, तो डोमिनेट कौन करेगा, डैनियल सेल डोमिनेट करेगा। डैनियल सेल डोमिनेट करेगा और डैनियल सेल जब डोमिनेट करेगा तो भैया नॉर्मल रिएक्शन में इलेक्ट्रॉन्स कहां से कहां फ्लो करते हैं, एनोड टू कैथोड फ्लो करते हैं। तो देखो अगर एक्सटर्नल वोल्टेज लेस देन 1 है तो सर इलेक्ट्रॉन कहां से कहां फ्लो करेंगे, एनोड टू कैथोड। करंट कहां कहां फ्लो करेगा, करंट कहां से कहां फ्लो करेगा, कॉपर टू एनोड, पक्का। तो अगर नॉर्मल है, ई एक्सटर्नल लेस देन है, तो ये क्या हो गया, ये नॉर्मल है, नॉर्मल डैनियल सेल की कंडीशन बता रहा हूं। अगर एक्सटर्नल वोल्टेज लेस देन 1.1 है तो वो नॉर्मल कंडीशन है। लेकिन अब थर्ड कंडीशन और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट कंडीशन, सर थर्ड कंडीशन और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट कंडीशन, थर्ड कंडीशन और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट कंडीशन कि सर इसके केस में क्या करने वाले हैं, एक्सटर्नल वोल्टेज अगर ग्रेटर देन हो गया तो इसको बोलते हैं हम लोग रिवर्स, इसको हम लोग कौन सी कंडीशन बोल देंगे, रिवर्स ऑफ डैनियल सेल। अगर एक्सटर्नल वोल्टेज ग्रेटर देन, अगर एक्सटर्नल वोल्टेज ग्रेटर देन 1.1 वोल्ट आया तो भैया इलेक्ट्रॉन का डायरेक्शन देख लेना बेटा, ये एनसीईआरटी में पिक्चर है और जेईई मेंस का क्वेश्चन है, इसलिए बोल रहा हूं ध्यान से सुन लेना क्योंकि अब दिक्कत आएगी। सर ये चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट, सबसे बेसिक पार्ट और सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट डिस्कस हो रहा है। Electrochemical cell बनाना आसान था, अब उसके ऊपर पहले हमने बनाया, हमने एनोड और कैथोड को अलग-अलग बनाया, फिर उसके अंदर चार्ज लगाया कि सर वायर जोड़ देते हैं, फिर क्या करा सॉल्ट ब्रिज लगाया ताकि न्यूट्रलिटी मेंटेन रहे। अब क्या देख रहे हैं कि भैया अगर तेरा एक्सटर्नल वोल्टेज ग्रेटर हो गया तो तुम जो इलेक्ट्रॉन इधर से इधर आ रहा था, जो इलेक्ट्रॉन इधर से इधर आ रहा था, वो इलेक्ट्रॉन्स क्या होना शुरू हो जाएगा, अपोजिट जाना शुरू हो जाएगा। जो बंदा एनोड था वो कैथोड में कन्वर्ट हो जाएगा और जो कैथोड है वो एनोड में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये चीज ध्यान रखना, ये चीज ध्यान रखना।
ये देख लो अपने पास एक्सटर्नल वोल्टेज ग्रेटर देन, देख लो अपने पास इलेक्ट्रॉन कहां से कहां हो रहा होगा। यहां पे देखो जिंक क्या हो गया, कैथोड हो गया, ये क्या हो गया, एनोड हो गया। इसको हम लोग बोल देते हैं, ये क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रोलिटिक रिएक्शन हो जाएगी। ये क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रोलिटिक रिएक्शन हो जाएगी। तो भाई प्लीज ट्राई करना आप। अब देखो मैं क्या बोल रहा हूं, मेरे पास Electrochemical cell की एक बेसिक ढांचा हमने बना लिया, इलेक्ट्रोकेमिकल बेसिक ढांचा हमने बना लिया। मुझे ये पता चल गया, मुझे ये पता चल गया कि भैया एक बेसिक Electrochemical cell में क्या होता है, एक स्पॉन्टेनियस रिएक्शन होती है जो अपने आप होगी, एक बंदा ऑक्सीडाइज करेगा, दूसरा बंदा रिड्यूस करेगा, और उसके चक्कर में मैंने उन दोनों के बीच में वायर लगा दिया, इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो देख लिया, इलेक्ट्रॉन्स के अपोजिट करंट का फ्लो देख लिया, मैंने ये देख लिया कि जहां ऑक्सीडेशन होता है उसको क्या बोलते हैं, जहां ऑक्सीडेशन होता है उसको क्या बोलते हैं, एनोड बोलते हैं, जहां ऑक्सीडेशन होता है उसको एनोड बोलते हैं, और जहां रिडक्शन होता है उसको कैथोड बोलते हैं। मेरे पास ये पूरी बैटरी सर, इसकी धीरे धीरे थिकनेस कम होगी, इसकी धीरे धीरे थिकनेस बढ़ेगी, इसमें पॉजिटिव चार्ज लिक्विड में बढ़ेगा, इधर नेगेटिव चार्ज बढ़ेगा। इन दोनों को खत्म करने के लिए क्या यूज करेंगे, सॉल्ट ब्रिज यूज करेंगे। भैया चीजों को रिवाइज कर लो, चीजों को रिवाइज कर लो जितना होगा। डायग्राम बनाने की जरूरत नहीं है, तुम्हारा ही है, तुम्हारा ही है, तुम्हारे पास ये नोट्स होगा, बस समझ जाओ और इसको बस कल ना एक बार सिंपल सा, अच्छा स्क्रीनशॉट लेना जल्दी, अपने पास सिंपल सा इस कॉन्सेप्ट को यूज कर लेना कि हाँ यार ये चीजें हो रही हैं, सॉल्ट ब्रिज कैसे आता है, कंडक्टिंग वायर कैसे आता है, ये देख लो, इलेक्ट्रॉन कहां से कहां फ्लो करता है, करंट कहां से कहां फ्लो करता है, इलेक्ट्रॉन कहां से कहां फ्लो करता है, करंट कहां से कहां फ्लो करता है, सॉल्ट ब्रिज का मेजर यूज क्यों होता है, पक्का ये बेसिक चीजें कर ली। अब Electrochemical cell ये तो पता चल गया इस चैप्टर में। देखो हमने शुरुआत में क्या बात करी थी, शुरुआत में यही तो बात की थी कि सर अपने पास इस चैप्टर में क्या होगा, केमिकल एनर्जी किसमें कन्वर्ट होगी, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। केमिकल एनर्जी किसमें कन्वर्ट होगी, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, ठीक है। और केमिकल एनर्जी इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कब कन्वर्ट होती है, जब स्पॉन्टेनियस रिएक्शन होता है। Electrochemical cell पता चल गया। अब किसने बोला सर आपको कैसे पता चलेगा कौन सा रिएक्शन अपने आप होता है, ये तो आपने डैनियल सेल पढ़ा दिया, ये मैंने भी पढ़ लिया, आपने डैनियल सेल पढ़ा दिया, मैंने भी पढ़ लिया, आपने बोला कि सर ये रिएक्शन ऐसे होगा, मैंने भी मान लिया। आपने क्या बोला, ध्यान से देखना अपने पास, अब ध्यान से देखना मैं क्या चीज सिखाने वाला हूं। जिंक है, आपने बोला कि सर कॉपर प्लस टू के साथ रिएक्शन करेगा, क्या हो जाएगा, जिंक प्लस टू हो जाएगा और ये क्या बन जाएगा, कॉपर बन जाएगा। यही होगा, जिंक प्लस टू होगा और ये क्या हो जाएगा, कॉपर बन जाएगा। आपने इसको अलग-अलग अगर हाफ रिएक्शंस देखना शुरू करे, हाफ रिएक्शंस देखना शुरू करे तो इसका हाफ रिएक्शन क्या बनेगा कि सर एनोड पे अगर मैं ऑक्सीडेशन की बात करूं तो एनोड पे कौन सा रिएक्शन बन रहा है, जिंक किसमें कन्वर्ट हो रहा है, जिंक प्लस टू में, और ये क्या होगा, दो इलेक्ट्रॉन।
मतलब अगर मैं आधा रिएक्शन देखूं तो जिंक का क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है। जिंक का क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है। तो सर इसको लिखने का, इसको लिखने का और इसको रिप्रेजेंट करने का तरीका बता देता हूं। इसको लिखने का और इसको रिप्रेजेंट करने का तरीका बताता हूं। कैथोड की बात करूंगा तो कैथोड में, कैथोड में जो होगा वो क्या हो रहा है, कॉपर प्लस टू है, वो दो इलेक्ट्रॉन लेके आ रहा है और क्या बना दे रहा है, कॉपर बना दे रहा है। ये देख लो ये क्या हो रहा है इस केस में। अगर मैं बात करूं तो ये किसके बारे में बात कर रहा है, रिडक्शन के बारे में बात कर रहा है। इन दोनों, इस पूरी बैटरी को उठा के देखोगे, इस पूरी बैटरी को देखोगे तो इस पूरी बैटरी का जो वोल्टेज आ रहा है, अगर मैं इस पूरी बैटरी का वोल्टेज देखूंगा तो वो कितना आ रहा था, 1.1 वोल्ट आ रहा था, 1.1 वोल्ट आ रहा था। मतलब ये अपने पास, ये बैटरी अपने पास 1.1 वोल्टेज जनरेट करके दे रहा था। कैसे आया होगा ये वोल्टेज, कैसे आया होगा, इसको कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, कैसे रिप्रेजेंट करते हैं ये देख लो, कैसे रिप्रेजेंट करते हैं ये देख लो। रिप्रेजेंटेशन ऑफ सेल कैसे करते हैं भैया देख लीजिएगा, रिप्रेजेंटेशन ऑफ सेल कैसे करते हैं, रिप्रेजेंटेशन ऑफ सेल कैसे दिखाया जाता है, सेल को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, ध्यान से देखना। जो पहले किसको लिखते हैं, एनोड पहले होता है, याद रखना। जो रिएक्शन एनोड पे होगी, जिंक किसमें कन्वर्ट हो रहा है, जिंक प्लस टू में। देख लो जिंक पहले किसकी रिएक्शन लिखी मैंने, एनोड की। सर इलेक्ट्रॉन को लिखने की जरूरत नहीं है सर, एनोड पे पहले ये रिएक्शन। ये दो लाइंस किसको रिप्रेजेंट करती हैं, ब्रिज को। ये दो लाइंस किसको रिप्रेजेंट करती हैं, ब्रिज को। सॉल्ट ब्रिज जो लगाते हैं वो उसको रिप्रेजेंट करता है। और फिर किसकी रिएक्शन लिखूंगा, फिर किसकी रिएक्शन लिखूंगा सर, एनोड के बाद क्या लिखूंगा, कैथोड। तो याद रखिएगा इसको सिंपल सा रिप्रेजेंटेशन ऑफ सेल जब भी आप करने चले, आप जब भी रिप्रेजेंटेशन ऑफ सेल करने चले, आप ये ट्रिक याद रखिएगा, ए बी सी, ये ट्रिक याद रखिएगा। पहले एनोड को लिखना है, ये दो लाइंस खींचनी है और फिर क्या लिखना है, ब्रिज अपने पास, और फिर क्या करना है, कैथोड लिखना है। पहले एनोड की रिएक्शन, फिर कैथोड की रिएक्शन, बीच में क्या हो जाएगा, ब्रिज। किसी भी सेल को रिप्रेजेंट करना है तो ऐसे रिप्रेजेंट किया जाता है, किसी भी सेल को रिप्रेजेंट करना है तो ऐसे रिप्रेजेंट किया जाता है। फिर कोई बोलता है कि सर मेटल है, मेटल का नेचुरल स्टेट क्या होता है, सॉलिड। सर ये क्या होता है, एक्वस। ये क्या होता है, एक्वस। ये क्या होता है, सॉलिड। क्योंकि मेटल नेचुरली जब भी मिलता है वो सॉलिड फॉर्म में मिलता है। मेटल जब भी मिलेगा मेटल सॉलिड फॉर्म में मिलेगा। तो कहीं कहीं पे ऐसे भी लिखा होगा, ये ऐसे भी लिखा होगा, ये ऐसे भी लिखा होगा, डरना मत, सेम चीज है। रिप्रेजेंट करने का तरीका सीखो, रिप्रेजेंट करने का तरीका सीखो। इस पूरे वोल्टेज की, इस पूरे बैटरी की वोल्टेज कितनी आई, इस पूरे बैटरी की वोल्टेज आई 1.1 वोल्ट।
एक सिंपल चीज बताता हूं, एक सिंपल चीज बताता हूं, ध्यान से देखना अपने पास, ध्यान से देखना बेटा, उम्मीद क्लास में आए हो तो उम्मीद कुछ जगा के रखो अपने पास। इसका अब ये पूरा बैटरी बना क्या होगा, इस पूरे बैटरी में हुआ क्या होगा, ध्यान सुनो, इस पूरे बैटरी में क्या होगा, एक बंदा ऑक्सीडाइज कर रहा होगा तो जो ऑक्सीडाइज करेगा वो अपना कुछ वोल्टेज जनरेट करेगा, और जो रिड्यूस होगा उसका अपना कुछ वोल्टेज होगा। मतलब इस रिएक्शन में यहां पे क्या हो रहा है, जिंक किसमें कन्वर्ट हो रहा है, जिंक प्लस टू में। जिंक किसमें कन्वर्ट हो रहा है, जिंक प्लस टू में। तो देखो इसको कैसे लिखते हैं, ये क्या है सर, ये कौन सी चीज हो जाएगी, ऑक्सीडेशन potential. ये क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन potential. ये किसका ऑक्सीडेशन potential है, किसका वोल्टेज है, जिंक का, ऑक्सीडेशन potential ऑफ जिंक। किसने बोला सर इसको कैसे लिखोगे, लिखने का तरीका सीख लो। इसमें क्या हो रहा है, कॉपर प्लस टू किसमें आ रहा है, कॉपर में। याद रखो पूरी रिएक्शन नहीं लिखेंगे अब हम लोग, अब हम लोग एग्जाम देने जा रहे हैं, हमें पता है कि यार एग्जाम पास में है, तो हम पूरी रिएक्शन नहीं लिखेंगे। ये देख लो अपने पास, कॉपर प्लस टू किसमें कन्वर्ट हो रहा है, कॉपर में। तो ये क्या कहलाएगा, कॉपर प्लस टू किसमें कन्वर्ट हो रहा है, कॉपर में। इसको हम लोग क्या बोल देंगे कि sir reduction potential of, reduction potential of, reduction potential of copper plus two, reduction potential of copper plus two. तो ये चीज याद रखिए। उसमें हुआ क्या, इसमें हुआ क्या, पूरे पूरे चैप्टर, पूरे पूरे सेल में हुआ क्या, जिंक अपने आप को ऑक्सीडाइज किया, कॉपर खुद को रिड्यूस किया, और इन दोनों के ऑक्सीडेशन और रिडक्शन potential को सम कर दोगे, इन दोनों के ऑक्सीडेशन और रिडक्शन potential को सम कर दोगे, क्योंकि ये ऑक्सीडाइज कर रहा है और ये क्या कर रहा है, रिड्यूस कर रहा है। लिखने का तरीका देख लो, बैटरी को कैसे लिखते हैं, रिप्रेजेंटेशन ऑफ सेल कैसे लिखते हैं और बैटरी का वोल्टेज कैसे निकालते हैं, ये सीख लीजिए। इसके ज्यादा अब चीजें धीरे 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 अब आपके हाथ में आनी शुरू होंगी। मैंने क्या बोला, पहले हमने बैटरी बनाई, अब बैटरी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, बैटरी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, बैटरी को रिप्रेजेंट करना शुरू किया कि सर बैटरी ऐसे रिप्रेजेंट होता है, कहीं पे भी देखेंगे ये दिखेगा। इसके बैटरी का वोल्टेज इतना कैसे आया होगा, इस बैटरी का वोल्टेज इतना कैसे आया होगा, क्योंकि ऑब्वियस है ना भाई साहब, अरे क्वेश्चन छोड़ रहा, रुक जा भाई, अभी पहले सीख ले कहानी, फिर बात करते हैं कहां पे है क्वेश्चन, जब क्वेश्चन आएगा तब देखेंगे, ठीक है। मैं ये बोल रहा हूं इसमें हुआ क्या होगा, इस वोल्टेज 1.1 वोल्ट आया कैसे होगा, क्योंकि ऑब्वियस है इसने अपना इलेक्ट्रॉन लूज किया तो इसका कुछ अपना वोल्टेज होगा। ये कौन सा है, ऑक्सीडेशन potential है। वो कौन सा, क्या, इसमें क्या हो रहा है, रिडक्शन हो रहा है, तो इसका रिडक्शन potential. इन दोनों को ऐड करेंगे तो इसका नाम क्या हो जाएगा, यही तो पूरी बैटरी होगी। तो सर देख लो, मैंने पहले बैटरी का वोल्टेज निकालना सिखाया, पहले बैटरी को ऐसे सिखाया, अब देख ले बैटरी के बारे में कुछ डिस्कस किया, अब बैटरी को लिखना और रिप्रेजेंट करना सिखा रहा हूं, बैटरी को लिखना और रिप्रेजेंट करना सिखा रहा हूं, पक्का हो जाएगा। चलो भाई अब देखो, कोई भी Electrochemical cell हो, कोई भी Electrochemical cell हो, कोई भी Electrochemical cell हो, आप आराम से रिप्रेजेंट कर सकते हो। जैसे मुझे किसने बोल दिया, ये देख लो अपने पास रिएक्शन, ये ऐसे लिखा हुआ है, ए से ए प्लस थ्री लिखा हुआ है और इधर लिखा हुआ है बी प्लस थ्री से बी। इस तरह से बैटरी लिखी हुई है, इस तरह से कोई बैटरी लिखी हुई पड़ी है। अगर कोई बैटरी ऐसे लिखी हुई है, एक मिनट ध्यान से देख लो, अब अपने पास अगर कोई बैटरी ऐसे लिखी हुई पड़ी है, आपको ही पता है ये रिएक्शन कहाँ की होगी, ध्यान से देख लो, ये कहाँ की होगी, एनोड की होगी। ये रिएक्शन कहाँ की होगी, ये रिएक्शन कहाँ की होगी, कैथोड की होगी। ये जो बीच की दो लाइंस है, ये जो बीच की दो लाइंस है, ये किसकी लाइंस है, ये कौन सी लाइंस है, ये सॉल्ट ब्रिज की लाइंस है। ये कौन सी लाइन है, ये सॉल्ट ब्रिज की लाइंस है। करना क्या है आपको, करना क्या है सर, इस बैटरी को देख के आप क्या बता सकते हो कि इस बैटरी में हो क्या रहा होगा। ए, ए किसमें जा रहा होगा, ए जा रहा होगा ए प्लस थ्री में, ए जा रहा होगा ए प्लस थ्री में। बी, ए, बी, ए जब अपने आप को ऑक्सीडाइज कर रहा होगा उसी टाइम पे बी क्या कर रहा है, खुद को रिड्यूस कर रहा है। बी उस टाइम पे खुद को क्या कर रहा होगा, रिड्यूस कर रहा होगा। ये चीजें, ये मेरा सेल का रिएक्शन हो गया, ये मेरा सेल का रिएक्शन हो गया, सेल रिएक्शन हो गया। और किसी ने बोला सर पूरी बैटरी का वोल्टेज बताओ, तो सर जो चीज जहाँ हो रही है, ए का क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन, तो उसका ऑक्सीडेशन potential ले लीजिए, और बी का क्या हो रहा है, रिडक्शन, उसका क्या ले लीजिए, रिडक्शन potential ले लीजिए, बैटरी का वोल्टेज आ जाएगा। कोई राइट लेफ्ट की जरूरत ही नहीं है, कोई राइट लेफ्ट की जरूरत ही नहीं है भाई, कोई राइट लेफ्ट की जरूरत ही नहीं है। सेल का रिप्रेजेंटेशन करने के लिए आपको सिंपल सा देखना है, सर ये एनोड की रिएक्शन है, हाँ सर ये जो होता है वो रिएक्टेंट होता है, ये जो होता है वो प्रोडक्ट होता है, जो किसी एरो के साइड में लिखा है वो रिएक्टेंट होगा और ये क्या हो जाएगा, प्रोडक्ट। सेल को कैसे, ये एनोड की रिएक्शन है, ये कहाँ होगी, कैथोड की रिएक्शन। लेफ्ट साइड में एनोड है, लेफ्ट साइड में क्या होगा, कैथोड। पहले जो चीज होती है वो क्या होती है, रिएक्टेंट, बाद वाली क्या होगी, प्रोडक्ट। ये रिएक्टेंट, ये क्या होगा, प्रोडक्ट। दोनों को ऐड कर दो, आंसर निकाल दो, दोनों को ऐड कर दो, आंसर निकाल दो। ऑक्सीडेशन potential, अबे राइट लेफ्ट का क्यों टेंशन लेना, तो ये सोचना बैटरी चल कैसे रही है, एक बंदा ऑक्सीडाइज कर रहा है, दूसरा बंदा रिड्यूस कर रहा है, हो गया, इतने पे ही काम करना है, निकालता रहे। अब यहां देखो कोई भी बैटरी दी हुई है, ये देख लेना अपने पास, ये देख लो, अगर ऐसा लिखा हुआ है, अगर मैं ऐसा लिख दूं कि सर x है, x प्लस टू है, यहां y है, यहां पे y प्लस थ्री हो गया, ध्यान से देख लो अपने पास, x अपने पास हो गया। यहां पे बहुत इंपॉर्टेंट चीज क्या है ये देखो, ये रिएक्शन हो रही है x और y के बीच में। यहां पे एक सिंपल सा रिडक्शन रिएक्शन हो रहा है, इसका बोला गया सर रिप्रेजेंटेशन बताओ, सेल रिप्रेजेंटेशन बताओ, सेल का रिप्रेजेंटेशन कैसे करोगे, इस सेल का रिप्रेजेंटेशन कैसे होगा, इस सेल का रिप्रेजेंटेशन कैसे होगा। तो पहले तो ये पहचानो, पहले तो ये पहचानो भाई किसका ऑक्सीडेशन हो रहा है, किसका ऑक्सीडेशन हो रहा है, किसका रिडक्शन हो रहा है, किसका ऑक्सीडेशन किसका रिडक्शन। जहां तक मुझे दिख रहा है कि सर वाई का क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है। क्यों? क्योंकि सर ये एनोड की रिएक्शन होती है, तो पहले किसको लिखते हैं, एनोड को। वाई किसमें कन्वर्ट हो रहा है, एनोड से किस पे कन्वर्ट हो रहा है, वाई प्लस थ्री में। एक्स किसमें कन्वर्ट हो रहा है, एक्स प्लस टू से खुद को किसमें कन्वर्ट कर रहा है, ये एक्स प्लस टू किसको किसमें कन्वर्ट कर रहा है, कैथोड पे।
किसने बोला सर एनोड हो गया, कैथोड हो गया, एनोड हो गया, कैथोड हो गया, ये देख ले भाई एनोड हो गया, ये क्या हो गया, कैथोड हो गया। अब किसने बोला सर एक बात बताइए, ये रिएक्शन तो सही है ही नहीं। यस, ये सही रिएक्शन नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ चार्ज बैलेंस नहीं है। यहाँ चार्ज बैलेंस करो, क्योंकि इधर कितना रिएक्टेंट साइड कितना होता है चार्ज। अब आप बड़े हो चुके हैं, आप रेडॉक्स रिएक्शन जानते हो तो आपको एक चीज पता होना चाहिए, कंजर्वेशन ऑफ मास तो वैलिड होता ही होता है, कंजर्वेशन ऑफ चार्ज भी होना चाहिए। अगर कोई रिएक्शन, केमिकल रिएक्शन की बात करें तो कंजर्वेशन ऑफ चार्ज भी होना ही होना चाहिए। ये देख लो कंजर्वेशन ऑफ चार्ज, इधर कितना चार्ज है अपने पास, इधर कितना चार्ज है प्लस टू, तो इसके आगे थ्री लगाओ, इसके कितने आगे लगाओ टू, इधर कितना चार्ज हो गया प्लस सिक्स, इधर कितना हो गया प्लस सिक्स, वाई के कितने आइटम्स हो गए यहाँ टू, तो यहाँ टू लगाओ, एक्स के कितने आइटम्स हो गए थ्री, तो यहाँ थ्री लगाओ। सेल रिप्रेजेंटेशन ऐसे होगा, सेल रिप्रेजेंटेशन ऐसे होगा, सेल रिप्रेजेंटेशन ऐसे होगा। उसके बाद ई नॉट सेल अगर निकालने जाओगे, इसका ई नॉट सेल निकालने जाओगे, जिसका जो हो रहा है, ध्यान रखना यहां स्टोइकियोमेट्री नहीं यूज करनी है, ई नॉट सेल निकालने जाओगे तो जिसका जो हो रहा है, सर वाई का क्या हो रहा है, वाई का ऑक्सीडेशन हो रहा है, तो वाई का ऑक्सीडेशन पोटेंशियल। और क्यों? क्योंकि सर जो चीज हो रही होगी उसी से वोल्टेज जनरेट होगी ना। और एक्स का क्या हो रहा होगा, एक्स का क्या हो रहा है, रिडक्शन हो रहा है, तो एक्स का रिडक्शन पोटेंशियल। बस यही यूज करो, यही यूज करो, आंसर आना शुरू हो जाएगा। ये अपने पास इस तरह की छोटी छोटी चीजें करते चले जाओ। अब इसको हम कन्वेंशनल मेथड से भी करेंगे, बस आपको मैं क्या समझाना चाह रहा हूं, मैं एक घंटे में सिर्फ और सिर्फ Electrochemical cell कैसे होता है, Electrochemical cell कैसे होता है, क्या करते हैं, ये सब चीजें लिखना सिखा रहा हूं कि सर सेल का रिप्रेजेंटेशन होगा, सेल में जो ऑक्सीडेशन हो रहा है ऑक्सीडेशन कीजिए। यहाँ पे सर लॉ ऑफ हम लोग क्या कर रहे हैं, कंजर्वेशन ऑफ, यहाँ क्या कर रहे हैं, लॉ के बदले इसको क्या लिख रहा हूं यहाँ पे, यहाँ पे दो चीजें हम लोग कंजर्व करते हैं, कंजर्वेशन ऑफ, यहाँ पे आपको देखोगे तो कंजर्वेशन ऑफ चार्ज भी होगा, चार्ज भी आपको कंजर्व करना पड़ेगा, मास भी कंजर्व करना पड़ेगा, एटम भी कंजर्व करना पड़ता है। जब भी आप बड़ी रिएक्शन में क्लास टेंथ तक आप मास कंजर्व करते हो, लेकिन जैसे जैसे आप बड़े होते हो आपको क्या करना पड़ता है, conservation of atom, conservation of mass, conservation of वो सारी चीजें ऐड करनी पड़ती है। अगर आपको कोई बैटरी दी है तो उसको ऐसे लिखा जाएगा, उसका रिएक्शन ऐसे लिखा जाएगा, उसकी वोल्टेज ऐसे निकाली जाएगी। अब यहां से, अब यहां से, यहां से, यहां से मेरे ऊपर कहानी अब अलग टाइप की शुरू होगी। मैंने पहले Electrochemical cell बता दिया, Electrochemical cell को रिप्रेजेंट करना बता दिया, उसकी वैल्यूज क्या होती है, ऑक्सीडेशन पोटेंशियल, रिडक्शन पोटेंशियल क्या होता है, इसके ऊपर फिर से डिस्कशन लेके आएंगे। लेकिन हाँ, पहले ये तो देखें, पहले ये तो देखें कि हाँ भाई कौन कौन सी चीजें, कौन कौन सी चीजें कैसे दिखती हैं, क्या होता है, इस चैप्टर में पढ़ना क्या था, सर ये एनोड क्या होता है, कैथोड क्या होता है, ये सारी कहानी हमने कर ली है। तो अब मेरे पास जो चीज आएगी वो होगी बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज कि भैया सामने वाला ऑक्सीडाइज क्यों करेगा, सामने वाला रिड्यूस क्यों करेगा, और कोई ऑक्सीडाइज करता है तो क्या करता है। एक सिंपल चीज सोचो, एक सिंपल सी चीज सोचो, ठीक है ना, आप सिंपल सा सोचो, अगर मैं से बोला जाए, ठीक है, अच्छा चलो एक काम कर लेते हैं, थोड़ा सा यस और नो करवा लेते हैं। यहाँ तक कितने लोग कर लोगे, यहाँ तक कितने लोगों को समझ में आ गया है, जो कमेंट वाले हैं अब अपने अपना जो पढ़ने वाले हैं अब बताओ, ठीक है, अब बताओ भाई यहाँ तक कितने लोग हो गए, यहाँ तक कितने लोगों को कोई डाउट आए तो फटाफट बताओ, क्योंकि भाई ये बहुत अच्छा चैप्टर है। जल्दी जल्दी यस सर नो सर जो भी है फटाफट दे दो जल्दी। इनर्ट और कैटलिस्ट बता दूंगा अभी कहाँ पे लिखते हैं। ब्रेक, ब्रेक तो भाई ना मिलने वाला अभी, अभी तो स्टार्ट हुई है, छः बजे क्लास स्टार्ट हो रही है। हो गया, चलो। हाँ भाई सारे क्वेश्चंस आप कर सकते हो, बस यहाँ तक ना आप थ्योरी थ्योरी कर रहे थे। देखो पहला घंटा बहुत इंपॉर्टेंट था, पहला वाला आवर, इसमें सारा का सारा एक बेसिक थ्योरी बना ली कि Electrochemical cell ऐसा होता है। अब यहाँ से स्टार्ट करेंगे तो इसके ऊपर न्यूमेरिकल्स आ जाएंगे, लेकिन हाँ यहाँ तक तो चीज़ें क्लियर हो गई कि हाँ भाई सॉल्ट ब्रिज होता है, ये वर्ड होता है, ऐसा नहीं बेहोश होगा अरे सर ये क्या होगा, एक बंदा सिलेबस कब खत्म होगा, सिलेबस तो बेटा पढ़ने वालों का कब का खत्म हो गया, आप थोड़ा डिले हुए होंगे तभी आप यहाँ आए हो, ठीक है ना, तो बेटर है कि ये चीज़ ना पूछो, ठीक है। अब ये मत बोलना सर आप लोगों ने गलती करी, आप पहले उम्मीद शुरू कर देते, बेटा हमने यकीन शुरू कर दी थी, अर्जुना शुरू कर दी थी, लक्ष्य शुरू कर दिया था, हम तो बहुत पहले से क्लियर थे, ठीक है, हम तो बहुत पहले से क्लियर थे कि हमें बच्चों का रिजल्ट देना है, आप थोड़े लेट हुए तो कोई दिक्कत नहीं, अभी भी टाइम है, कर ले भाई। चलो मैं ये बोल रहा हूँ, अच्छा फॉर्मूला में भी कैथोड एनोड माइनस प्लस का रुक जाओ आएंगे, होता ना वो ठहरो जरा, वो अलग ठहरो थोड़ा सा आ जाएगा, ओके। हाँ चलो मैं ये बोल रहा हूँ, मैंने ये बोला कि भाई मेरे पास आ गया Electrochemical cell. अब Electrochemical cell में एक चीज मैंने देखी कि Electrochemical cell में एक बंदा क्या कर रहा है ऑक्सीडाइज, और एक बंदा क्या हो रहा है खुद को रिड्यूस कर रहा है, ठीक है। अच्छा ये भी मेरी हमारी ही गलती है और आपने बैच, हाँ मतलब पूछने वाले भाई ठीक है ना बेटा, हमारी गलती नहीं है ना यार, हमने तो बहुत पहले से हमने तो क्रैश कोर्स का सिलेबस कब का खत्म कर दिया, क्रैश मतलब मैं तो हम लोग मजाक उड़ाते हैं कि यकीन 1.0, यकीन 2.0, यकीन 3.0, क्रैश कोर्स 1.0, क्रैश कोर्स 2.0, उम्मीद 1.0, ठीक है, मतलब 1. वगैरह उम्मीद हो गई, उसके बाद भी नीट वहाँ रिवीजन हो गया, अब उससे ज़्यादा क्या होता है, ठीक है। अब तो बस यही बाकी रह गया कि सर एग्ज़ाम भी आप ही दे ही दो सर, एक ऑनलाइन एग्ज़ाम कर देते हैं सबका हैक वैक करके आप ही दे दिया करो, ठीक है। हाँ स्टोइकियोमेट्री ई नॉट सेल में नहीं यूज करते, अभी फिर से आएंगे, पहले आप एक काम करते हैं, मैंने आपको एक एक चीज बता दी, एनोड पे बता दिया, कैथोड बता दिया, मैंने अलग अलग बता दिया। अब एक सिंपल चीज पकड़ना शुरू करते हैं, सिंपल चीज पकड़ना शुरू करते हैं, वो क्या है कि सर Electrode का एक बंदा अगर कहीं पे जाता है तो उसका कैसे Electrode, electrode potential क्या होता है और वो किसको रिप्रेजेंट करता है। Electrode potential में एक रिडक्शन पोटेंशियल किसको कहते हैं, ऑक्सीडेशन पोटेंशियल किसको कहते हैं, इन सब का मीनिंग क्या होता है। एक्चुअली देखो Electrode potential की बात करें, ठीक है, Electrode potential की बात करें तो ठीक है, अच्छी बात है कोई अगर लगातार उम्मीद चल रहा है और उम्मीद को फॉलो कर रहा है तो। Electrode potential की बात करें तो सुनना ध्यान से, फिर इसके ऊपर कहानी शुरू करेंगे। Electrode potential क्या करता है, क्योंकि अब यहां से न्यूमेरिकल्स, यहां से फिर से अब क्वेश्चंस बेटा, अब यहां से क्वेश्चन शुरू हो जाएंगे अब इस चैप्टर के, और अब अगले एक डेढ़ घंटे में क्वेश्चन ही क्वेश्चन मिलने वाले। Electrode potential की बात करें तो Electrode potential क्या है कि Electrode और इलेक्ट्रोलिटिक सॉलिड उसके बीच में जो potential होता है, वोल्टेज होता है। अब potential तो कोई किसी को डाउट तो नहीं है ना भाई, ठीक है, potential में तो किसी को डाउट नहीं है, potential क्या होता है सर, ये सर सब समझ में आया, लेकिन potential वोल्टेज क्या होता है बेटा ये मत बोल देना कि सर ये कोई सर, सर ये सब समझ में आया कि ई नॉट सेल ऐसे होता है और ये लास्ट में 1.1 के आगे वी क्या है, ठीक है सर ये वी ऐसे क्यों लिखा आपने, ऐसे क्यों नहीं लिख दिया ये वी, अच्छा लगता सर, ठीक है, ये मत कर देना भाई, ठीक है ना, टीचर डिस्प्रेशन में चला जाएगा अगर ये सब पूछना शुरू कर दिया तो, ठीक है कि हाँ भाई ये पूछ रहे हैं। मैं ये बोल रहा हूँ कि <laughs> Electrode मतलब वोल्टेज डिफरेंस किसके बीच में, Electrode एंड electrolytic solution के बीच में। उसके बाद, उसके बाद अगर मैं बात करूं Electrode potential तो किसके किसके ऊपर डिपेंड करता है, या डिपेंड करता है किसका Electrode है, कॉपर का है, सिल्वर का है, किसका Electrode है, टेम्परेचर कैसा है, टेम्परेचर कैसा है, और लास्ट वन कि Concentration कैसा है। अब ये तीन मैंने क्यों बताए, ऑब्वियस है डेफिनेशन इंपॉर्टेंट नहीं है, किसके फैक्टर्स के ऊपर डिपेंड करता है ये सब इंपॉर्टेंट है। कौन कौन से फैक्टर्स के ऊपर डिपेंड करता है, नेचर ऑफ Electrode, टेम्परेचर पे। अदरवाइज क्या होता है, सेम कॉपर का जो वैल्यू होता है वही जिंक का हो जाता है, लेकिन अलग अलग होता है। क्यों? क्योंकि अलग अलग टाइप के इलेक्ट्रोड्स हैं, टेम्परेचर अलग अलग, रूम टेम्परेचर पे सारे फॉर्मूले ड्राइव होंगे, Concentration ऑफ आयंस के ऊपर भी डिपेंड करेगा। मेरे लिए दो टाइप के Electrode potential बहुत ज्यादा काम के हैं, दो टाइप के Electrode potential बहुत ज्यादा काम के हैं। एक कौन सा है, रिडक्शन potential। एक क्या होता है रिडक्शन potential, और एक क्या होता है ऑक्सीडेशन potential। अब मैं सिंपल सा, रिडक्शन potential क्या है, रिडक्शन potential कहां होता था, मेरे पास बैटरी के दो टर्मिनल्स थे, मेरे पास बैटरी के दो टर्मिनल्स थे। मैं सर इसी को रिडक्शन potential को बात करूं, अगर रिडक्शन potential की बात करता हूं, अगर रिडक्शन potential की बात करता हूं तो रिडक्शन potential को Electrochemical cell में यहां पे क्या लिख सकता हूं, कैथोड का potential लिख सकता हूं, कैथोड का potential लिख सकता हूं। क्यों? क्योंकि कैथोड पे क्या हो रहा होगा, रिडक्शन ही तो होता है। एनोड की बात करें तो एनोड का रिएक्शन क्या होता है, ऑक्सीडेशन potential। तो रिडक्शन potential हो चाहे ऑक्सीडेशन potential हो, ध्यान से देखना रिडक्शन potential को कैसे लिखूंगा सर। अब रिडक्शन को ऐसे तो लिख सकते हो ना आप, रिडक्शन का मतलब क्या होता है, यही तो होता है आपका। अब ये मत बोलना रिडक्शन क्या होता है, रिडक्शन मतलब जहां पे आपका चार्ज क्या हो जाए, डिक्रीज कर जाए, जहां पे आपका चार्ज क्या हो जाए, डिक्रीज कर जाए। तो ए प्लस थ्री से क्या हो जाए, ए हो गया, ये रिडक्शन potential है। अगर रिडक्शन potential की वैल्यू मान लो अपने पास रिडक्शन potential ऐसे लिख सकता हूं, ये क्या रिप्रेजेंट करता है, ये क्या रिप्रेजेंट करता है उसके बारे में डिस्कशन शुरू करेंगे। एक मिनट ध्यान से देखना।
ऑक्सीडेशन potential की बात करें तो ऑक्सीडेशन potential क्या होगा? अगर ऑक्सीडेशन potential की बात करें तो ऑक्सीडेशन potential किसी का लिखना है तो वो ऐसे भी लिखा जा सकता है, बी से कहाँ चला गया, बी प्लस टू पे। ये क्या है? ऑक्सीडेशन, बी से बी। सर चार्ज आपका जब इंक्रीज होता है, चार्ज आपका जब इंक्रीज होता है तो उसको ऑक्सीडेशन बोलते हैं, और चार्ज जब डिक्रीज होता है तो रिडक्शन बोलते हैं। अगर रिडक्शन का potential देख रहे हो तो रिडक्शन potential कैथोड पे, और ऑक्सीडेशन potential कहाँ देखोगे? एनोड पे। ऑक्सीडेशन potential कहाँ देखते हैं? एनोड पे। पक्का ध्यान से देखो, अरे सॉल्यूशन भी हो जाएगा, पहले जो चल रहा है उसको एंजॉय कर। मैं बोल रहा हूं ऑक्सीडेशन, ये रिडक्शन potential क्या बताता है? ये रिडक्शन potential क्या बताता है? ये रिडक्शन potential बताता है, ध्यान से सुनना, टेंडेंसी टू, रिडक्शन potential बताता है tendency to it get reduced, मतलब खुद की tendency, tendency to get reduced. अगर मैं रिडक्शन potential की बात करूं तो मैं ये बता रहा हूं कि भाई साहब अगर मुझे ए को, अगर मैं इसका वोल्टेज मान लो अगर ले रहा हूं 1.3 वोल्ट, तो इसका मतलब ये है कि भाई साहब मेरी टेंडेंसी ये है, अगर मेरा ए प्लस थ्री से मैं ए आऊंगा, अगर मुझे कोई रिड्यूस कर देगा ना सर, तो मैं आपको कितना वोल्टेज दूंगा? 1.3 वोल्टेज। मैं आपको कितना वोल्टेज दूंगा? 1.3 voltage. Tendency to get reduce को क्या बोलते हैं? रिडक्शन potential बोलते हैं। मतलब अगर ए को सर कोई रिड्यूस कर देगा ए प्लस थ्री से ए में, तो वो क्या कहलाएगा कि सर मैं क्या बहुत शानदार इंसान हूं, मैं क्या करूंगा? 1.3 वोल्ट आपको दूंगा, वोल्टेज इतना दूंगा पक्का। सिमिलरली ऑक्सीडेशन potential की अगर बात करूं, अगर मैं इसका ऑक्सीडेशन potential 2.4 वोल्ट लिखता हूं, बेटा अगर आप इसको समझ गए तो इसका उसी का जुड़वा भाई है। ये किसको रिप्रेजेंट करेगा सर? ये क्या बताने की कोशिश कर रहा है? Tendency to get oxidised, tendency to get oxidised. Sir ये किसकी टेंडेंसी बता रहा है? अपने ऑक्सीडाइज होने की टेंडेंसी बता रहा है। मतलब अगर बी को ऑक्सीडाइज करोगे आप, अगर आप बी को ऑक्सीडाइज करोगे तो आपको क्या बताएगा? वो प्लस टू पॉइंट फोर वोल्टेज दे देगा, आपको पॉजिटिव वोल्टेज दे देगा पक्का। अब ध्यान से सुनना, अब कोई बंदा बोले कि सर एक सिंपल सी बताता हूं, रिडक्शन potential क्या है? Tendency to get oxidise, sorry tendency to get reduce. Oxidation potential क्या है? Tendency to get reduce, oxidise. एक बात बता, अगर मेरी टेंडेंसी, अगर मेरी टेंडेंसी ऑक्सीडाइज होने की है, ध्यान सुनना, अगर मेरी टेंडेंसी ऑक्सीडाइज होने की है, अगर मैं खुद को ऑक्सीडाइज करूंगा, ध्यान सुनना, अगर मैं खुद को ऑक्सीडाइज करूंगा तो दूसरे को क्या करूंगा? दूसरों को क्या करूंगा? अगर मैं खुद को ऑक्सीडाइज करूंगा तो दूसरे को क्या करूंगा? मैं दूसरे को क्या करूंगा? रिड्यूस करूंगा। दूसरे को क्या करूंगा? रिड्यूस करूंगा। तो ये देख लेना, यहां सब जगह ऐड कर देता हूं खुद को, itself, tendency to get oxidise itself, tendency to get oxidise itself, अपने आप को, टेंडेंसी टू गेट ऑक्सीडाइज, अपने आप को ऑक्सीडाइज करने की टेंडेंसी यहाँ पे अपने आप को, मतलब सर ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, ध्यान से देख लो, मैं फिर से बोल रहा हूं, अगर मेरा ऑक्सीडेशन potential हाई है मतलब मैं चाहता हूं कि मैं खुद को ऑक्सीडाइज करूं, मैं खुद को ऑक्सीडाइज करूंगा तो आपको पॉजिटिव वोल्टेज दे दूंगा, और मैं अगर खुद को ऑक्सीडाइज करूंगा तो सामने वाले को क्या करूंगा, रिड्यूस करूंगा। अगर मैं खुद को ऑक्सीडाइज करूंगा तो मैं एक अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट दूंगा, क्यों? क्योंकि मैं दूसरे को क्या करूंगा, रिड्यूस कर रहा हूं। पक्का हो जाएगा, ध्यान सुन लो। ऑक्सीडेशन potential, रिडक्शन potential की बात करता हूं, एक सिंपल सी लाइन सुनना। अगर देख लो ई नॉट, अगर रिडक्शन potential दिया जाए, अगर रिडक्शन potential देख लो अपने पास Z प्लस थ्री से Z की वैल्यू 0.4 वोल्ट है, ध्यान से देखना। और सर Y प्लस थ्री से Y प्लस थ्री से Y की वोल्टेज सर 0.6 वोल्ट है। मुझे एक लाइन बताना, ध्यान से सुन के देखना, सुन के देखना, मुझे बताओगे सर किसका टेंडेंसी खुद की रिडक्शन होने की ज्यादा है, Z की ज्यादा है या Y की ज्यादा है? किसकी रिडक्शन टेंडेंसी ज्यादा है? कौन खुद को ज्यादा रिड्यूस करना चाहता है? प्लीज बेटा आंसर बताओ, कौन खुद को ज्यादा जल्दी रिड्यूस करना चाहता है, Z या Y? कौन जल्दी से जल्दी खुद को रिड्यूस करना चाहता है? फटाफट मुझे आंसर बताना शुरू करो, कौन जल्दी से जल्दी खुद को रिड्यूस करना चाहता है बताओगे? अगर मैं बात करूं tendency to, tendency to, tendency to it get reduced itself, अगर रिड्यूस की बात करें गेट रिड्यूस्ड इटसेल्फ, अगर खुद के रिडक्शन की बात करें तो किसकी टेंडेंसी ज्यादा होगी सर? Y प्लस थ्री की टेंडेंसी ज्यादा होगी, किसके टेंडेंसी के रिस्पेक्ट में? Z प्लस थ्री के रिस्पेक्ट में। यही होगा ना, क्यों? क्योंकि सर किसका वोल्टेज ज्यादा है, किसका वोल्टेज ज्यादा है? Y प्लस थ्री का। वो बंदा देखो दोनों दोनों रिड्यूस होना चाहते हैं, दोनों के दोनों रिड्यूस होना चाहते हैं, लेकिन दोनों में से किसकी टेंडेंसी ज्यादा है सर? इसका रिडक्शन potential कितना है 0.4, इसका रिडक्शन potential कितना है 0.6। अगर आपका रिडक्शन potential हाई है मतलब आपकी टेंडेंसी ज्यादा है। किसी ने बोला सर अगर ये ज्यादा तेजी से रिड्यूस करेगा, अगर ये ज्यादा तेजी से रिड्यूस करेगा, y प्लस थ्री ज्यादा तेजी से रिड्यूस करेगा, तो आप मुझे बताओगे सर ये खुद को रिड्यूस करेगा, अगर ये खुद को रिड्यूस करेगा तो सर दूसरे को क्या करेगा, ऑक्सीडाइज। मेरे से क्वेश्चन ये पूछ दिया गया बेस्ट ऑक्सीडाइजिंग एजेंट बताइए। अगर मेरे से क्वेश्चन पूछ दिया गया ऑक्सीडाइजिंग एजेंट पावर बताइए, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कौन सा होगा, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट अच्छा कौन सा होगा बताओगे, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का ऑर्डर क्या होगा, सबसे अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कौन सा होगा, सबसे अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कौन सा होगा, अगेन कौन सा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट अच्छा होगा, y plus three is greater than Z plus three, क्या होगा अगेन ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कौन सा अच्छा होगा? क्यों? अरे सर सीधी सी बात है ना, आपकी टेंडेंसी, आप बोल रहे हो मैं सबसे तेजी से रिड्यूस करूंगा, मैं खुद को सबसे पहले रिड्यूस करूंगा, अगर मैं खुद को पहले रिड्यूस करूंगा तो ऑब्वियस है ना मैं सबसे पहले दूसरे को क्या करूंगा, जैसे ही मैं खुद को रिड्यूस करूंगा दूसरे को क्या करूंगा, ऑक्सीडाइज करूंगा। तो बेस्ट ऑक्सीडाइजिंग एजेंट सर देख लो, आपने रिडक्शन potential का एग्जांपल दे रहा हूं मैं, क्यों? क्योंकि आईयूपीएसी में रिडक्शन potential की बात की जाती है, रिडक्शन potential स्टैंडर्ड potential बोला जाता है, इसलिए रिडक्शन potential बता रहा हूं। अगर आपका रिडक्शन potential हाई है मतलब आपकी टेंडेंसी खुद को रिड्यूस करने की हाई होगी और दूसरे को ऑक्सीडाइज करने की, मतलब जिसका रिडक्शन potential हाई होता है वो बेस्ट ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है। लिख सकता हूं, लिख सकता हूं पक्का सर? ये देखो एक लाइन लिख रहा हूं sir, reduction potential, reduction potential जिसका हाई होता है, देख बेटा कोई चीज रटना मत, अगर समझने की कोशिश करोगे किसी चीज को रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अगर रिडक्शन potential हाई है मतलब tendency to, tendency to get reduced itself, tendency to get reduced itself आपकी क्या हो जाएगी, हाई हो जाएगी, और आपकी ऑक्सीडाइजिंग पावर क्या होगी, आपकी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट पावर क्या होगी, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट या आपकी ऑक्सीडाइजिंग पावर क्या होगी, बहुत हाई होगी। लिख सकते हैं ना? अरे पक्का भाई देख लो, अगर आपका रिडक्शन potential हाई है मतलब आप खुद को रिड्यूस करना चाहते हो, और जब आप खुद को रिड्यूस करोगे तो आप दूसरे को क्या करोगे, ऑक्सीडाइज करोगे। जब खुद को रिड्यूस करोगे तो दूसरे को क्या करोगे, ऑक्सीडाइज करोगे, पक्का हो जाएगा। अच्छा, अब किसने बोला सर ये तो आपने इस पे बताया रिडक्शन potential पे, अब, अब सर ऑक्सीडेशन potential बताइए। अरे भैया मतलब सीधी सी बात है, जो उसके ऊपर वैलिड है वही इसके ऊपर भी होगा। अगर किसी का ऑक्सीडेशन potential हाई है, देखना आप, चलो मुझे क्वेश्चन का आंसर बताना, ध्यान से सुनना। अगर किसी का ऑक्सीडेशन potential हाई है, अब देखना अपने पास मान लो P है, P से P प्लस टू गया, इसका वोल्टेज दिया गया है 2.6 वोल्ट, और देखना अपने पास ये Q है, Q से प्लस थ्री गया, इसका वोल्टेज दिया गया है आपको सर, इसकी वोल्टेज 0.7 वोल्ट दिया गया है। मुझे बताओगे सबसे, सबसे ज्यादा टेंडेंसी टू गेट ऑक्सीडाइज किसकी ज्यादा होगी? Tendency to get oxidise itself, अपने आप को ऑक्सीडाइज करने की tendency to get oxidise itself किसकी ज्यादा होगी? कौन जल्दी अपने आप को ऑक्सीडाइज करेगा? टेंडेंसी किसकी ज्यादा होगी? किसकी ज्यादा टेंडेंसी होगी ऑक्सीडाइज करने की, किसकी ज्यादा होगी? सर मैं लिख सकता हूं P की ज्यादा होगी, किससे? Q से। P की ज्यादा होगी Q से। कैसे सर? ऑक्सीडेशन potential ज्यादा है, ऑक्सीडेशन potential ज्यादा है बेटा। अगर आपका ऑक्सीडेशन potential ज्यादा है, आप किसको रिप्रेजेंट करते हो? टेंडेंसी को ही तो रिप्रेजेंट करते हो। मैं वोल्टेज कब दूंगा ज्यादा? अरे सीधी सी बात है ना, तुम सब लोग एक बात बताओ, यूट्यूब पे 50 लाख वीडियोस पढ़े, तुम यहां बैठे हो, क्यों पढ़े हो? क्यों तुम्हें पता है कि भैया इस वीडियो से पढ़ेंगे ना तो जिंदगी में कुछ ज्यादा मार्क्स आ जाएंगे, लाइफ में स्टेबिलिटी आ जाएगी। सीधी सी बात है, तुम्हारी खुद की टेंडेंसी है। अरे तुम्हारी खुद की टेंडेंसी, जब तुम्हारी टेंडेंसी खुद की अच्छी होगी ना, तुम्हें टीचर्स भी अच्छा लगेंगे, तुम्हें पढ़ने का माहौल भी अच्छा मिल जाएगा, क्योंकि आपकी खुद की टेंडेंसी अच्छी है। इसीलिए बोल रहा हूं tendency to get itself oxidise, सबसे ज्यादा ऑक्सीडेशन टेंडेंसी किसकी है? पी की या क्यू की? पी की। अगर पी अगर पी भैया, पी अगर बंदा सबसे अच्छा, सबसे जल्दी ऑक्सीडाइज हो रहा है तो मैं बोल सकता हूं कि सर रिड्यूसिंग एजेंट का या रिड्यूसिंग पावर का ऑर्डर क्या होगा, रिड्यूसिंग एजेंट या रिड्यूसिंग पावर का ऑर्डर क्या होगा, रिड्यूसिंग एजेंट या रिड्यूसिंग पावर का ऑर्डर क्या होगा सर, सेम ऑर्डर होगा क्या सर? पी सबसे बेस्ट रिड्यूसिंग एजेंट होगा एज कंपेयर टू क्यू, सबसे बेस्ट रिड्यूसिंग एजेंट होगा एज कंपेयर टू, ठीक है, हो जाएगा, श्योर हो, साथ साथ रिवाइज कर लोगे। देख ले बेटा आज जो चैप्टर है ना, मैं बोल रहा हूँ शुरुआत का कि भैया आज के चैप्टर में बहुत सारी सही चीजें होने वाली है, ठीक है, बहुत सारी चीजें होने वाली है, लेकिन हाँ ये तभी हो पाएगा, तभी हो पाएगा जब आप साथ में बने रहोगे। एक को याद रखो, मैं नहीं कर रहा हूँ दोनों को, ऑब्वियसली दोनों क्यों याद रखना यार, मैं सिंपल सा एक लॉजिक लगा देता हूँ ना, मैं यहाँ पे फिर से लिख देता हूँ, ये देख लो, मैंने बोला ऑक्सीडेशन potential आपका हाई है, अगर आपका ऑक्सीडेशन potential हाई है, अगर आपका ऑक्सीडेशन potential हाई है तो आप क्या करने वाले हो, ऑक्सीडेशन potential हाई है तो देखना tendency to, tendency to get oxidise, tendency to get oxidise. आप अच्छा दूसरे बोलते सर अपने आप को ऑक्सीडाइज कर रहा है तो दूसरे को रिड्यूस क्यों करेगा? अरे भाई बेसिक, बेसिक चीज समझना, आप अगर ऑक्सीडाइज करोगे तो दूसरे को क्या करना पड़ेगा, आप इलेक्ट्रॉन लूज कर रहे हो ना, और जब इलेक्ट्रॉन लूज करोगे तो भैया इलेक्ट्रॉन लूज करोगे, सामने वाला क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन गेन करेगा, तो रिड्यूसिंग पावर क्या हो जाएगी, रिड्यूसिंग एजेंट या रिड्यूसिंग पावर क्या हो जाएगी सर आपकी इंक्रीज हो जाएगी, रिड्यूसिंग पावर क्या हो जाएगी आपकी इंक्रीज हो जाएगी। मतलब एक दूसरे के अपोजिट चलते हैं। अगर मेरा ऑक्सीडेशन potential हाई है तो मैं एक अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट हूं, अगर मेरा रिडक्शन potential हाई है तो मैं एक अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हूं, अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हो, पक्का हो जाएगा सर। देख लो, ये देख लो, रिडक्शन potential, ऑक्सीडेशन potential, इन दोनों का रिलेशन देख लो, इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू दिस, पक्का। अच्छा मुझे कहने वाला सर ये ऑक्सीडेशन potential रिडक्शन potential हो गया, इससे मुझे और क्या फायदा होने वाला है? अरे भाई, भाई एक सिंपल चीज देख ले, अगर तुझे पता चल गया कि तेरा रिडक्शन potential, इन दोनों के बीच ज्यादा डिफरेंस है नहीं। एक बात बता, जो बंदा, क्योंकि ई नॉट सेल देखोगे, एक सिंपल सा लाइन लिखने वाला हूं, ये देख लो, अगर एक सिंपल सी लाइन बोली जाती है, किसी का ऑक्सीडेशन potential दिया हुआ है, किसी का ऑक्सीडेशन potential दिया हुआ है और किसी उसी बंदे का रिडक्शन potential की बात की जाएगी, तो ऑक्सीडेशन और रिडक्शन potential का मैग्नीट्यूड जो होता है वो क्या होता है, इक्वल होता है। क्योंकि सर दोनों टेंडेंसी है, एक साइड हो सकता है जाने की टेंडेंसी अगर प्लस में है तो उधर से आने की टेंडेंसी क्या हो जाएगी, माइनस में हो जाएगी। सर ये जाने की टेंडेंसी अगर प्लस में है तो उधर से आने की टेंडेंसी क्या हो जाएगी, माइनस में हो जाएगी। और मैं अगर लिखना चाहूं तो मैं ऐसा लिख सकता हूं कि oxidation potential is nothing sir, oxidation potential is nothing, reduction potential magnitude तो चलो सेम ही है, प्लस अगर ये प्लस में है तो ये क्या होगा, माइनस, और अगर माइनस है तो ये क्या हो जाएगा, प्लस। देख लो सर सामने वाला, देखना ध्यान से मैंने क्या लिखा, ये देख ले भाई कैसे लिखते हैं। जब भी इस तरह का कन्वेंशन दिख जाएगा अपनी लाइफ में, जब भी इस तरह का कन्वेंशन दिख जाएगा अपनी लाइफ में तो आप ऐसे पकड़ लेना। ये देख लो मैंने क्या बोला, मैंने बोला अगर ये प्लस में है तो ये क्या होगा, माइनस, और अगर ये माइनस में है तो ये क्या हो जाएगा, प्लस में। एग्जाम हॉल में कहीं ऐसा दिख जाए तो घबराना नहीं, घबराना नहीं भाई, ये सेम चीज है। ऑक्सीडेशन potential, रिडक्शन potential अगर बात करूं तो ये सेम चीज आएगा। दोनों का मैग्नीट्यूड क्या होता है, दोनों का मैग्नीट्यूड क्या होता है, सेम होता है। दोनों का मैग्नीट्यूड क्या होता है, सेम होता है, बस एक प्लस होगा तो दूसरा माइनस, एक माइनस होगा दूसरा प्लस। जैसे फॉर एग्जाम्पल देख लो एक चीज, एक सिंपल चीज बताता हूं। अरे भैया ए प्लस थ्री से ए जाते हो, ये क्या है, ये रिडक्शन potential है सर, और ये रिडक्शन potential है, ये रिडक्शन potential है। अगर इसकी वैल्यू 1.4 वोल्ट है तो सर अगर अपोजिट कर देंगे, अगर आप अपोजिट कर देंगे, ए से ए प्लस थ्री में चले जाएँगे तो सर ये क्या कहलाएगा, ऑक्सीडेशन potential. और इसकी वैल्यू सर मैग्नीट्यूड तो सेम रहेगा, क्योंकि इधर से जाने की टेंडेंसी अगर पॉजिटिव में है तो उधर से आने की टेंडेंसी क्या हो जाएगी, नेगेटिव हो जाएगी। तो ये वैल्यूज कुछ भी डिफरेंट नहीं होता, बस मीनिंग समझना है, मीनिंग समझने के साथ साथ चीजों को रिलेट करना है कि भाई कुछ है नहीं, ऑक्सीडेशन potential रिडक्शन potential कुछ है नहीं, बस करना क्या है, ऑक्सीडेशन potential रिडक्शन potential में करना क्या होता है कि भाई साहब आपको बस ये टेंडेंसी को बताता है। अगर मेरा ऑक्सीडेशन potential हाई है मतलब मैं खुद को ऑक्सीडाइज करना चाहता हूं, सामने वाले को रिड्यूस करना चाहता हूं। अगर मेरी tendency oxidation reduction potential high है मतलब मैं खुद को रिड्यूस करना चाहता हूं, सामने वाले को ऑक्सीडाइज करना चाहता हूं। हो जाएगा सर, कर सकते हैं ये, ये कंप्लीट कर ले। मुझे पता चल गया ऑक्सीडेशन potential रिडक्शन potential क्या होता है। अब इन दोनों का मैग्नीट्यूड वाइज भी पता चल गया, तो अब इन दोनों को जोड़ना है, ऑक्सीडेशन रिडक्शन potential की कहानी करनी है, टेंडेंसी को रिप्रेजेंट करना है, चीजें खत्म करनी। अब आपको किसी का भी, किसी भी बैटरी का अगर ई नॉट सेल निकालना पड़ गया, चलो अब देखो किसी बैटरी का ई नॉट सेल निकालना पड़ गया तो आप निकालते रहो किसी बैटरी का ऑक्सीडेशन potential. जैसे किसने बोला कि सर आपने क्या बोला था, देखो अब मुझे किसने बोला कि sir standard EMF of the cell निकालो, standard EMF of the cell निकालो, EMF of cell, standard EMF of cell, उसको क्या लिखते हैं हम लोग, इसको शॉर्टकट में क्या लिख देते हैं, ई नॉट सेल। कोई रिएक्शन हो रही है, ध्यान से देखना, कोई रिएक्शन हो रही है, ये क्या है, पहले इसके ऊपर बेसिक चीजें बता दूँ। ये एक इंटेंसिव प्रॉपर्टी है, ये क्या है, एक इंटेंसिव प्रॉपर्टी है, और जब इंटेंसिव प्रॉपर्टी है तो इंडिपेंडेंट ऑफ मास होती है, इसीलिए ई नॉट ऑफ सेल में do not, do not affected by, do not affected by, ये अफेक्ट नहीं होता किससे, स्टोइशियोमेट्रिक कोफिशिएंट से। इसको कोई फर्क नहीं पड़ रहा कि स्टोइशियोमेट्री में टू लगा है, थ्री लगा है, स्टोइशियोमेट्रिक कोफिशिएंट से इसको कोई फर्क नहीं पड़ रहा, इसको कोई फर्क नहीं पड़ रहा।
E naught cell intensive property है, ई नॉट सेल इंटेंसिव प्रॉपर्टी है, ये ध्यान से देखना। ये क्या बोलता है कि कोई बैट, कोई भी रिएक्शन हो रही है, देख लो अपने पास, अगर मैं ये रिएक्शन लेके चल रहा हूं, अगर मैं ये रिएक्शन लेके चल रहा हूं Electrochemical cell में, अगर मैं ये रिएक्शन लेके चल रहा हूं Electrochemical cell के अंदर, तो ये देख लो इसमें क्या हो रहा है, ये एनोड पे क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है। एनोड पे क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है। अभी रिप्रेजेंट करना सिखाया था, ऑक्सीडेशन हो रहा है। ये कैथोड पे क्या हो रहा है, रिडक्शन हो रहा है। कैथोड पे क्या हो रहा है, रिडक्शन हो रहा है। मैंने आपसे क्या बोला, जिसका जो हो रहा हो, मतलब ये रिएक्शन में किसने बोल दिया कि सर ई नॉट सेल निकाल के दिखाओ, इस रिएक्शन का ई नॉट सेल निकाल के दिखाओ। देख भाई मेरे पास तरीके क्या क्या है, मेरे पास देख तरीके क्या क्या है। मैंने तुझे अभी थोड़ी देर पहले बताया था कि सर जिसका जो हो रहा हो, जिसका जो हो रहा हो वही सेम चीज देख लो अपने पास। सर जिसका ऑक्सीडेशन हो रहा हो उसका ऑक्सीडेशन ले लो, जिसका रिडक्शन हो रहा हो उसका रिडक्शन potential ले लो, कहानी खत्म। जिसका ऑक्सीडेशन हो रहा है उसका ऑक्सीडेशन ले लो, जिसका रिडक्शन हो रहा है उसका रिडक्शन potential ले लो। एक बात बताओ, ये क्या है, ये क्या है, ऑक्सीडेशन potential है, और ये क्या है, ऑक्सीडेशन potential. किसका ऑक्सीडेशन potential ले रहे हो, oxidation potential of anode, anode का ऑक्सीडेशन potential ले लो। और ये क्या है, रिडक्शन potential है। किसका रिडक्शन potential है, ये किसका रिडक्शन potential होगा, ये किसका रिडक्शन potential होगा, ये reduction potential at, reduction potential at cathode. जिसका जो हो रहा है, जिसका जो हो रहा है reduction potential at cathode, reduction potential at cathode ले लो, रिडक्शन potential एट कैथोड ले लो। ये मैंने आपको बताया। किसने बोला सर मुझे ना ये पसंद नहीं आ रहा, ये मैं ना ऐसे नहीं बात करूंगा, मैं ऐसे बात नहीं करूंगा, मुझे ना कुछ चीजें बताओ। बेटा एक साथ सारे क्वेश्चंस आएंगे, डोंट वरी, अभी सारे क्वेश्चंस एक साथ आएंगे, एक साथ आएंगे Electrochemical cell का जो अभी तक पढ़ेंगे। एक बात बताओ, किसने बोला मुझे सर ये पसंद नहीं है, मेरे हिसाब से सबसे बेस्ट फॉर्मूला है, जिसका जो हो रहा है उसको ऐड कर दो। लेकिन कोई बोलता है नहीं सर मुझे रिडक्शन टर्म potential के टर्म से बताइए, in terms of reduction potential, in terms of reduction potential को बार बार इतना बड़ा ना लिख के मैं ऐसे लिख देता हूं, in terms of reduction potential. तो एक बात बताओ, ई नॉट सेल की वैल्यू क्या लिखूंगा भैया, ये आपका ऑक्सीडेशन लिया हुआ है, आपका ऑक्सीडेशन दिया हुआ है, आपका ऑक्सीडेशन को मैं रिडक्शन में कन्वर्ट करना चाहता हूं तो माइनस करना पड़ेगा। तो क्या लिखूंगा कि सर इसका कॉपर प्लस टू का रिडक्शन potential तो आपने दिया ही था, minus of sorry plus E naught of, ये देख लो अपने पास, अगर मैं इसको लिख दूं रिडक्शन potential ऑफ, ऐसे लिख देता हूं, reduction potential of, reduction potential of इतना बड़ा कौन लिखेगा, कैथोड। अब कैथोड और इसका रिडक्शन potential, ऑक्सीडेशन potential है, माइनस ऑफ क्या हो जाएगा, minus of standard reduction potential of, standard reduction potential of anode.
क्यों? क्योंकि सर आपने ऑक्सीडेशन के बदले क्या लगा दिया, रिडक्शन। रिडक्शन ये पॉजिटिव था, जैसे ही रिडक्शन आया क्या आ जाएगा, माइनस आ जाएगा, कैथोड माइनस एनोड। बेटा आपको हर एक जगह ये फॉर्मूला मिल जाएगा, लेकिन आपको जिंदगी में एक ही फॉर्मूला नहीं याद करना। क्यों? क्योंकि हो सकता है ना यार सामने वाला क्या बोल दे, रिडक्शन potential के बदले क्या बोल दे, स्टैंडर्ड रिडक्शन potential के बदले क्या बोल दे कि नहीं सर ऑक्सीडेशन potential में चाहिए तो in terms of oxidation potential बात करेंगे, in terms of oxidation potential की बात करेंगे। अगर ऑक्सीडेशन potential के टर्म से बात करेंगे, एक ही फॉर्मूले को बस घुमा घुमा के लिख रहा हूं मैं और कुछ नहीं, ताकि भाई सामने वाला किसी भी तरीके से पूछे तुम्हें डरने की जरूरत नहीं है। राइट माइनस लेफ्ट लिखने की जरूरत नहीं भाई, ये सब, ये सब पुरानी बातें हैं, एग्जाम पास में है, अब उतना बेसिक पे मत जाओ। राइट माइनस लेफ्ट, कैथोड को राइट में बोलते हैं, एनोड को लेफ्ट बोलते हैं, ये सब नहीं बात करेंगे। किसने बोला सर आपने रिडक्शन potential के टर्म्स में क्या लिखा, कैथोड माइनस एनोड। क्यों? क्योंकि सर इसका तो रिडक्शन था, इसका क्या था, ऑक्सीडेशन। ऑक्सीडेशन को रिडक्शन में कन्वर्ट करेंगे तो क्या लगाना पड़ेगा, माइनस लगाना पड़ेगा। लेकिन, लेकिन एक बात बताओ, अब मैं बोल रहा हूं ऑक्सीडेशन potential है बताओ, तो ऑक्सीडेशन potential तो सर सिंपल सा है, ऑक्सीडेशन potential ऑफ क्या होगा, एनोड। और सर अब इसका ऑक्सीडेशन potential चाहिए तो क्या करेंगे, minus standard oxidation potential of क्या लिख देंगे अपने पास, कैथोड। तो ये छोटी छोटी चीजें हैं जिनको ध्यान रखना है कि सर आपको मेरे हिसाब से कोई पूछेगा बेस्ट तरीका ये है, बेस्ट तरीका ये है। क्यों? क्योंकि आपको दोनों के बीच का रिलेशन आता है, मास पे डिपेंड नहीं करता। सर इस E naught cell, E naught cell है वो जो तुम बात कर रहे हो Nernst equation है, वो ईएमएफ ऑफ द सेल है। मैं जिसकी बात कर रहा हूं वो किस पे बात कर रहा हूं, स्टैंडर्ड की बात कर रहा हूं। जब बैटरी स्टैंडर्ड ईएमएफ कब होता है यार, फिजिक्स में बात करेंगे तो क्या लिखते हैं स्टैंडर्ड ईएमएफ का मतलब? स्टैंडर्ड ईएमएफ का मतलब ये होता है जब current is, when no current is, when no current is withdrawn from battery, when no current is withdrawn from cell. जब बैटरी एकदम नई नई है उस टाइम पे जो वोल्टेज है वो, उस टाइम पे जो बैटरी है उस टाइम पे जो वोल्टेज है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, ई नॉट सेल बोलते हैं। उसको हम लोग क्या बोलते हैं, ई नॉट सेल बोलते हैं। उसको हम लोग क्या बोल देते हैं, ई नॉट सेल बोलते हैं। तो ये इंटेंसिव प्रॉपर्टी, इसको स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट से कोई लेना देना नहीं है, आपके ऊपर है, आपको जैसे चाहे वैसे फॉर्मूला यूज कर लो, चाहे तो ऑक्सीडेशन potential यूज कर लो। मेरे हिसाब से मैं प्लस करने वाला मास्टर हूं, मुझे राइट लेफ्ट माइनस करने की जरूरत नहीं, क्योंकि यहां कहीं भी कंफ्यूजन हो सकता है। एग्जाम हॉल में आप ये याद करके गए, पता चला एग्जाम हॉल में ये फॉर्मूला दे दिया, मैं इसको याद नहीं करना चाहता। मैं एक सिंपल चीज जानता हूं, मैं अपनी हर एक क्लास में ये बोलता हूं कि बेटा आप नॉर्मल चीज फॉलो करो, सीधी सीधी सी बात है, जिसका जो हो रहा है, अगर सामने वाले का ऑक्सीडेशन हो रहा है तो उसका ऑक्सीडेशन potential लो, सामने वाले का रिडक्शन हो रहा है तो रिडक्शन potential ले लेना, कुछ करना है नहीं बस। हाँ, ऑक्सीडेशन और रिडक्शन का बीच का कन्वर्जन आना चाहिए, कौन प्लस में है कौन सा माइनस में है, पक्का हो जाएगा सर। स्टैंडर्ड ईएमएफ। अच्छा एक बात बताओ, तुम खुद से सोचो।
अगर मुझसे कोई बोले कि सर बैटरी बनानी है मुझे, मुझे बैटरी बनानी है, बेस्ट बैटरी बनानी है, मुझे बेस्ट बैटरी बनानी है, सबसे हाई वोल्टेज की बैटरी बनानी है, सबसे हाई वोल्टेज की बैटरी बनानी है, तो कैसे बनाऊंगा मैं? कौन सी बैटरी में कौन सा टर्मिनल लूंगा, कौन सा टर्मिनल लूंगा, कैथोड कैसा लूंगा? अगर मेरे से कोई पूछ दे बेस्ट चॉइस, अगर मुझे बेस्ट बैटरी बनानी है, बेस्ट चॉइस फॉर, अगर कोई पूछ दे best choice for cathode, best choice for cathode क्या होगा, कैथोड पे किसको लूंगा? और अगर एनोड पे बात करूं तो बेस्ट चॉइस फॉर एनोड किसको लूंगा? अगर एनोड कैसा लेना चाहोगे, एनोड पे क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है, तुम क्या चाहोगे सर एनोड पे कौन से बंदे को लिया जाए, कैथोड पे कौन से बंदे को लिया जाए? सर एनोड पे उसको यूज करूंगा जिसका ऑक्सीडेशन potential क्या हो, ध्यान से सुनना, जिसका ऑक्सीडेशन potential क्या हो। अरे एनोड पे उसको लेने का फायदा है ना जिसका ऑक्सीडेशन potential क्या हो, हाई हो। एनोड पे उसको लो जिसका ऑक्सीडेशन potential क्या हो, हाई हो, या फिर ऑक्सीडेशन potential अगर हाई नहीं है तो आप ऑब्वियस है अपोजिट चले जाओ, तो इसका मतलब उसका रिडक्शन potential क्या होना चाहिए, लो होना चाहिए। रिडक्शन potential क्या होना चाहिए, लो होना चाहिए। सर देख लो, आपको बेस्ट चॉइस बोला जाए एनोड के लिए तो एनोड पे दो चीजें देखती है। एनोड पे सर रटो मत, एनोड पे ऑक्सीडेशन होता है, मैं किसको लूंगा ऑक्सीडेशन के लिए, मैं किसको लूंगा ऑक्सीडेशन के लिए एनोड में? भाई सर उसको लूंगा जिससे बेस्ट पॉजिटिव potential मिले, और एनोड पे मतलब कौन सा ऑक्सीडेशन potential हाई। दूसरा, दूसरा कैथोड के लिए कोई बात करेगा तो कैथोड पे क्या बोलूंगा कि सर कैथोड पे क्या होना चाहिए, आपका रिडक्शन potential क्या होना चाहिए। कैथोड पे हम चाहते हैं कि तुम रिड्यूस करो, और कैथोड पे जिसका रिडक्शन potential हाई है बेस्ट चॉइस वो बनेगा। बेटा सबके क्वेश्चंस मिलने वाले हैं, बस अभी इसलिए जानबूझ के करा रहा हूं ताकि पहले थ्योरी कंप्लीट हो जाए, उसके बाद क्वेश्चंस पे आएंगे, क्योंकि भैया बहुत सारे लोग होंगे जिनका बैकलॉग में होगा ये चैप्टर। ऑक्सीडेशन potential की बात करूं तो ऑक्सीडेशन potential क्या होना चाहिए, यहाँ पे, यहाँ पे ऑक्सीडेशन potential क्या होना चाहिए, लो होना चाहिए। ऑक्सीडेशन potential क्या होना चाहिए, लो। मुझे सिंपल सा किसी ने बोल दिया, सिंपल सा किसी ने बोल दिया कि भाई साहब आप सिंपल सी बात बोला जाए कि सर ये बैटरी बनानी है, बैटरी में ये लेना है, ये लेना है, ये कॉम्बिनेशन अगर आप फॉलो करते हो ना तो सर मैक्सिमम, मैक्सिमम क्या आने वाला है, maximum E naught of cell आएगा, मैक्सिमम ई नॉट सेल आएगा। ये कॉम्बिनेशन अगर आप फॉलो कर, फॉलो करते हो तो मैक्सिमम क्या आएगा, ई नॉट सेल आएगा। ठीक है, मैक्सिमम क्या आएगा, ई नॉट सेल आएगा। उदय वर्मा भाई अभी थोड़ी देर पहले बोला है, वो जो चीज होती है ई सेल के लिए होता है, मास पे डिपेंड नहीं करता, वो ई नॉट सेल इसको फर्क नहीं पड़ता, यहाँ टू है थ्री है कोई फर्क नहीं पड़ता। वो जो चीज होती है वो किसके ऊपर होती है, ई सेल के ऊपर। Nernst equation में Concentration आता है, यहाँ पे Concentration से कोई मतलब नहीं। इसीलिए अभी थोड़ी देर पहले बताया कि ये कब यूज करते हैं, जब करंट कभी भी, जब वोल्टेज ना, मतलब होता है ना बैटरी एकदम परफेक्ट, अभी जस्ट बैटरी को जस्ट खोल के निकाला ही है हम लोगों ने, वो वाली चीजें। पक्का श्योर हो? चलो अब पता चल गया स्टैंडर्ड ईएमएफ क्या होता है, बैटरी क्या होती है, ईएमएफ कैसे होता है, ठीक है, ईएमएफ की चीजें कैसे होती हैं, ये छोटी छोटी चीजें हमें पता चल गई, बैटरी ऐसा होता है। तो चलो यार एक काम करते हैं। अच्छा अब यहाँ पे ना एक बहुत सारे लोगों के अंदर दिमाग में खुरापात होती है, सर Electrochemical series नहीं बताया। ऐसे Electrochemical series भी बता दूंगा, अभी थोड़ी देर में ही बता दूंगा, लेकिन हाँ नॉर्मली Electrochemical series क्या होती है, नॉर्मली आप एनसीईआरटी में देखोगे तो रिडक्शन potential, क्योंकि रिडक्शन potential को, रिडक्शन potential को सिर्फ और सिर्फ रिडक्शन potential को क्या बोलते हैं कि रिडक्शन potential वो है कि सर स्टैंडर्ड बोल देते हैं, आईयूपीएसी के हिसाब से स्टैंडर्ड मान लेते हैं। तो रिडक्शन potential के चार्ट को इंक्रीजिंग ऑर्डर में जब लिख देते हैं तो उसी को क्या बोलते हैं, Electrochemical series बोल देते हैं, Electrochemical series बोल देते हैं। अब एक बात बताओ, मेरे पास Electrochemical series ना सबके पास पता है कि हाँ चलो पहले रुक जाओ, इसके ऊपर ही क्वेश्चंस कर लेते हैं, फिर Electrochemical series पे आते हैं, ठीक है, फिर Electrochemical series पे आएंगे। चल भाई ये देख, बता इस क्वेश्चन का आंसर, क्वेश्चन करना शुरू करो भाई साहब। अब क्वेश्चन आ गया, Electrode potential मेजर्स द, फटाफट अब आंसर देना शुरू करो, फटाफट अब आंसर देना शुरू करो। स्टैंडर्ड अपने पास, जल्दी से जल्दी अब क्वेश्चन का आंसर बताना शुरू करो, अब जल्दी जल्दी आंसर बताना शुरू करो, जल्दी। क्या होगा, क्या होगा, किसके बारे में बात करेंगे, ये कौन सा होगा? Electrode potential किसके बारे में बात कर रहा है? Tendency of a cell reaction, difference in the ionization, क्या बात कर रहा है यार, कैसे करंट किसके बारे में बात करता है, ये किसके बारे में बात करता है? टेंडेंसी टू गेट ऑक्सीडाइज्ड या टेंडेंसी टू लूज इलेक्ट्रॉन और गेन इलेक्ट्रॉन। सिंपल सा क्वेश्चन है, टेंडेंसी टू लूज इलेक्ट्रॉन और गेन इलेक्ट्रॉन, यही होगा ना अपने पास। वेरी गुड, अब पढ़ने वाले बच्चे आ चुके हैं लाइन पे एकदम, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन देखे, अगला क्वेश्चन देखे सर, ये देख लो। अब छोटे छोटे क्वेश्चंस देखते हैं, जो पढ़ा है अगले डेढ़ घंटे में उसको फटाफट क्वेश्चन के फॉर्म में निपटाते हैं। क्या होगा, क्या होगा, क्या होगा अपने पास, बताओगे क्या होगा? क्या होगा सर? जिसका रिडक्शन potential हाई है, बेटा अगर सही से आप खुद से सोचो, रिडक्शन potential हाई है तो आप किसको लोगे सर? उसको लोगे ना जिसका रिडक्शन potential हाई होगा, उसको कहाँ रखोगे? कैथोड पे रखोगे। सोच लो, एग्जाम हॉल में ये सब ट्विस्टेड ट्विस्टेड चीजें पूछी जाएंगी। अगला क्वेश्चन देख भाई, अगला क्वेश्चन देख, ये देखना ध्यान से देखना अपने पास।
यहां पे तीन चीजें दी गई हैं, तीन चीजें दी गई हैं, जिंक है, कॉपर है, सिल्वर है। सर हाइड्रोजन गैस को इवॉल्व करवाना है जिंक कॉपर सिल्वर में। सर हाइड्रोजन गैस का ई नॉट मैं लिख देता हूं, E naught of hydrogen gas अगर मैं बात करूं तो यहां से H plus से H2 जो होता है उसकी वैल्यू क्या होती है, जीरो होती है। एक सिंपल सा तरीका बताना, कौन सा हाइड्रोजन गैस से H plus से हाइड्रोजन निकाल देगा, कौन सा H plus से हाइड्रोजन निकाल देगा, कैसे पता चलेगा? अभी क्या बोला सर, ये किसका, मैं तुम क्या करना चाहते हो, हाइड्रोजन का क्या करना चाहते हो, रिड्यूस करना चाहते हो ना, तुम हाइड्रोजन को क्या करना चाहते हो, रिड्यूस करना चाहते हो। इनडायरेक्ट में तुम यही कह रहे हो ना कि सर मैं हाइड्रोजन को कौन कौन रिड्यूस कर सकता है, हाइड्रोजन को रिड्यूस कौन कर सकता है, जो खुद को पहले क्या करे, ऑक्सीडाइज करे, खुद को पहले क्या करे, ऑक्सीडाइज करे, यही होगा ना भाई। सर हाइड्रोजन को वही रिड्यूस कर सकता है जिसका ऑक्सीडेशन potential क्या हो, हाई हो। सर सबका रिडक्शन potential दिया हुआ है, सबका रिडक्शन potential दिया हुआ है, ऑक्सीडेशन potential देख लो, जिंक का कितना हो जाएगा, 0.76 वोल्ट, क्यों, क्योंकि अपोजिट ही तो करना है। कॉपर का कितना हो जाएगा, minus zero point three four volt. Sir silver का कितना हो जाएगा, सिल्वर का कितना हो जाएगा, 0.80 वोल्ट। सर ऑक्सीडेशन potential जिसका हाई होगा, जिसका ऑक्सीडेशन potential हाई होगा वही तो कर पाएगा। सर जिसका ऑक्सीडेशन potential हाई होगा वही तो कर पाएगा हाइड्रोजन को रिड्यूस। अरे सर सीधी सी बात है, सीधी सी बात है, ये देख लो अपने पास सीधा सा। अरे जिसकी गलती हो रही है सुनो, तुम्हें क्वेश्चन को पढ़ना सीखो, वो तुमसे डायरेक्ट ना पूछ के ये पूछ रहा है भैया H2SO4 से हाइड्रोजन कौन निकाल सकता है, H2SO4 में हाइड्रोजन है किस चार्ज पे, प्लस में है, प्लस से जीरो, मतलब हाइड्रोजन को रिड्यूस करना है। हाइड्रोजन को कौन रिड्यूस करेगा भाई, हाइड्रोजन को कौन रिड्यूस करेगा, जो हाइड्रोजन को रिड्यूस, हाइड्रोजन के लिए अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट कौन होगा, जिसका ऑक्सीडेशन potential क्या होना चाहिए, जिसका ऑक्सीडेशन potential, रिड्यूसिंग एजेंट चाहिए ना तुम्हें तो, अरे रिड्यूसिंग एजेंट चाहिए, रिड्यूसिंग एजेंट, अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट कौन है सर, जिसका ऑक्सीडेशन potential हाई है। अब ये, ये इनकी खुद की औकात नहीं है, हाइड्रोजन से तो इनकी वैल्यू खुद की कम है, हाइड्रोजन इनको ऑक्सीडाइज कर देगा पक्का। जो बोल रहे थे 2022 का क्वेश्चन करना, 2022 का क्वेश्चन वो आज करना इस पेपर के बाद, मतलब इस लेक्चर के बाद आपके साथ ही होगा। इसलिए बोल रहा हूं क्वेश्चंस को पढ़ना सीखो, ये क्वेश्चंस देखो कौन किसको कर पाएगा, अरे कुछ करना ही नहीं है। हाँ Electrochemical series भाई रट लेगा तो उससे भी आंसर निकाल लेगा, लेकिन एग्जाम हॉल में वैल्यू दी है, नहीं रटेगा तो भी आंसर आएगा। तुझे बस ये देखना है कि हाइड्रोजन को रिड्यूस करना, अच्छा हाइड्रोजन रिड्यूस करेगा, हाइड्रोजन को कौन रिड्यूस करेगा, जिसका ऑक्सीडेशन potential उससे हाई हो। अब कोई बोल रहा है सर ये क्यों नहीं कर रहा, भाई हाइड्रोजन का ऑक्सीडेशन potential कितना है, जीरो, तो हाइड्रोजन की ऑक्सीडेशन potential क्या हो जाएगी, नीचे हो जाएगी, मतलब सॉरी इन लोगों की क्या हो जाएगी, जीरो से कम हो जाएगी। तुम उसको लेते हो जो क्या कर रहा होता है, ज्यादा हो रहा होता है, जो क्या कर रहा होता है, ज्यादा होता है। चल भाई अगला देख, बहुत सुंदर सा क्वेश्चन, अब बता इस क्वेश्चन का आंसर बता। अब ये क्वेश्चन आंसर बताओ प्लीज, आराम से सोच के बताना, अब सोच के बताना। सर सबका रिडक्शन potential दिया है, सबका रिडक्शन potential दिया हुआ है, सबका रिडक्शन potential दिया हुआ है, बोल रहा है स्ट्रॉन्गेस्ट रिड्यूसिंग एजेंट बताओ, स्ट्रॉन्गेस्ट रिड्यूसिंग एजेंट बताओ, स्ट्रॉन्गेस्ट रिड्यूसिंग एजेंट क्या होगा? स्ट्रॉन्गेस्ट रिड्यूसिंग एजेंट क्या होगा? जल्दी जल्दी बताओ। सर सबका रिडक्शन potential दिया है, अगर आप रिडक्शन potential देखते हो, रिडक्शन potential जिसका हाई होता है, रिडक्शन potential जो होगा जिसका हाई होगा उसकी ऑक्सीडाइजिंग पावर हाई होगी, वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट अच्छा होगा, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या होगा? अच्छा होगा, बट रिड्यूसिंग एजेंट क्या होगा? सबसे बेकार होगा। रिड्यूसिंग एजेंट क्या होगा? सबसे बेकार होगा। तो सर हम एक काम करते हैं ना, उल्टा चल लेते हैं, रिड्यूसिंग एजेंट अच्छा चाहिए, रिड्यूसिंग एजेंट अच्छा चाहिए, मतलब रिडक्शन potential सबसे कम होना चाहिए। रिडक्शन potential सबसे कम किसका है रे, किसका है भाई, किसका रिडक्शन potential सबसे कम है, किसका रिडक्शन potential सबसे कम है? तो सर जिंक का कम है। या तो तुम मुझसे बोल रहे हैं स्ट्रॉन्गेस्ट रिड्यूसिंग एजेंट, तो भैया स्ट्रॉन्गेस्ट रिड्यूसिंग एजेंट कौन होगा? जिसका ऑक्सीडेशन potential हाई हो या फिर जिसका रिडक्शन potential क्या हो, कम हो। तो सर या तो ऑक्सीडेशन potential से चेक करो या फिर रिडक्शन potential से। कोई बोले नहीं सर हम तो ऑक्सीडेशन potential से ही चेक करेंगे, कोई दिक्कत नहीं, ऑक्सीडेशन potential चलो शुरू कर दो। कोई बोले नहीं सर मैं तो ऑक्सीडेशन potential से करूंगा, रिएक्शन रिवर्स करोगे, रिडक्शन potential दिया है, ऑक्सीडेशन potential क्या हो जाएगा 0.762। सर किसने बोला ऑक्सीडेशन potential देख लो, ये कितना हो गया 0.740। सर ये कितना हो गया हाइड्रोजन का, ये कितना हो गया 0.00 वोल्ट, और ये कितना हो गया Fe प्लस टू का कितना हो गया सर, ये कितना हो गया जीरो पॉइंट माइनस में माइनस में 0.770 वोल्ट। देख ले भाई, अगर तू रिडक्शन potential से नहीं करना चाहता तो ऑक्सीडेशन potential से करके देख ले। ऑक्सीडेशन potential किसका हाई है, ऑक्सीडेशन potential किसका हाई है, तो ऑक्सीडेशन potential जिंक का हाई है। ऑब्वियस है, जिसका ऑक्सीडेशन potential हाई होगा वही रिड्यूसिंग एजेंट होगा। श्योर हो? अरे सर यही सब क्वेश्चंस आएंगे एग्जाम हॉल में, यही सब क्वेश्चंस आएंगे, टेंशन मत लीजिए, यही सब क्वेश्चंस मिलने वाले हैं आपको इन्हीं टाइप के। अरे कहाँ गया भाई, इतना भी तेजी से नहीं बढ़ना, इन्हीं टाइप के क्वेश्चंस में आपको फंसना नहीं है। ये देख लो, ये क्वेश्चन देखो, ये क्वेश्चन देख भाई, उस टाइम से हम लोग देख रहे थे, अब क्वेश्चंस की बारी आई, अब यहीं पे तो सीखना है, यही तो चीजें हैं सर, यही पे चीजें हैं जहां आपको बहुत सारी चीजें सीखने को मिल रही है। ये देख लो क्या होगा सर, ये एक रिएक्शन है, गैल्वेनिक सेल है, कॉपर से कॉपर प्लस टू जा रहे हो, एजी प्लस से कहां जा रहे हो, एजी जा रहे हो। The electrons will travel in the external circuit. बाहर कहां से कहां जाता है, किधर से किधर जाता है, किधर से किधर जाता है, किधर से किधर जाएगा, कौन सा ऑप्शन होगा, कौन सा ऑप्शन होगा सर? कॉपर एनोड पे है, कैथोड पे कौन है, सिल्वर है। इलेक्ट्रॉन्स कहां से कहां ट्रेवल करते हैं, इलेक्ट्रॉन्स कहां से कहां ट्रेवल करते हैं, एनोड टू कैथोड। इलेक्ट्रॉन्स कहां से कहां ट्रेवल करते हैं, एनोड टू कैथोड। करंट कहां से कहां ट्रेवल करता है, अपोजिट डायरेक्शन में। तो भैया इलेक्ट्रॉन्स कहां से कहां ट्रेवल करेंगे, इधर से इधर, कॉपर टू। याद रखना इधर से इधर इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर होता है, इधर से इधर करंट ट्रांसफर हो जाता है। पक्का हो जाएगा सर, श्योर है? तो ये क्वेश्चंस तेरे पास है।
Concentration का ई नॉट सेल पे कोई फर्क पड़ेगा नहीं। अभी बात करेंगे जहां पे ई नॉट सेल की फर्क पड़ रहा होगा वहां बात करेंगे। अगला क्वेश्चन देख भाई, अगला क्वेश्चन देख, ये देख, सॉल्ट ब्रिज को अगर हटा दिया, सॉल्ट ब्रिज को अगर हटा दिया गया क्या होगा? सॉल्ट ब्रिज को अगर हटा दिया तो क्या होने वाला है सर? सॉल्ट ब्रिज को अगर रिमूव कर दिया क्या हो जाएगा? अरे सॉल्ट ब्रिज हटा दिया तो क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा? सॉल्ट ब्रिज इज रिमूव्ड, क्या होने वाला है, क्या होने वाला है? सॉल्ट ब्रिज को अगर रिमूव कर दोगे तो सर वोल्टेज क्या हो जाएगा, वोल्टेज क्या हो जाएगा, वोल्टेज क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा सर? वोल्टेज क्या हो जाएगा? ड्रॉप्स टू जीरो हो जाएगा। वोल्टेज क्या हो जाएगा? ड्रॉप्स टू जीरो। क्यों? अरे भाई सीधी सी बात है ना, सॉल्ट ब्रिज हटाओगे सर सर्किट इनकम्प्लीट हो जाएगी, और तुम फिजिक्स के स्टूडेंट हो यार, सर्किट ही कंप्लीट नहीं है, काहे का वोल्टेज? सर्किट ही कंप्लीट नहीं है, काहे का वोल्टेज? तुम बैटरी कभी रिमोट के अंदर बैटरी डाली हो, अपोजिट डाल देना, कभी बैटरी चलेगी नहीं, रिमोट चलेगा ही नहीं, वोल्टेज क्या हो गया? जीरो। श्योर हो तो सौ अपने बस देख लो। ऐसे ऐसे क्वेश्चंस मिलेंगे भाई साहब, ऐसे ऐसे क्वेश्चंस मिलेंगे। ये क्वेश्चन बोला जा रहा है कि सर एक सॉल्ट ब्रिज के लिए यूज कर रहे, अब क्वेश्चंस करना शुरू करो। अरे सर इसलिए बोलता हूँ टीचर्स की बात माना करो। शुरुआत में एक लोग दो थे लोग थे बोल रहे थे अरे सर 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 क्वेश्चन नहीं करवा रहे, अब लो अब आ गया। लेकिन हाँ एक साथ करेंगे ना यार, जब कुछ चीजें हो जाए तब तो आदमी क्वेश्चन करे यार। अब पता चला सर टू प्लस टू का क्वेश्चन करवा रहे, फिर सर रात के दो, दो बज जाएंगे क्वेश्चन सॉल्व करते करते। ठीक है, हाँ जल्दी क्या होगा, जल्दी बताओ क्या होगा, इसका आंसर क्या होगा? वेलोसिटी क्या होना चाहिए सर, दोनों साइड का वेलोसिटी क्या होना चाहिए, क्या होगा? वेलोसिटी क्या हो जाएगी दोनों की इक्वल। आयनिक मोबिलिटी क्या होनी चाहिए, इक्वल होनी चाहिए। ट्रैप वाले क्वेश्चन आ रहे हैं, ट्रैप वाले क्वेश्चन का तब मजा आता है ना जब आप एग्जाम में फ्लो में आ जाते हो, ठीक है। ट्रैप वाले क्वेश्चन तब आते हैं मजेदार। ओके हो जाएगा, शुरू करें अब। ओहो क्या बात है, किसी ने तो इतना शानदार सा, हाँ भाई आशीष भाई तुम्हारी बात मैं समझ रहा हूँ, ठीक है। चलो ये देखो, ये क्वेश्चन दिया हुआ है, ये क्वेश्चन दिया हुआ है, ये क्वेश्चन दिया। अब क्वेश्चन बताओ, ये क्या है? एक बैटरी है जिसके अंदर ये रिएक्शन हो रही है, ये बैटरी के अंदर ये रिएक्शन हो रही है, ये रिएक्शन हो रही है, ठीक है। अब ये रिएक्शन हो रही है, किसने बोला सर इस रिएक्शन का ई नॉट सेल बताओ, ईएमएफ ऑफ द सेल बताओ, इस रिएक्शन का ईएमएफ क्या होगा सर, इस रिएक्शन में क्या हो रहा है, इस रिएक्शन में क्या हो रहा है, आयरन का ऑक्सीडेशन, सॉरी आयरन का कह रहा हूं, जिंक का क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन। इस रिएक्शन में क्या हो रहा है, जिंक का ऑक्सीडेशन। कोई भी राइट लेफ्ट लगाने की जरूरत नहीं, सीधा सीधा देखो सर इस रिएक्शन में क्या हो रहा है, आयरन का क्या हो रहा है, रिडक्शन, आयरन का क्या हो रहा है, रिडक्शन, यही हो रहा है।
हो जाएगा। सर जिंक का रिडक्शन potential दिया है क्या? ये सॉरी रिएक्ट इक्वल नहीं है, ये रिएक्शन का साइन है। जिंक का क्या दिया है? ऑक्सीडेशन potential दिया हुआ है, तो सर ऑक्सीडेशन potential की वैल्यू डायरेक्ट पुट कर दूं 0.76। और आयरन का क्या दिया है? ऑक्सीडेशन potential, मुझे क्या पुट करना पड़ेगा सर? उसका रिडक्शन potential. तो आंसर कितना डालूंगा? माइनस जीरो पॉइंट फोर वन। कितना आ जाएगा सर? ये 5, ये कितना आ जाएगा? 0.35 वोल्ट। क्या आंसर आ जाएगा? पॉजिटिव में 0.35 वोल्ट, पॉजिटिव में 0.35 वोल्ट हो जाएगा सर। ये एग्जाम के क्वेश्चन ऐसे ही क्वेश्चंस आएंगे, बस ट्रैप नहीं होना है। जो लोग राइट माइनस लेफ्ट करते हैं बेटा, तुम्हारे लिए यहाँ पे एक ट्रैप था, आप देखोगे ना यहाँ पे ऑक्सीडेशन potential दिया हुआ था, इसीलिए बोलते ट्रैप, इसीलिए बोलते हैं ट्रैप। क्यों? तो भाई तुम्हें अगर कोई राइट माइनस लेफ्ट कर दिया, पता चला गया, फिर वो रिडक्शन potential नहीं दिया, इसलिए सोच समझ के करना है। राइट माइनस लेफ्ट हमेशा मत लगाओ, सामने वाला हो सकता है रिडक्शन ना दे के ऑक्सीडेशन दे दे, तो भैया इसके क्वेश्चन ऐसे करना हो जाएगा। ये देख क्या आएगा इसका आंसर सर, इसकी वैल्यू दी हुई है कितना? 0.80 वोल्ट इस वाले की, इसकी वैल्यू दी है, और इसकी वैल्यू दी है माइनस जीरो पॉइंट वन फोर वोल्ट। बताओगे अपने पास ये दोनों रिएक्शन में 0.14 वोल्ट क्या होगा? ईएमएफ ऑफ द सेल क्या होने वाला है सर? क्या होगा अपने पास? जल्दी हो गया, कितना आएगा इसका आंसर? इस क्वेश्चन में क्या करना है मुझे? फिर से इस बैटरी का ई नॉट सेल निकालना है। ई नॉट सेल क्या होगा कि सर जिसका जो हो रहा हो, जैसे मैं स-, अ, टिन का देख रहा हूं तो टिन का क्या हो रहा है? ऑक्सीडेशन हो रहा है, टिन का ऑक्सीडेशन ले लिया। और सर किसका रिडक्शन हो रहा है? सिल्वर का रिडक्शन हो रहा है, तो सिल्वर का रिडक्शन potential ले लिया, सिल्वर का रिडक्शन potential ले लिया। ई नॉट सेल में अपने को कॉन्सेंट्रेशन से कोई मतलब नहीं, वन एम ही होता है अपने पास, ऐसे तो अभी बता दूंगा, लेकिन हाँ एक नॉर्मल बात बताए तो ये क्या हो रहा होगा? टिन का ऑक्सीडेशन दिया है क्या? नहीं, रिडक्शन दिया हुआ है, तो इसको वैल्यू कितना लेना पड़ेगा? जब देखो इसका रिडक्शन वैल्यू दी हुई है तो इसको पॉजिटिव ले लिया, क्यों? क्योंकि ऑक्सीडेशन में क्या हो जाएगा? रिवर्स। और इसकी वैल्यू रिडक्शन में ही दी हुई है 0.80, तो सर आंसर कितना आ जाएगा? पॉजिटिव में 0.94 वोल्ट, पॉजिटिव में 0.94 volt. Fourth option is the correct option, fourth option is the correct option, fourth option is the correct option. Done. चलो अब कोई बोलेगा सर ट्रैप वाले, यार ट्रैप वाले की बात कर रहा है तो ले भाई ट्रैप ले, तू ट्रैप ले। इसका आंसर क्या होगा? आंसर देखो इसका क्या आएगा, ठीक है जल्दी, यस यस आगे अगला क्वेश्चन भी आपके सामने आ चुका है। अब तो अगला क्वेश्चन भी आपके सामने आ चुका है।
हाँ भाई आईपीएल चल रहा है, मुझे भी पता है, लेकिन हाँ हो गया। क्या आएगा सर, क्या करना है इस रिएक्शन में, होता क्या है इस रिएक्शन को देखोगे तो करना क्या है इस रिएक्शन में? सर ई नॉट सेल ही तो निकालना है, और ई नॉट सेल में क्या करेंगे सर? स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट से कोई लेना देना नहीं है। सर आई माइनस का क्या हो रहा है? ऑक्सीडेशन। आई माइनस का क्या हो रहा है? ऑक्सीडेशन। और सर उसका क्या हो रहा है? रिडक्शन। एफ ई प्लस थ्री का क्या हो रहा है? रिडक्शन। मुझे क्या बोला गया है सर? आई माइनस का, आई माइनस का क्या दिया गया है? ऑपोजिट दिया गया है, तो ये क्या हो जाएगा? 0.536। सर 2 और 3 से मुझे मतलब ही नहीं है। इसका क्या दिया गया है? रिडक्शन, तो इसकी वैल्यू कितनी दी गई है? 0.771। मतलब एग्जाम हॉल में बस तुमसे ये वाले मजे लिए जा रहे हैं, राइट माइनस लेफ्ट या लेफ्ट माइनस राइट के अपना आंसर निकाल दो। क्या आंसर आ जाएगा? थर्ड ऑप्शन आ जाएगा। स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट से कोई लेना देना नहीं है, स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट से कोई लेना देना नहीं होता। हो जाएगा। एक बोल रहा है कल आरसीसी बुरा हारी, अबे बुरा नहीं हारी भाई, फाइट तो कर रही थी। चलो ये बताओ, थोड़ा सोच समझ के बताना, सोच समझ के बताना। मुझे क्या चाहिए? लार्जेस्ट potential चाहिए। मुझे क्या चाहिए? इस बैटरी को कनेक्ट करके लार्जेस्ट potential चाहिए। मुझे इस बैटरी को कनेक्ट करके लार्जेस्ट potential चाहिए। क्या होगा सर? इसमें अब जानबूझ के ना कुछ कुछ चीजें अपने पास दी गई हैं, जैसे ये बंदा इलेक्ट्रॉन लूज कर रहा है तो ये क्या दिया गया है? ई नॉट ऑक्सीडेशन potential दिया गया है। ये क्या कर रहा है? Oxidation potential. ये बंदा इलेक्ट्रॉन गेन कर रहा है तो ई नॉट ऑफ क्या दिया गया है? रिडक्शन दिया गया है। वो जानबूझ के ऐसा मिक्स किया गया है ताकि आप सामने वाले को कंफ्यूज कर पाओ। ये बंदा इलेक्ट्रॉन गेन कर रहा है, रिडक्शन दिया गया है। ये बंदा इलेक्ट्रॉन, सर कोई फर्क नहीं पड़ रहा आपको। एग्जाम हॉल में जानबूझ के मजे लिए जा रहे हैं, इसमें कुछ नहीं भाई। क्वेश्चन थोड़ा ब्लर है, मैं भी समझता हूँ, मैंने भी थोड़ा जल्दी जल्दी में क्रॉप किया है, लेकिन हाँ बस समझने की कोशिश करो। मुझे बोल रहा है लार्जेस्ट potential कब होगा? जब सर क्या हो जाए, एनोड पे किसको ले लें, एनोड पे हाईएस्ट ऑक्सीडेशन potential को ले लें, और कैथोड पे किसको ले ले सर? मैक्सिमम वोल्टेज कब आएगा? कैथोड पे हाईएस्ट रिडक्शन potential को ले लिया जाए, यही होगा, हाईएस्ट रिडक्शन potential को ले लिया जाए, यही होने वाला है। एक काम करो, एक काम करते, ऑक्सीडेशन potential ओपी, और रिडक्शन potential अलग अलग एक साथ लिखना शुरू करते हैं। ए का ए का ऑक्सीडेशन potential कितना दिया है? 1.5 वोल्ट, तो रिडक्शन potential कितना हो जाएगा? माइनस वन पॉइंट वोल्ट। बी के बारे में बात करेंगे तो सर इसका रिडक्शन potential कितना दिया है? 0.5 वोल्ट, तो ऑक्सीडेशन potential कितना हो जाएगा? ऑक्सीडेशन potential कितना हो जाएगा? माइनस ज़ीरो पॉइंट फाइव वोल्ट। सी के बारे में बात करें तो इसका रिडक्शन potential कितना दिया हुआ है? 0.5 वोल्ट, तो ये भी कितना हो जाएगा? माइनस ज़ीरो पॉइंट फाइव वोल्ट। और डी के बारे में बात करेंगे तो डी का ऑक्सीडेशन potential कितना दिया है? माइनस वन पॉइंट वन फाइव वोल्ट, और रिडक्शन potential कितना हो जाएगा? प्लस वन पॉइंट वन फाइव वोल्ट। मुझे किसका, मुझे किसका, किसका कैथोड लूँगा सर? जिसका रिडक्शन potential हाई है, जिसका रिडक्शन potential हाई है वो मेरे लिए क्या हो जाएगा? कैथोड। जिसका रिडक्शन potential हाई है वो मेरे लिए क्या हो जाएगा? कैथोड। और जिसका ऑक्सीडेशन potential हाई है वो मेरे लिए क्या हो जाएगा? एनोड। वो मेरे लिए क्या हो जाएगा? एनोड। सर जिसका ऑक्सीडेशन potential हाई है वो मेरा एनोड, और जिसका रिडक्शन potential हाई है वो मेरा कैथोड। आंसर क्या हो जाएगा? आंसर क्या हो जाएगा? वन एंड फोर लूँगा, वन एंड फोर लूँगा तभी लार्जेस्ट potential आएगा। और ई नॉट सेल क्या हो जाएगा? ई नॉट सेल क्या हो जाएगा sir? Oxidation potential, maximum oxidation potential at anode और maximum reduction potential at cathode, और इन दोनों को ऐड कर दूँगा, ये कितना हो गया 1.5 वोल्ट और ये कितना हो गया 1.15 वोल्ट, कितना आ जाएगा 2.65 वोल्ट आ जाएगा। ये मैक्सिमम potential आएगा। ये क्या होगा? मैक्सिमम potential आएगा। मैक्सिमम क्या आएगा? <clears throat> Potential आ जाएगा। ओके हो जाएगा सर। ये छोटे छोटे क्वेश्चन है। ये है स्टैंडर्ड ईएमएफ, ये है स्टैंडर्ड ईएमएफ, और इसके ऊपर अब चीजें करते रहो। स्टैंडर्ड ईएमएफ ये है, करते रहिए सर, इसके ऊपर, इसके ऊपर घूमते रहिए। Electrochemistry का <clears throat> electrochemistry का सबसे इंपॉर्टेंट फंडा है, सबसे इंपॉर्टेंट फंडा है ये, ठीक है। अब जो चीजें समझने वाली थी वो अब उसका एप्लीकेशन आ रहा होगा, ठीक है ना, तो प्लीज ट्राई करना, ठीक है। हाँ भाई, जो बंदा आईपीएल देख रहा है सात मई के बाद सारी वीडियो जियो सिनेमा पे सब कुछ पड़ा हुआ है, तो अगले साल भी जाके देखेगा ना तब भी मिल जाएगा तुझे। तो पिछले साल का आईपीएल देखना चाहेगा तो ही मिल जाएगा, लेकिन प्लीज अभी पढ़ ले, क्योंकि इस साल अगर छूटा ना एग्जाम तो बेटा अगले साल पता नहीं क्या होगा, कोई भरोसा थोड़ी ना है मोदी जी का, कहीं अगले साल इलेक्शन के टाइम पे अनाउंस कर दें कि भाई और बहनों जिन जिन लोगों ने पढ़ाई नहीं की है वो फॉर्म भर ही नहीं सकते, या फॉर्म भरने के लिए एग्जाम लगाते हैं आज रात आठ बजे से। जो बच्चे फॉर्म भरने के लिए एग्जाम देंगे, पहले फॉर्म भरने का एग्जाम क्लियर होगा फिर NEET होगा। हाँ।
हाँ, एक ही आदमी से आठ बजे रात को डर लगता है, बोलते हैं ना घर वालों से उतना डर नहीं लगता जितना रात के आठ बजे मोदी जी के आने के बाद डर लगता है। कोई भरोसा थोड़ी ना, कहीं कल कोई बोल दे कि अरे फिजिक्स केमिस्ट्री बायो के बदले एक काम करते हैं कि यार फिजिक्स केमिस्ट्री ना उतना अच्छा नहीं लग रहा, ठीक है, अब बायो सबको रटना पड़ता है, तो एक काम करते हैं अब इंडिया की हिस्ट्री से नीट का सिलेक्शन किया जाएगा, ठीक है। अब भाई बीजेपी वाले बुरा मत मानना यार, ठीक है, ऐसा नहीं क्लिप काट के भेज रहे हो अरे सर ये हम दोनों का, हम दोनों के दोनों के टीचर्स हैं, हम दोनों के फैन हैं, ठीक है, कोई भरोसा थोड़ा ना है राहुल गांधी आ जाए कल के सरकार में, ठीक है, और उसने एक दिन अनाउंस कर दिया रातों रात, वो उसका अलग लेवल है, उसने ऐसे ही अनाउंस कर दिया कि नीट दे, डॉक्टर बनने के लिए पढ़ने की ज़रूरत नहीं, डॉक्टर कोई भी हो सकता है, वो अलग लेवल पे। हाँ हाँ देखो यार, चलो मैं ये बोल रहा था, ये बोल रहा था, हाँ मैं ये बोल रहा था कि ये मेरे पास सारा का सारा अच्छा पोटेंशियल आ गया कि हाँ भाई ये चीज़ें कर सकते हैं। हाँ कोई सब सब बराबर है, सब बहुत अच्छे इंसान है, ठीक है ना, चाहे वो बीजेपी हो कांग्रेस हो, सब अच्छे हैं, ठीक है। हमें अपना सिलेक्शन से मतलब है, हमें तुम्हें पढ़ाने से मतलब है, ना ही हमें इन सब लोगों से कहानी से मतलब है, क्योंकि उनको भी पता है कोई भी सरकार आए नीट का एग्जाम तो चलता ही रहेगा, बस नाम बदल सकते हैं, हो सकता है नीट को नीति कर दे, कुछ भी कर दे, लेकिन हाँ चलेगा तो वही एग्जाम ही होगा, ठीक है। हाँ देखो अब भाई यहाँ पॉलिटिक्स नहीं, ठीक है, हम दोनों के लिए मजाक के लिए यूज़ करते हैं, हमारे लिए रेफरेंस पॉइंट है, लार्जेस्ट पोटेंशियल ये है, ठीक है, कि ओपी और आरपी, ओके। चलो देख भाई <laughs> देख, अब मैं बात कर रहा था कि मैंने बोला यार ये मैं स्टैंडर्ड ले ले, ठीक है, आपने क्या किया, ठीक है, नहीं भाई मैं दोनों से बहुत प्यार करता हूँ, ऑनेस्टली मैं दोनों से बहुत प्यार करता हूँ, ठीक है। राहुल गांधी भी अच्छे इंसान है, मोदी जी भी बहुत अच्छे इंसान हैं, दोनों ही बहुत अच्छे हैं। बस हाँ ये रहे कि हम दोनों दोनों के बीच में लड़ाई चलते रहो, हमारा फायदा होता रहे। सोच रहा कि सोच एग्जाम का मैनिफेस्टो ऐसा हो जाए, सॉरी एग्जाम का कह रहा हूँ, इलेक्शन का मैनिफेस्टो, कि एक बंदा बोले मैं डेढ़ लाख सीट्स कर दूंगा, एक बंदा बोले मैं दो लाख सीट्स कर दूंगा, तो सोचना ऐसे मतलब कितना फायदा हो जाएगा हमारा ना, ठीक है। तो ऐसे लोगों को बढ़ाना जरूरी है। हो सकता है हमारी वीडियो देख के मोदी जी बोले चलो एक काम करो पचास हज़ार सीट और बढ़ा दो अगले साल, कोई भरोसा थोड़ी ना। हाँ इसका मतलब ये नहीं भाई, ठीक है, चलो हाँ ये भी एक बंदा है वो सही बोल रहा है, ऐसा भी तो हो सकता है एक आदमी बोलेगा कि हिस्ट्री पढ़वा लो, एक आदमी बोलेगा एक साइड से फिजिक्स केमिस्ट्री डालो, दूसरे साइड से बायो निकाल दो, ठीक है। <laughs> चल यार कहाँ था मैं, ये बात कर रहा स्टैंडर्ड ईएमएफ की बात कर रहा था, स्टैंडर्ड ईएमएफ की बात कर रहा था कि स्टैंडर्ड ईएमएफ द बैटरी क्या होती है। सर आप ना फिजिक्स में ये सब चीज़ें पढ़ते भी हो, उसी को बस रिपीट कर रहा हूँ और कुछ नहीं।
आपने फिजिक्स में ई नॉट सेल में यहाँ पे ई नॉट सेल जो लिखते हो ना, आप इसी को फिजिक्स में ऐसे लिख देते हो, आप फिजिक्स में ऐसे लिख देते हो कि यार ईएमएफ ऑफ द सेल। और थोड़ी देर बाद क्या करते हैं, स्टैंडर्ड ईएमएफ क्या होता है कि सर ये कब डिफाइंड है, जब when no current is withdrawn, जब आपके पास कोई करंट विड्रॉ नहीं करा जाता है, मतलब कोई भी बैटरी का आपने यूज ही नहीं किया है, सर बैटरी एकदम परफेक्ट बैठी हुई है, no current is withdrawn from the cell, sir cell से बैटरी से आपने कुछ भी यूज नहीं किया है, कुछ भी यूज नहीं किया है, बैटरी एकदम मैक्सिमम पे है। मतलब सर यहां पे बोल सकते हैं कि Concentration जो है, Concentration जो है, Concentration कितनी है, अगर आ, उसकी बात करें Concentration ऑफ इलेक्ट्रोलाइट्स की, तो Concentration ऑफ इलेक्ट्रोलाइट्स कितना होगा, वन, सॉरी वन मोलर होगा, वन मोल है, मतलब परफेक्ट है, एकदम परफेक्ट चल रहा है। अगर मैं प्रेशर की बात करूं, मान लो प्रेशर गैस के बारे में बात करें तो उस टाइम पे प्रेशर कितना हो जाएगा, वन एटीएम। ऐसी आइडियल कंडीशन पे अपना दिया हुआ है, तो इसको हम लोग क्या बोल देते हैं, इसको हम लोग क्या बोल देते हैं, स्टैंडर्ड ईएमएफ, कि भाई ये होना, मतलब एक्टिव मास जो होना चाहिए ना, ये बोल सकते हैं कि एक्टिव मास जब हो, स्टैंडर्ड ईएमएफ कब डिफाइंड है, एक्टिव मास जब कितना हो जाए, वन हो जाए, एक्टिव मास कितना हो जाए, वन हो जाए, इस तरह की चीजें हो जाए, इस तरह की चीजें हो जाए, तो Concentration ऑफ इलेक्ट्रोलाइट, प्रेशर की वन बात, एक्टिव मास क्या हो जाए वन, मतलब सबसे बेस्ट तरीका हो जाए, ठीक है, सबसे बेस्ट तरीका हो जाए कि सर इस टाइम पे। और ये बंदा वो होता है जैसे स्टैंडर्ड ये पता है कौन सा होता है, जैसे तुम अपना सुबह सुबह जो प्लान बनाते हो कि अरे कल सुबह उठूंगा, सुबह छह बजे से लेकर रात के बारह बजे तक पढ़ूंगा, वो स्टैंडर्ड होता है। उस टाइम तुम मान लेते हो कि सर हंड्रेड परसेंट एफिशिएंसी के साथ एक्टिव मास मेरा क्या रहेगा, वन रहेगा, हंड्रेड परसेंट एफिशिएंसी के साथ चल रहा हूं, बहुत शानदार चल रहा होगा, ठीक है। लेकिन तुम्हें भी पता है इसको कोई फर्क नहीं पड़ रहा, ये कॉन्सेंट स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट पे डिपेंड भी नहीं कर रहा, इसको कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट पे कोई फर्क नहीं पड़ रहा, आस पड़ोस को कितना कौन पढ़ाई कर रहा है कोई फर्क नहीं पड़ रहा, स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट पे do not depend on stoichiometric coefficient, इसको कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा, ये बंदा अलग लेवल पे चल रहा है। लेकिन तुम्हारी जिंदगी में एक आता है कौन, ईएमएफ ऑफ सेल। एक बंदा आता है, जैसे तुम हो, क्या करते हो, अरे सर, अरे सर, सर आज ना दस घंटे के बदले आठ ही घंटे पढ़ाई हुई, इसको हम लोग बोल देते हैं ई सेल। ई सेल क्या है सर, ई सेल जैसे फिजिक्स में इसको हम लोग वोल्टेज से रिप्रेजेंट कर देते हैं, शायद सबको याद हो V is equals to ऐसे ई माइनस I R हो जाता है, प्लस माइनस I R हो जाता है, ऐसे करके जो हम लोग पढ़ रहे होते हैं, ये सब चीजें याद रखना कि भाई वही सेम चीज है। ईएमएफ ऑफ द सेल क्या है कि सर ये कब होगा, जब active mass, active mass, active mass या बोल सकते हैं Concentration या फिर प्रेशर, Concentration या फिर pressure not equals to one, unity नहीं हो उस टाइम पे जो चीजें आएंगी, जैसे जैसे आप बैटरी यूज करते हो धीरे धीरे क्या हो जाएगा, बैटरी यूज करोगे धीरे धीरे क्या हो जाएगी अपने पास, बैटरी यूज करोगे धीरे धीरे बैटरी का ऑब्वियस है स्टैंडर्ड ईएमएफ ई से वी क्या होना शुरू हो जाता है, कम होना शुरू हो जाता है।
अब किसने बोला सर फिजिक्स में तो sir E minus V R होता है, ऐसे ऐसे होता है, केमिस्ट्री में क्या होता है? तो केमिस्ट्री में कैसे होता है उसके लिए हम लोग एक काम करते हैं, उसके लिए हम लोग एक काम करते हैं और उसके लिए इन दोनों के बीच का क्या रिलेशन है, इन दोनों के बीच का क्या रिलेशन है, इसी को निकालने के लिए, इसी को निकालने के लिए सर हमारे पास एक इक्वेशन आती है and that is known as Nernst equation. इसी दोनों को निकालने के लिए एक इक्वेशन आती है that is known as Nernst equation. क्या होती है Nernst equation? ये किसके बीच में रिलेशन डिस्क्राइब करता है, ये किसके बीच में रिलेशन डिस्क्राइब करता है? डिस्क्राइब द रिलेशन बिटवीन, ध्यान से देख लो भाई साहब, describe the relation between E cell and EMF, E naught of cell, E cell और ई नॉट ऑफ सेल। सर ये क्या बताता है कि सर किसी भी पोटेंशियल का ई सेल जो होगा वो कुछ नहीं ई नॉट सेल से कम होता है, कितना? R T upon N F L N Q C, R T upon N F L N Q C. ये फॉर्मूला देखो, ये फॉर्मूला न्यूमेरिकल्स के लिए यूज नहीं करना है, लेकिन पता होना चाहिए कि कहां पे। सर ये देख लो, अगर मैं बात करूं तो आर की वैल्यू सबको पता है कि आर क्या है, आर की वैल्यू क्या होती है 8.314 अगर जूल्स पर केल्विन पर मोल की बात करें एसआई यूनिट में तो। तो टेम्परेचर हमेशा क्या लेंगे, टेम्परेचर इन केल्विन लिया जाता है। और जनरली हम बैटरी जो यूज करते हैं, जनरली हम बैटरी जो यूज करते हैं तो हम टेम्परेचर को कितना ले लेते हैं 298 केल्विन, क्योंकि जनरली हम टेम्परेचर को कितना लेते हैं 25 डिग्री सेल्सियस। फिर सर अगर मेरे से पूछा जाए क्यूसी क्या है, भैया अब ये मत बोलना ऑलरेडी इक्विलिब्रियम पढ़ा चुका हूं, रिएक्शन कोशिएंट बोल देते हैं, रिएक्शन कोशिएंट बोल देते हैं सर, रिएक्शन कोशिएंट हो जाता है। सर एफ क्या है, sir F is nothing, Faraday's constant होता है। आपकी जिंदगी में पहली बार आ रहा होगा तो मैं आपको बता दूं फैराडेज कांस्टेंट कुछ नई चीज नहीं होती है। एफ जो होता है ये क्या होता है, एफ जो होता है फैराडे जो होता है वो कुछ नहीं, charge on one mole of electron, एक मोल इलेक्ट्रॉन पे जितना चार्ज होता है उसी को क्या बोल देते हैं, फैराडेज कांस्टेंट बोल देते हैं, उसी को क्या बोल देते हैं, फैराडेज मोल। इसकी वैल्यू कितनी होती है तो नाइन सिक्स ऐसे फोर नाइन सिक्स, इसकी अप्रॉक्सीमेट वैल्यू जो कैलकुलेशन के लिए यूज करनी है nine six five hundred coulomb use करनी है। सर ये कैलकुलेशन के लिए यूज करते हैं। एंड सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट एन क्या है, तो एन की बात करें तो एन क्या है कि सर ये एन फैक्टर बोल दो, या फिर हम बोल देते हैं कि number of electrons, number of electrons lost और gained in the, number of electrons lost और gained in the balanced, balanced redox reaction, balanced redox reaction. अगर रेडॉक्स रिएक्शन देख रहे हो तो उसके अंदर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स लॉस्ट और गेन्ड क्या होगा उसको हम लोग क्या बोल देते हैं। आर देखो, आर यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट है, टेम्परेचर अपने को केल्विन में, जनरली टेम्परेचर की वैल्यू 298 केल्विन। क्यूसी क्या है, रिएक्शन कोशिएंट, क्यूसी क्या है, रिएक्शन कोशिएंट, फैराडेज कांस्टेंट, ये हो गया। किसने बोला सर एल एन एल एन नहीं समझ में, इतना फालतू का क्यों लिखें, तो कोई दिक्कत नहीं, एल एन को आप किसमें लिख सकते हो, E naught cell माइनस एल एन को लॉग में कन्वर्ट करना बेटा। अब एग्जाम के नजदीक आके ये सब मत पूछो कि सर ये कैसे होता है। कोई बोल रहा है सर रिएक्शन कोशिएंट बता दो। भैया पहले ना बहुत दो, एक दो हफ्ते पहले आयनिक केमिकल इक्विलिब्रियम बता चुका हूँ, सॉरी इसके लिए। अब आगे कहानी, अब ऑब्वियस है, अब आगे सिलेबस कंप्लीशन पे आ रहा है तो अब पीछे की चीज़ें हम नहीं बता सकते आपको, आप पीछे जाकर रिवीजन कर लीजिए क्यूसी और केसी की। फिर किसने बोला कि सर एक फॉर्मूला तो ये भी हो गया, यस ये भी फॉर्मूला है, चाहे तो आप यूज कर सकते हैं। अगर मैं सारे के सारे put all the constant values, all the values, अगर सारे कांस्टेंट वैल्यूज पुट करना शुरू कर दूं तो देखना क्या मिलने वाला है। मतलब सारे के सारे pull the all constant values of, अगर आर पुट कर दूं, टी पुट कर दूं, फैराडे पुट कर दूं, तो मेरे पास क्या मिल जाएगा। और इसी को मैं लंबे टाइम तक याद रखूंगा क्योंकि यही सबसे ज्यादा फॉर्मूले न्यूमेरिकल सॉल्व करने के लिए सबसे ज्यादा यूज होने वाला फॉर्मूला यही बनने वाला है। न्यूमेरिकल सॉल्व करने के लिए सबसे ज्यादा यूज होने वाला फॉर्मूला यही बनेगा। तो भैया आपको अगर न्यूमेरिकल फास्ट सॉल्व करना है तो आप इस फॉर्मूले को दिल और दिमाग दोनों जगह सेट कर लीजिए, क्योंकि यही क्वेश्चंस आएंगे, यही क्वेश्चंस आएंगे। ई सेल क्या होता है? E naught cell minus zero point zero five nine upon N log QC हो जाएगा। ये देख लो, ये फॉर्मूला लिखने के लिए अच्छा लग रहा है, लिखने तो कोई दिक्कत नहीं, लिखने तो दिक्कत नहीं। ये वाले फॉर्मूले में देखो तो इसको कुछ नहीं, एल एन से लॉग में कन्वर्ट कर दिया, एल एन से लॉग में कन्वर्ट कर दिया, लगाने दो सर। ये सारी वैल्यूज को, आर की वैल्यूज कांस्टेंट है, टेम्परेचर ऑलमोस्ट कांस्टेंट है, फैराडेज की वैल्यू कांस्टेंट है, 2.303 को मल्टीप्लाई कर दो, सीधा सीधा क्या हो जाएगा सर इसकी वैल्यू। इसी को न्यूमेरिकल्स के लिए यूज करना है। E naught cell, E cell, E naught cell के साथ ऐसे फ्लक्चुएट करता है, E cell E naught cell के साथ ऐसे फ्लक्चुएट करता है। 0.529 बेटा कहाँ था, वो वहां पे था, आप गलत जगह सोच रहे हो, आप बोर्स ऑर्बिट में थे, वो बोर्स ऑर्बिट में आता था, यहाँ पे 0.059 आता है, 0.059 आता है, ठीक है। 0.059 को आप 0.06 ले सकते हो एग्जाम में कैलकुलेशन करने के लिए, कोई दिक्कत नहीं आएगी। अब Nernst equation में देख लो, ये बोला जाता है Nernst equation के साथ ये चैप्टर अब एक बेहतरीन मोड़ पे जा रहा है। क्यों? क्योंकि सर अब ये चैप्टर देख लो, अब ये चैप्टर सबको रिलेट कर देगा। कैसे, ये देखना भाई साहब, ये कैसे रिलेट कर देगा, ये देख लो क्या होने वाला है, ये देखना अपने पास, ये चैप्टर कहां से कहां जा रहा है। एट इक्विलिब्रियम, अब देख लो बेटा electrochemistry में किसकी बात आ गई, इक्विलिब्रियम की। इक्विलिब्रियम पे बात करें तो ई सेल क्या होगा, जीरो। क्यों? क्योंकि इक्विलिब्रियम पे आपको ही पता है जितना आप फॉरवर्ड जाते हो उतना ही आप बैकवर्ड आ जाते हो, जितना आप फॉरवर्ड जाते हो उतना ही आप बैकवर्ड आ जाते हो। तो भैया ध्यान से सुनना, at equilibrium E cell becomes zero, QC becomes KC. Sir equilibrium याद करो, इक्विलिब्रियम का मतलब क्या है, जितना आप फॉरवर्ड उतना ही आप बैकवर्ड, तो इक्विलिब्रियम पे ये होगा। सर ई सेल की बात करेंगे तो ई सेल बिकम्स जीरो, यहां पे देखोगे तो ई नॉट सेल की वैल्यू ई नॉट सेल की वैल्यू देख बेटा अब क्या क्या आ गया। ई नॉट सेल की वैल्यू इक्विलिब्रियम पे देखोगे तो R T upon N F क्या आ जाएगी, एल एन के सी आ जाएगी। R T upon N F L N K C आ जाएगी। तो ई नॉट सेल निकालना चाहो या फिर इसी को लिखना चाहो 2.303 R T upon N F log K C भी लिख सकता हूं, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट से भी रिवाइज हो जाएगा, और इसी को अगर सारे कांस्टेंट की वैल्यूज पुट कर दी जाए तो ये भी तो आ जाएगा। ई नॉट सेल का formula, sir E naught cell निकालने का दो ही फॉर्मूला होता है, एक तो डायरेक्ट ऑक्सीडेशन potential और रिडक्शन potential को ऐड कर दो तो आ जाएगा, नहीं तो ई नॉट सेल को आप ऐसे भी निकाल सकते हो। ई नॉट सेल को सबसे ज्यादा चाहो तो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट के साथ भी रिलेट करके निकाल सकते हो, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट के साथ रिलेट करके निकाल सकते हो। फिर किसने बोला सर एक चीज दिखाई दे रही है मुझे, वो क्या, एक बात बताना, एक बात बताना, यहां से क्या लिख सकता हूं, R T L N K C को क्या लिख सकता हूं, एन एफ ई सेल लिख सकता हूं, ई नॉट सेल लिख सकता हूं। Sir once upon a time जब आप फॉर्मूला पढ़ रहे थे तो आपने एक फॉर्मूला पढ़ा था माइनस एल एन के सी पढ़ा था, शायद याद करो थर्मोडायनेमिक्स में। देख बेटा चैप्टर कहां से कहां जा रहा है। electrochemistry इसीलिए फिजिकल केमिस्ट्री का सबसे टॉप मोस्ट चैप्टर बोला जाता है। क्यों? क्योंकि यहां पे सर चैप्टर्स कहीं से कहीं रिलेट हो रहा है। अभी इक्विलिब्रियम आया था, अभी इक्विलिब्रियम आया था, अब क्या आ गया थर्मोडायनेमिक्स। क्या बोल रहा है कि डेल्टा जी की वैल्यू क्या होगी। एक बात बताओ, इसको मैं लिखना चाहूं, अब एक बात बताना, अगर मैं इसको लिखना चाहता तो मैं ऐसा भी तो लिख सकता था, अगर R T L N K C is equals to मैंने क्या लिखा है N F E naught cell, तो R T L N K C के बदले मैं ऐसा लिख सकता हूँ delta G naught, delta G naught, और ये क्या हो जाएगा N F E naught cell. देख लो ये चैप्टर कितने लोगों से रिलेट होगा। स्टैंडर्ड गिब्स एनर्जी निकालनी है तो आपको सीधा सीधा ये क्या करना पड़ेगा, N F E naught cell. ये फॉर्मूला देख लो, ये फॉर्मूला याद रखिएगा, स्टैंडर्ड गिब्स एनर्जी निकालनी है तो आप ऐसे भी निकाल सकते हैं। जो चीज आप थर्मोडायनेमिक्स में ऐसे निकाल रहे थे, जो चीज आप थर्मोडायनेमिक्स में ऐसे निकाल रहे थे, वो चीजें यहां पे भी रिलेट हो सकती हैं, यहां पे भी रिलेट हो सकती हैं, और फॉर्मूलाज आपके सामने। ये फॉर्मूला बेटा देख, फॉर्मूला लिस्ट बनानी पड़ेगी आज, आज फॉर्मूला लिस्ट बना के खत्म कर लेना, आज इस चैप्टर के जस्ट बाद फॉर्मूला लिस्ट बना के खत्म कर लेना, क्योंकि फॉर्मूलाज बहुत सारे हो जाएंगे, तुम खुद ही परेशान हो जाओगे, तो बेटर है देख लो। मैंने क्या बोला कि सर Nernst equation लिखा गया और Nernst equation के अंदर मैंने कंडीशन लेके आया, कौन सा, एट इक्विलिब्रियम। कौन सी कंडीशन लेके आया, एट इक्विलिब्रियम। जैसे ही इक्विलिब्रियम आएगा ई सेल बिकम्स जीरो। कोई बोले कैसे, अरे क्या बात कर रहा है, इक्विलिब्रियम का मतलब ही यही था ना भाई साहब कि इक्विलिब्रियम जैसे ही आता था सर आप जितना फॉरवर्ड जाते थे उतना ही बैकवर्ड, तो बैटरी क्या हो जाएगी, डेड हो जाएगी। क्यूसी बिकम्स केसी, एक रिएक्शन कोशिएंट बिकम इक्विलिब्रियम कांस्टेंट, ये ई नॉट सेल का फॉर्मूला हो गया, और यहीं से मेरे पास ये चीजें भी आ गई। मुझसे किसने बोला कि सर इसके ऊपर, अब देखो सर यहां याद करो डेल्टा जी नॉट क्या है? Standard Gibbs free energy, standard Gibbs free energy, standard Gibbs free energy. Sir याद करिए अपने पास स्टैंडर्ड गिब्स फ्री एनर्जी की बात कर रहे थे तो मेरे पास डेल्टा जी नॉट निकालने का दो फॉर्मूला आज से मैं जिंदगी में याद रखूंगा, R T L N K C या फिर minus N F E naught cell. Sir याद करो, मैं चलो सबका लिखवा ही देता हूं, delta H naught minus T delta S naught. याद करना ये फॉर्मूला भी हमने थर्मोडायनेमिक्स में सब देखो तीनों अल-, अलग अलग चैप्टर्स को रिलेट कर दिया। ये फॉर्मूला कहाँ था इक्विलिब्रियम में, ये फॉर्मूला कहाँ आया इलेक्ट्रो में, ये फॉर्मूला कहाँ आया, ये फॉर्मूला आया आपकी लाइफ में कहाँ पर सर, ये थर्मोडायनेमिक्स में। सिमिलरली एक डेल्टा जी भी होता है, और डेल्टा जी क्या होता है, गिब्स स्टैंडर्ड ना बोल के इसको क्या बोल देते हैं हम लोग, गिब्स फ्री एनर्जी बोल देते हैं। इसको हम लोग क्या बोल देते हैं, गिब्स फ्री एनर्जी। और डेल्टा जी की वैल्यू देखोगे तो सर उसमें नॉट ना लगा के हम ऐसे लिख देते हैं। सिमिलरली इसको हम लोग ऐसे लिख देते हैं minus minus N F E cell लिख देते हैं। यहां पे स्टैंडर्ड ना लिख के, क्योंकि स्टैंडर्ड नहीं हो तुम, तो भैया यहां पे तुम्हारे वोल्टेज की भी बैटरी क्या लेते हैं sir, standard Gibbs free energy, और गिब्स फ्री एनर्जी में डिफरेंस देख लो। मैं सारे फॉर्मूलाज देख लो, बॉक्स बॉक्स में डाल रहा हूं आपके लिए, आप बस कुछ नहीं, अभी क्लास के बाद सिंपल सा ये फॉर्म याद कौन सा फॉर्मूला रखना है, ये वाला, ये तो चलो डेरिवेशन के लिए या सामने से चीजें आई तो कर लिया, तो ये देख लो। मेरे पास बोला गया सर ये फॉर्मूलाज आ गए। अच्छा यहां पे एक कॉन्सेप्ट आता है, यहां पे एक कॉन्सेप्ट आता है, कौन सा, यहां पे एक कॉन्सेप्ट आता है किसका, फिजिबिलिटी का। सर याद करो हमने पढ़ा है स्पॉन्टेनियस रिएक्शन। स्पॉन्टेनियस रिएक्शन कौन सा होता है, स्पॉन्टेनियस रिएक्शन कौन सा होता है, जहां पे, जहां पे सर क्या हो जाए, गिब्स एनर्जी नेगेटिव हो जाए। ध्यान से देखना, अगर यहां पे कोई पूछ दे सर फिजिबल बैटरी कौन सी है, फिजिबल अपने पास फिजिबल बैटरी कौन सी है, फिजिबल सेल, फिजिबल सेल कौन सा है, फिजिबल सेल क्या मतलब जो डेल्टा जी क्या हो जाए लेस देन जीरो, और delta G less than zero कब होगा, डेल्टा जी क्या होगा लेस देन जीरो कब होगा सर, माइनस, ये पहले से ही क्या है नेगेटिव में है। अगर आपका ई नॉट सेल की वैल्यू, अगर आपके ई नॉट सेल की वैल्यू क्या हो जाए, अगर जी नॉट सेल की value when E naught cell becomes greater than zero, feasible battery वही है जिसका गिब्स एनर्जी नेगेटिव हो, और गिब्स एनर्जी कब नेगेटिव होगा, जब ई नॉट सेल क्या हो जाए, ई नॉट सेल क्या हो जाए। या फिर अगर कोई बोलता है कि सर इसकी वैल्यू भी तो होगी R T L N K C, yes sir ये भी सोच सकते हो। इसके केस में सर या तो ई नॉट सेल ग्रेटर हो या फिर के सी की वैल्यू क्या हो जाए, ग्रेटर देन वन आ जाए, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट की वैल्यू क्या हो जाए, ग्रेटर देन वन आ जाए। सिमिलरली नॉन फिजिबल गैस के बारे में बात करेंगे, अगर नॉन फिजिबल बैटरी के बारे में बात करेंगे, नॉन फिजिबल सेल के बारे में बात करेंगे, तो उसके केस में क्या होगा, delta G naught greater than zero, और उसके लिए ग्रेटर देन जीरो कब आएगा, जब आपकी बैटरी का वोल्टेज, जब आपकी बैटरी का वोल्टेज क्या हो जाए, लेस देन जीरो और इक्विलिब्रियम कांस्टेंट की वैल्यू क्या हो जाए, लेस देन जीरो। तो ये याद रखिएगा, नॉन फिजिबल सेल में ये होगा, फिजिबल सेल में ये होगा। तो थर्मोडायनेमिक्स इक्विलिब्रियम और थर्मोडायनेमिक्स इक्विलिब्रियम और electrochemistry, ये सब कुछ, सब कुछ यहाँ पे अपने पास हमने रिलेट कर दिया है। तीनों चैप्टर्स आज मिक्स हो चुके हैं, तीनों चैप्टर्स आज मिक्स हो चुके हैं और इन्हीं तीनों चैप्टर्स के ऊपर सारी कहानी है। Feasible battery, non feasible battery, ये टर्म थर्मो का है, ये टर्म इलेक्ट्रो का है, ये टर्म इक्विलिब्रियम का है। इसीलिए electrochemistry सबसे शानदार चैप्टर्स में से एक है, सबसे शानदार चैप्टर्स में से एक है पक्का। तो मेरे पास कौन आ गया, Nernst equation. Nernst equation के क्वेश्चंस देखोगे तो ऑब्वियस है कुछ बहुत डिफिकल्ट होंगे नहीं, बस ये वैल्यूज पुट करनी है। एन की वैल्यूज क्या होती है, एन फैक्टर या नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स लॉस्ट और गेन्ड। याद रखना बैलेंस्ड केमिकल रिएक्शन होनी चाहिए, बैलेंस्ड रेडॉक्स रिएक्शन होनी चाहिए, बैलेंस्ड रेडॉक्स रिएक्शन होनी चाहिए। ओके हो जाएगा। चलो अब एक काम करो फटाफट इस टॉपिक के, ऑब्वियस है ना Electrochemical cell हमारा खत्म हो जाएगा अगर ये टॉपिक हमने फिनिश कर दिया तो Electrochemical cell फिनिश हो जाएगा, इसलिए बोलो थोड़ा फटाफट देख लो इसको। Electrochemical cell में बात करेंगे, लेकिन हाँ उससे पहले क्वेश्चंस पे आते हैं और क्वेश्चंस देखना शुरू करते हैं। एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, एनसीईआरटी का क्वेश्चन है। आपको बहुत सारे लोगों को इक्विलिब्रियम कांस्टेंट शायद निकालना भूल चुके होंगे, इसलिए मैं लिख रहा हूं। अरे क्वेश्चंस करेंगे उसके बाद ब्रेक लेंगे, ठीक है ना, टेंशन मत लो इसके बाद, क्योंकि यही मेजर पोर्शन है। अगर ये पोर्शन खत्म हो गया electrochemistry का तो भैया इसके बाद तो Conductance वाला और Electrochemical cell, अ, electrolytic cell बहुत ज्यादा डिफिकल्ट नहीं आता। ये देख लो सर, इसमें बोल रहा है ई नॉट सेल मैंने आपको दे रखा है, मुझे क्या चाहिए, ई सेल चाहिए। बेटा अगर आपने बहुत ज्यादा प्रैक्टिस नहीं करी है तो आपको मैं एक सजेशन देना चाहता हूं, आप ना पहले क्यूसी निकाल के चेक कर लेना। क्यूसी क्यों? क्योंकि बहुत सारे लोगों की बहुत जल्दी जल्दी में गलतियां कर देते हैं, क्योंकि यहां पे देखो एम जी प्लस टू और ए जी प्लस का क्या लेना पड़ेगा, whole square. QC sir put करो, इसकी वैल्यू 0.130 है और इसकी वैल्यू कितनी है, अब 10 की पावर क्या लिख दूं, माइनस फोर, टेन की पावर माइनस फोर का होल स्क्वायर लिख देता हूं। 0.13 इंटू टेन की पावर माइनस एट। अगर मैं इसको लिखना भी चाहूं तो क्या लिख सकता हूं, 13 इंटू टेन की पावर माइनस टेन। क्यूसी की वैल्यू ये है। मैं आप सबसे चाहूंगा कि आप जब भी एग्जाम में सॉल्व कर रहे हैं, जिनको बहुत ज्यादा प्रैक्टिस नहीं है, आप पहले ये निकाल दिया करो, लॉग क्यूसी निकाल दिया करो। लॉग क्यूसी निकालने जाओगे 13 इंटू टेन की पावर माइनस टेन, लॉग की वैल्यूज देखोगे minus ten plus log thirteen आ जाएगा, minus ten plus log thirteen, log ten की वैल्यू वन होती है, लॉग टेन की वैल्यू वन होती है, और लॉग टेन, लॉग थर्टीन की वैल्यू अगर देखना चाहो तो लॉग थर्टीन की वैल्यू मैं बता देता हूँ, लॉग थर्टीन की वैल्यू देखना चाहो, ठीक है, लॉग थर्टीन की वैल्यू अगर देखना चाहो तो देखो क्या आता है, आ, एक मिनट, आ, लॉग थर्टीन, वन पॉइंट वन वन, तो ये क्या आ जाएगा माइनस टेन प्लस वन, आपको सर एग्जाम हॉल में मिलेगा, तो ये कितना हो जाएगा माइनस एट पॉइंट एट नाइन, आपको इतना आ जाएगा। इसलिए मैंने साइड में निकाल दिया बिकॉज मैंने बहुत सारे बच्चों को देखा ये गलत करते हुए, ये गलत करते हुए, इसलिए बोल रहा हूँ। हाँ, हाँ, हाँ। टेन की पावर नीचे आएगा ना, अरे क्या बात कर रहे हो, जीरो पॉइंट वन थ्री है। अच्छा हाँ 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 बहुत बढ़िया, अरे sorry sorry sorry, zero point ten की पावर माइनस एट है, अरे सॉरी, तो टेन की पावर ये थर्टीन डिवाइड बाई टेन की पावर टू इंटू टेन की पावर, हाँ यार देखो यार गलती, थर्टीन बहुत बढ़िया यार, जिन लोगों ने भी कैलकुलेशन साथ में बहुत सही, minus six, okay very good very good. Thirteen into ten की पावर क्या आ जाएगा, थर्टीन इंटू टेन की पावर क्या आ जाएगा, यहाँ प्लस सिक्स आ जाएगा, यहाँ प्लस सिक्स आ जाएगा, यहाँ पे टेन की पावर माइनस एट और प्लस एट, और ये क्या हो जाएगा टेन की पावर प्लस सिक्स हो जाएगा। तो यहाँ प्लस सिक्स ले लेंगे, यहाँ प्लस सिक्स आ जाएगा, ये प्लस सिक्स होगा, यहाँ प्लस सिक्स होगा, और plus six plus log thirteen, plus six plus log thirteen, plus six plus log thirteen, और ये क्या हो जाएगा सेवन पॉइंट वन वन। ठीक है बहुत बढ़िया, क्या हो जाएगा सेवन पॉइंट वन वन। क्या बात है यार, ये होती है क्लास। ये देखो ई सेल निकालना है तो ई सेल की वैल्यू क्या हो गई, ई नॉट सेल माइनस, अब मैंने सब कुछ निकाल लिया है तो मुझे अब टेंशन है ही नहीं, zero point zero five nine upon N की वैल्यू क्या होगी। इस रिएक्शन में कितने बैलेंस रिएक्शन दिख रही है, किसी एक को पकड़ लो, या तो इलेक्ट्रॉन लॉस्ट पकड़ लो या इलेक्ट्रॉन गेन्ड पकड़ लो। मैग्नीशियम क्या कर रहा है, दो इलेक्ट्रॉन लूज कर रहा है, तो या तो उसको पकड़ लो, और ये चीज मैं कर लूंगा लॉग क्यूसी। मुझे सब कुछ दिया हुआ है 3.17, एनसीईआरटी का क्वेश्चन है सर, कभी भी किसी भी टाइम आपके लाइफ में कहीं भी बिना पूछे आ सकता है। 7.11 आप पुट करोगे आंसर आना शुरू हो जाएगा। ठीक है, मैंने अपने पुट करोगे आंसर आना शुरू हो जाएगा। जितना भी वैल्यू है, बस ये पता है ई सेल क्या होगा, डिक्रीज करेगा, ई सेल क्या होगा, कम हो जाएगा, डिक्रीज करेगा। ई सेल की वैल्यू क्या होगी, डिक्रीज करेगी। लॉग क्यूसी की वैल्यू क्या आई है, पॉजिटिव आई है, और लॉग क्यूसी की वैल्यू क्या आई है, पॉजिटिव आई है। ओके हो जाएगा सर। तो ये छोटे छोटे क्वेश्चंस हैं, आपको कुछ नहीं, आप सिंपल सा ये चीजें मैं इसलिए बोलता हूं अलग से निकालने क्योंकि बहुत सारे लोग होते हैं जल्दी जल्दी में क्या करेंगे, गड़बड़ करने वाले हैं। भाई ये काम मत करना, ठीक है। आपको अपने पास Nernst equation यूज करना है, बस वहां इलेक्ट्रो अपने पास ये क्या लेना होता है, इलेक्ट्रिक ये रिएक्शन कोशेंट, रिएक्शन कोशेंट को अलग निकालो, लॉग क्यूसी को अलग निकाल दो, आ जाएगा, हो जाएगा सर। श्योर हो, जितना भी आंसर आए छोड़ो उसको, 2.96 आ जाएगा जो भी आंसर आ रहा हो, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन देखना ध्यान से। यहां पे मैंने कभी नहीं बोला कि मुझे क्या चाहिए, स्टैंडर्ड ईएमएफ चाहिए या ईएमएफ चाहिए। ध्यान से देखना एक बार क्वेश्चन देखो, ट्रैप क्या है इसमें। कभी भी नहीं बोला जा रहा है कि स्टैंडर्ड ईएमएफ चाहिए या ईएमएफ चाहिए, लेकिन एक चीज बहुत अच्छी दी गई है। एक चीज अच्छी क्या दी गई है कि सर सामने वाले का Concentration वन एम दिया गया है और इसका Concentration जीरो पॉइंट वन दिया गया है। सर एक का Concentration वन है और एक का Concentration जीरो पॉइंट है तो इस तरह के क्वेश्चंस में आप खुद से समझ जाओगे कि यहाँ स्टैंडर्ड की बात नहीं हो रही है, यहाँ ईएमएफ की बात हो रही है। लेकिन एक चीज और है, इसका ई नॉट सेल भी नहीं गिवन है, इसका ई नॉट सेल भी नहीं गिवन है। अरे ई नॉट सेल नहीं गिवन है तो पहले क्या करेंगे, ई नॉट निकालेंगे। ई नॉट में क्या हो रहा है सर, निकल का ऑक्सीडेशन हो रहा है, निकल का ऑक्सीडेशन हो रहा है, और सर किसका रिडक्शन हो रहा है, गोल्ड का रिडक्शन हो रहा है, गोल्ड का रिडक्शन हो रहा है। तो ये निकल का ऑक्सीडेशन और गोल्ड का रिडक्शन। सर निकल का ऑक्सीडेशन क्या हो जाएगा, निकल का रिडक्शन potential दिया हुआ है, उसका पहले क्या करेंगे, ऑक्सीडेशन लेंगे, और गोल्ड का, गोल्ड का रिडक्शन potential दिया हुआ है, ये आंसर क्या आ जाएगा, 1.75 वोल्ट। ई नॉट सेल आ गया, अब क्या निकालने जाऊंगा, ई सेल। ई सेल क्या हो जाएगा, E naught cell minus zero point zero five nine upon N log क्या हो जाएगा, क्यूसी। फिर से एन की वैल्यू बताओ, एन की वैल्यू बताओ, तो इस रिएक्शन को लिखने जाओगे तो सर कैसे लिखोगे, निकल गोल्ड प्लस थ्री और ये क्या हो जाएगा, nickel plus two, nickel plus two और ये क्या हो जाएगा, गोल्ड। ये देखना सर चार्ज बैलेंस करना पड़ेगा तो चार्ज बैलेंस करेंगे, जैसे ही चार्ज बैलेंस करेंगे सर ये देख लो रिएक्शन में ये थ्री आ गया, यहाँ टू आ गया। क्यूसी सर क्वेश्चंस बहुत ज्यादा, क्यूसी निकालने जाओगे तो क्या होगा, निकल प्लस थ्री का, निकल प्लस थ्री का whole cube, nickel plus three का whole cube, gold plus three का, गोल्ड प्लस थ्री का whole square. Nickel plus three की वैल्यू कितनी दी हुई है, वन, तो वन का क्यूब कर लो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ये टेन की पावर माइनस वन है, टेन की पावर माइनस वन का स्क्वायर, टेन की पावर ऊपर क्या आ जाएगा, प्लस टू। लॉग क्यूसी करने जाओगे, लॉग क्यूसी करने जाओगे क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा। अब वैल्यूज पुट कर दो, आंसर आ जाएगा 1.75 माइनस zero point zero five nine. N की वैल्यू बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एन कैसे इंपॉर्टेंट है ध्यान से देखना, किसी एक को पकड़ लो, किसी एक को पकड़ लो भाई, किसी एक को पकड़ लो। सर निकल से निकल प्लस टू में जा रहे हैं, निकल से निकल प्लस टू में जा रहे हैं, दो का चेंज आ रहा है, लेकिन कितने निकल हैं, तीन, तो एन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, सिक्स। या फिर अपोजिट देख लो, गोल्ड प्लस थ्री से कहां आ रहा है, जीरो पे, मतलब गोल्ड में तीन का चेंज आ रहा है, तो दो गोल्ड में कितना हो जाएगा, सिक्स का, और लॉग क्यूसी की वैल्यू कितनी आई है, टू, तो ये कितना हो गया, ये अगर मैं देखूं इसको तो थ्री, और ये वाली वैल्यू 1.75 माइनस, इसको मैं राउंड ऑफ करना शुरू करूं 0.01 कितना आ जाएगा, वन हो गया, और ये कितना हो जाएगा, नाइन थ्री ज़ार ट्वेंटी सेवन, और ये one zero point one nine six, ऐसे करूंगा जी one point seven five minus zero point zero two कर देता हूं, आंसर कितना हो जाएगा 1.73 वोल्ट। आंसर कितना होगा 1.73 वोल्ट। क्या आंसर आ जाएगा, फोर्थ ऑप्शन। एग्जाम हॉल में ऐसे ही क्वेश्चन मिलेंगे, Nernst equation के ऊपर ऐसे ही क्वेश्चन मिलेंगे आपको। एग्जाम हॉल में पहले ई नॉट सेल निकालना पड़ेगा, फिर क्यूसी निकालो, लॉग क्यूसी निकालो, फिर अपने पास निकालो। पक्का मैंने क्या बोला आपको, ई सेल का कैसे पता चला, because यहां Concentration 0.1 एम है, यहां Concentration 0.1 एम है, यहां Concentration 0.1 एम है, इसीलिए बता।
ठीक है, हो जाएगा। तो ऐसे क्वेश्चंस करते चले जाइए, ऐसे क्वेश्चंस करते चले जाइए। इवन आप इक्विलिब्रियम कांस्टेंट के साथ भी रिलेशन निकालना चाहते हैं तो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट के साथ भी रिलेशन निकाल सकते हैं। एक चीज और, जैसे ये क्वेश्चन दिया हुआ है, ये क्वेश्चन दिया हुआ है, इसका क्या होगा, इसका क्या होगा आंसर, इसका क्या आंसर आएगा? ब्रेक लेंगे यार, थोड़ा सा रुक जाओ, 8:30 पे ले लेंगे, ये वाला टॉपिक खत्म कर लेते हैं, फिर 8:30 पे ले लेंगे, ठीक है, 8:30 पे ले लेंगे, डोंट वरी। हाँ ब्रेक दे दूंगा, ओके, मुझे ही पता है ऑब्वियस है, थोड़ा आप ज़्यादा क्योंकि चैप्टर लंबा है ना, तो हाँ। इसके क्वेश्चन में क्या होगा, ईएमएफ ऑफ द सेल क्या होने वाला है? अगर आपने Concentration को डबल कर दिया तो सर ई सेल देखो, ई नॉट सेल को तो ऐसे ही फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन अगर मैं बात करूं तो इसमें क्या हो जाएगा, 0.059, इनमें एन लॉग। सर आप जब रिएक्शन याद करोगे तो आपको पता चलता है कि आप जिंक प्लस टू लिखते हो और क्या लिख देते हो, सी यू प्लस टू। किसने बोला सर कैसे, अरे क्या बात कर रहे हो, शुरुआत ही हमने इसी रिएक्शन से करी है, शुरुआत ही हमने आज इसी रिएक्शन से करी है। कोई एक बंदा लिख रहा है कि सर आप ना ये वाला कॉपर इन सबको क्यों छोड़ दे रहे हो, भैया आप केमिकल इक्विलिब्रियम पढ़ के आओ, क्योंकि ये सब चीजें हमने पढ़ रखी हैं। सॉलिड और लिक्विड का एक्टिव मास कितना ले लेते हैं, सॉलिड और प्योर लिक्विड का क्या ले लेते हैं, सॉलिड और प्योर लिक्विड का एक्टिव मास क्या ले लेते हैं, 1 ले लेते हैं। तो देख लो सर ये हो जाएगा, आपने इसको भी डबल किया, इसको भी डबल किया, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। आंसर क्या आ जाएगा, रिमेन सेम। आंसर क्या आ जाएगा, रिमेन सेम। क्यों? क्योंकि सर दोनों को ही डबल कर दोगे, इसको भी डबल कर दोगे, इसको भी डबल कर दोगे, टू टू कैंसिल आउट हो जाएगा, सेम रेशियो रह जाएगी, आपका आंसर क्या आ जाएगा, सेम आ जाएगा। रिमेन्स क्या रहेगा, सेम रहेगा पक्का। तो आंसर क्या रहने वाला है, सेम रहने वाला है। फटाफट देख भाई, जैसे ये देख, अब ये क्वेश्चन देख, फिर से अगेन एनसीईआरटी में दिया हुआ है, ये बोल रहा है कि sir calculate the equilibrium constant निकालिए। मैं जानता हूं इक्विलिब्रियम कांस्टेंट एंटी लॉग निकालना डिफिकल्ट है, लेकिन ट्राई तो कर सकते हैं। ये बताओ ई नॉट सेल दिया हुआ है, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट कैसे आएगा? ई नॉट सेल का एक फॉर्मूला मैंने हाईलाइट करवाया था, 0.059 अपॉन एन लॉग, क्या लेते हैं हम लोग, केसी ले लेते हैं। सर इस रिएक्शन का सर ये दिया हुआ है 0.46, 0.059 अपॉन एन फैक्टर कितना हो गया, किसी एक को पकड़ लो सर, दो का चेंज दिखेगा, यहां से क्या आ जाएगा, लॉग केसी की वैल्यू। लॉग केसी जैसे ही आया, अब जिन लोगों को अपने पास पता हो उन लोगों को तो ठीक है, अदरवाइज एंटी लॉग जिन्होंने नहीं किया है भैया आप प्रैक्टिस कीजिए। ये 0.92 अपॉन 0.059 है सर, मोर देन 2 होगा, 10 होगा, लॉग केसी की वैल्यू, केसी की वैल्यू क्या हो जाएगी, एंटी लॉग निकाल लेना, एंटी लॉग करके निकाल देना, इसकी वैल्यू 10 से ज्यादा आएगी, जो भी आएगी अपने पास एंटी लॉग ऑफ, मैं ऐसे लिख देता हूं। आपको एग्जाम हॉल में अगर एंटी लॉग दिया तो उसकी वैल्यूज दी जाएंगी। ये एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, इसलिए अपने को इंपॉर्टेंट है, इसीलिए अपने को इंपॉर्टेंट है, क्योंकि भैया ई नॉट सेल दिया है, आपको बोला जा रहा है क्यूसी केसी निकालो, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट निकालो, निकालते रहो, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट ऐसे ही आता है, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट ऐसे ही आता है, ठीक है, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट ऐसे ही आएगा। जैसे ये देखो, अब यहां पे क्या दिया हुआ है, यहाँ पे इक्विलिब्रियम कांस्टेंट दिया हुआ है, बोल रहा है ईएमएफ बताओ, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट दिया हुआ है, बोल रहा है ईएमएफ बताओ। एक बात बताओ, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट दिया हुआ है, ईएमएफ ऑफ सेल क्या हो जाएगा, 0.059 अपॉन एन, एन क्या है यहाँ पे देख लो, एन क्या हो जाएगा 0.059 अपॉन एन लॉग क्या हो जाएगा अपने पास केसी। इक्विलिब्रियम कांस्टेंट आपको दिया हुआ है 0.059 अपॉन 2 लॉग केसी, लॉग 10 की पावर 12 की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 12 बाहर आ जाएगी, 0.059 अपॉन 2 इंटू क्या हो जाएगा 12, ये 6 हो गया, ये कितना हो गया 54, ये कितना हो गया 535, 0.354, क्या आंसर आ जाएगा 0.354 वोल्ट। जिसके पास 0 पॉइंट, भाई जिसको एंटी लॉग निकालना नहीं आता आयनिक इक्विलिब्रियम में जाइए, और आयनिक इक्विलिब्रियम में मैंने वहाँ एंटी लॉग निकालना शुरू कर दिया है, आयनिक इक्विलिब्रियम में एंटी लॉग निकालना मैंने शुरू कर दिया था, सिखाया भी था वहाँ पे कि एंटी लॉग कैसे निकालते हैं, आप वहाँ जाके रिवाइज कर ली, UMMEED सीरीज में ही कर दिया है भाई, UMMEED सीरीज में ही कर दिया है, don't worry, anti log के ऊपर ज़्यादा टेंशन मत लो, ठीक है। हाँ बस दे रहा हूँ, बस ब्रेक दे रहा हूँ भाई, रुक जा। अब क्वेश्चंस कर रहे हैं तो कर ही लेते हैं ना यार। जैसे अब ये क्वेश्चन का चलो आंसर निकालो, जल्दी जल्दी करो, बस एक क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन, इसके बाद ब्रेक लेते हैं। 8:30 बोला था, 8:30 पे ले लेंगे ब्रेक। जल्दी जल्दी बताओ क्या होगा equilibrium constant for the cell reaction. Equilibrium constant दिया हुआ है तो ई सेल क्या होगा, जल्दी निकालो। ई नॉट सेल क्या होता है, 0.059 अपॉन एन, एन की वैल्यू कितनी है यहाँ पे, फिर से अगेन 2 लॉग, सर ये कितना हो जाएगा 4 इंटू टेन की पावर 16, तो क्या हो जाएगा 0.059 अपॉन 2, इसको सॉल्व करेंगे 16 प्लस 0.6, लॉग 4 की वैल्यू 0.6 होती है, 0.059 अपॉन 2 इंटू 16.6, ये कितना हो गया 8.3, और 8.3 को मल्टीप्लाई करते हो, 8.3 को मल्टीप्लाई करोगे 0.6 से तो आंसर कितना आ जाएगा 0.6 से, तो कितना आंसर आ जाएगा, अगर 0.6 से मल्टीप्लाई करोगे तो मुझे लगता है कि कितना आ जाएगा 0.49 आएगा। चलो वेरीफाई कर लेते हैं, ठीक है। 0.059 को 8.3 से मल्टीप्लाई करेंगे 0.49 वोल्ट ही आएगा, आंसर आ जाएगा पक्का। तो चलो भाई एक काम करते हैं, Electrochemical cell में हमने यहाँ तक की चीजें कर ली हैं, यहाँ तक की चीजें कर ली हैं। अब ध्यान से देख लेना अपने पास, जैसे अब ये चीज दी हुई है कि sir electro, uh, value of equilibrium constant बताओ फिजिबल सेल की। फिजिबल सेल का मतलब क्या होता है कि सर ई नॉट सेल क्या होना चाहिए, ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए, डेल्टा जी नॉट क्या होना चाहिए, लेस देन जीरो होना चाहिए, और इक्विलिब्रियम कांस्टेंट क्या होना चाहिए, ग्रेटर देन 1 होना चाहिए। तो आंसर क्या आ जाएगा, ग्रेटर देन 1। आंसर क्या आ जाएगा, ग्रेटर देन 1, क्योंकि इक्विलिब्रियम कांस्टेंट हमेशा क्या होना चाहिए, ग्रेटर देन 1 आना चाहिए, पक्का।
चलो अब ये काम करते हैं, अब एक काम करते हैं, Electrochemical cell और Electrochemical series के ऊपर आएंगे, लेकिन हाँ उससे पहले अभी एक छोटा सा ब्रेक ले लेते हैं। एट थर्टी में ब्रेक हो रहा है हमारा, एट थर्टी के आसपास ब्रेक हो रहा है, तो अब हम लोग कितने देर का ब्रेक लेते हैं, बस ज़्यादा नहीं, फिफ्टीन मिनट्स का ब्रेक लेते हैं, फिफ्टीन मिनट्स का ब्रेक लेते हैं, पंद्रह मिनट काफ़ी है भाई, कितना ठूसोगे, ठीक है, पंद्रह मिनट का ब्रेक लेते हैं और उसके बाद electrochemistry के अंदर अब सर अलग-अलग चीज़ों पे जाएंगे, electrochemistry का अलग-अलग चीज़ों पे जाएंगे, ठीक है। पंद्रह मिनट का ब्रेक ले लेते हैं, अरे बीस मिनट नहीं भाई, नेगोशिएशन नहीं करना है, ठीक है। अब एग्जाम पास में आ रहा है यार तेरा, हर एक दो मिनट चार मिनट इंपॉर्टेंट है। हाँ बस पंद्रह मिनट का ब्रेक लेते हैं, ओके डन। चलो पंद्रह मिनट का ब्रेक लो, चाय पानी पियो, घर वालों से बात बात कर लो, पढ़ाई वढ़ाई की बात सोच लो, पंद्रह मिनट का ब्रेक लेते हैं, उसके बाद नहीं बीस मिनट नहीं, पंद्रह मिनट भूख लग, भाई पंद्रह मिनट भूख लगी है तो पंद्रह मिनट काफी होता है भूख लगने पे तो खाना। एक बंदा चल एक मिनट और बढ़ा दिया, सोलह मिनट, ठीक है डन। अब इसके बाद क्या, अब सोलह मिनट के बाद मिलते हैं और फिर वहां पे हम लोग नई चीजें स्टार्ट करेंगे।
हाँ भाई आवाज़ आ गई? चलो भाई, कोई पूछ रहा था कि सर खाने के लिए, भाई पता है कुछ लोगों के यहाँ जल्दी खाना बन जाता हो, कुछ लोगों के लेट बनता होगा, टेंशन मत लीजिए। चैप्टर फिनिशिंग पे मोड, चैप्टर फिनिशिंग मोड पे रहिए कि हाँ यार चैप्टर फिनिश होना चाहिए, चैप्टर टाइमली हो जाना चाहिए। ओके अच्छा चलो भाई स्टार्ट करते हैं, देखना शुरू करते हैं।
तो चैट देखने की ज़रूरत ही नहीं होती ना यार, चैट हमेशा नहीं देखना होता है, चैट को हमेशा नहीं देखना होता है। जब तुमसे बोला जाए क्वेश्चंस करने के लिए तब क्या करो, बाकी चैट में ठीक है। हाँ भाई मेरे पास ओके चलो, तो मैं लास्ट क्लास में हम लोग, अब लास्ट क्लास कह रहा हूँ मैं, अभी अपने पास बात कर रहे थे Electrochemical cell की, और Electrochemical cell में हम लोग ये देख रहे थे कि यार Electrochemical cell कैसे कैसे यूज होगा और Electrochemical cell के ऊपर क्या क्या कर सकते, किस तरह की चीज़ें हो रही होंगी, वो सब चीज़ें हमने देखना शुरू की थी कि Electrochemical cell में ये आ, कैसे कैसे प्रोडक्ट्स आएंगे, किस तरह से इलेक्ट्रिक इक्विलिब्रियम कांस्टेंट आ रहा होगा, ये फॉर्मूलाज देखे थे हम लोगों ने और ये छोटी छोटी चीज़ें हमने करनी शुरू करी थी। यहाँ पे अब देखो हमारे पास एक चीज़ रहती है, वो Electrochemical series है, और Electrochemical series करने के साथ साथ फिर हम लोग बात करेंगे Electrochemical series की एप्लीकेशंस की, उसको याद करने की कोशिश करेंगे। Electrochemical series हमारे एनसीईआरटी में ऐसा दिखेगी आपको। Electrochemical series को ध्यान से देखना, Electrochemical series को ध्यान से देखना, क्योंकि भाई Electrochemical series बहुत काम की है और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हो जाती है। Electrochemical series एनसीईआरटी में देखोगे तो एग्जैक्टली यही टेबल बना पड़ा मिल जाएगा आपको, ये वैल्यूज दिख जाएंगी, सबका रिडक्शन potential दिया होता है Electrochemical series में। लेकिन Electrochemical series में आपको रटना नहीं है, आपको कुछ भी ऐसे वैल्यूज वैल्यूज नहीं रटनी है, हाँ बस आपको चीजों को थोड़ा सा चीजों को सही करना है। कैसे देख लो अपने पास Electrochemical series में ये है कि Electrochemical series एनसीईआरटी में ये आपको एक पूरी सी लंबी सी लाइन, वो पूरे एक लंबा चार्ट मिल जाएगा, उसको मैंने दो पार्ट में तोड़ के दिखाया हुआ है। एग्जैक्टली आपको देखोगे तो लंबा लंबा चार्ट मिल जाएगा। इसका शॉर्टकट क्या होता है, इसको याद करने का तरीका क्या होता है, ये इंपॉर्टेंट है। याद करने का तरीका क्या है, ये इंपॉर्टेंट है। हम सब लोग हम सब लोग एक कहानी बना लेते हैं, इसको याद करना सबसे आसान सा है, थोड़ा ध्यान से देख लेना क्योंकि बहुत ईजी सा ट्रिक है और इससे बहुत सारी चीज़ें बहुत आसान हो जाएंगी। कैसे, एक सिंपल सा ट्रिक बनाते हैं। इसमें काम की चीज एक ही है कि हाइड्रोजन का जो Electrode potential होता है ना, हाइड्रोजन का Electrode potential जो होता है वो कितना लेते हैं हम लोग, जीरो लेते हैं। मतलब हाइड्रोजन के रेफरेंस से बात की जाती है, हाइड्रोजन के रेफरेंस में बात की जाती है। तो हाइड्रोजन के रेफरेंस में देखोगे तो हाइड्रोजन से देख लोगे तो इधर आएंगे तो रिडक्शन potential नेगेटिव हो रही है, और हाइड्रोजन के ऊपर जाएंगे, अगर हाइड्रोजन के ऊपर जाएंगे तो रिडक्शन potential क्या हो रही है, पॉजिटिव हो रही है। रिडक्शन potential क्या हो रही है, पॉजिटिव हो रही है। एनसीईआरटी में कहीं भी स्टैंडर्ड potential रिडक्शन potential की ही बात की जाती है, स्टैंडर्ड potential रिडक्शन potential की बात की जाती है। तो आपको रिडक्शन potential का ट्रिक क्या करना है, कैसे याद रखना है, तो हम लोग रिडक्शन potential को याद करने के लिए एक सिंपल सा ट्रिक बना लेते हैं, और वो क्या है, तो सिंपल, सबसे ज्यादा अगर बात करें तो पानी के ऊपर सबसे ज्यादा, अगली जो वर्ल्ड वॉर होने वाली है वो वाटर के ऊपर होने वाली है और पॉल्यूशन के ऊपर होने वाली है, दो चीज़ों के ऊपर ज़्यादा होगा। क्यों? क्योंकि सर आपको ही पता है वाटर, आपको पीने का पानी बहुत रेयर हो जाएगा, तो वही सेम चीज़ हम लोग यहाँ पे डिमांड करेंगे, पानी के रेफरेंस से बात करेंगे, पूरा पूरा electrochemistry, पूरा का पूरा electrochemistry Electrochemical series याद हो जाएगी वाटर के ऊपर। क्या है कहानी, तो याद रखने का एक सिंपल सा शॉर्टकट बताता हूँ। हो सकता है बहुत सारे लोगों को इससे पहले अच्छे शॉर्टकट्स पता हो तो आप उससे याद कर लेना। कुछ लोगों को हो सकता है कि भाई ना याद हो तो आप इससे याद कर लेना। बस ट्राई करना एग्जाम हॉल में इसके ऊपर कहानी पढ़ लेने की। मैं आप सिंपल सा बताना चाहता हूँ, मैं एक सिंपल चीज बताना चाहता हूँ। देख ले भाई, सारे के सारे मेटल्स और नॉन मेटल्स की लिस्ट यहाँ रखी हुई है जो Electrochemical series में अपने काम आएंगे। याद करने का तरीका बताया तो कैसे याद होगा। सर यहां से यहां चलना है तो इसको याद करने का तरीका बता देता हूं। लेकर, लेकर भारत सरकार का, भारत सरकार का, भारत सरकार का नाम, देख लो याद करने का तरीका, लेकर भारत सरकार का नाम lithium, potassium, barium, strontium, calcium, sodium. आपको याद करने का तरीका देख ले भाई क्या है, कैसे याद करेंगे, क्योंकि यहां पे एक हाइड्रोजन है रेफरेंस पॉइंट। आप ऐसे चल रहे हो, ऐसे चल रहे हो, फिर ऐसे जा रहे हो, फिर ऐसे आ रहे हो, ध्यान रखना। अभी मैं हॉरिजॉन्टल भी लिख के दिखा दूंगा। लेकर भारत सरकार का नाम, मांगो, मांगो ऑल, ठीक है, मांगो सारे के सारे। क्या मांगना है भारत सरकार से? मैंने क्या बोला, पानी की बहुत ज्यादा कमी है। अपने यहाँ भी देखेंगे जब हम लोग Electrolysis का प्रोडक्ट करेंगे, Electrolysis का प्रोडक्ट देखेंगे तो वहां वाटर के साथ बहुत ज्यादा दिक्कत आने वाली है। तो यही वाली चीज यहाँ पे करना है। मांगो सारे के सारे, मांगो ऑल मिनरल वाटर। सर सारे के सारे भारत सरकार से क्या मांगने की कोशिश करेंगे? Mineral water. सर देखो क्या बोला, लेकर भारत सरकार का नाम, लेकर भारत सरकार का नाम, मांगो ऑल मिनरल वाटर। भागो, गवर्नमेंट से क्या मांगना है? मिनरल वाटर मांगना है। क्यों मांगना है उसका रीजन नहीं पता चलेगा। फिर कोई बोल रहा है सर नहीं देंगे तो, तो भाई कुछ नहीं, जिद करो। अरे नहीं देगा ऐसे कहीं क्यों नहीं देगा, जिद करो चाहे फिर मतलब फिर सामने, फिर फिर सामने, मतलब बोलते हैं ना जिद करो फिर सामने, फिर सामने को ऐसे लिख देता हूं, फिर सामने सीएम हो चाहे डीएम हो, सीएम हो चाहे डीएम हो, देख लो अपने पास। मतलब हम सबका बेसिक राइट है, ध्यान से सुन लेना क्या करने वाला है, ठीक है। गवर्नमेंट से हमें क्या मांगना है, लेकर भारत सरकार का नाम, मांगो ऑल मिनरल वाटर। सारे के सारे क्या मांगने हैं, मिनरल वाटर मांगना है। चाहे जिद करो, चाहे सामने सीएम हो चाहे डीएम हो, सीएम और चाहे डीएम हो। कोई बोल रहा है, बच्चा बोल रहा है अरे सर नहीं सर, कोई नहीं सुनने वाला, कोई नहीं सुनने वाला, कोई नहीं सुनने वाला, कोई नहीं सुनने वाला, अब तो बस प्रभु हैं सुनने वाला, अब प्रभु हैं। सीधा सा बात है, अब सिर्फ और सिर्फ भगवान ही बचा सकते हैं, अब सिर्फ प्रभु हैं, सिर्फ और सिर्फ कौन है, प्रभु हैं। ये देख लो अपने पास सिंपल सा, ये देख लो electrochemistry series यहाँ पे क्या कर रहा है।
लेकर भारत सरकार का नाम, मांगो ऑल मिनरल वाटर, सारे के सारे मिनरल वाटर मांगने की कोशिश कर रहे। दूसरा, जिद करो, चाहे फिर सामने सीएम हो चाहे डीएम हो, तुम्हें चाहिए मिनरल वाटर, कोई नहीं सुनने वाला। तुम बोल रहे हो सर कोई नहीं सुन रहा, तो भगवान ही मालिक है। अब जब नहीं कोई सुन रहा तो भगवान ही मालिक है। फिर किसी को गुस्सा आया, देख ले भाई हाइड्रोजन तक अपने पास कैसे लिखते। अभी मैं इसको ऐसे लिखना सिखा रहा हूं, आप इसको ऐसे चल रहे होगे, यहां से आप ऐसे आओगे। अभी मैं सबका हॉरिजॉन्टल बना के दिखा दूंगा आपको, ठीक है ना, प्लीज देखो। उसके बाद क्या बोला जाता है, यहां पे क्या बोला जाता है, क्यों इंडिया, क्यों इंडिया आगे होगा, क्यों इंडिया आगे होगा ब्रो, क्यों इंडिया आगे होगा ब्रो। आप याद करने का, क्योंकि ये पूरा पूरा याद नहीं हो रहा होगा तो ठीक है ना, ये देख लो अपने पास, क्यों इंडिया आगे होगा ब्रो, आगे कैसे इंडिया होगा, क्यों इंडिया आगे होगा ब्रो, जब, अब इंडिया भाई क्या बोलना चाह रहा है अपना, जब पटना, जब पटना और कलकत्ता, पटना और कलकत्ता, कलकत्ता में, पटना और कलकत्ता में गोल्ड, गोल्ड फेर कर पानी मिल रहा है। देख लो भाई, ये पूरी कहानी है Electrochemical series की। याद रखने का सिंपल ट्रिक है आपके पास, लेकर भा-, लेकर भारत सरकार का नाम, लेकर भारत सरकार का नाम, ठीक है, लेकर भारत सरकार का नाम, मांगो ऑल मिनरल वाटर, सारे के सारे, जिद करो, फिर सामने सीएम हो या डीएम हो, कोई नहीं सुनने वाला, कोई नहीं सुनने वाला। अब कौन है, प्रभु है। दूसरा, क्यों इंडिया आगे होगा, ऑब्वियसली जब पानी नहीं प्रोवाइड कर रहा तो क्यों ही इंडिया आगे होगा भाई, क्यों ही इंडिया आगे होगा, क्यों इंडिया आगे होगा ब्रो, जब पटना और कलकत्ता में गोल्ड फेर कर, मतलब गोल्ड रिटर्न कर कर, गोल्ड फेर कर, गोल्ड फेर कर पानी मिल रहा है, गोल्ड फेंक कर या फेर कर जो भी लिखना है, गोल्ड फेर कर अपने पास पानी मिल रहा है। सिंपल सा। अब इसको याद करने का ये है कि इसका फायदा क्या होने वाला है, इसका रीजन बताता हूं। देख भाई, अब पहली बार कर रहा था तो इतना लंबा चौड़ा लिख के मैंने करा दिया कि भाई लेकर भारत सरकार का नाम, तुझे ना इतना ऑब्वियस है सब जगह थोड़ा ना इतना लंबा चौड़ा याद रखोगे, तो एक सिंपल सा तरीका याद रखो, सिंपल सा एक तरीका याद रखना है। वही चीज को मैं ऐसे लिख देता हूं, लेकर, देख ले अपने पास भाई, अब छोटा छोटा लिखता हूं ताकि बाकी बार बार फिर से याद करो, लेकर भारत सरकार का नाम, देख ले भाई भारत सरकार का नाम, क्या करना है, मांगे ऑल मिनरल वाटर, देख लो अब थोड़ा छोटा छोटा लिख दूं, मांगे ऑल मिनरल वाटर। सर जिद करो, जिद करो, फिर सामने डीएम हो या सीएम हो, सीएम हो चाहे डीएम हो, कोई नहीं सुनने वाला, अब तो बस कौन है, प्रभु है। कौन है, प्रभु है। कौन है, प्रभु है। कोई नहीं सुनने वाला, बस कौन है, प्रभु है। इसके बाद क्यों इंडिया होगा, क्यों इंडिया आगे होगा, क्यों इंडिया आगे होगा, जब पटना और कलकत्ता, पटना और कलकत्ता, पटना और कलकत्ता में गोल्ड फेर कर, पानी लिया जा रहा है। याद रखने का सिंपल तरीका है। अब इसमें सिंपल से पहचानने की कोशिश करो, हाइड्रोजन की वैल्यू क्या थी, रिडक्शन potential. यहां देखना, यहां से यहां जा रहे हो, रिडक्शन potential क्या हो रहा है, रिडक्शन potential क्या हो रहा है, इंक्रीज। रिडक्शन potential इंक्रीज मतलब ऑक्सीडेशन potential क्या हो रहा होगा, डिक्रीज। यहां से यहां आ रहे हो, क्या हो रहा है, रिडक्शन potential क्या हो रहा है, इंक्रीज। ऑक्सीडेशन potential क्या हो रहा है, डिक्रीज। अब सिंपल सी बात बताओ, जिसका रिडक्शन potential बढ़ रहा होगा, अगर मैं इस साइड आ रहा हूं, इस साइड आ रहा हूं, रिडक्शन potential बढ़ रहा है, रिडक्शन potential बढ़ रहा है, रिडक्शन potential बढ़ेगा मतलब मैं अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या होगा, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कौन होगा, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की टेंडेंसी क्या हो जाएगी, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की टेंडेंसी क्या हो जाएगी। टॉप टू बॉटम पे बात करेंगे तो टॉप टू बॉटम में देख लो क्या होने वाला है। टॉप टू बॉटम में देख लो, रिडक्शन potential बढ़ रहा है, रिडक्शन potential बढ़ रहा है, रिडक्शन potential बढ़ रहा है। अरे कलकत्ता भाई ठीक है ना, क्लोरीन ले लो, ठीक है। टॉप टू बॉटम में अगर ऊपर से नीचे आ रहा है, रिडक्शन potential बढ़ रहा है मतलब ऑक्सीडेशन potential कम हो रहा है, तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की टेंडेंसी क्या हो जाएगी, ज्यादा। मतलब कौन किसको ऑक्सीडाइज कर रहा होगा ये देख लो। दूसरा, तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की टेंडेंसी क्या हो जाएगी, ज्यादा, रिड्यूसिंग एजेंट की टेंडेंसी क्या हो जाएगी, रिड्यूसिंग एजेंट की टेंडेंसी क्या हो जाएगी, कम। रिड्यूसिंग एजेंट की टेंडेंसी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो ऐसे लगाते रहो। यहां पे देख लो, अगर मुझसे बोल रहा है कि सर रिडक्शन potential हाई है, ऊपर से नीचे, या ना टॉप टू बॉटम कर रहा हूं। अब देख लो हाइड्रोजन से नीचे कौन कौन से मेटल्स हैं, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। Copper, silver, mercury, platinum, sir platinum और कौन सा हो जाता है, गोल्ड। ये वाले मेटल्स याद रखना, आपको डी ब्लॉक में, एनसीईआरटी में डी ब्लॉक में आपके लिए बहुत ज्यादा हो जाएगा। डी ब्लॉक में आप बार बार पढ़ोगे, copper can not displace hydrogen, copper acid से हाइड्रोजन नहीं निकाल पाता, कॉपर एसिड से हाइड्रोजन नहीं निकाल पाता। तो ये देख लो क्यों नहीं निकाल पाता, सिल्वर हाइड्रोजन से H, किसी एसिड से H2 गैस रिलीज नहीं कर सकता, हाइड्रोजन क्यों नहीं कर सकता? सीधी सी बात है, आप सिंपल सा सोचो, मेरे पास ट्रिक आ गई कि लेकर बड़ा, लेकर भारत सरकार का नाम, लेकर भारत सरकार का नाम, लेकर भारत सरकार का नाम, मांगो ऑल मिनरल वाटर, जिद करो फिर सामने सीएम हो या डीएम हो, कोई नहीं सुनने वाला, अब तो बस प्रभु है। क्यों इंडिया आगे होगा जब पटना और कलकत्ता में गोल्ड फेर कर क्या लिया जा रहा है, पानी लिया जा रहा है। तो ये सिंपल सी चीजें हैं, इसी को यूज करना है। याद रखना Electrochemical series का एप्लीकेशन क्या है। Electrochemical series का एप्लीकेशन सर टोटल छह एप्लीकेशंस आती है, छह एप्लीकेशंस आती है। आपको ही पता है ऑक्सीडाइजिंग पावर और रिड्यूसिंग पावर की बात करूं तो ऑक्सीडेशन potential जिसका हाई है, ऑक्सीडेशन potential डायरेक्टली या रिडक्शन potential के टर्म से बात करूं तो reduction potential is directly proportional to oxidising power, reduction potential is directly proportional to oxidising power और inversely proportional to reducing power.
जिसका रिडक्शन potential हाई है, जिसका रिडक्शन potential हाई है सर, जिसका भी रिडक्शन potential हाई है उसका ऑक्सीडाइजिंग पावर क्या होगा, हाई, और जिसका रिडक्शन potential कम है उसका रिड्यूसिंग पावर क्या हो जाएगा, ज्यादा, पक्का। तो ये छोटी छोटी चीजें देख लो। उसके बाद रिएक्टिविटी ऑफ मेटल्स, मेटल्स कौन से ज्यादा रिएक्टिव होते हैं? Reactivity of metal is directly proportional to oxidation potential. क्यों? क्योंकि ऑक्सीडेशन potential, मेटल्स का काम क्या है, मेटल्स का काम क्या है, मेटल्स का काम यही है कि ऑक्सीडाइज करना, खुद को ऑक्सीडाइज करेंगे, खुद को ऑक्सीडाइज करेंगे, जितना ज्यादा ऑक्सीडेशन potential हाई होगा उतना ज्यादा क्या हो जाएगा, ऑक्सीडेशन potential हाई, उतना ज्यादा मेटल रिएक्टिव होगा। इसका रिएक्टिव रिडक्शन potential के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन मतलब सर हायर, अपने पास हायर रिएक्टिव मेटल्स, या बोल सकते हैं कि रिएक्टिव मेटल्स क्या करते हैं, रिएक्टिव मेटल्स क्या करते हैं, डिस्प्लेस कर देते हैं। Reactive metal displaces, reactive metal displaces less reactive metal, more reactive metal displaces less reactive metal. आप देख लो अपने पास reactive metal more reactive less reactive metal को क्या करता है, डिस्प्लेसमेंट करता है। और लास्ट वन कि सर जो भी हाइड्रोजन के ऊपर है, जो भी हाइड्रोजन के ऊपर होता है वो क्या करता है सर, वो डिस्प्लेस कर सकता है डाइल्यूट एसिड से। कौन कौन से मेटल्स नहीं करते ये देख लेना अपने पास, कौन कौन से मेटल्स नहीं करते ये देख लेना अपने पास, ठीक है। कौन कौन से मेटल्स नहीं करते, अरे कोई बात नहीं ना, कुछ और भी चीजें होंगी एनसीईआरटी में, बहुत सारी चीजें हैं, हमें बस मेटल्स नॉन मेटल्स को देखना होता है, हमें बस मेटल्स नॉन मेटल्स को देखना होता है, कौन कौन सी चीजें होती हैं ये देख लेंगे, ठीक है। कोई बात नहीं, दूसरी ट्रिक से याद किया कोई दिक्कत नहीं यार, अपने अपने Tricks हैं, तुम्हें लगता है तुम बना लो, कोई और बनाना चाहता है कोई और बना लो, कुछ कोई कोई हो सकता है इसके ऊपर कोई हिप हॉप गाना बना दे अपने पास कि हमारा भाई कुछ भी बन सकता है, लेकर भारत सरकार का नाम मांगो ऑल पानी, ऐसे कुछ भी बना सकते हैं, अरे कुछ भी चल सकता है, अब सोचने के ऊपर है, जैसे जैसे बना लो, ठीक है। हाँ जैसे जैसे बना सकते हो तुम्हारे ऊपर है, जो जो जैसे बना सकते हो उस तरह से करो। बस ये देख लो हाइड्रोजन के ऊपर जितने भी मेटल्स हैं वो सब के सब क्या करते हैं, एसिड से हाइड्रोजन निकाल सकते हैं, एसिड से हाइड्रोजन निकाल सकते हैं, ठीक है। तो ये पांच इसके क्या है, एप्लीकेशंस हैं कि सर ऑक्सीडाइजिंग पावर किसकी ज्यादा होती है, जिसका रिडक्शन potential हाई होता है, या inversely proportional this. Reactivity of metal जब भी आप कंपेयर करते हो तो ऑक्सीडेशन potential से कंपेयर करते हो। सर रिएक्टिविटी ऑफ मेटल्स जब भी करते हो अपने ऑक्सीडेशन potential से, नॉन मेटल्स की रिएक्टिविटी किससे करते हो, रिडक्शन potential से। क्यों? क्योंकि मेटल्स इलेक्ट्रोपॉजिटिव होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स देते हैं तो उनका ऑक्सीडेशन potential चेक करते हैं, नॉन मेटल्स इलेक्ट्रॉन लेते हैं तो उसका रिडक्शन potential चेक करते हैं, ठीक है। और डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन में ये होता है, आप शायद टेंथ क्लास से पढ़ते आ रहे हो कि डबल डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन क्या है, ठीक है, जो भी अपने पास जैसे भी कर सकते हो, ठीक है, जैसे याद होना है। मोर रिएक्टिव मेटल्स क्या होंगे, लेस रिएक्टिव वाले को कर सकते हैं, ओके। और अपने पास metals above hydrogen displacement, obvious जो उसके ऊपर होंगे वो हाइड्रोजन को क्या करते हैं, डिस्प्लेस करते हैं। तो भैया ये हमारे पास क्या है, Electrochemical रिएक्ट series है। Electrochemical series में एक चीज ऑब्जर्व करी हम लोगों ने, और वो क्या थी Electrochemical series में कि हाइड्रोजन का potential कितना लिया गया है, हाइड्रोजन का potential कितना लिया गया है, जीरो लिया गया है। हाइड्रोजन का potential कितना लिया गया है, जीरो लिया गया है। हाइड्रोजन का potential हम लोगों ने कितना लिया हुआ था, जीरो लिया हुआ था।
ठीक है, तो हाइड्रोजन का potential जो था वो क्या लिया गया था, जीरो। एनसीईआरटी में ये पिक्चर दिख जाएगी आपको, एनसीईआरटी में ये पिक्चर दिख जाएगी। क्या बात है यार, कोई गाना भी लिख रहा है यार, काली काली जुल्फों के पर्दे ना डालो, ठीक है, अलग ही लेवल पे चल रहा है यार। सोचो टाइप करने के लिए भी टाइम लग रहा होगा, यहाँ हम लोग एक उस पर अटके पड़े, ठीक है। अच्छा है गाना, गाना सही है ना, फिर वो बात, बात, बाद में दूसरा गाना गा रहा होगा, ठीक है, हाँ जैसे जैसे याद हो रहा है, ठीक है भाई। टाइम का मत पूछिए यार, टाइम तो लगेगा, आज बड़ा चैप्टर है क्योंकि आज बहुत मतलब ठीक है टाइम लगना चाहिए। हाँ वो गाना सही था लेकिन काली काली जुल्फों, हाँ और कुछ, चलो देखो, हाँ सुधांशु जी सुनाइए ना, और कुछ, ठीक है चलो देखो पढ़ाई कर लेते हैं भाई, सात मई के बाद गाना सुनते रहेंगे सुनाते रहेंगे, अभी तो पढ़ लेते हैं, नहीं पता चला कि हाँ लगे पड़े, ठीक है अभी टाइम लगेगा देखते। ये मैं बोल रहा था Electrochemical series में जब भी कोई आता है, जब भी कोई आ रहा होता है, ठीक है, उस केस में क्या कर रहे होते हैं कि हम हाइड्रोजन के रिस्पेक्ट में मेजर करते हैं, हम हाइड्रोजन के रिस्पेक्ट में करते हैं। हाइड्रोजन के रिस्पेक्ट में क्या हो रहा होता है कि हाइड्रोजन का खुद का potential कितना है, जीरो। अब यार मुझे पता है कि इस रूम में एक बंदे का potential कितना है, जीरो, तो जो भी potential आएगा वो दूसरे बंदे का ही होगा। अगर हाइड्रोजन के रिस्पेक्ट में करेंगे तो सर ठीक है, हाइड्रोजन के रिस्पेक्ट में अगर करेंगे तो हाइड्रोजन का तो फिक्स्ड है जीरो। तो भाई अब जैसे तेरा एक दोस्त है, ठीक है, उसके पास पैसे होते ही नहीं है, और मैं तेरे से पूछे तुम दोनों के पास कितने पैसे हैं, सौ रुपए, तो सौ रुपए किसके होंगे, तुम्हारे ही होंगे ना। सिमिलर केस यहाँ पे हाइड्रोजन को हम लोग क्या मान लेते हैं, स्टैंडर्ड हाइड्रोजन Electrode मान लेते हैं। हम लोग हाइड्रोजन के नाम के आगे लगा देते हैं standard hydrogen electrode. Standard hydrogen electrode क्या है कि भाई साहब हाइड्रोजन को एस एच ई, इसको, इसको शॉर्टकट में हम लोग क्या लिख देते हैं, सी एस एच ई। ये क्या बताता है कि सर हाइड्रोजन जो है इसका चाहे तो तुम क्या कर दो अपने पास रिडक्शन कर दो, चाहे तो अपने पास ऑक्सीडेशन कर दो, चाहे तो रिडक्शन कर दो, चाहे तो अपने पास ऑक्सीडेशन कर दो। सर ये वाला रिएक्शन कहाँ पे आ जाएगा, ये वाला रिएक्शन कहाँ पे आ जाएगा, एनोड पे। ये हाइड्रोजन एनोड की तरह भी बिहेव कर सकता है, और दूसरी चीज ये चाहे तो कैथोड की तरह भी बिहेव कर सकता है, कैथोड की तरह भी बिहेव कर सकता है। इन दोनों के केस में, इन दोनों के केस में इसका potential कितना होगा, इन दोनों के केस में ई नॉट जो होगा, चाहे H plus का ले लो, H plus two H two, या फिर E naught sir H two से H plus ले लो, सब कुछ का वैल्यू कितना होना है, जीरो ही होना है। मतलब हाइड्रोजन के रेफरेंस में, हाइड्रोजन के रिस्पेक्ट में ये क्या हो रहा होगा, हाइड्रोजन के रिस्पेक्ट में ये क्या हो रहा होगा।
जीरो, ठीक है। हाइड्रोजन के रेस्पेक्ट में कुछ भी लोगे, इसीलिए हाइड्रोजन Electrode को स्टैंडर्ड बोल देते हैं, because उसके रेस्पेक्ट में वो सबसे बेस्ट चीज है, ठीक है, सबसे बेस्ट चीज हो रही होती है कि हाँ भाई इसके रेस्पेक्ट में कुछ भी लेके आओगे कोई दिक्कत नहीं आएगी। बस हाइड्रोजन के केस में एक सिंपल सा है, स्टैंडर्ड केस में एक कंडीशंस याद रखिएगा, ये एनसीईआरटी के अंदर चीजें दी हुई हैं कि हाइड्रोजन का Electrode जब भी लेते हैं प्लैटिनम ब्लैक के साथ लेते हैं। क्यों? क्योंकि सर प्लैटिनम का Electrode है, प्लैटिनम Electrode क्यों लेते हैं? Because platinum क्या करता है? एड्सॉर्ब कर लेता है। प्लैटिनम क्या करता है? एड्सॉर्ब करता है। प्लैटिनम क्या है? एड्सॉर्ब करता है। दूसरा रीजन क्या होता है? प्लैटिनम क्या होता है? इनर्ट होता है। प्लैटिनम क्या होता है? इनर्ट होता है। दूसरी चीज सर प्लैटिनम क्या होता है? इनर्ट होता है। तीसरी चीज कि सर Concentration जब देखेंगे इसके केस में तो हमेशा क्या रहना चाहिए? यूनिटी रहना चाहिए। यूनिटी मतलब कि सर प्रेशर लोगे तो कितना लोगे? वन बार लोगे। सर एक्टिव मास जो होना चाहिए और Concentration लोगे तो कितना लोगे? वन मोलर लोगे। जब भी आप एस एच ई लेते हैं स्टैंडर्ड हाइड्रोजन Electrode, उस केस में आपको प्रेशर कितना लेना है? वन बार। जो काम की चीज है वो मैंने हाईलाइट कर दी, ये एग्जैक्टली आपको एनसीईआरटी में मिल जाएगा, एग्जैक्टली आपको एनसीईआरटी में मिल जाएगा, इसलिए बोल रहा हूँ काम की चीज देख लो। स्टैंडर्ड अपने पास प्लैटिनम Electrode एब्जॉर्ब करेगा, इनर्ट होता है। दूसरा हमेशा यूनिटी पे होना चाहिए। मैंने यहाँ एक नोट लिख रखा है, वो नोट इसलिए है क्योंकि एनसीईआरटी में ही चीजें दी हुई हैं कि प्लैटिनम और गोल्ड के Electrodes हम लोग यूज करते हैं because they used as inert electrodes, they do not participate in the reaction but provide their surface for oxidation और रिडक्शन और the conduction of electrons. ये देख लो। कोई पूछे कि भाई प्लैटिनम, प्लैटिनम का सरफेस ही क्यों यूज करते, प्लैटिनम का सरफेस ही क्यों यूज करते, किसी और का क्यों नहीं यूज कर लेते, गोल्ड का या प्लैटिनम का ही क्यों यूज करते हैं? Because वो इनर्ट Electrode है और वो अपना सरफेस प्रोवाइड करते हैं एड्सॉर्प्शन के फॉर्म में या फिर इसके फॉर्म में। अब सर देखोगे यहाँ पे तो कुछ चीजें आ जाएँगी, जैसे हाइड्रोजन के केस में बात करेंगे तो हाइड्रोजन का अब कोई बोल दे कि सर अपने पास ऐसा बोल दिया जाए कैलकुलेट, देखना ध्यान से, calculate oxidation potential of, calculate oxidation potential of, oxidation potential of hydrogen electrode, hydrogen electrode at pH is equals to three. अब तुम बोलो सर ये क्या है, ये कैसे निकालेंगे? हाइड्रोजन Electrode का ऑक्सीडेशन potential निकालना है। ऑक्सीडेशन का मतलब क्या होगा सर? ऑक्सीडेशन का मतलब क्या हो रहा होगा? हाइड्रोजन का ऑक्सीडेशन मतलब ये हो रहा होगा टू एच प्लस और प्लस क्या हो जाएगा? Two electron. Sir इसका आपने तो ई नॉट तो पहले ही बता दिया ना, देखना ध्यान से एक फॉर्मूला निकाल के दिखेंगे। ई नॉट अगर मैं बात करूँ तो ई नॉट एच टू से एच प्लस की वैल्यू कितनी हो जाती है? जीरो ही तो होती है। ई नॉट एच टू से एच प्लस की वैल्यू कितनी हो जाती है? जीरो ही तो होती है। एच टू से एच प्लस की वैल्यू कितनी होती है? जीरो होती है। अरे कोई दिक्कत नहीं, एच टू से एच प्लस की वैल्यू जीरो। सर एक बात बताओ, अगर इसकी Concentration, ये तो चलो गैस है तो गैस के केस में अगर प्रेशर नहीं दिया है तो वन बार ले लो, लेकिन ई एम एफ लगाएँ अगर हाइड्रोजन से Nernst equation use करे तो हाइड्रोजन का क्या आ जाएगा सर? ये तो लिख सकता हूं ना Nernst equation के हिसाब से, minus zero point zero five nine upon N log, ऐसे तो लिखने को ये लिखना पड़ेगा, H plus का Concentration का स्क्वायर और यहाँ प्रेशर ऑफ हाइड्रोजन लिख सकता हूं। जनरली हम लोग प्रेशर ऑफ हाइड्रोजन कितना ले लेते हैं, जब कुछ नहीं दिया है तो वन एटीएम या बार ले लेते, तो मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूं। Nernst equation तो लगा ही सकता हूं ना, Nernst equation लगा सकता हूं। ये देख लो, ये बहुत इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है भाई साहब, ये देख लेना क्योंकि ये चीजें कभी भी पूछी जा सकती है। इसका n कितना है, दो ही इलेक्ट्रॉन तो है, तो टू, और यहाँ पे log H plus आ गया तो इसको मैं लिख सकता हूँ two times log H plus लिख सकता हूँ, two times log H plus लिख सकता हूँ। टू से ये टू चला गया। Sir what is oxidation potential, oxidation potential क्या होगा, इसका फॉर्मूला देखो तो ये लिख सकते हैं zero point zero point zero five nine into minus log H plus लिख सकता हूं, और माइनस लॉग H plus को ही ऑक्सीडेशन potential ऑफ दिस, ये याद रखिएगा ऑक्सीडेशन potential जो होगा zero point zero five nine into क्या लिख सकता हूं मैं, zero point zero five nine into क्या लिख दूंगा, पीएच। ये वैल्यू याद रखना, ये वैल्यू याद रखना, हाइड्रोजन से H प्लस जाना है, ये वैल्यू याद रखना। सीधा सीधा ऑक्सीडेशन potential अगर हाइड्रोजन Electrode का निकालना हो, अगर ऑक्सीडेशन potential हाइड्रोजन Electrode का निकालना हो सर ई हाइड्रोजन से H प्लस की वैल्यू जब भी निकालनी होगी तो आप सीधा सीधा अगर पीएच के टर्म्स में बात करेगा तो इनटू डायरेक्टली क्या करेंगे, पीएच लिख देंगे। और अगर रिडक्शन potential निकालना हो तो सेम फॉर्मूला, अगर रिडक्शन potential निकालना हो तो सेम फॉर्मूला, बस क्या करेंगे सर, सीधा सीधा उसमें क्या हो जाएगा zero point zero five nine into क्या हो जाएगा पीएच। रिडक्शन फॉर्मूला निकालना हो तो ये फॉर्मूला भी यूज कर सकते हैं, आप ये फॉर्मूला भी यूज कर लोगे। ऑक्सीडेशन और रिडक्शन potential के लिए आप हाइड्रोजन के ऊपर चाहो तो ये फॉर्मूला यूज कर सकते हो अगर पीएच गिवन है तो। मतलब यहां पे इस केस में इफ प्रेशर ऑफ हाइड्रोजन हमेशा क्या दिया हुआ है, वन एटीएम दिया हुआ है, तो आप ये फॉर्मूला खूब भर के यूज करो, कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं। आपको जब भी बोला जाए रिडक्शन potential क्या हो जाएगा, जस्ट निगेटिव। ऑक्सीडेशन potential, अब सर कोई बोल रहा है माइनस लॉग H प्लस को पीएच कैसे लिख दिया, भाई आप बहुत सिलेक्शन के बहुत पास में हो। अगर माइनस लॉग H प्लस की वैल्यू आपको नहीं पता चल रही कि माइनस लॉग H प्लस को पीएच कैसे लिख दिया गया, तो आप सिलेक्शन के इतने पास हो आप समझ भी नहीं सकते कितने पास हो, ठीक है, पीएच आ जाएगा। ओके, हाँ मतलब ठीक है ना यार, अब टेंथ क्लास का बच्चा बता देगा माइनस लॉग H प्लस को क्या बोलते हैं, पीएच बोलते हैं, ठीक है।
यहाँ पे सिंपल सी चीज़ें हैं, सिंपल सिंपल सी चीज़ें हैं, लेकिन हाँ कोई अलग लेवल पर बात कर रहा होता है कि हाँ यार ये दिक्कत है। यहाँ पे देख लो ऑक्सीडेशन potential जब भी बोला जाए ऐसे निकाल दो। फिर मेरे पास क्या आता है, ठीक है, आप सोच रहे हो कुछ लिख रहा है कि सर पीएच कैसे आ गया यहाँ पे, पता चला कि सर वो एच और एच कैंसिल आउट कर रहा है, बोल रहा है सर एच और एच कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ पे एक एच है, ये, ये देखिए यहाँ से एक एच ऊपर से कैंसिल आउट, कुछ ऐसे भी तो हो सकते हैं ना कि भाई sir H two by H plus, तो सर देखिए ये एच से एच कैंसिल हो गया, टू बाई प्लस, ऐसे भी तो लिख सकते, कुछ ऐसे भी तंदुरुस्त लोग हो सकते हैं। तो मैंने बोला ना आप सिलेक्शन के बहुत ही पास हो, इतने पास हो आप इमेजिन भी नहीं कर सकते कि आप कोई ये पूछे कि सर ये पीएच कैसे आया, चरण कहाँ है आपके प्रभु, ठीक है। ठीक है, थोड़ा रिवीजन करो यार। और गलती से इलेवेंथ वाले हो गए तो भाई तुम गलती से यहाँ आए हो, अगर इलेवेंथ वाले गलती से इधर आ गए तो तुम बेटा मत पूछो, ठीक है ना। ऐसा नाइन टेंथ में भी आ जाता है, लेकिन हाँ तुम्हें ये क्लास बोलते हैं ना कमजोर दिल वाले ना देखे, वैसे ही ये वाली है कि कमजोर भाई इलेवेंथ ट्वेल्थ वाले ना देखें, क्योंकि पता चला ऐसे ही बंद हो गए कि अरे भाई ये क्या चल रहा है electrochemistry में, ये सब क्या चल रहा है। और खासकर इलेवेंथ वाले तो ऐसे ही ना देखें, ठीक है। <laughs> इलेवेंथ वाले देखेंगे तो पता चला वो तो अभी तो बेचारे स्टार्ट ही कर रहे हैं इलेवेंथ, उनको तो अभी लग रहा होगा दुनिया सारी उनकी मुट्ठी में है, जैसे तुम्हें लग रहा था जब तुम इलेवेंथ स्टार्ट कर रहे थे, वैसे उनको लगता है दुनिया सारी मुट्ठी में है, ठीक है, बस जाएँगे बायो पढ़ेंगे, ठीक है, केमिस्ट्री फिजिक्स तो ऐसे ही निकाल देंगे, सब लॉजिकल होता है। ये लोग जो ड्रॉप ले रहे हैं या जिनका सिलेक्शन हो रहा है पता नहीं कैसे लोग, वो टेंथ वाला बच्चा जो अभी पास हो गया वो तुम्हारे ऊपर डाउट कर रहा था कि अच्छा इतना टाइम लगता है, मैं तो टेंथ का बोर्ड तो ऐसे ही निपटा दिया, एक महीने में टॉप करके चला गया, ठीक है। हाँ <laughs> चलो देखो भाई, हाँ देखते हैं अपने पास यहाँ पे अलग अलग टाइप के लोग हैं ना, हो सकता है कमेंट करके चला गया, मुझे नजर दिखी, मैंने कहा अच्छा ये भी है, ठीक है, ये बोल रहा है सर ये कहाँ से आ गया, भाई ये सब चीजें अब आती हैं तो आती हैं। ओके, मैं ये बोल रहा हूँ कि सिंपल सा आपको ऑक्सीडेशन potential बोला गया तो आप Nernst equation हाइड्रोजन पे भी लगा सकते हो, हाफ सेल पे भी लगा सकते हो, किसी भी हाफ सेल पे लगा सकते हो। ऐसा नहीं Nernst equation सिर्फ और सिर्फ उसी के ऊपर आएगा, हाफ सेल के ऊपर भी लगा सकते हो, ऐसी कोई दिक्कत नहीं होगी। ओके चलो, अब किसने बोला सर ये तो हो गया Nernst equation, एनसीईआरटी में है इसका क्वेश्चन, इसलिए बोल रहा हूँ सुन लेना, क्योंकि एनसीईआरटी अगर सही से पढ़ोगे वो सब क्वेश्चन मिल जाएगा अपने पास। हम वही कर रहे हैं जिससे एग्जाम में क्वेश्चन आना है। एक लास्ट चीज अपने पास जो Electrochemical cell का होता है वो होता है Concentration cell. Concentration cell को बोलते हैं तो भैया जहाँ पे क्या हो रहा होता है, जहाँ पे क्या हो रहा होता है कि सर एक ही बंदा, मतलब देख लो अपने पास एक ही मेटल खुद को क्या कर रहा हो ऑक्सीडाइज, और खुद को वही मेटल क्या कर रहा हो रिड्यूस कर रहा हो, खुद को वही मेटल क्या कर रहा हो रिड्यूस कर रहा हो। मतलब कैनोड भी उसी का, एनोड भी उसी का, कैथोड भी उसी का, एनोड भी उसी का, कैथोड भी उसी का, बस चेंजेस क्या होंगे तो सर यहाँ पे इसकी Concentration अगर C1 है तो यहाँ पे Concentration क्या हो जाएगी C2 हो जाएगी। अगर Concentration की बात करें तो ये C1 है और वो क्या हो जाएगी C2 हो जाएगी। चेंज इतना ही है।
Concentration cell में क्या हो जाता है कि सर एनोड भी क्या हो जाता है, एनोड और कैथोड, एनोड और कैथोड की बात करेंगे तो एनोड और कैथोड क्या हो जाएगा, सेम मेटल का हो जाएगा। एनोड और कैथोड क्या हो जाता है, सेम मेटल का, और सेम मेटल का है तो इसीलिए इसका ई नॉट सेल कितना हो जाता है, जीरो। क्यों? क्योंकि सर आप जिसका ऑक्सीडेशन कर रहे हो उसी का क्या कर रहे हो, रिडक्शन कर रहे हो, जिसका ऑक्सीडेशन कर रहे हो उसी का रिडक्शन कर रहे हो, ठीक है, जिसका ऑक्सीडेशन कर रहे हो उसी का रिडक्शन कर रहे हो, हो जाएगा, श्योर हो तो ये देख ले भाई। अब यहाँ पे देख मैंने क्या बोला, Concentration cell में ई नॉट सेल क्या हो गया, जीरो। लेकिन इस रिएक्शन में हो क्या रहा है, तो सर यहाँ पे ना ये किसके लिए यूज करते हैं, use to, use for purification of, use for electrolytic refining of metals. आपको लगता हो तो इलेक्ट्रोलिटिक रिफाइनिंग ऑफ मेटल्स में जाके पढ़ लीजिएगा, आपको पता चल जाएगा। इलेक्ट्रोलिटिक रिफाइनिंग ऑफ मेटल्स में यूज करते हैं। किसके लिए स्पेशली, तो अपने पास कॉपर है, जिंक भी है, इनके लिए यूज कर रहे होते हैं। यहाँ इलेक्ट्रोलिटिक रिफाइनिंग मेटलर्जी वाले चैप्टर में जाएँगे तो वहाँ पे आ रहा होगा, मेटलर्जी वाले चैप्टर में जाएँगे वहाँ आता है, सेम मेटल के लिए यूज करते हैं। यहाँ पे एक सिंपल सा ट्रिक भी होता है, केमिस्ट्री पढ़ोगे मतलब कैथोड पे क्या लेते हैं हम लोग, प्योर मेटल। चलो थोड़ा मेटलर्जी पढ़ाई देता हूँ। कैथोड पे क्या लेते हैं, प्योर मेटल। एनोड पे क्या लेंगे, इम्प्योर मेटल। कैथोड पे क्या लेंगे, प्योर मेटल। एनोड पे क्या लेंगे, इम्प्योर मेटल। इसको याद करने का तरीका होता है कि केमिस्ट्री पढ़ोगे एम अचीव हो जाएगा, केमिस्ट्री अपने पास एम्स तक लेके चला जाएगा। तो इलेक्ट्रोलिटिक रिफाइनिंग में यूज करते हैं Concentration cells का, इलेक्ट्रोलिटिक रिफाइनिंग में यूज करते हैं Concentration cell का, कि भैया ये मेरा Concentration cell है, ये मेरा कैथोड है, ये मेरा एनोड है, सेम मेटल का रखा है। इसके केस में ई नॉट सेल क्या हो जाएगा, जीरो। अच्छा, किसने बोला सर इसकी रिएक्शन लिख देते हैं, बहुत बढ़िया लिख देते हैं यार, क्या ही दिक्कत है। M plus N, इसकी Concentration कितनी है, सी टू, ये क्या हो जाएगा M प्लस एन, इसकी Concentration कितनी है, सी वन, और देख लो एम, ये सॉलिड मेटल है तो सॉलिड सॉलिड ही रहेगा। इसके केस में ई नॉट सेल जीरो है तो ई नॉट सेल जीरो होगा, ई नॉट सेल जीरो होगा, ई नॉट सेल जीरो होगा, ई सेल तो होगा ना, ई सेल तो जीरो नहीं हो सकता ना भाई साहब। Zero point zero five nine upon N log Q C तो लिख ही सकता हूँ। ये ई नॉट सेल जीरो तो ई सेल की वैल्यू कितनी आ गई, zero point zero five nine upon N log Q C कितना आ गया, C one upon C two आ जाएगा।
C one upon C two आ जाएगा। तो ऐसे करके निकालते रहो। ये देखो एक जगह मैंने क्या बोला था, एक जगह मैंने क्या बोला था, ठीक है, एक सिंपल जगह देखो मैंने क्या बोला, आपने नॉर्मल बैटरी का निकाला Concentration cells में, फिर हम लोगों ने क्या किया, एक बार ई सेल जीरो किया था। याद करना ई सेल कब जीरो था, जब इक्विलिब्रियम आया था। ई सेल कब जीरो था, जब इक्विलिब्रियम आया था। ई नॉट सेल जीरो कब है, ई नॉट सेल जीरो कब होता है, जब आप क्या करते हो, Concentration cells यूज करते हो। जब आप क्या करते हो, Concentration cells यूज कर लेते हो। और Concentration cells कहाँ यूज होते हैं, इलेक्ट्रोलिटिक रिफाइनिंग ऑफ मेटल्स में, कॉपर और जिंक के केस में यूज होते हैं, कॉपर और जिंक के केस में यूज हो रहे होते हैं। तो Concentration cell में आपको ई सेल जीरो नहीं होता, ई सेल निगेटिव हो सकता है, पॉजिटिव हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ई नॉट सेल जीरो हो जाता है। अपने अपने पास कोई Concentration cell में ये जीरो नहीं होने वाला है। ओके, हो जाएगा सर, सिंपल सा है, ये रिएक्टेंट है, ये प्रोडक्ट हो गया ना, और ये क्या हो गया, रिएक्टेंट हो गया। अब अलग अलग कोई बोले सर प्रेशर लिया, प्रेशर लेना कोई दिक्कत नहीं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। ओके चलो अब देखो अपने पास, <laughs> अब देखो अपने पास क्या क्या क्वेश्चंस आते हैं। जैसे मुझसे ये क्वेश्चन पूछ दिया गया, मुझसे ये क्वेश्चन पूछा गया। देखो दो चीजें मैंने बताई हाइड्रोजन के केस में। हाइड्रोजन के केस में ऑक्सीडेशन potential पूछ रहा है। ऑक्सीडेशन potential हाइड्रोजन के केस में हम सबको पता है ऑक्सीडेशन potential का फॉर्मूला जस्ट अभी लिखा था सर। ऑक्सीडेशन potential का फॉर्मूला क्या हो जाता है, zero point zero five nine into क्या हो जाएगा पीएच, zero point zero five nine into क्या हो जाएगा पीएच। सर सीधा सीधा आंसर पुट करो, पीएच की वैल्यू कितनी पुट कर दो टेन, तो क्या आंसर आ जाएगा zero point zero five nine के बदले क्या आ जाएगा zero point five nine volt, zero point five nine volt, तो ये आंसर आ जाएगा zero point five nine volt, ठीक है, zero point five nine volt हो गया। सीधा सीधा अगर आपको फॉर्मूला पता है ऑक्सीडेशन potential का तो ये फॉर्मूला पुट कर दो, ये फॉर्मूला पुट कर दो, आंसर निकाल देना, हो गया। लेकिन हाँ फॉर्मूला नहीं याद है तो फिर आप इसके पीछे पड़े रहिए कि सर क्या ही आंसर आ रहा है, किस तरह का आंसर आ रहा है। Zero point zero five nine into P H होता है ना, तो इंटू पी एच टेन से मल्टीप्लाई करोगे zero point five nine आ जाएगा। ओके चलो अगला क्वेश्चन देखना, यहाँ पे क्या दिया हुआ है, यहाँ पे बोल रहा है सर एक ना, अब देखो इस टाइप की रिएक्शन जो बोल रहे थे इनर्ट Electrode कहाँ लिखते हैं, देख ले भाई इनर्ट Electrode इधर लिखते हैं, राइट साइड और लेफ्ट साइड में इलेक्ट्रोड्स की पोजीशन ऐसे लिखते हैं, ठीक है। यहाँ पे देख लो इसमें क्या हो रहा है, हाइड्रोजन से H plus बन रहा है, मतलब सर अगर रिएक्शन देखें तो हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन है जो क्या हो रहा है, दोनों दोनों क्या हो रहे हैं, Concentration cell से, Concentration cell से। देखना क्या लिख रहा हूं, ये H plus कितना है, zero point zero zero one M है। कैसे सर, देखो ये रिएक्टेंट होता है, ये रिएक्टेंट होता है, फिर क्या बन रहा है सर, यहाँ पे भी हाफ हाइड्रोजन है, ठीक है, यहाँ पे भी क्या बन रहा है, H plus बन रहा है, और इसकी वैल्यू कितनी है, टेन की पावर माइनस एट है, और इधर भी क्या हो गया, हाफ एच टू बन गया। मुझे बोला गया कि सर एक बात बताइए, इसको मैं टेन की पावर माइनस थ्री लिख देता हूं ना यार, और ये टेन की पावर माइनस एट एम। मुझे बोला गया सर इसका Electrode potential बताइए, तो ई सेल क्या होगा, ई सेल क्या होगा, ई सेल, ई नॉट सेल तो कितना हो गया zero, zero point zero five nine upon N कितना है, इस पूरे रिएक्शन में एक ही इलेक्ट्रॉन चेंज हो रहा है, क्यों, क्योंकि एक ही हाइड्रोजन आपने लिया हुआ है। लॉग सर ये टेन की power minus eight divide by ten की पावर माइनस थ्री, इसको सॉल्व करेंगे zero point zero five nine into log ten की पावर माइनस फाइव, और ये माइनस फाइव इधर आ गया तो प्लस फाइव हो जाएगा, और zero point zero five nine into five, nine five ज़ा फोर्टी फाइव, और ये कितना हो गया two ninety five, zero point two nine five volt. कितना आ जाएगा zero point two nine five volt, कितना आ जाएगा zero point two nine five volt, बस zero point two nine five volt हो गया। तो ये अपने पास चीजें हैं, ये अपने पास चीज कैसे करना है तो सर देखो ना, जब रिएक्शन लिखते हो तो ये क्या होता है रिएक्टेंट, ये क्या होता है रिएक्टेंट, तो रिएक्टेंट को रिएक्टेंट साइड लिख दो, रिएक्टेंट को रिएक्टेंट साइड लिख दो, प्रोडक्ट को अपने प्रोडक्ट साइड लिख दो। बस ये देख लेना कि सर H plus ये वाला प्रोडक्ट है और ये वाला क्या हो जाएगा, ये वाला प्रोडक्ट है, तो प्रोडक्ट प्रोडक्ट में देख लो, इसकी पावर कुछ लेने की जरूरत है नहीं क्योंकि एक एक हाइड्रोजन है। नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितना होगा, वन होगा, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितना होगा, वन होगा, तो उसके हिसाब से करते चले जाओ, ठीक है, ओके। चलो अब देख लो अपने पास ये छोटे-छोटे क्वेश्चंस करने के बाद मेरी लाइफ में अब सर एक लास्ट चीज बचती है जो हम लोग Electrochemical cell में पढ़ते हैं, और वो होता है Electrochemical cell के अंदर, Electrochemical cell के अंदर, ठीक है, Electrochemical cell के अंदर conservation of energy, conservation of potential नहीं होता है, याद रखना, कंजर्वेशन ऑफ गिब्स एनर्जी होती है। कभी भी कोई भी क्वेश्चन ऐसे दिया जाए, देख लो मैं एक चीज दिखाना चाहता हूं, कंजर्वेशन ऑफ गिब्स एनर्जी क्या होता है। अगर कहीं ऐसा लिखा हुआ है कि सर ए से ए प्लस टू जा रहे हैं और ए से ए प्लस टू से ए प्लस थ्री जा रहे हैं, इसकी वैल्यू जीरो पॉइंट टू वोल्ट है, इसकी वैल्यू जीरो पॉइंट थ्री वोल्ट है, तो यहां से यहां जाने के लिए एनर्जी जो होगी, इसका जो ईएमएफ होगा वो जीरो पॉइंट टू प्लस जीरो पॉइंट थ्री, ये कभी नहीं होगा, ये कभी नहीं होगा। वोल्टेज कभी कंजर्व नहीं होती है, ध्यान रखना, वोल्टेज कभी कंजर्व नहीं होती है, वोल्टेज कभी कंजर्व नहीं होगी, ईएमएफ कभी कंजर्व नहीं होता। क्या कंजर्व होता है? गिब्स एनर्जी कंजर्व होता है। मतलब ये वोल्टेज डायरेक्ट नहीं लिख सकते आप, ये डायरेक्ट नहीं लिख सकते, आपको क्या करना पड़ेगा सर, इनकी गिब्स एनर्जी कंजर्व करनी पड़ेगी। मतलब सर यहां से यहां जाओगे तो इसकी Gibbs energy plus this Gibbs energy that is equals to, क्यों एनर्जी कंजर्व हो सकती है, किसी भी रिएक्शन में एनर्जी कंजर्व हो जाती है, गिब्स एनर्जी कंजर्व होगी ना कि ये सब की सर ईएमएफ कंजर्व नहीं होता है, ईएमएफ को कंजर्व नहीं करना होता है। ये देख लो, जैसे मुझे इसका निकालना है, मुझे बोला गया सर ये निकालना है, तो मैं क्या करूंगा, गिब्स एनर्जी, देख लो कैसे लिख रहा हूं, गिब्स एनर्जी ए से ए प्लस थ्री की, ए से ए प्लस थ्री की गिब्स एनर्जी ऐसे, सॉरी।
गिब्स एनर्जी ए से ए प्लस थ्री की एनर्जी किसके इक्वल होगी, गिब्स एनर्जी ऑफ ए से ए प्लस टू। हेस लॉ लगाना है लेकिन भाई गिब्स एनर्जी के ऊपर लगाओगे ना यार सर, आप इसके ऊपर थोड़ा ना लगाओगे कि हाँ भाई आप किसी पोटेंशियल के ऊपर हेस लॉ नहीं लगेगा। गिब्स एनर्जी में आपको ही पता है यहाँ पे minus N F E cell हो जाएगा, ई ए से ए प्लस थ्री हो जाएगा, ठीक है, और यहाँ पे, यहाँ पे minus N F A E naught, इसका एन कितना होगा, पहले एन भी लिख देता हूँ, इसका एन कितना होगा, तो इसका एन होगा, कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं थ्री, तो थ्री टाइम्स, इसका कितना होगा तो ये हो जाएगा थ्री टाइम्स, ये सॉरी इसका कितना हो जाएगा two times F E naught A से ए प्लस टू, और सर यहाँ पे, यहाँ पे भी क्या हो जाएगा minus, N one into F E naught A plus two से ए प्लस टू से कितना हो जाएगा A plus three. Sir minus minus को क्या करेंगे, कॉमन ले लो, तो माइनस माइनस क्या हो गया प्लस हो जाएगा, एफ से एफ सर सारा फैराडेज कांस्टेंट हटा दो, क्या हो गया ई नॉट ए से ए प्लस थ्री किसके इक्वल आ जाएगा two times E naught, two times E naught A से A plus two plus sir E naught A plus two से ए प्लस टू से A plus three divided by total कितना आ जाएगा थ्री। सॉल्व करेंगे आंसर आ जाएगा। गिब्स एनर्जी कभी भी कंजर्व करते हैं सर, कितना हो जाएगा ये 0.4 हो जाएगा, ये 0.3 हो जाएगा, डिवाइड बाई कितना करना है थ्री, 0.7 डिवाइड बाई थ्री, आंसर कितना आ जाएगा 0.2, कितना हो जाएगा 333, इतना वोल्टेज आ जाएगा। कभी भी गिब्स एनर्जी, कभी भी गिब्स एनर्जी, कभी भी गिब्स एनर्जी कंजर्व करना है, वोल्टेज कंजर्व नहीं करना है। और इसका शॉर्टकट फॉर्मूला यही होता है कि जब भी आपको ऐसा निकालना हो तो कुछ नहीं, आपने इसमें किसको मल्टीप्लाई किया टू से, तो आपने इसको किससे मल्टीप्लाई किया टू से, तो सिंपल सा आप सिंपल सा ईएमएफ ऑफ सेल जब भी निकालना है, मतलब सॉरी ऐसा कुछ निकालना है, एक सिंपल तरीका याद रखिएगा कि सर ए से या एक्स से, एक्स से एक्स प्लस एन जा रहे हैं और यहाँ से एक्स से, अ, प्लस टू एन जा रहे हैं या थ्री एन जा रहे हैं, देख लेना अपने पास थ्री एन जा रहे हैं तो, या रुको यार ऐसे कर लेते हैं ना, एक्स से यहाँ पे देख लो अपने पास एन वन का चेंज है और एक्स से एन टू का चेंज है, डिवाइडेड बाय यहाँ से यहाँ तक निकालना है, तो ई जो होगा ई नॉट, ये पता है क्या होगा, अगर इसकी वैल्यू कितनी हो गई, अगर इसकी वैल्यू पी है और इसकी वैल्यू क्यू है तो कुछ नहीं, ई नॉट एक्स से एक्स प्लस एन टू की वैल्यू जो होती है वो कुछ नहीं, N one into P, N one into P plus N two into Q divide by N two कितना हो जाएगा, एन टू माइनस जो भी होगा अपने पास, इस तरह से आंसर आ जाता है। या फिर इसके बीच में रुक जाओ यार, ऐसे लिख देता हूँ, यहाँ एन वन हो गया, एन टू हो गया, इसके बीच का गैप, रुक जाओ यार, एक सिंपल सा तरीका बता देता हूँ। Actually N one N two के चक्कर में नहीं पड़ना है, मैं ऐसे ले लेता हूँ, एक्स है, एक्स से प्लस टू गए, एक्स से कहाँ गए, प्लस थ्री गए, प्लस फाइव गए, चलो प्लस फाइव कर देता हूँ। यहाँ से यहाँ तक का निकालना है, ई नॉट निकालना है, इसका कितना दिया हुआ है ई वन, इसका कितना दिया है ई टू, और तुम्हें क्या निकालना है ई थ्री। पता है ई थ्री का फॉर्मूला क्या करना है, सीधा सीधा पुट करो, कितना, कितने का इलेक्ट्रॉन्स में चेंज कितने का है, टू टाइम्स क्या हो जाएगा ई वन, यहाँ पे कितने का चेंज आ रहा है थ्री टाइम्स क्या आ जाएगा ई टू, चार्ज में देखो कितने का चेंज आ रहा है, यहाँ टोटल चार्ज में चेंज कितना है फाइव। तो यहाँ पे सीधा सा फॉर्मूला बन जाता है कि आपको कुछ नहीं, आप चार्ज में गिब्स एनर्जी कभी भी कंजर्व करोगे, ये फॉर्मूला लेके आओगे, डायरेक्ट एडिशन नहीं करोगे, डायरेक्ट एडिशन नहीं करने वाले हो, डायरेक्ट एडिशन नहीं करोगे, गिब्स एनर्जी को हमेशा क्या करने वाले हो, कंजर्व करने वाले हो। गिब्स एनर्जी को कंजर्व करो, आंसर आ जाएगा, गिब्स एनर्जी को कंजर्व करोगे आंसर आ जाएगा, ठीक है। गिब्स एनर्जी को कंजर्व करोगे आंसर मिल जाएगा। जैसे ये फॉर्मूला दिया हुआ है, अगर ये फॉर्मूला दिया हुआ है, बोल रहा है कि सर बताओगे क्या फॉर्मूला आ जाएगा, अभी जस्ट पढ़ रहे थे, इसका आंसर क्या आ जाएगा, क्या होगा अपने पास, ई थ्री का फॉर्मूला निकालना है, ई थ्री का फॉर्मूला निकालना है, क्या आ जाएगा, ठीक है, ई थ्री का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा, सेकंड आ जाएगा, ठीक है। ई थ्री का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, सेकंड आ जाएगा। ई थ्री का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, सेकंड आ जाएगा, ठीक है। ई थ्री का फॉर्मूला सेकंड आ जाएगा। कैसे, तो सर सीधा सीधा जिसके जितने नंबर ऑफ मोल्स अपने पास ट्राई करेंगे, ठीक है, ठीक है। चलो ये देखो, ये क्वेश्चन बहुत सुंदर सा क्वेश्चन है, याद रखो। अब यहाँ पे चैप्टर्स मिक्स हो रहे हैं, बहुत सही क्वेश्चंस आ रहे हैं, ये वाले चैप्टर्स मिक्स हो रहे हैं। कैसे सर, ये देखना, ये रिएक्शन दी हुई है, ये रिएक्शन दी हुई है, इसका ई नॉट दिया है एक्स वोल्ट, इसका इक्विलिब्रियम कांस्टेंट दिया है के वन। देखो अब दो चैप्टर्स कैसे मिक्स होते हैं। और इसी रिएक्शन को मैंने क्या किया है, टू से मल्टीप्लाई कर दिया है, तो इसका ई नॉट कितना हो गया है वाई वोल्ट, और के इक्विलिब्रियम क्या हो गया के टू। ई नॉट क्या हो गया है सर, याद रखना अगर टू से मल्टीप्लाई करते हो तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ई नॉट सेल को कोई फर्क नहीं पड़ता, ई नॉट सेल को कोई फर्क नहीं पड़ता, ई नॉट सेल क्या रहेगा, सेम रहेगा। तो एक्स इक्वल्स टू वाई वाला ऑप्शन पकड़ लो, एक्स और वाई सेम रहेंगे, क्योंकि टू से मल्टीप्लाई करो चाहे थ्री से मल्टीप्लाई करो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। दूसरा इक्विलिब्रियम कांस्टेंट, अगर आप रिएक्शन को मल्टीप्लाई कर रहे हो तो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट क्या हो जाता है, स्क्वायर हो जाता है। तो के वन का स्क्वायर किसके इक्वल हो जाएगा, के टू के इक्वल। के वन का स्क्वायर क्या होगा, के टू के इक्वल। के वन का स्क्वायर क्या होगा, के टू के इक्वल होगा, ठीक है। के वन का स्क्वायर क्या होगा, के टू के इक्वल होगा।
ठीक है, हो जाएगा, श्योर हो तो अपने पास आंसर्स निकाल लो। इस तरह क्वेश्चंस जब भी आए अपने को आंसर्स निकालते चलना है। अब देखो थोड़ा सा फास्ट फास्ट करते हैं चीजें ना। अब जैसे चैप्टर अपने पास Electrochemical series हो गई, इलेक्ट्रोकेमिकल केमिकल सेल हो गया, Electrochemical cell की सारी कहानी हो गई। तो एक काम करते हैं, क्वेश्चंस देखते हैं। जैसे ये देखो, अब सबको मिक्स करता हूँ, तीन क्वेश्चन आपके सामने, इन तीनों के आंसर्स आप एक बार सोच लो। आप इन तीनों के आंसर फटाफट सोच लो कि यार क्या क्या आंसर होगा। सर क्वेश्चन नंबर 1 2 3 आप अपना अपना आंसर मैच कर लो। पहले आप क्वेश्चन जल्दी जल्दी सोचो, अपना आंसर एक साथ, तीनों के आंसर एक साथ दो, क्या क्या आंसर होगा। अभी जस्ट पढ़ा है, थोड़ी देर पहले ही पढ़ा है, क्या होगा, क्या होगा, क्या होगा। इलेक्ट्रोलाइट्स कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रोलाइट्स क्यों कंडक्ट करते हैं इलेक्ट्रिसिटी? बिकॉज उनके बीच में क्या होता है, इलेक्ट्रोलाइट्स में आयंस फ्लो करते हैं। इलेक्ट्रोलाइट्स ऑब्वियस है, NaCl, Na plus Cl minus, ions flow करते हैं, इलेक्ट्रॉन्स नहीं, आयंस फ्लो करते हैं, ठीक है, इलेक्ट्रॉन्स नहीं आयंस फ्लो करते हैं, तो उसको क्या बोलते हैं कि भाई flow of ions. When equilibrium is reached, जब इक्विलिब्रियम होगा तो ई सेल क्या हो जाएगा, ई सेल किसके इक्वल हो जाएगा, जीरो के इक्वल हो जाएगा। ई सेल किसके इक्वल हो जाएगा, जीरो के इक्वल हो जाएगा। ई सेल क्या हो जाएगा, जीरो इक्विलिब्रियम पे आके। निगेटिव टर्मिनल क्या होता है सर, निगेटिव टर्मिनल किसको बोलते थे, एनोड को बोलते थे। एनोड से इलेक्ट्रॉन निकलता था, इसीलिए इसको हम लोग एनोड बोलते थे। याद करो, इधर हमने एनोड बनाया था, इधर हमने एनोड बनाया था, इधर हमने क्या बनाया था, कैथोड बनाया था। चीजों को रिलेट करो। इलेक्ट्रोलाइटिक सेल में अपोजिट चलेंगे, इलेक्ट्रोलाइटिक सेल में अपोजिट चलेंगे। सर इसमें फ्लो ऑफ आयन, अरे इलेक्ट्रोलाइट्स क्या होते हैं, क्या बात कर रहे हो, कैल्शियम क्लोराइड इलेक्ट्रोलाइट है तो कैसे होगा, कैल्शियम प्लस टू और क्या होगा, टू सी एल माइनस ना भाई साहब, इलेक्ट्रॉन्स कहां से फ्लो कर जाएंगे, मेटल थोड़ी ना है, इलेक्ट्रॉन्स थोड़ी ना फ्लो करेंगे, ठीक है, मेटल्स थोड़ी ना है भाई, इलेक्ट्रॉन्स थोड़ी ना फ्लो करेंगे, मेटल्स थोड़ी ना है। अब गलती हुई अच्छी बात है, गलती होगी, अभी गलती होगी तो याद रहेगा ना सर, आप अभी गलती होगी तो याद रहेंगी चीजें, ठीक है, अदरवाइज तो हमेशा दिक्कत रहेगी आपको। देख लो फ्लो ऑफ आयंस पक्का सर, एक और, एक और, और करें, एक तीन क्वेश्चन और लेके आए, तीन क्वेश्चन और लेके आते हैं, देखते हैं किसको कितना याद आता है। चलो भाई अगले तीन, अग, चलो एक ही क्वेश्चन है, ठीक है ना, एक मिनट रुकना। चलो पहले इसको बताओ, इसका आंसर बताओ फिर बताता हूँ। इसका आंसर बताओ क्या होगा, इसका आंसर क्या होगा बताओ। Nernst equation है, डिपेंडेंस ऑफ Electrode बता रहा है, ऑक्सीडेशन potential बताया जा रहा है। ऑक्सीडेशन potential किसी का क्या होगा, कोई मेटल है एम प्लस एन और क्या करेगा, एन इलेक्ट्रॉन्स देगा। इसका ई सेल कैसे लिखोगे, ई सेल कैसे लिखोगे, ई नॉट लिखोगे और प्लस क्या लिखने वाले हो सर, ई नॉट माइनस लिखते हैं ना हम लोग, minus two point three zero three R T upon N F log QC में क्या लिखेंगे, M plus N divided by concentration of क्या लिख देंगे, एम लिखेंगे, यही लिखने वाले हैं। लेकिन मेटल तो सॉलिड होता है ना यार, मेटल तो सॉलिड होता है। अगर कोई मेटल है, मेटल है तो मेटल के केस में ये क्या हो जाएगा, सॉलिड हो जाएगा। तो मेरा आंसर क्या आ जाएगा, मेरा आंसर क्या हो जाएगा, M plus N divide by, metal तो सॉलिड होगा ना, तो मेटल का Concentration कितना हो जाएगा, कम हो जाएगा, और क्या हो जाएगा, सी।
क्या आ जाएगा, सी आ जाएगा। मेटल सॉलिड होता है, मेटल सॉलिड होता है, मेटल को अपने पास क्या करेंगे, जब भी आप लोगे सॉलिड वाले केस को क्या लेते हो, वन लेते हो, तो बी आंसर नहीं आएगा, क्या आंसर आएगा, सी आंसर आएगा। बी आंसर नहीं आएगा, क्या आंसर आएगा, सी आंसर आएगा, ठीक है। ये देखो अगला क्वेश्चन देखो, दो क्वेश्चंस आपके सामने ये हैं, दो क्वेश्चंस आपके सामने ये है, थोड़ा ध्यान से देख लेना इसके, इसको देख लो अपने पास क्या होगा, वो जानबूझ के मजे लिए जा रहे हैं, देखना। Standard electrode potential, standard electrode potential मतलब जब आपकी Concentration कितनी होती है, वन एम होती है। स्टैंडर्ड Electrode potential मतलब जब आपकी Concentration वन एम होती है। अगर आपकी Concentration डबल हो गई, Concentration डबल हो गई तो सर स्टैंडर्ड Electrode potential को कोई फर्क नहीं पड़ता, स्टैंडर्ड Electrode potential को कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। स्टैंडर्ड Electrode potential क्या रहेगा, सेम रहेगा। सिमिलरली सर नीचे का क्वेश्चन देख लो, अगर आपने टू से डिवाइड कर दिया स्टैंडर्ड Electrode potential क्या रहेगा सर, सेम रहेगा। स्टैंडर्ड Electrode potential क्या रहेगा, सेम रहेगा, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, ठीक है, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, ठीक है। क्वेश्चन से सीखो कि हाँ यार स्टैंडर्ड Electrode potential को कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्यों नहीं पड़ रहा उसका रीजन पता चल रहा होगा कि यार ये चीजें पक्का हो जाएगा सर। तो पहला पोर्शन जो इस चैप्टर का सबसे बल्कि पोर्शन था, Electrochemical cell को बनाना, Electrochemical cell के बारे में पढ़ना, Concentration सेल, बहुत सारी चीजें वो हम सबने फिनिश कर दिया है। अब आती है बारी छोटी-छोटी चीजों की और छोटे-छोटे टॉपिक्स की, क्योंकि यही मेजर मतलब बोल सकते हैं आधा चैप्टर अब आपका फिनिश हो चुका है, आधे चैप्टर्स बचे हुए, ठीक है, जहां पे छोटे-छोटे पोर्शंस करने, छोटे-छोटे क्वेश्चंस करने, आंसर्स निकालने और कहानी को फिनिश करना है, ठीक है। छोटे-छोटे क्वेश्चन, छोटे-छोटे पोर्शंस करते जाइए, कहानी फिनिश कीजिए, पक्का। चलो देखो अब अपने पास, अब मेरे लाइफ में आता है नई चीज और वो क्या है, अब सेकंड पोर्शन आता है इस चैप्टर का, एनसीईआरटी के हिसाब से देखोगे तो सेकंड पोर्शन इस चैप्टर का आएगा और वो क्या है, Conductance ऑफ electrolytic solution. मतलब electrolytic solution कैसे होते हैं, कैसे कंडक्ट करते हैं। एक्चुअली दो टाइप की Conductance हमारी लाइफ में आती है, ध्यान सुनना, दो टाइप की Conductance हमारी लाइफ में आती है। एक होता है इलेक्ट्रिकल Conductance। इलेक्ट्रिकल Conductance कौन सा है, जो मेटल्स करते हैं, जो आप फिजिक्स में पढ़ते हैं, मेटालिक और इलेक्ट्रॉनिक Conductance होती है। एक होता है जो फिजिक्स में पढ़ते हैं, जो मेटालिक और इलेक्ट्रॉनिक Conductance होती है, वो क्या होती है, उसमें आपने पढ़ रखा है कि टेम्परेचर बढ़ाते हो, अगर आप टेम्परेचर बढ़ाओगे तो मेटल्स का रेजिस्टेंस क्या होता है, मेटल्स का रेजिस्टेंस क्या होता है, रेजिस्टेंस इंक्रीज करता है, और रेजिस्टेंस इंक्रीज होगा तो ऑब्वियस है उसी का अपोजिट Conductance क्या हो जाएगा, डिक्रीज होगा। ये आपने फिजिक्स में पढ़ा होगा, आपने I think सबने फॉर्मूला वॉर्मूला सबने देख रखा होगा कि भैया देख लो सर, ये देख लो Conductance of electrolytic solution, electrical conductance जो नॉर्मल आप फिजिक्स में पढ़ते हो वो किसका है, तो सर उसमें कुछ नहीं, उसमें जब भी आप टेम्परेचर बढ़ाते हो, जब भी आप टेम्परेचर बढ़ाते हो वो क्या हो रहा होता है, टेम्परेचर के साथ क्या करता है, डिक्रीज करता है।
क्यों सर? रेजिस्टेंस डिक्रीज करता है, क्या बोलते हैं, Conductance क्या होता है, डिक्रीज होता है, क्योंकि रेजिस्टेंस क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। बाकी इलेक्ट्रॉनिक Conductance किसके ऊपर डिपेंड करता है, मेटल के ऊपर, मेटल के कितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन है उसके ऊपर। तो सर दो चीजें हैं, मेटालिक Conductance जो होती है, जो आप फिजिक्स में पढ़ते हो, मेटालिक Conductance जो बात करते हैं, मेटालिक Conductance वाली कहानी जो होती है इलेक्ट्रिकल कंडक्शन की, वो किसके ऊपर डिपेंड करती है, मूवमेंट ऑफ इलेक्ट्रॉन्स के ऊपर डिपेंड करती है। और जहां मूवमेंट ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होगा वो डिपेंड करता है कहां कहां से आपको ये चीजें दिख रही हैं, ठीक है। नेचर हो गया, स्ट्रक्चर ऑफ मेटल हो गया, नंबर ऑफ वैलेंस इलेक्ट्रॉन हो गया, टेम्परेचर पर डिपेंड करेगा, रेजिस्टेंस बढ़ाओगे Conductance कम हो जाएगा। ये इलेक्ट्रिकल Conductance है जो आप फिजिक्स में कर रहे हो। केमिस्ट्री वाले क्या कराते हैं, केमिस्ट्री वाले में मेटेलिक बात नहीं करते। हमारे पास तो क्या था, याद करो, सेल के अंदर क्या था, इलेक्ट्रोलाइट्स थे। सेल के अंदर क्या होता है, इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं। तो सेल के अंदर इलेक्ट्रोलाइट्स करने हैं, सेल के अंदर इलेक्ट्रोलाइट्स पढ़ने हैं, तो सेल के अंदर इलेक्ट्रोलाइट्स में क्या बात करेंगे, हमारे यहाँ जो इलेक्ट्रोलिटिक कंडक्शन होता है वो किसके कारण होता है, आयंस के कारण होता है। जो आयंस के कारण कंडक्टिविटी हो उसको हम लोग क्या नाम देते हैं, इलेक्ट्रोलिटिक और आयनिक Conductance नाम देते हैं। उसको हम लोग क्या नाम देते हैं, इलेक्ट्रोलिटिक और क्या नाम देते हैं, आयनिक Conductance. किस क्या नाम देंगे, इलेक्ट्रोलिटिक और क्या नाम देंगे, आयनिक Conductance. अच्छा, ये कंडक्टिविटी किसके किसके ऊपर डिपेंड करते हो, ध्यान से देखना, किस टाइप के इलेक्ट्रोलाइट ले रहे हो, साइज ऑफ द आयंस किसके ऊपर बन रहा है और उसका सॉल्वेशन कैसा है, कैसा डिपेंड कर रहा है, सॉल्वेंट किसके ऊपर है, किससे उसकी विस्कोसिटी है, Concentration कितना है, और सबसे अल्टीमेट और सबसे ज्यादा मेजर डिफरेंस वाला चीज याद रखना कि ये, ये टेम्परेचर बढ़ाने से इंक्रीज होता है। याद रखना फिजिक्स वाला जो Conductance था, फिजिक्स वाला जो Conductance था वो डिक्रीज करता है, जब टेम्परेचर बढ़ाते हो तो वो चीज क्या करती है, डिक्रीज करती है। आयनिक Conductance की बात करोगे तो आयनिक Conductance क्या होता है, इंक्रीज कर जाता है, क्योंकि टेम्परेचर बढ़ाओगे एनर्जी ज्यादा मिलेगी, आयंस ज्यादा ज्यादा बनेंगे, और जब आयंस ज्यादा बनेंगे तो Conductance काफी ज्यादा होगी। तो वो वाली चीजें कि इलेक्ट्रोलिटिक और आयनिक Conductance में देख लो, मैंने क्या बोला, नेचर ऑफ इलेक्ट्रोलाइट ऐड करना, दूसरा साइज ऑफ द आयंस क्या है, नेचर ऑफ सॉल्वेंट या उसकी विस्कोसिटी क्या है, Concentration ऑफ इलेक्ट्रोलाइट क्या है। टेम्परेचर की बात करें तो it increases with increase of temperature, temperature किसके साथ, इंक्रीज के साथ चल रहा है, ठीक है। तो ये ध्यान रखना अपने पास कि भैया केमिस्ट्री का जो Conductance है वो टेम्परेचर बढ़ाने से क्या होता है, बढ़ती है। सर यहीं पे मेजर डिफरेंस है, दोनों में डिफरेंस याद रखना। इवन आपको देख लो तो ये सब, ये सब लाइंस मिल जाएंगी, ये सब लाइंस मिल जाएंगी, ये देख लो कैसे होगा। सर मेटालिक कंडक्शन किसके कारण होता है, मेटल्स का conduction due to flow of electrons होता है, लेकिन यहाँ पे due to flow of ions होता है। इसमें केमिकल रिएक्शंस इन्वॉल्व होते हैं, वहां पे कोई केमिकल रिएक्शंस नहीं होती है, कोई केमिकल रिएक्शन नहीं, ऐसा नहीं मेटल्स रिएक्शन कर रहे हैं, लेकिन इसमें कोई ट्रांसफर ऑफ मैटर नहीं, कहीं मेटल्स में सिंपल इलेक्ट्रॉन्स इधर से उधर जाता है, यहां ट्रांसफर ऑफ मैटर हो रहा है, किसके फॉर्म में, आयंस के फॉर्म में। सर यहां देख लो conductivity decreases with increase in temperature, temperature बढ़ाओगे कंडक्टिविटी डिक्रीज करेगी, इसकी कंडक्टिविटी इंक्रीज करती है विथ इंक्रीज इन टेम्परेचर, क्योंकि जल्दी जल्दी आयंस बनेंगे, जल्दी जल्दी आयंस बनेंगे, अपना काम हो जाएगा।
पक्का। तो ये छोटी छोटी चीजें देख लो, ये छोटी छोटी चीजें देख लो, ये क्या क्या कर सकते हो, किस तरह से चीजों को रिलेट कर सकते हो, किस तरह से चीजों को रिलेट कर सकते हो। ओके, तो मेटालिक कंडक्शन और ये अपने पास ये आ गया। फिर किसने बोला सर कंडक्शन और ये सब चीजों की बात कर रहे हो, तो अब देखो भाई थोड़ा फिजिक्स पढ़ लेते हैं, केमिस्ट्री क्लास में थोड़ी फिजिक्स पढ़ते हैं। सबने ये पढ़ रखा है, देखना फिजिक्स में सबने ये पढ़ रखा है। रेजिस्टेंस जो होता है, अगर रेजिस्टेंस की बात करेंगे तो रेजिस्टेंस जो होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्या हो जाता है, length L. Inversely proportional to क्या हो जाता है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू क्या हो जाता है, एरिया, क्रॉस सेक्शनल एरिया। तो रेजिस्टेंस का एक फॉर्मूला आता है that is known as rho L by A. Sir rho L by A, resistance का यूनिट याद रखो, ये चैप्टर में ये वाला पोर्शन जो होता है वो यूनिट के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। लेंथ का यूनिट जो होता है वो क्या होता है, यूनिट की बात करें तो लेंथ का यूनिट क्या हो सकता है, मीटर हो सकता है या फिर सेंटीमीटर हो सकता है। एरिया, एरिया का यूनिट क्या होता है, एरिया का यूनिट क्या होता है, मीटर स्क्वायर होता है या फिर सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाता है, अगर मैं इसके बारे में बात करूं तो। और ये क्या कहलाता है, तो इसको हम लोग बोल देते हैं स्पेसिफिक रेजिस्टेंस। इसको हम लोग क्या नाम देते हैं, स्पेसिफिक रेजिस्टेंस। इसका नाम क्या रख देते हैं, स्पेसिफिक रेजिस्टेंस, या फिर इसी को हम लोग एक नाम देते हैं and that is known as resistivity. Resistivity क्या है, तो सर रेजिस्टिविटी अपने पास, इसका यूनिट देख लो, इसका यूनिट देख लो, इसका यूनिट देखोगे, इसका यूनिट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है अपने लिए, ओम मीटर, ओम मीटर या फिर ओम सेंटीमीटर, जो मन में आए उसको लगा दो, ohm centimetre. Unit wise question देख लेना, क्योंकि भैया अब यहाँ पे अब फिजिक्स मैंने बोला ना, अब चैप्टर का मेजर पोर्शन फिनिश्ड है, अब छोटे छोटे पोर्शंस में पूरा चैप्टर खत्म हो जाएगा, पता भी नहीं चलने वाला है। छोटे छोटे चैप्टर्स कब खत्म हो जाएंगे पता भी नहीं चलेगा। ये देख ले भाई, स्पेसिफिक रेजिस्टेंस यूनिट क्या है, ओम मीटर या ओम सेंटीमीटर। इस चैप्टर में यूनिट का बहुत, इस टॉपिक में यूनिट का बहुत बड़ा रोल है, मैं यूनिट का बहुत बड़ा रोल है, थोड़ा सा देख लो अपने पास। सर अगर मैं वन अपॉन रेजिस्टेंस कर देता हूं, अगर रेजिस्टेंस का रेसिप्रोकल कर देता हूं, अगर रेजिस्टेंस का रेसिप्रोकल कर दूं तो यहां से मुझे एक चीज मिलेगी that is known as conductance. और Conductance को हम लोग किससे रिप्रेजेंट करते हैं, जी से रिप्रेजेंट करते हैं। यूनिट क्या होगा सर, यूनिट क्या होगा Conductance का, यूनिट ऑफ जी क्या होगा भैया, बहुत ज्यादा यूनिट है सर, ओम इनवर्स लिख देते हैं या फिर इसको हम लोग महो लिख देते हैं या फिर इसी का नाम लिख देते हैं साइमेंस, या फिर कैपिटल एस से रिप्रेजेंट कर देते हैं। देख लो रेजिस्टेंस का जस्ट अपोजिट कौन है, Conductance है। रेजिस्टेंस का जस्ट अपोजिट कौन है, Conductance है। और सिमिलरली, और सिमिलरली अगर मैं बात करूं कि रेजिस्टेंस का जस्ट अपोजिट क्या है, Conductance है, तो सिमिलरली मेरे पास रेजिस्टिविटी का, रेजिस्टिविटी का या स्पेसिफिक रेजिस्टेंस का, कंडक्टिविटी का जस्ट इसका अपोजिट क्या आ जाएगा, कंडक्टिविटी आ जाएगी। इसके जस्ट अपोजिट क्या आ जाएगी, कंडक्टिविटी, या फिर इसको हम लोग क्या बोल देते हैं, स्पेसिफिक।
इसको हम लोग क्या बोल देते हैं? स्पेसिफिक Conductance बोल देते हैं। इसको हम लोग क्या बोल देते हैं? स्पेसिफिक Conductance बोल देते हैं। और ये स्पेसिफिक Conductance, इसका यूनिट देखोगे, यूनिट ऑफ, यूनिट ऑफ, इसको कापा प्रोनाउंस करते हैं। इसको क्या प्रोनाउंस करते हैं? कापा प्रोनाउंस करते हैं। और यहां से ही प्रॉब्लम आनी शुरू होती है। सर ये क्या हो जाएगा? ओम इनवर्स होगा, ओम इनवर्स होगा, मीटर इनवर्स होगा, या फिर ओम इनवर्स होगा, या फिर सेंटीमीटर इनवर्स होगा। लेकिन एग्जाम हॉल में ओम इनवर्स को हम लोग इस चैप्टर में जो पढ़ने वाले हैं साइमन मीटर इनवर्स या फिर साइमन सेंटीमीटर इनवर्स पढ़ने वाले हैं। देख लेना, जब भी आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा वो ऐसे पूछा जाएगा, इन सबके अलग अलग यूनिट्स आएंगे। यूनिट्स का क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा। इस टॉपिक का यूनिट का क्वेश्चन ही परेशान करता है, इसलिए देख लो। इसको प्रोनाउंस करते हैं प्रोनाउंस्ड एज कापा। इसको हम लोग किस तरह प्रोनाउंस करते हैं? प्रोनाउंस्ड एज कापा। ये कापा की तरह प्रोनाउंस होता है, ठीक है। तो ये देख लो, मैंने बोला रेजिस्टेंस का ये रेसिप्रोकल क्या होगा? Conductance. रेजिस्टिविटी का क्या होगा? स्पेसिफिक Conductance, या फिर क्या बोल देंगे? कंडक्टिविटी बोल देंगे। इन दोनों का, इन दोनों का अपने पास बस की यूनिट्स का ज्ञान रखना, यूनिट्स का ध्यान रखो, अपने पास सारे क्वेश्चंस होंगे। बहुत बड़े, बहुत इंपॉर्टेंट ज्यादा है नहीं। जब मीटर मीटर यूनिट होगा तो मीटर में सॉल्व करना, जब सेंटीमीटर यूनिट होगा सेंटीमीटर में सॉल्व करना। जस्ट देख लेना कि भाई एसआई यूनिट फॉलो हो रहा है या सीजीएस यूनिट फॉलो हो रहा है, जिसका जो यूनिट फॉलो हो रहा है उसके हिसाब से कर लो। कोई बोले सर ओम लिखे या साइमन लिखे, दोनों बात बराबर है, ओम इनवर्स लिखो चाहे साइमन लिखो, कोई दिक्कत नहीं। अच्छा, मुझे किसने बोला कि सर एक काम करते, एक काम करते हैं, आपने रेजिस्टेंस को क्या लिखा है? रो एल बाई ए लिखा है, यही लिखा है। तो रेजिस्टेंस को अब देखो अलग अलग तरीके से, इसको क्या लिख सकता हूं? One by kappa L by A लिख सकता हूं, one by kappa L by A लिख सकता हूं, और R into K is equals to L by A लिख सकता हूं। सर इसी चीज को एल बाई ए को ही हम लोग क्या नाम दे देते हैं, एक वर्ड ले लेते हैं, that is known as cell constant. Cell constant is nothing, G star से रिप्रेजेंट करते हैं। और ये सेल कांस्टेंट देख लो, सेल कांस्टेंट क्या है? तो सर सेल कांस्टेंट जो होता है, cell constant R into K, resistance into conductivity, resistance into conductivity, इसी को क्या करते हैं? एल बाई ए ले लेते हैं। तो ये फॉर्मूला भी आपको दिमाग में रखना है। किसने बोला sir R is equals to, R is equals to rho L by A है, ये तो आप फिजिक्स का फॉर्मूला बता रहे हो, मुझे Conductance और कंडक्टिविटी का फॉर्मूला चाहिए। तो रेजिस्टेंस का रेसिप्रोकल क्या लिख सकते हैं? ये one by kappa L by A. याद रखिएगा G is nothing kappa A by L हो जाता है। तो अगर आपको लगता है नहीं फिजिक्स का फॉर्मूला नहीं केमिस्ट्री का फॉर्मूला चाहिए या Conductance का फॉर्मूला चाहिए, तो Conductance का फॉर्मूला क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा। तो छोटे छोटे फॉर्मूलाज हैं, छोटे छोटे फॉर्मूलाज हैं, इन्हीं को यूज करना है। सेल कांस्टेंट अगर दिया हुआ है, सेल कांस्टेंट क्यों पढ़ रहे हैं? क्योंकि अगर फॉर सेम सेल है, अगर एक ही सेल है, सेम सेल है, सेम सेल है और डिफरेंट टू अलग अलग टू डिफरेंट सॉल्यूशन ले लिया मैंने, टू डिफरेंट सॉल्यूशन ले लिया, तो उस केस में टू डिफरेंट सॉल्यूशन के केस में R one into K one is equals to G star and that is equals to R two into K two. तो आप इस फॉर्मूले को यूज करके भी अपना न्यूमेरिकल सॉल्व कर सकते हो, क्योंकि सेल सेम है तो सेल कांस्टेंट क्या हो जाएगा, सेम हो जाएगा, सेल कांस्टेंट क्या हो जाएगा, सेम हो जाएगा। तो ये छोटे छोटे चीजें देख लो अपने पास। ये सारा फिजिक्स का गेम है। फिजिक्स के गेम से स्टार्ट किया हम लोगों ने, फिजिक्स के गेम से स्टार्ट किया कि रेजिस्टेंस क्या है, रो एल बाई ए, और उसके ऊपर हमने रेजिस्टेंस का रेसिप्रोकल Conductance, रेजिस्टिविटी का रेसिप्रोकल क्या ले लिया, स्पेसिफिक कंडक्टिविटी, पक्का हो जाएगा। अच्छा, ये छोटे छोटे फॉर्मूलाज पेपर में सही टाइम पे याद नहीं आते। बहुत सही सही क्वेश्चन किसने पूछा कि सर सही टाइम पे तो याद ही नहीं आते ये क्वेश्चन से, ये फॉर्मूला, इसीलिए तो बोला जाता है लिख के किया करो। जब भी आपको लगता है आप एक बार दो बार कॉपी पे लिख लिया करो, क्योंकि ऐसे हैं छोटे से ही फॉर्मूलाज लेकिन यार हमेशा रुला देंगे। जैसे यहाँ पे देखोगे तो अब देखो कंडक्टिविटी आ गई, लेकिन हमें भी पता है कि यार हमें ना बिना मोल्स के मजा नहीं आएगा। उस टाइम से फिजिक्स पढ़ रहे हैं हम लोगों को मजा कब आता है, जब हमारी लाइफ में आता है मोल्स का कैलकुलेशन, और इसी को हम लोग क्या बोल देते हैं, मोलर कंडक्टिविटी। सर कंडक्टिविटी नहीं पढ़ते हम लोग, हम लोग क्या पढ़ते हैं, मोलर कंडक्टिविटी पढ़ते हैं। Molar conductivity is nothing. Molar conductivity के बारे में बात करूं तो कुछ नहीं है सर, क्या है सर, कंडक्टिविटी को किससे डिवाइड कर दो, कंडक्टिविटी को सी से डिवाइड कर दो। ये क्या है, कंडक्टिविटी है, ये क्या है, कंडक्टिविटी है, और इसको किससे डिवाइड कर दो, इसको किससे डिवाइड कर दो, मोलर Concentration, मोलारिटी से, या फिर क्या बोल देते हैं, Concentration से। दिक्कत ये नहीं है कि ये फॉर्मूला है, दिक्कत है इनका यूनिट, इनका यूनिट दिक्कत कर देता है। कैसे, देखो इसका यूनिट क्या होता है, मोल्स पर लीटर होता है। इसका यूनिट क्या होता है सर, अभी जस्ट पढ़ा है, साइमन मीटर इनवर्स होगा, चाहे साइमन सेंटीमीटर इनवर्स होगा। और यहां दिक्कत क्यों आती है, because वन लीटर को आप क्या लिख सकते हो, थाउजेंड सेंटीमीटर क्यूब लिख सकते हो, या टेन की power minus three metre cube लिख सकते हो। वन लीटर को कितना लिख सकते हो आप, थाउजेंड सेंटीमीटर क्यूब लिख सकते हो, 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 ठीक है, थाउजेंड सेंटीमीटर क्यूब लिख सकते हो, और नहीं तो ये भी आप लिख सकते हो, यार चल तो खुश रहे भाई, ठीक है, वन लीटर को ऐसे लिख सकते हो पक्का। तो ये चीजें one litre thousand centimetre cube है या टेन की power minus three metre cube है। अच्छा, फिर किसने बोला सर यहां पे देखना एक बार, इसको लैम्डा एम की कैलकुलेशन देखना, या formula of formula for lambda M, formula for lambda M. Molar conductivity के दो फॉर्मूलाज होते हैं, ध्यान से देखना। Case one, case one, case one क्या है कि sir if, if कापा इज, कापा का यूनिट किसमें दिया है, सेंटीमीटर इनवर्स में, देन, देन लैम्डा एम का फॉर्मूला हो जाता है के इंटू थाउजेंड अपॉन सी। क्यों? क्योंकि सर आपको ही पता है यहाँ पे कापा मोल्स पर लीटर है, एक लीटर की वैल्यू कितनी होती है, थाउजेंड सेंटीमीटर क्यूब, और लैम्डा एम का यूनिट इस केस में क्या आ जाता है, siemens centimetre square mole inverse आ जाता है। इस केस में कितना आ जाता है, siemens centimetre square mole inverse आ जाता है। और अगर केस टू के बारे में बात करूँ, और अगर केस टू के बारे में बात करूँ, केस टू के बारे में बात करूँगा अगर, तो अगर यहाँ पे बोला जाए कि अगर kappa, if kappa is in siemens metre inverse में है, देन साइमन मीटर इनवर्स में है, देन क्या हो जाएगा, लैम्डा एम का ये फॉर्मूला हो जाएगा के अपॉन सी इंटू के अपॉन सी इंटू थाउजेंड हो जाएगा। और यहाँ पे इसका यूनिट जो होगा, इसका यूनिट जो होगा siemens centimetre square metre square siemens metre square mole inverse. Sir ये फॉर्मूला बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि इसका रीजन है, इसका रीजन है आपको अगर यूनिट अलग-अलग दिया हुआ है ना तो आप हमेशा बर्बाद रहोगे। आप अगर गलत फॉर्मूला गलत जगह पुट कर दिया तो हमेशा दिक्कत होगी। लैम्डा एम का फॉर्मूला हमेशा याद रखिएगा कि लैम्डा एम कैसे निकालते हैं, तो सर कुछ नहीं, कापा का यूनिट देख लो। कापा का यूनिट क्या है, सेंटीमीटर में, ये मोल्स पर लीटर है, एक लीटर की वैल्यू कितनी होती है सेंटीमीटर क्यूब में, थाउजेंड। सर अगर मोल्स पर लीटर है, एक लीटर की वैल्यू कितनी होती है, टेन की पावर माइनस थ्री, तो वन लीटर की वैल्यू क्या पुट कर दो, टेन की पावर माइनस थ्री। कहाँ आ जाएगा, नीचे आ जाएगा। कहाँ नीचे आ जाएगा अपने पास, कहाँ आ जाएगा, नीचे आ जाएगा। तो ये छोटी छोटी चीजें। मोलर कंडक्टिविटी कुछ है ही नहीं। कोई बोले सर इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी, अब इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी भी एग्जैक्टली यही होगा। इक्विवेलेंट के केस में क्या लेते हैं, नॉर्मलिटी, लेकिन भाई एनसीईआरटी में है नहीं नॉर्मलिटी की कॉन्सेप्ट। नॉर्मलिटी कोई बोल दे तो बस याद रखना, अगर कोई बोल देता है कि सर मोलर कंडक्टिविटी तो छोड़ दो, लेमडा इक्विवेलेंट निकालना है, अगर इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी की नाम ले ले तो कुछ नहीं, Concentration के बदले क्या पुट कर देना, नॉर्मलिटी पुट कर देना। वहाँ मोल्स पर लीटर के बदले क्या आ जाएगा, इक्विवेलेंट पर लीटर आ जाएगा, इससे इक्विवेलेंट पर लीटर आ जाएगा। ठीक है, ओके भाई, कुछ नहीं आएगा इससे बाहर। जितना आज क्लास में कर रहे हैं ना इतना ही पढ़ ले इसको, बस अब सीरियसली कर ले, क्योंकि ये चैप्टर तुझे ही पता है, इस चैप्टर को पढ़ने की हिम्मत उसी के अंदर है जो थोड़ा कॉन्फिडेंट है, क्योंकि ELECTROCHEMISTRY आते आते इसके बाहर, इसके बाहर कुछ नहीं आएगा ये। ठीक है, हाँ जितना कर रहे हैं बस यही है अपने पास। ठीक है, किसने बोल दिया कि भाई नहीं भाई मुझे ना इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी पढ़नी, इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी बता दो, तो चलो यार थोड़ा सा बात कर लेता हूँ, ऐसे इसकी जरूरत पड़ेगी नहीं आपके एग्जाम में, लेकिन हाँ याद रखिएगा इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी भी बहुत बड़ी चीज़ है नहीं। लैम्डा इक्विवेलेंट क्या होगा, के अपॉन नॉर्मलिटी। सर ये अपने पास ये तो हो गया मोलर कंडक्टिविटी, कंडक्टिविटी हो गई, ये तो अपनी हो गई कंडक्टिविटी, और ये क्या हो गया, ये हो गया सर, ये अपने पास क्या आ गया, इक्विवेलेंट नॉर्मलिटी आ गई। ये क्या हो गया, नॉर्मलिटी आ गई। सर बहुत बड़ी चीज है नहीं, आपको बस एक सिंपल सा रिलेशन बता देता हूँ, सिंपल सा एक रिलेशन बता देता हूँ कि सर लेमडा इक्विवेलेंट निकालने जाओगे के अपॉन नॉर्मलिटी। नॉर्मलिटी क्या होता है, कॉन्सेंट्रेशन, मोलारिटी इंटू क्या लिख लेते हैं हम लोग, एन फैक्टर लिख देते हैं, और के बाई सी को अभी जस्ट लिखा है लेमडा इक्विवेलेंट। तो याद रखना जब भी तुमसे कोई पूछे फॉर्मूला, बता दो उसको ये फॉर्मूला कि भाई ले यार खुश रहे। अगर इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी की ही बात कर रहा है तो ले यार कोई दिक्कत नहीं। इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी क्या होती है, मोलर कंडक्टिविटी को किससे डिवाइड कर देना, एन फैक्टर से। मोलर कंडक्टिविटी को किससे डिवाइड कर देना है, एन फैक्टर से। हो गया। आप sir molar conductivity, equivalent conductivity, इस तरह की चीजें देख लो। इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी, मोलर कंडक्टिविटी में ये वाला केस याद रखना, क्योंकि सबसे ज्यादा परेशान ये केसेस करेंगे। कब ऊपर थाउजेंड करना है, कब नीचे थाउजेंड करना है, इसमें देखना अपने पास, इसमें देखना अपने पास, ठीक है। इसके ऊपर वर्क करना कि भाई ये सब चीजें कब होंगी, ठीक है। यहाँ पे अपने पास कैसे होगा कि कब ऊपर थाउजेंड कब नीचे thousand, equivalent conductivity, molar conductivity कैसे चेंज होती है, ये चीजें देख लो। बाकी तो अपने को अब सीधा सीधा पता है कि लेमडा इक्विवेलेंट क्या है, lambda M upon N factor है, याद रखना, डिवाइडेड बाई एन फैक्टर होता है, डिवाइड बाई क्या होता है, एन फैक्टर हो जाता है, हो गया। अब आपके क्वेश्चंस भरे पड़े, छोटे छोटे फॉर्मूलाज हैं, सारे छोटे छोटे फॉर्मूलाज एक साथ कर लो, अब बस उसको लेके कर लो। यही है कंडक्टेंस के केस में कुछ नहीं, एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं आएगा। कंडक्टेंस के केस में बस यही छोटी छोटी चीजें आएंगी, यही छोटी छोटी चीजें आपको उठा उठा करनी है कि लेमडा इक्विवेलेंट ये है, इसके बाद करते रहो। अब जैसे ये सब चीजें कि डेफिनेशन की आपको जरूरत नहीं है, बस अरे कहाँ गया भाई, इतना भी तेजी से मत जा। अब देखो, अब एनसीईआरटी कुछ क्वेश्चंस देखते हैं, जैसे ये, अब ये क्वेश्चन एनसीईआरटी में दिया हुआ है, एनसीईआरटी के एग्जांपल्स में दिया हुआ है। आप आपसे कोई बोल दे कि सर इसका आंसर निकालो, अरे भाई कुछ नहीं, आप आंसर निकालने जाओ, कैलकुलेट करते रहो, बस यहाँ मजे क्या लिए गए हैं देख लो। डायमीटर दिया गया है, डायमीटर का मतलब क्या होता है कि सर रेडियस कितना हो जाएगा, वन बाई टू सेंटीमीटर हो जाएगा, मतलब जीरो पॉइंट फाइव सेंटीमीटर हो जाएगा। और यहां पे देखोगे तो सर एरिया कितना हो जाएगा, एरिया कितना हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर हो जाएगा sir, pi into zero point five centimetre का होल स्क्वायर, जितना भी आए zero point two five pi centimetre square. देख ले क्या क्या निकालना है तुझे, लेंथ भी दिया हुआ है, लेंथ कितना दिया हुआ है तो लेंथ 50 सेंटीमीटर दिया है। जब सब कुछ सेंटीमीटर में दिया है तो सेंटीमीटर में निकालो, क्या दिक्कत है। जब सब कुछ सेंटीमीटर में दिया है तो सेंटीमीटर में निकाल दो। क्या निकालना है, रेजिस्टिविटी निकालनी है, रेजिस्टेंस दिया हुआ है, रेजिस्टेंस कितना है, रेजिस्टेंस कितना है सर, रेजिस्टेंस है इसके पास 5.55 इंटू टेन की पावर थ्री ओम दिया हुआ है, ऐसे ही है शायद। तो सर रेजिस्टेंस क्या होता है, रेजिस्टिविटी क्या हो जाएगी सर, यहां से मैं फॉर्मूले से रो की वैल्यू क्या लिख के आ सकता हूं, R into A by L आ जाएगा। सर कैलकुलेट कर लो जितना भी आए, ठीक है। अब कैलकुलेशन के ऊपर क्योंकि एनसीईआरटी का क्वेश्चन है तो कैलकुलेशन थोड़ा गंदा तो देगा ही देगा। एरिया कितना है इसका, Zero point two five pi square pi divide by L कितना है, लेंथ कितना है, पचास। सर ये आंसर जो निकालोगे, रो की वैल्यू जो आएगी वो किसमें आ जाएगी, ओम सेंटीमीटर में आ जाएगी, ओम सेंटीमीटर में आ जाएगी। रो की वैल्यू किसमें आएगी, ओम सेंटीमीटर में आएगी। और जैसे ही मेरा रेजिस्टिविटी आया, और वन अपॉन रेजिस्टिविटी को ही क्या बोल देते हैं, कंडक्टिविटी। तो कंडक्टिविटी की वैल्यू कितनी आ जाएगी सर, इसकी वैल्यूज पुट कर देना। अब जितनी वैल्यूज आए, मैं इसलिए सॉल्व नहीं करना चाहता क्योंकि मैं आपको क्वेश्चंस ज्यादा करवाना चाह रहा हूँ। अभी इस टाइम पे आपके लिए बस ये देख लो कि भैया ये क्वेश्चंस कैसे आएँगे अपने को। यूनिट क्या हो जाएगा, ओम इनवर्स हो जाएगा और सेंटीमीटर इनवर्स हो जाएगा, या हम बोल सकते हैं कि इसको साइमन सेंटीमीटर इनवर्स आ जाएगा। कंडक्टिविटी आ गई, मोलर कंडक्टिविटी कैसे निकालोगे, तो सर कापा अपॉन सी होता है। लेकिन यहाँ पे जो Concentration है, कापा की वैल्यू है वो सेंटीमीटर में है, तो ऊपर क्या लिखेंगे, थाउजेंड। कापा की वैल्यू ऊपर क्या लिखेंगे, थाउजेंड। वैल्यूज पुट करेंगे, इसका आंसर जो आएगा साइमन सेंटीमीटर स्क्वायर कितना आ जाएगा, मोल इनवर्स आ जाएगा। साइमन सेंटीमीटर स्क्वायर कितना आ जाएगा, मोल इनवर्स आ जाएगा। पक्का। अरे तो ये एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, इसलिए इसमें ऑप्शन नहीं है भाई, बस सिखाने के लिए है। आप जाके देखोगे एनसीईआरटी में ये क्वेश्चंस मिल जाएँगे, ठीक है ना, एनसीईआरटी में ये क्वेश्चंस मिल जाएँगे, इसलिए अपने को नहीं दिया इसका ऑप्शन। एनसीईआरटी क्वेश्चंस है तो यहाँ पे तो अपने को आएगी, ठीक है, ओके। अच्छा चलो अब अगला क्वेश्चन देखोगे एनसीईआरटी का लैंग्वेज देखो, क्योंकि देखो यार सीधी सी बात है, एग्जाम हॉल में कौन सा क्वेश्चन कहाँ से आ जाए कुछ पता नहीं है, तो बेटर है कि उसके ऊपर वर्क करते हैं। जैसे ये एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, आप आंसर निकालो। इसका आंसर तो बिना ऑप्शन के भी निकाल सकते हो भाई, ये तो आंसर निकालने के लिए ही है। ये क्वेश्चन आपका कभी भी एग्जाम हॉल में आ सकता है। लेमडा एम निकालना है, के बाई सी तो होता है, थाउजेंड कहाँ मल्टीप्लाई करें, सेंटीमीटर में दिया है तो सेंटीमीटर के केस में ऊपर थाउजेंड से मल्टीप्लाई करते, ऊपर थाउजेंड से मल्टीप्लाई करते, ये कितना हो गया, ये thousand divided by divide by C कितना हो जाएगा, जीरो पॉइंट टू जीरो। तो सर ये डेसिमल से डेसिमल खेलना शुरू करें तो नीचे कितना आ जाएगा, हंड्रेड। सर ये सारा का सारा zero cancel, two forty eight by two forty eight by two, one twenty four siemens centimetre square mole inverse, siemens centimetre square mole inverse क्या हो जाएगा, siemens centimetre square mole inverse. तो ऐसे ऐसे क्वेश्चंस करते रहिए, एनसीईआरटी के अंदर क्वेश्चंस है, बस एग्जाम हॉल में सही टाइम पे सही चीज याद आ जाए। जैसे ये दिया हुआ है एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, the resistance of a conductivity cell कितना दिया हुआ है, रेजिस्टेंस दिया हुआ है कितना, एग्जाम हॉल में बस लिख लो फिफ्टीन हंड्रेड ओम दिया हुआ है। क्या बोल रहा है सर, सेल कांस्टेंट बताइए। सेल कांस्टेंट का फॉर्मूला हमने लिखा था L by A into R into K, यही था ना सेल कांस्टेंट का फॉर्मूला। कंडक्टिविटी भी दी हुई है तो जी स्टार की वैल्यू, के की वैल्यू कितनी दी है, zero point one four six into ten की पावर माइनस थ्री दी गई है। तो सर कुछ नहीं, बस पुट कर दो, जी स्टार कितना हो जाएगा, आर इंटू के आर की वैल्यू कितनी है, 1500 है, के की वैल्यू कितनी है, 0.146 इंटू टेन की पावर माइनस थ्री है। तो ये मेरा क्या आ जाएगा, जी स्टार आ जाएगा। ये मेरा क्या आ जाएगा, जी स्टार आ जाएगा। निकाल लो तो जी स्टार अपना जो भी वैल्यूज आए मुझे उससे फर्क नहीं पड़ रहा। आपको ये आंसर देखोगे तो ये क्या आ जाएगा, ये आंसर सेंटीमीटर इनवर्स आ जाएगा। ठीक है, आंसर क्या आ जाएगा, सेंटीमीटर इनवर्स आ जाएगा। हो गया सर। ये देखो अपने पास कोई भी एनसीईआरटी का ये बहुत सुंदर सा और बहुत एनसीईआरटी के एग्जांपल्स का क्वेश्चन है, कभी भी किसी भी टाइम पे अपने क्वेश्चन पूछा जा सकता है। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना, थोड़ा सा क्वेश्चन थोड़ा ध्यान से पढ़ना कि resistance of a conductivity cell filled with 0.1 mole KCl solution, मतलब इस Concentration से जब फिल करते हैं तो उसका रेजिस्टेंस कितना है, 100 एम। मतलब एक बार अगर मैं बात करूं केस वन की बात करूं तो केस वन में क्या हो रहा है, एक सेल है जिसका Concentration C1 कितना है, 0.1 एम है, उसका रेजिस्टेंस R1 कितना आया, 100 ओम है। ठीक है, if the resistance of the same cell, case two ले लेता हूं क्योंकि अब बोल रहा है कि सेम सेल को किससे फिल करना है, सर इसकी Concentration C2 है, कितना हो गया, 0.02 एम हो गया, और सर इसका रेजिस्टेंस R2 कितना हो जाएगा, R2 कितना हो जाएगा, 520 ओम हो जाएगा। और कैलकुलेट द कंडक्टिविटी, इसी का कंडक्टिविटी निकालना है, K2 निकालना है और लैम्डा M2 निकालना है, सर सेकंड सेल का लैम्डा M2 निकालना है, और conductivity of 0.1 m, conductivity of 0.1 m moles per litre KCl solution की बात करें तो ये देख लो अपने पास, मुझे इसका K1 दिया हुआ है कितना, 1.29 साइमन मीटर इनवर्स दिया हुआ है। मुझे क्या निकालना है, ये दो चीजें निकालनी है। सेम सेल के केस में, सेम सेल के केस में हम लोग क्या बोलते हैं, अगर सेम सेल है, अगर सेम सेल है, सेम सेल होता है तो उस केस में हम लोग ये लिख सकते हैं R one K one is equals to R two K two, और यहां से के टू की वैल्यू क्या आ जाएगी, R one K one upon R two, R one K one upon R two. R one कितना हो गया, हंड्रेड इंटू के वन की वैल्यू कितनी हो गई, one point two nine divided by ये कितना हो गया, फाइव ट्वेंटी, कितना हो जाएगा, 129 अपॉन 520। क्या आंसर आएगा, साइमन सेंटीमीटर इनवर्स आ जाएगा। क्यों मीटर इनवर्स आ दिया ना, हाँ मीटर इनवर्स, हाँ मीटर इनवर्स, तो मीटर इनवर्स आ जाएगा। क्वेश्चन देख ले भाई, एनसीईआरटी का क्वेश्चन है और आपको भी यही चीज देखनी है। सेम सेल में ये आ जाएगा। अच्छा फिर देखो किसने बोला सर लैम्डा एम टू निकालना है, सेकंड सेल का lambda M two, sir siemens metre में है तो साइमन मीटर में क्या लिखेंगे सर, ये वाली के टू की वैल्यू तो वही रहेगी, divide by concentration, concentration zero point zero two into क्या हो जाएगा थाउजेंड। सर ये 0.02 मल्टीप्लाई हो जाएगा 129 520।
into twenty, sir ये लेमडा एम टू की वैल्यू आ जाएगी। इसका जो यूनिट आएगा साइमन मीटर स्क्वायर, क्या आ जाएगा, mole inverse, siemens metre square mole inverse, siemens metre square mole inverse आ जाएगा। तो ये चीजें देख लो और इसके हिसाब से आप करते रहो। जब भी एग्जाम हॉल में आए आप करते रहो। क्वेश्चन है ये एनसीईआरटी के क्वेश्चन है, कभी भी किसी भी टाइम पूछे जा सकते हैं, किसी भी टाइम पूछे जा सकते हैं सर। आपके पास बस वैल्यूज वही होंगी, कैलकुलेशंस हो सकता है थोड़ा आसान कर दिया जाए एग्जाम हॉल में, लेकिन एनसीईआरटी क्वेश्चन है कभी भी पूछे जा सकते हैं, ठीक है। ओके श्योर है, चला जाए भाई साहब, ठीक है ओके आगे चलें। हाँ देखो एग्जाम, अरे फाइनल आंसर निकालना एग्जाम हॉल में तुम क्या करते हो, राउंड ऑफ कर ही सकते हो ना, राउंड ऑफ करके आंसर निकाल लेना भाई, ठीक है। हाँ कभी कभी कमेंट देख के ऐसे मजा आ जाता है कि अरे भाई ये सब भी चल रहा है, ठीक है। एक पूछ रहा है what colour is your hair, भाई साहब क्या डाउट है इसमें मुझे, अलग अलग लेवल पे है। ओके चलो और कुछ तो भाई फार्मूला फार्मूला खूब सारा हो गया। और सॉल्यूशन भाई शायद सैटरडे को है, जहाँ तक मुझे याद आ रहा है सैटर-, सैटरडे को सॉल्यूशन है, मुझे उम्मीद में सैटरडे, ठीक है। हाँ भाई कमेंट में कभी कभी होते हैं, कभी कोई कुछ लोग आते हैं एकदम मस्त सा, उससे क्या होता है हमें, मैं, मेरा इंटरटेनमेंट बना होता है ना, ऐसा लगता है कभी कभी कि यार पता नहीं सामने वाला पढ़ने वाला पढ़ भी रहा है, क्योंकि देखो यार पढ़ने वाले लोग अब इक्कीस लाख में से कम ही होंगे ना यार, तो पता नहीं चल रहा ना कि यार सामने वाले पढ़ भी रहे हैं क्या कर रहे हैं, ठीक है। तो उससे पता चल रहा होता है कि हाँ यार कुछ तो लोग जिंदा हैं कमेंट कर रहे हैं। पढ़ने वाला हो सकता है कि अरे हाँ एक बंदा कलरलेस, ठीक है। सरफेस केमिस्ट्री और रेडॉक्स का तो बहुत छोटा सा आएगा, बस अब बचा दो ही चैप्टर है मेजर, एक सॉल्यूशन बचा है और केमिकल काइनेटिक्स का उम्मीद हो ही गई है आपकी, तो एक सॉल्यूशन बचा है और जहाँ तक सॉलिड स्टेट बचा है, दो ही चैप्टर बचे हैं जिनका, जिनका बचा है, सॉलिड स्टेट बचा है और सरफेस सॉल्यूशन बचा है। इस इन दोनों का हो गया तो फिर उसके बाद तो सरफेस और रेडॉक्स तो भाई अब क्या ही बात मजाक कर रहा है, तो सरफेस और रेडॉक्स तो हो जाएगा, ठीक है। हाँ इस वीक में, हाँ, इस वीक में अपने पास।
हाँ पूरा ख़त्म कर लेंगे यार, टेंशन मत ले, बस पढ़ ले भाई। सोचना रात के दस बज रहे, सोच, हमें नहीं पता, मतलब मुझे भी कोई कोई डाउट ही होता है कि पता नहीं कोई पढ़ भी रहा है क्या कर रहा है, ठीक है। लेकिन हाँ इस टाइम तक लगे हुए रहते हैं लोग, पढ़ रहे हैं। कमेंट का तो चलो लेकिन ठीक है, कभी कोई देख के लगता है, अर्ली मॉर्निंग देख के लगता है कि हाँ यार पढ़ाई कर रहे हैं ये लोग, ठीक है ना। कमेंट वमेंट देख के पता नहीं कमेंट कौन करता है, लेकिन हाँ थोड़ा अच्छा कमेंट कर देते हैं, ठीक है। चलो हाँ पढ़ाई करते हैं अच्छे से ना यार, सिलेक्शन लेते हैं, क्योंकि सब लोग चाहे जो हो सिलेक्शन के लिए ही सब लोग करते हैं, सिलेक्शन के लिए ही पढ़ना है और कुछ नहीं। हाँ मैं कोटा में ही हूँ भाई, कोटा में ही पढ़ा रहा हूँ, पढ़ाऊँगा भी। हाँ बस ये ऑनलाइन ऑनलाइन खेल रहे होंगे हम लोग बीच बीच में। एग्ज़ाम पास है तो डर लगना नॉर्मल है भाई, एग्ज़ाम पास होगा तो किसको डर नहीं लगता, किसको, सबको लगता है, चाहे टेंथ का एग्ज़ाम क्यों ना था, सबको लगता था, ठीक है। हाँ पढ़ने वाले कमेंट नहीं करते, वो मुझे ही पता, मैं खुद भी नहीं चाहता यार, जो लोग मुझे जानते हैं मैं खुद नहीं चाहता कि भाई ज़बरदस्ती का नहीं करना है, ठीक है। ज़बरदस्ती का एज अ टीचर भी ज़बरदस्ती की इज्जत नहीं देनी है, ठीक है। आए मन में कि हाँ यार ये टीचर इज्जत देने लायक है तो देना, नहीं तो ऐसा नहीं कि अरे भाई नहीं यार करना ही पड़ेगा, नहीं नहीं। अगर तुम्हें लगता है कि हाँ यार समझ में आ रहा है, चीज़ें हो रही हैं, तो चार घंटे के अंदर सब कुछ समझ में आ रहा है तो अच्छा है, तब तो पढ़ो, नहीं तो फिर तो यार ज़बरदस्ती का क्या ही फ़ायदा है, ठीक है। अच्छा कोटा में कहाँ सर? अरे भाई ऐसे थोड़ा ना बता सकते हैं, तो पता चला पहुँच गया डाउट लेके वहीं पे, ठीक है, कि सर सॉल्यूशन देख लूँगा, सॉल्यूशन सैटरडे को है शायद, ठीक है। कोटा में, कोटा में स्टूडियो में, स्टूडियो जहाँ होगा वहीं पे हूँ मैं, विद्यापीठ वाले साइड नहीं, ठीक है। रेडॉक्स और रेडॉक्स और सरफेस का आ जाएगा। रेडॉक्स सरफेस छोटा सा चैप्टर है भाई, रेडॉक्स और सरफेस के इसमें ये बड़ा, आज सबसे बड़ा चैप्टर खत्म होने वाला है। Chemical ionic, thermodynamics, chemical ionic और उसके बाद electrochemistry, ये बड़े चैप्टर्स हैं जिसमें सबसे ज़्यादा टाइम लगता है। अगर ये फिनिश हो गया फिर तो यार खत्म ही है, ठीक है। हाँ चलो, अरे खाना खा लेना भाई, तेरे सामने खड़ा हूँ सुबह मतलब छः बजे से, आज तो बस अपना देखते, ठीक है। चल भाई जैसा अब ये क्वेश्चन देख, चल इसका आंसर बता, इसका आंसर जल्दी जल्दी बता, इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर क्या होगा भाई, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। सेल कांस्टेंट दिया हुआ है, सेल कांस्टेंट दिया हुआ है, जी स्टार की वैल्यू दी हुई है, कितनी दी है, 0.5 सेंटीमीटर इनवर्स। ये किसके इक्वल होता है, आर इंटू के के। फाइंड द conductance, conductance की वैल्यू निकालनी है, तो सर रेजिस्टिविटी की वैल्यू दी हुई है, अच्छा cell constant L by A की वैल्यू दी हुई है ना, ठीक है, एल बाई ए की वैल्यू, या फिर हम बोल सकते हैं आर इंटू के के।
सेल कांस्टेंट रेजिस्टिविटी की वैल्यू दी हुई है, रेजिस्टिविटी कितनी है, 54 दी हुई है। सर Conductance निकालना है, Conductance कैसे आएगा, Conductance कैसे आएगा, तो Conductance के लिए हम लोग क्या फॉर्मूला लेते हैं, याद करो, R is equals to rho L by A लिख सकते हैं, आर की वैल्यू क्या लिख सकते हैं, वन बाई जी लिख सकते हैं और रो एल बाई ए लिख सकते हैं। तो जी की वैल्यू क्या आ गई, एरिया अपॉन रो एल, और एल बाई ए को ही क्या बोलते हैं, जी स्टार बोलते हैं। तो वन अपॉन वन अपॉन ये देख लो, one upon rho into G star लिख सकते हैं, एल बाई ए को ही तो जी स्टार लिखते हैं, तो one upon fifty four into zero point five, zero point five मतलब वन अपॉन ट्वेंटी सेवन। क्या आंसर आ जाएगा, one upon twenty seven. Answer क्या आ जाएगा, वन अपॉन ट्वेंटी सेवन, ठीक है, one upon twenty seven. Okay okay चलो ठीक है भाई, ओके आया, जा सकते हो sir, bye, take care, I am dead, thank you. ठीक है, तो बस यहाँ चलते हैं। जी स्टार या जी के बारे में, Conductance के बारे में बात करें तो Conductance कितना हो जाएगा, वन अपॉइंट ट्वेंटी सेवन। तो ऐसे करके आंसर निकाल लो, इसके ऐसे करके आंसर निकाल लो। कहीं भी क्वेश्चन आए, जैसे ये क्वेश्चन दिया हुआ है, जल्दी जल्दी खत्म करो, ये क्वेश्चन दिया हुआ है sir, resistance of zero point five M, zero point five M solution का दिया हुआ है, बोल रहा है कि सर इसमें क्या है, रेजिस्टेंस दिया हुआ है, इलेक्ट्रोड्स का सेंटीमीटर में दिया हुआ है, एरिया भी दिया हुआ है, मोलर कंडक्टिविटी निकालनी है किसमें, मीटर स्क्वायर में, मीटर स्क्वायर में निकालनी है। पहली बात सर एरिया को और लेंथ को क्या करना पड़ेगा, ये देख ले भाई, लेंथ को क्या करना पड़ेगा, 2.2 सेंटीमीटर है तो इसको भी मीटर में लेके आना पड़ेगा, क्यों, क्योंकि सर फाइनल आंसर मीटर में निकालना है, ठीक है। आप और अपने पास एरिया की बात करेंगे तो एरिया कितना है, 4.4 सेंटीमीटर स्क्वायर, तो सर इसको भी मीटर में लेके आना पड़ेगा, मीटर स्क्वायर, तो 10 की पावर माइनस फोर मीटर स्क्वायर आएगा। कैसे सर, 1 सेंटीमीटर क्या होता है, 10 की पावर माइनस टू मीटर होता है, तो 1 सेंटीमीटर का होल स्क्वायर करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, 10 की पावर माइनस फोर मीटर स्क्वायर हो जाएगा। तो ये बेसिक्स लगा दो, लेंथ आ गया, एरिया आ गया, आपको क्या मिल चुका है, रेजिस्टेंस पता है, रेजिस्टेंस कितना है, 50 ओम है। तो अब यहाँ पे देख लो क्या करना है, मोलर कंडक्टिविटी निकालनी है। तो सर हम लोग एक सिंपल सा चीज निकाल सकते हैं, R into K is nothing L by A. तो के की वैल्यू, के की वैल्यू क्या हो गई, के की value L by A into R क्या हो जाएगा, एल की वैल्यू कितनी है, 2.2 इंटू टेन की पावर माइनस टू, ये कितना है 4.4 इंटू टेन की पावर माइनस फोर, एरिया रेजिस्टेंस कितना है 50, ये कितना हो गया 2 टाइम्स, ये कितना हो गया 2 टाइम्स, ये कहाँ चला गया 100 ऊपर चला गया, अगर 100 ऊपर चला गया के की वैल्यू कितनी आ गई 1 आ गई, के की वैल्यू कितनी आ गई 1 आ गई, और ये कितनी आ जाएगी साइमन मीटर। लैम्डा एम की वैल्यू निकालने जाओगे सर ऊपर, सॉरी ऊपर कह रहा हूँ, K into thousand into C आ जाएगा। वैल्यू क्या है? वन। सी की वैल्यू कितनी है? Thousand into thousand into zero point five, zero point five, तो ये क्या हो जाएगा? टू इंटू टेन की पावर माइनस थ्री, लेमडा एम की वैल्यू आ जाएगी। अगर लेमडा एम की बात करें siemens metre square mole inverse आ जाएगा, siemens metre square mole inverse आ जाएगा। तो टू इंटू टेन की पावर माइनस टू, आंसर क्या आ जाएगा? थर्ड वन। आंसर क्या आ जाएगा? थर्ड वन। आंसर क्या आ जाएगा? थर्ड वन। आंसर निकाल दो। चलो भाई, अब देखो एक छोटी छोटी चीजें और क्या है, और छोटी चीज क्या है, ये दिया हुआ है, नॉर्मलिटी दी हुई है किसका, इलेक्ट्रोलाइट का, बोल रहा है Conductance निकालो। नॉर्मलिटी देने से कोई फायदा है नहीं, क्यों? क्योंकि सर एक सिंपल सी बात है, आपको रेजिस्टेंस दिया हुआ है, Conductance निकालना है। Conductance क्या होता है? वन बाई जी, जी क्या होता है, जी की बात करें तो जी की वैल्यू क्या होती है? One by R, one by R, one by R कितना हो गया? One by four twenty ohm inverse, यही तो होगा। One by four twenty ohm inverse, one by four twenty ohm inverse कितना आ जाएगा sir? Two point four into ten की power, two point four into ten की पावर माइनस थ्री, कितना आ जाएगा? Two point four into ten की पावर माइनस थ्री, आंसर खत्म। तो ये सब चीजें हो रही है, ये सब चीजें खत्म अपने पास। Conductance निकालना है, सीधा सीधा क्वेश्चन वाइज क्वेश्चंस कर लो, ठीक है, सीधा सीधा क्वेश्चंस खत्म कर लो, पक्का। अच्छा अब देखो यहाँ पे दिक्कत क्या होती है, अब यहाँ से एक नई चीज आती है, क्या एक नई चीज क्या आती है, थोड़ा थ्योरेटिकल पोर्शन अब शुरू होने वाला है, धीरे धीरे शुरू होने वाला है, और यही सब यहाँ पे छोटी छोटी चीजें, अब चैप्टर अपने पास धीरे धीरे छोटे छोटे पोर्शंस में चला जाएगा, लास्ट में बैटरी वैटरी आएगी, खत्म हो जाएगी कहानी। ये देख भाई, अब मेरे पास क्या आता है कि variation of, variation of conductivity and molar conductivity with concentration. Concentration के साथ कैसे वेरिएशन होती है कंडक्टिविटी की और मोलर कंडक्टिविटी की। याद रखिएगा कंडक्टिविटी चाहे किसी की भी क्यों ना हो, कंडक्टिविटी ऑलवेज डिक्रीजेस, कंडक्टिविटी हमेशा डिक्रीज करती है जब Concentration को डिक्रीज करते हैं, चाहे स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट हो चाहे वीक इलेक्ट्रोलाइट हो। इसका रीजन क्या दिया जाता है, तो एनसीईआरटी के अंदर एक रीजन है कि number of ions per unit volume, number of ions per unit volume, number of ions per unit volume decreases with dilution. क्योंकि आप जब डाइल्यूट कर देते हो, Concentration को कम कर देते हो, मतलब पानी खूब सारा ऐड कर देते हो, और जब पानी खूब सारा ऐड कर देते हो तो उस केस में क्या हो जाता है, number of ions per unit volume क्या हो जाएगा, डिक्रीज कर जाएगा, एंड that's why conductivity क्या हो जाएगी, डिक्रीज। लेकिन मोलर कंडक्टिविटी की बात करें, मोलर कंडक्टिविटी की बात करें तो मोलर कंडक्टिविटी क्या कर रहा होता है, मोलर कंडक्टिविटी क्या कर रहा होता है कि सर ये हमेशा, क्यों? क्योंकि सर लेमडा एम का फॉर्मूला देखो ना, के बाई क्या हो जाएगा, सी, के बाई सी, मतलब Concentration के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, तो ये क्या करता है, इंक्रीज करता है विद डिक्रीज इन Concentration. अगर Concentration कम करोगे लेमडा एम बढ़ जाएगा, या फिर हम बोल सकते हैं कि सर एन बाई we, और इसको फॉर्मूला को लिखें तो नंबर ऑफ मोल्स इनटू क्या आएगा, वी। सर देख लो, अगर आप डाइल्यूट करते हो तो आप इसका मतलब क्या कर रहे हो, वॉल्यूम को क्या कर रहे हो, बढ़ा रहे हो, वॉल्यूम को क्या कर रहे हो, बढ़ा रहे हो, तो वॉल्यूम बढ़ेगा तो लेमडा एम भी क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। तो दो चीजों के बीच का डिफरेंस याद रखना, कंडक्टिविटी क्या होती है? डिक्रीज करती है with decrease in concentration. Conductivity क्या होती है? डिक्रीज करती है with decrease in concentration. But molar conductivity क्या होती है? मोलर कंडक्टिविटी इंक्रीज करती है with increase in decrease in concentration. क्यों? क्योंकि फॉर्मूला में जस्ट अपोजिट चल रहा है, फॉर्मूले में जस्ट अपोजिट चल रहा है, फॉर्मूले में इनवर्सली रिलेशन दिख रहा है, इसलिए मैंने ये देखा। अब किसने बोला सर Concentration कम करोगे मोलर कंडक्टिविटी बढ़ती जाएगी, Concentration कम करते जाओ, कम करते जाओ, मोलर कंडक्टिविटी बढ़ती जाएगी, बढ़ते जाएगी, बढ़ते जाएगी। भाई Concentration कम करते जाएँगे, मोलर कंडक्टिविटी बढ़ाते चले जाओगे। तो सर ऐसे कैसे होगा? तो यहाँ पे देख लेना अपने पास ऐसे कैसे हो रहा होगा, कंडक्टिविटी कम करोगे मोलर कंडक्टिविटी बढ़ती जाएगी। यहाँ देख लो, ये देख लो अपने पास Concentration डिक्रीजेस, जैसे जैसे Concentration डिक्रीज हो रही है लैम्डा एम क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। अब सर यहाँ पे दो लाइन अपने पास आती है। अगर फॉर स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट्स की बात करें, या सर सिंपल सा एक आप सिंपल सा पहले बात करते हैं, at infinite dilution, at infinite dilution, अगर इनफाइनाइट डाइल्यूशन कर दिया जाए, इनफाइनाइट डाइल्यूशन का मतलब क्या होता है, जब Concentration, Concentration अप्रोचेज जीरो, मतलब Concentration की वैल्यू कितनी हो जाए, जीरो हो जाए, जब Concentration अप्रोचेज जीरो उस टाइम पे lambda M will have maximum, lambda M will have maximum, maximum value, lambda M will have maximum value कितना, that is equals to limiting. Lambda M की वैल्यू सबसे मैक्सिमम होगी लैम्डा एम नॉट, या फिर इसी को हम लोग क्या बोल देते हैं, लैम्डा एम मैक्सिमम, इसी को हम लोग बोल देते हैं that is known as limiting, इसी को हम लोग क्या नाम देते हैं, limiting molar, limiting molar conductivity, इसी को हम लोग क्या नाम देते हैं, लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी। मतलब जब Concentration टेंडिंग टू जीरो हो जाए, Concentration टेंडिंग टू जीरो हो जाए, ठीक है, आज जब Concentration टेंडिंग टू जीरो हो जाए तो उस केस में लैम्डा एम की वैल्यू क्या हो जाएगी, मैक्सिमम हो जाएगी। क्योंकि आपने ही पढ़ा है, आपने ही पढ़ा है कि सर क्या हो रहा होता है, Concentration डिक्रीज करते हैं लैम्डा एम की वैल्यू बढ़ती है। तो एक टाइम आएगा जब लैम्डा एम की मैक्सिमम वैल्यू होगी और उसको हम लोग क्या बोल रहे होते हैं, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, लैम्डा एम नॉट बोल देते हैं, या लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी बोल देते हैं। ओके, क्योंकि वो लिमिट लगा देगा, इससे ज्यादा नहीं होगी आपकी लाइफ में, इससे ज्यादा नहीं होगी। और इसी को अगर हम बात करें तो ये देख लो सर, फॉर स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट्स, अगर यही सेम चीज स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट्स के लिए पढ़ना चाहते हो, ये सेम लॉजिक, तो यहाँ पे स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट्स के लिए यहाँ पे एक डेबाई हकल्स इक्वेशन आ जाती है और वो क्या बोलती है कि lambda M is nothing lambda M naught minus A under root C, A under root C, concentration के इनवर्सली प्रोपोर्शनल चल रहा होगा, Concentration के इनवर्सली प्रोपोर्शनल चल रहा होगा, where lambda M is.
ये देख लो अपने पास, इसी को हम लोग सी अंडर रूट सी लिख देते हैं। और यहाँ पे जब ग्राफ खींचने जाएँगे स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट्स में, अगर स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट्स में ग्राफ खींचने जाएँ तो lambda M, lambda M versus under root C का ग्राफ खींचने जाएँ तो क्या बनेगा, ए इज इक्वल्स टू, यहाँ देख लो ये वैल्यू क्या होगी, लेमडा एम नॉट होगी। यहाँ पे जो स्लोप होगा, यहाँ जो स्लोप होगा वो कितना हो जाएगा, माइनस ऑफ ए। ये क्या है, कांस्टेंट है। स्लोप कितना हो जाएगा, माइनस ऑफ ए हो जाएगा। स्लोप कितना हो जाएगा, माइनस ऑफ ए हो जाएगा, ठीक है। तो ये स्लोप कितना होगा, माइनस ऑफ ए। ये लेमडा एम नॉट है, ये लेमडा एम नॉट है, ये अंडर रूट सी है, lambda M, lambda M naught under root C कर सकते हैं, ठीक है, ये हो जाएगा। ये स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट ये क्या है, limiting molar conductivity, maximum value है। धीरे धीरे क्या होगी, देखो ना, Concentration जब जीरो है तो ये कहाँ चला जा रहा है, Concentration जीरो। तो ये देख लो अपने पास लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी है, ये नॉर्मल मोलर कंडक्टिविटी है, ये क्या है, मोलर कंडक्टिविटी है। और इन दोनों के बीच का रिलेशन देख लो, इन दोनों के बीच का रिलेशन देख लो, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट में ये आएगा। किसने बोला सर वीक इलेक्ट्रोलाइट में होगा? यार ये अपने पास वीक इलेक्ट्रोलाइट में होगा। अगर फॉर वीक इलेक्ट्रोलाइट्स के बारे में बात करें, अगर वीक इलेक्ट्रोलाइट्स के बारे में बात किया जाएगा तो वीक इलेक्ट्रोलाइट्स के केस में याद रखिएगा, वीक इलेक्ट्रोलाइट्स के केस में क्या होने वाला है कि सर लेमडा एम जो होता है inversely proportional to under root C. Sir सीधा सीधा आप इसको याद रखो कि लेमडा एम की वैल्यू अंडर रूट सी के डायरेक्ट इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा। इसके केस में आपको कुछ नहीं, ग्राफ ऐसा रेक्टेंगुलर हाइपरबोला ग्राफ मिल जाएगा, इनवर्सली प्रोपोर्शनल का ग्राफ मिल जाएगा, इनवर्सली प्रोपोर्शनल का ग्राफ मिल जाएगा जो कहीं भी टच नहीं होने वाला, इनवर्सली प्रोपोर्शनल का ग्राफ मिल जाएगा, ठीक है। तो ये याद रखना अपने पास कि जब भी अपने को बोला जाए, ठीक है, ठीक है, रेक्टेंगुलर हाइपरबोला की बात कर रहा हूँ, रेक्टेंगुलर हाइपरबोला की बात कर रहा हूँ कि रेक्टेंगुलर हाइपरबोला क्या हो रहा होता है कि रेक्टेंगुलर हाइपरबोला वीक इलेक्ट्रोलाइट्स में हमेशा इनवर्सली प्रोपोर्शनल, ठीक है, और स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट में स्ट्रेट लाइन, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट में स्ट्रेट लाइन वो क्या करता है, एक एक्सिस को कट करता है। वीक इलेक्ट्रोलाइट एक भी एक्सिस को कट नहीं करता है, वीक इलेक्ट्रोलाइट एक भी एक्सिस को कट नहीं करता है, ठीक है, वीक इलेक्ट्रोलाइट इसी एक एक्सिस को भी कट नहीं करता है। तो ये मेरा क्या हो जाएगा, लिमिटिंग का कॉन्सेप्ट कि हाँ यार लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी ऐसी होती है, और वीक इलेक्ट्रोलाइट्स में क्या चलेगा, inversely proportional rectangular hyperbola. Strong electrolytes के लिए क्या होगा, ऐसा हो रहा होगा पक्का। ये देख लो अपने पास, अगर क्वेश्चन ऐसा दे दिया, ये क्वेश्चन ऐसा दे दिया गया, ये क्वेश्चन ऐसा दे दिया गया, इसका ऑप्शन देखोगे तो यहाँ पे डी ऑप्शन जो है वो है C H three C O H, D option जो है वो किसका है, C H three C O H, और सी ऑप्शन जो है ये यहाँ पे थोड़ा छुप रहा है तो ये अपने पास के एन ओ थ्री। क्या हो जाएगा, कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, कौन सा ऑप्शन हो जाएगा बताओ, कौन सा ऑप्शन हो जाएगा भाई, क्या ऑप्शन हो जाएगा?
कैसे? क्योंकि जो वीक इलेक्ट्रोलाइट होता है उसका ग्राफ कैसा होता है? रेक्टेंगुलर हाइपरबोला। जो वीक इलेक्ट्रोलाइट है उसका ग्राफ ऐसा होता है ना। ये ग्राफ किसका है? वीक का है। ये ग्राफ किसका है? वीक इलेक्ट्रोलाइट का है। ये ग्राफ वीक इलेक्ट्रोलाइट का है और इन चारों में वीक इलेक्ट्रोलाइट कौन सा दिख रहा है? सर ये HCl है, ये फटाफट टूट जाता है। सर सबसे ज्यादा वीक इलेक्ट्रोलाइट कौन सा है? ये एसिटिक एसिड। सबसे ज्यादा वीक इलेक्ट्रोलाइट कौन सा है? Acetic acid. वीक एसिड क्या है अपने पास? वीक इलेक्ट्रोलाइट की तरह काम करेगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखो तो अपने पास मुझे पता दिया गया कि सर लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी ऐसे होती है, लेकिन किसने बोला लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी की वैल्यू कैसे आएगी? लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी की वैल्यू कैसे निकालते हैं, किस तरह आएगी? तो लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी की वैल्यू निकालने के लिए हमारे पास जो लॉ आया that is known as Kohlrausch law. Kohlrausch law क्या बोलता है कि अगर आप किसी की लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी निकालना चाहते हो, अगर किसी इलेक्ट्रोलाइट का लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी निकालना चाहते हो तो कुछ नहीं, इंडिविजुअल कटायन और एनायन की कंट्रीब्यूशन का, इंडिविजुअल कटायन और एनायन की कंट्रीब्यूशन का आप सीधा सीधा सम कर देना। इंडिविजुअल कटायन और एनायन की कंट्रीब्यूशन का सीधा सीधा सम कर देना। मतलब अगर आपसे कोई बोल रहा है कि limiting molar conductivity of NaCl का निकालिए, तो कुछ नहीं, आप क्या करो, Na plus की वैल्यू, Na plus की लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी और इसको किससे ऐड कर देना, Cl minus से। अगर बोला जाता है कि सर आप ना एक काम करो HCl का H2O का निकाल दो, तो H2O में कुछ नहीं, किसका निकाल देना, H plus, और किसका निकाल देना अपने पास OH माइनस का। मतलब जो कटायन है उन सबका कंट्रीब्यूशन ऐड कर दो। यहां एक इंपॉर्टेंट बात याद रखना, अगर मैं ऐसा लिखता हूं molar conductivity of CaCl2, तो lambda naught of Ca plus two, lambda naught of Ca plus two और lambda naught of Cl minus, लेकिन यहां दो क्लोरीन है तो दोनों का कंडक्टिविटी लूंगा। कभी भी कोई पूछ दे लेमडा नॉट ऑफ, अगर मुझसे बोला जाता है, याद रखना इंडिविजुअल कंट्रीब्यूशन याद रखना है, इंडिविजुअल कंट्रीब्यूशन याद रखना है। जैसे इसमें बोला जाए तो किस तरह निकालोगे, sodium plus, sir sodium plus कितना लूंगा, टू टाइम्स, और सल्फेट का कंडक्टिविटी, सल्फेट की कंडक्टिविटी। सिमिलरली अगर मुझसे ये बोला जाए लेमडा एम नॉट ऑफ, अगर मुझसे कोई बोल दे कि sir N A three P O four ऐसे बोला जाए तो यहाँ पे थ्री लेमडा एन ए प्लस होगा, three lambda N A plus होगा और lambda naught of P O four minus three हो जाएगा। तो Kohlrausch law of limiting molar conductivity क्या होती है? कुछ नहीं, किसी का भी निकालना है मोलर कंडक्टिविटी तो आप सिंपल सिंपल ऐड करते चले जाना, सिंपल सिंपल ऐड कर देना और कुछ नहीं, सिंपल सिंपल ऐड कर देना, simple H plus H O H minus. यहाँ दो क्लोरीन है तो दोनों का कंट्रीब्यूशन, यहाँ दो सोडियम है तो दोनों का कंट्रीब्यूशन, यहाँ तीन सोडियम है तीनों का कंट्रीब्यूशन, इस तरह से निकाल देना। तीन सोडियम है तीन, तीनों के हिसाब से कर लो पक्का।
ये मोलर कंडक्टिव Kohlrausch law कुछ है ही नहीं भाई, क्वेश्चन डायरेक्ट डायरेक्ट आते हैं, बस इसका एक दो क्वेश्चन है जो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि अलग अलग तरीके से लिखने का क्वेश्चन, अलग अलग तरीके से लिखने का क्वेश्चन, और कुछ नहीं। जैसे मुझसे बोला गया कि सर कोई बात नहीं, लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी में ये वैल्यूज कहाँ से आएंगी, ये रटना नहीं है, ये वैल्यूज रटना नहीं है, पता है ये वैल्यूज रटना नहीं है। क्यों? क्योंकि सर एनसीईआरटी में एक चार्ट दिया हुआ है, उसमें एक सिंपल सा कुछ ऑब्जर्वेशन है, वो ध्यान रखना। सबसे ज्यादा हाईएस्ट वैल्यू किसकी होती है, हाईएस्ट वैल्यू अगर मोलर कंडक्टिविटी में बात की जाए, सबसे ज्यादा हाईएस्ट वैल्यू किसकी आएगी, H plus की आती है। फिर किसकी आती है, OH माइनस की आती है। तो सबसे हाईएस्ट क्या होता है, कंडक्टिविटी हाईएस्ट क्या होती है, सबसे हाईएस्ट इसकी क्या हो जाता है, साइज वेरी स्मॉल, कुछ ज्यादा ही छोटा होता है H plus. इसीलिए लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी अगर आपसे कोई पूछ दे तो लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी में सबसे हाईएस्ट कौन सा होता है, H plus होता है, सबसे हाईएस्ट, क्योंकि एनसीईआरटी का डेटा है, कभी भी पूछा जा सकता है। हाईएस्ट कौन सा होगा, H plus. उसके बाद कौन आता है, OH माइनस। फिर यहां एक दो चीजें ऑब्जर्व करना सर, सोडियम और पोटेशियम को देखो, सोडियम और पोटेशियम का देखोगे लेमडा एन प्लस का ऑर्डर, तो यहां देख लो सोडियम का जैसे जैसे साइज बढ़ रहा है, जैसे साइज बढ़ रहा है अपने पास क्या होता है सर, कंडक्टिविटी की वैल्यू बढ़ रही है। सिमिलरली अगर मैग्नीशियम से आप कैल्शियम के पास जाओगे, मैग्नीशियम से आप कैल्शियम के पास जाओगे, देख लो आपके कंडक्टिविटी साइज बढ़ने के साथ साथ कंडक्टिविटी की वैल्यू क्या हो रही है, बढ़ रही है। सिमिलरली अगर Cl माइनस से आप Br माइनस की तरफ जाओगे, देख लो साइज बढ़ने के साथ कंडक्टिविटी की वैल्यू क्या हो रही है, बढ़ रही है। तो ये छोटी छोटी चीजें देख लेना, एनसीईआरटी के अंदर दिया हुआ है इसीलिए अपने काम का है कि कंडक्टिविटी का ऑर्डर भी पूछा जा सकता है कि भाई साइज बढ़ने से क्या होगा, साइज बढ़ने से क्या हो रहा है, कंडक्टिविटी क्या हो रही है, बढ़ रही है। ये देख लो साइज बढ़ने से limiting molar conductivity, limiting molar conductivity क्या हो रही है, बढ़ रही है। लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी क्या हो रही है, बढ़ रही है। लेमडा नॉट ये है। सबसे हाईएस्ट किसका होता है पूरी दुनिया में, सबसे हाईएस्ट किसका है, H plus का है, क्योंकि H plus सबसे छोटा साइज का होता है, सबसे स्मॉल साइज का होता है, ठीक है, सबसे छोटा साइज सबसे स्मॉल साइज का चल रहा होता है। तो ये लेमडा नॉट ऑर्डर देख लो, लेमडा नॉट का ऑर्डर देख लो, हो जाएगा, हो जाएगा। तो ये अपने पास Kohlrausch law है। Kohlrausch law के क्वेश्चंस देखोगे, यहाँ लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी आप निकालोगे, उसके ऊपर क्वेश्चंस दिए जाएंगे। जैसे सिंपल सिंपल से क्वेश्चंस मिलते हैं इसके, अगर देखा जाए ना सिंपल से क्वेश्चंस मिलेंगे। जैसे ये देखो, ये एक सिंपल सा क्वेश्चन दे दिया गया कि सर इसमें बताओ मोलर कंडक्टिविटी बताओ किसका, एल्यूमिनियम सल्फेट का। एल्यूमिनियम सल्फेट में कितने लोग आएंगे सर, मोलर कंडक्टिविटी बतानी है किसकी, एल्यूमिनियम सल्फेट की। लेकिन हाँ यहां पे limiting molar conductivity of aluminium sulphate Al two S O four whole thrice क्या हो जाएगा सर, दो lambda M naught of aluminium plus three और three lambda naught of sulphate minus two. ये कितना हो जाएगा, टू टाइम्स एल्यूमिनियम का, एल्यूमिनियम का कितना हो जाएगा टू टाइम्स वन एटी नाइन और थ्री टाइम्स वन सिक्सटी, कैलकुलेट करेंगे कितना हो गया ये सिक्स, नाइन टू ज़ा एटीन, सॉरी एटीन, नाइन टू ज़ा एटीन आ जाएगा।
नाइन टू ज़ा अपने पास एटीन, और ये कितना हो जाएगा थ्री सेवेंटी एट, और ये कितना हो गया फोर एट्टी। इसको सॉल्व करेंगे एट फाइव और एट फिफ्टी एट, ये क्या आ जाएगा साइमन सेंटीमीटर स्क्वायर क्या आ जाएगा, मोल इनवर्स आ जाएगा। साइमन सेंटीमीटर स्क्वायर क्या आ जाएगा, मोल इनवर्स आ जाएगा। कोई बोलता है सर यहाँ इक्विवेलेंट की बात कर रहा है, लेमडा इक्विवेलेंट कितना आ जाएगा, lambda M upon N factor. कोई बोले नहीं सर इक्विवेलेंट भी निकाल दो, ये फॉर्मूला आपके पास पड़ा हुआ है 858, इसका एन फैक्टर कितना होगा, जब कटायन और एनायन सॉल्ट के केस में आते हैं तो एन फैक्टर क्या हो जाता है, उसके केस में उसका एन फैक्टर होता है उसके ऊपर चार्ज पॉजिटिव या नेगेटिव का। इसको सॉल्व करेंगे तो ये कितना आ जाएगा वन फोर, वन फोर और कितना आ जाएगा 143 siemens centimetre square equivalent inverse. तो ये लेमडा इक्विवेलेंट भी आ सकता है। Lambda equivalent is nothing, lambda M by divide by क्या कर दो, लेमडा एम डिवाइड बाई क्या कर दो, एन फैक्टर कर दो, lambda M divide by N factor कर दो, आंसर आना शुरू हो जाएगा। जैसे इस केस में देख लो, इस केस में भी क्या हो जाएगा, लेमडा इक्विवेलेंट का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, लेमडा इक्विवेलेंट का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, lambda equivalent is nothing lambda M upon N factor. Again salt के केस में एन फैक्टर कितना हो जाएगा, जो भी चार्ज ऑफ कटायन या चार्ज ऑफ एनायन, जो भी चार्ज ऑफ कटायन या चार्ज ऑफ एनायन हो जाएगा। ठीक है, charge of cation charge of anion ले लो और कुछ नहीं। ठीक है, चार्ज ऑफ कटायन या चार्ज ऑफ एनायन ले लो। नेक्स्ट देख लो, ये क्वेश्चंस एनसीईआरटी में गिवन है और आज के टाइम पे खूब पूछे जाते हैं कि सर लेमडा एम नॉट किसका दिया हुआ है। देख लो, इस तरह क्वेश्चन जब भी दिए जाएं तो आप ऐसे देख लो, लेमडा एम नॉट ऑफ क्या दिया हुआ है, एन ए सी एल, इसकी वैल्यू कितनी दी गई है 124। ये क्या किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, एन ए प्लस, और किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, सी एल माइनस को रिप्रेजेंट कर रहा है। Lambda M naught of, lambda M naught of, अगर मैं बात करूं एच सी एल की तो lambda M naught of H C L की वैल्यू कितनी दी गई है 425.9, और इसकी वैल्यू क्या दिया जा रहा है, लेमडा नॉट एच प्लस और lambda naught C L minus. मुझे बोला गया है lambda M naught N A acetate, sodium acetate का, तो वो कितना है 91 है, और वो किसके इक्वल होता है सोडियम प्लस, और इसको लेमडा नॉट ए सी माइनस। मुझे इन तीन की वैल्यूज दी गई हैं और मुझसे बोला जा रहा है कि आप किसकी वैल्यू निकाल दो, lambda M naught of H A C की वैल्यू निकाल दो। एच ए सी की वैल्यू कैसे आएगी, मुझे क्या चाहिए, एच प्लस चाहिए, और ये क्या चाहिए, ए सी माइनस चाहिए। कैसे निकालूंगा, एच प्लस और ए सी माइनस, इन दोनों को ऐड करूंगा। अगर इन दोनों को ऐड कर दूंगा और इन दोनों को जब ऐड करूंगा एक्स्ट्रा में क्या आ जाएगा, एन ए प्लस, एक्स्ट्रा में क्या आ जाएगा, सी एल माइनस। इन दोनों को ऐड कर दूंगा और इसमें से क्या माइनस कर दूं, इसमें से क्या माइनस कर दूं सर, इसको माइनस कर दूं। क्यों? क्योंकि सर इन दोनों को ऐड करूंगा तो इधर से सी एल माइनस एक्स्ट्रा होगा, इधर से एन ए प्लस एक्स्ट्रा होगा, माइनस कर दो, आंसर आना शुरू हो जाएगा। ये कितना हो गया, point nine nine six, five one six nine two eleven.
Minus one twenty six point four. Calculate करोगे ये कितना हो गया, पॉइंट फाइव, ये जीरो और ये eleven, one nine, eleven two nine और ये कितना हो जाएगा, थ्री नाइन्टी आ जाएगा। आंसर कितना आ जाएगा, three ninety point five. Answer exam hall के क्वेश्चन हैं ये सारे, अपने पास एनसीईआरटी क्वेश्चन एग्जांपल्स लेके मैं आपके पास आया था, तो ये सारे क्वेश्चंस आप आसानी से कर सकते हो। इवन आप इसका एप्लीकेशन देखोगे तो इसका एप्लीकेशन भी कर सकते हो, इसका एप्लीकेशन भी कर सकते हो, इसका एप्लीकेशन भी कर सकते हो, बस ये डिपेंड करता है आप इसका एप्लीकेशन कैसे देखते हो। देखो एप्लीकेशंस ऑफ एप्लीकेशंस क्या क्या है, तो एप्लीकेशंस में एक सिंपल सी बात बोली जाती है कि पहले आप क्या निकाल सकते हो, degree of dissociation, degree of dissociation, degree of dissociation. Sir अभी तक आपने बहुत सारे चैप्टर्स में पढ़ लिया है, अल्फा की वैल्यू निकालनी है तो आप अल्फा की वैल्यू निकाल सकते हो किसी इलेक्ट्रोलाइट के लिए, lambda M upon lambda M naught हो सकता है। अल्फा की वैल्यू क्या आ जाएगी, अल्फा की वैल्यू क्या आ जाएगी, आप लेमडा एम की वैल्यू, अल्फा की value lambda M upon lambda M naught करके निकाल सकते हो। अल्फा की वैल्यू ये आ जाती है, अल्फा की वैल्यू ये आ जाती है। अगर आपको बोला जाए कि dissociation constant of, dissociation constant of acid निकाल दो, अगर डिसोसिएशन कांस्टेंट ऑफ एसिड बोला जाए तो भी आप निकाल सकते हो। डिसोसिएशन कांस्टेंट ऑफ एसिड क्या हो जाएगा, दैट इज के ए, और उसकी वैल्यू क्या हो जाती है, C alpha square one minus alpha. तो आप यहाँ से भी इसकी वैल्यू निकाल सकते थे, यहाँ से भी आप इसकी वैल्यू निकाल सकते हो। अगर if alpha is less than five percent और जीरो पॉइंट जीरो फाइव, तो उस केस में के ए की वैल्यू आप डायरेक्ट भी निकाल सकते हो, सी अल्फा स्क्वायर। तो ये दो एप्लीकेशंस मेजर याद रखना, ये दो इक्वेशंस मेजर याद रखना कि भैया एप्लीकेशन में क्या-क्या आता है। अल्फा की वैल्यू भी निकाल सकते हैं आप, अल्फा की वैल्यू लेमडा एम अपॉन क्या कर दो, लेमडा एम नॉट कर दो, के ए की वैल्यू क्या कर दो, सी अल्फा अपॉन ये कर दो, आंसर आना शुरू हो जाएगा। जैसे ये क्वेश्चन दिया हुआ है, देख लो अपने पास ध्यान से, ये क्वेश्चन देख लो, ये क्वेश्चन देखना क्या दिया हुआ है। मोलर कंडक्टिविटी की बात की जा रही है कि मोलर कंडक्टिविटी कितनी दी हुई है, मोलर कंडक्टिविटी ये दी हुई है, अल्फा की वैल्यू निकालना है। अल्फा की वैल्यू क्या होगी, अभी पढ़ा, लेमडा एम अपॉन इसका कितना हो जाएगा, lambda M naught. Lambda M कितना है, लेमडा एम दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है sir, 46.1 siemens centimetre square mole inverse. Lambda M naught कितना हो जाएगा, लेमडा एम नॉट कितना हो जाएगा सर, किसका लेमडा एम नॉट निकालना है, फॉर्मिक एसिड का। किसका लेमडा एम नॉट निकालना है, फॉर्मिक एसिड का। वो कितना हो जाता है सर, इन दोनों का सम कर दूं क्या, ये दोनों का सम कर दूं क्या, और इसकी वैल्यू देख लो कितना हो जाएगा, 349.6 प्लस 54.6 क्या हो जाएगा, ये 2 हो जाएगा, नाइन फोर थर्टीन फोर्टीन आ जाएगा, और ये कितना हो जाएगा, 404 siemens centimetre square mole inverse.
लेमडा एम दिया हुआ है, लेमडा एम नॉट दिया है, वैल्यूज पुट करेंगे, आंसर आ जाएगा। जितना भी आंसर आई, एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, थोड़ा गंदा कैलकुलेशन मिलेगा, बट अपना अल्फा की वैल्यू निकल के आ जाएगी, अल्फा की वैल्यू आंसर निकल जाएगी पक्का। तो ये मेरा electrochemistry में सेकंड पार्ट है जहां पे Conductance आता है, रेजिस्टेंस आता है। सर सेकंड पार्ट अगर मैं बोलूं, या मैं बोल सकता हूं लास्ट वाला बैटरी और इसको छोड़ दो, तो ये मेरा मेजर पार्ट जो था अब फिनिशिंग मोड पे आ गया है। अब मेरा सब कुछ इधर देख लो, अब सब कुछ फिनिश होने वाला है। अब मेरे पास Electrolysis आने वाली है, इसलिए मैं ध्यान से देख लो मैं क्या क्या कर चुका हूं। मैंने दो पोर्शन फिनिश कर लिया है। Electrochemical cell जो सबसे बड़ा पोर्शन था, और एक छोटा सा पोर्शन, एक छोटा सा पोर्शन वो कौन सा है, ये छोटा सा पोर्शन क्या था, Conductance ऑफ Conductance की बात कर रहा था, Conductance की बात कर रहा था। तो ये अब चीजें मैंने Electrochemical cell कर लिया, Electrochemical cell करा दिया, Electrochemical cell करा दिया, और क्या बात कर ली हम लोगों ने, Electrochemical cell के बाद Conductance ऑफ electrolytic solution. तो ये दो पोर्शन हमने फिनिश कर लिया है। अब आते हैं तीसरे पोर्शन में जहां पे और कम न्यूमेरिकल्स हो जाएंगे, न्यूमेरिकल्स और कम हो जाएंगे, और उसके बाद तो थ्योरी थ्योरी हो जाएगी बस। न्यूमेरिकल्स, ठीक है, न्यूमेरिकल्स और कम करने वाले। पहले Electrochemical cell में सबसे ज्यादा न्यूमेरिकल्स, अब इसमें और कम कर लेंगे। कैसे, तो देखो जैसे मेरे पास क्या आया, मेरे पास क्या आता है, Electrolysis. What is electrolysis? तुम सबको पता है Electrolysis हम लोग किसके लिए पढ़ रहा था। शुरुआत जब अभी चैप्टर स्टार्ट किया तब याद करो मैंने क्या बोला था कि Electrochemical cell किसके लिए यूज होता है, जब केमिकल रिएक्शन को, जब केमिकल रिएक्शन को, जब केमिकल रिएक्शन को उसके साथ केमिकल रिएक्शन को किसमें कन्वर्ट करे, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। यहां उल्टा हो रहा होगा, यहां क्या कर रहे होंगे, प्रोसेस ऑफ केमिकल डिपोजिशन या decomposition by passage of electric current. मतलब आप करंट देंगे सामने वाले के अंदर रिएक्शन कराने के लिए, मतलब केमिकल चेंज करवाना चाहते हैं बाय पासिंग इलेक्ट्रिक करंट, और इसी प्रोसेस को हम लोग क्या बोलना शुरू कर देते हैं, इसी प्रोसेस को हम लोग बोल देते हैं Electrolysis. मतलब Electrolysis क्या है, केमिकल चेंज करवाना, रिएक्शंस के अंदर करवाना। तो ये चीजें अपने पास वो देख लो, मैंने बोला केमिकल रिएक्शंस को करवाना बाय यूजिंग इलेक्ट्रिक करंट, और जिस एपरेटस में करते हैं उसको हम लोग क्या बोल देते हैं, इलेक्ट्रोलिटिक सेल। जिस एपरेटस में बोलते हैं उसको हम लोग क्या बोल देते हैं, इलेक्ट्रोलिटिक सेल बोल देते हैं। जिस एपरेटस में बोलते हैं उसको क्या बोल देते हैं, इलेक्ट्रोलिटिक सेल बोल देते हैं। उसको हम लोग क्या बोल देते हैं, इलेक्ट्रोलिटिक सेल बोल देते हैं। इलेक्ट्रोलिटिक सेल के बारे में थोड़ा सा और बात कर लेते हैं। देखो दो टाइप के सेल होते हैं अपने पास, एक हो गया Electrochemical cell, एक है Electrochemical cell, Electrochemical cell और इलेक्ट्रोलिटिक सेल। इन दोनों के बीच का डिफरेंस याद रखिएगा। इलेक्ट्रोलिटिक सेल, Electrochemical cell और इलेक्ट्रोलिटिक सेल, क्या होगा इन दोनों के बीच का डिफरेंस? भाई साहब इसका एनोड देखोगे, इसका एनोड तो ये क्या होता है, निगेटिव। इसका कैथोड देखोगे तो कैथोड क्या होता है, पॉजिटिव। लेकिन इसका जस्ट अपोजिट यहां क्या हो जाएगा, पॉजिटिव, और ये क्या हो जाएगा, नेगेटिव। ये दिमाग में रख लेना क्योंकि ये बहुत सिंपल सा और बहुत कंफ्यूजिंग सा हो सकता है।
बस ये देख लो, Electrochemical cell में, Electrochemical cell में एनोड क्या था, नेगेटिव, तो यहाँ क्या हो जाएगा, पॉजिटिव, क्योंकि अब आप रिएक्शन को उल्टा चल रहे हो, अब आप रिएक्शन को उल्टा लेके चल रहे हो कि भाई ये चीजें उल्टी चल रही हैं, इलेक्ट्रोलिटिक सेल उल्टा चल रहा है, ठीक है, तो ये सिंपल चीज है। अरे ब्रेक दे दूँगा भाई, रुक जा यार, मुझे भी, ठीक है, सुन तो लो कहानी, अभी कहानी चला रहा हूँ तो न्यूमेरिकल्स आएगा ही नहीं, न्यूमेरिकल्स आएगा उसके बाद ब्रेक ले लेंगे, ठीक है, ग्यारह बजे ब्रेक ले लेंगे, उसके बाद ब्रेक की जरूरत ऐसे पड़नी नहीं चाहिए यार अब, ठीक है। इंस्टाग्राम, इंस्टाग्राम यूज करते हैं यार, ठीक है, क्वेश्चंस करवा दूँगा भाई, क्वेश्चंस करवाऊं, थ्योरी भी है, सब कुछ है, छः घंटे के अंदर हमें सब कुछ करना है, तो करेंगे करेंगे, कोई बात नहीं, थोड़ा सा वेट कर ले भाई। अच्छा अभी दे दूँ ब्रेक, चलो क्या दस टेन थर्टी फोर हो रहे हैं, नहीं ज़्यादा लंबा नहीं दे सकता यार, क्योंकि बारह बजे से पहले मेरा ट्राई टारगेट है कि छः घंटे से पहले ख़त्म कर ले, ठीक है ना। फिर क्या होगा कि तुम्हें कल जो बंदा देखेगा ना, जो रिकॉर्डेड देख रहा होगा, उसके लिए भी आसान हो और तुम्हें भी अपने पास आसानी हो जाए। ज़्यादा नहीं दे सकता भाई, दस मिनट दे सकता हूँ मैक्सिमम, मैक्सिमम दस मिनट। चल दस पैंतीस पे दे रहा हूँ, ठीक है ना, दस पैंतीस पे ब्रेक दे रहा हूँ, टेन थर्टी फाइव पे दे रहा हूँ, दस मिनट का ब्रेक दे रहा हूँ। दस मिनट के ब्रेक के बाद फिनिश करते हैं, क्या चैप्टर फिनिश करेंगे, दस मिनट, इससे ज़्यादा नहीं दे पाऊँगा। जिसको भी खाना वाना खाना है जल्दी कर लो यार, ठीक है, ठीक है, दस मिनट का ब्रेक देता हूँ, उसके बाद सात मई के बाद अनलिमिटेड ब्रेक देंगे, ओके, कोई बात नहीं, कुछ लोगों का खाना वाना है, ठीक है, बढ़िया यार, चलो पढ़ तो रहे, बस सात मिनट, दस मिनट और, ठीक है, उसके बाद स्टार्ट करते हैं। टेन थर्टी फाइव पे स्टार्ट कर रहे हैं, टेन फोर्टी फाइव पे स्टार्ट कर लेंगे और फिर बारह बजे तक ख़त्म कर लेंगे, ओके, चलो बाय बाय। कह क्यों कह रहा हूँ यार, ब्रेक एंजॉय करो, दस मिनट।
हाँ भाई, आवाज़ क्लियर? चलो भाई, क्वेश्चंस तो करने पड़ते हैं, पढ़ना पड़ता है अगर सिलेक्शन चाहिए तो। सिलेक्शन के लिए तो यार रात रात जगनी पड़ती है, तुम तो बस ठीक है। अरे अभी तो बस शुरुआत है, टेंशन मत लो। सात मई के टाइम पे ना ऐसे ऐसे दिक्कतें आने वाली हैं, सात मई तक या तो पढ़ोगे और नहीं तो सात मई के बाद खुद को कोसोगे, तो बेटर पढ़ लेते हैं, ठीक है, अपनी गलतियाँ एक्सेप्ट करते हैं और चीज़ें करते आते हैं। हाँ जल्दी जल्दी चैप्टर फिनिश हो जाएगा, टेंशन मत लीजिए, क्योंकि अभी टू बाई थर्ड पोर्शन आपने ख़त्म कर लिया है, वन बाई थर्ड है उसमें भी थ्योरी थ्योरी है, बस दो फार्मूलाज और करने हैं, उसके बाद सारी थ्योरी थ्योरी है कि Electrolysis में क्या होता है क्या नहीं होता है, इस तरह की चीज़ें होती है, ठीक है। हाँ अब चलो देखो, कहानी ये थी, कहानी अभी तक ये था, टाइम कितना लगेगा, बारह बजे तक हो जाएगा यार, don't worry. मैं ये बोल रहा था, कहानी ये था अभी तक ये थी कि भाई हम लोग Electrochemical cell के बारे में बात कर रहे थे थोड़ी देर पहले, अभी जब क्लास स्टार्ट हुई थी तो Electrochemical cell था। Electrochemical cell एटीट्यूड कितना है सर आप में, अरे भाई क्या बात कर रहा है, ठीक है, एटीट्यूड नहीं बोलते बेटा, उसको बोलते हैं सच बोलना, कि सर सच क्यों बोल देते हो इतना ज़्यादा, ठीक है, आप क्यों ये सब बोल देते हो कि हाँ भाई नहीं पढ़ोगे तो नहीं होगा, ओके हाँ नहीं पढ़ोगे तो सही में नहीं होगा यार, लेकिन पढ़ोगे तो होने के चांसेस कुछ तो बढ़ेंगे, ठीक है। तो बुरा मानो चाहे अच्छा मानो, कुछ दिन बाद तुम खुद भी बोलोगे कि हाँ सर सही था, ठीक है। हम लोगों के पास आते रहते हैं लोग कि हाँ रिजल्ट के बाद आते रहते हैं कि अरे सर पिछली बार ये गलती हो गई, वो नहीं चाहते हम लोग तुम्हारे साथ हो, ओके। चलो मैं ये बोल रहा था, अ, हाँ किसी को मतलब ये ना लगे यार, कभी-कभी ये भी मत सोच लेना कि मैं, मेरा नेचर वो है नहीं, जो लोग हो सकता है पहली बार एक दो बार देखे हो तो शायद लगता हो कि अरे टीचर एटीट्यूड में बात कर रहा है, बाकी जो लोग पुराने हैं और जो रिजल्ट देने वाले हैं उनको पता है कि यार हम लोग ऐसे ही हैं, एक दूसरे की बेइज्जती करते रहेंगे तभी तो सीख पाएंगे, ठीक है। हाँ चलो मैं ये कह रहा था, मैं ये बोल रहा था कि मेरे पास Electrochemical cell हो गया, Conductance हो गई। अब छोटी चीज़ और क्या रही, अब छोटी चीज़ और क्या रही है, अब मेरे पास ये वाली चीज़ें आ गई कि सर इलेक्ट्रोलिटिक सेल कैसा होता है, इलेक्ट्रोलिटिक सेल कैसा होगा, इलेक्ट्रोलिटिक सेल में क्या होता है, एनोड और कैथोड की बात कर लेते हैं। तो इलेक्ट्रोलिटिक सेल में बात करोगे तो एनोड और कैथोड को देखोगे ध्यान से, तो इलेक्ट्रोलिटिक सेल में एनोड क्या होता है पॉजिटिव और कैथोड क्या होता है नेगेटिव, उल्टा हो जाएगा यहाँ पे क्योंकि रिएक्शन ही उल्टी करनी है। यहाँ इलेक्ट्रिकल एनर्जी का यूज करना है केमिकल एनर्जी के लिए, यहाँ इलेक्ट्रिकल एनर्जी यूज होती है किसके लिए, केमिकल एनर्जी की कन्वर्जन के लिए। इलेक्ट्रिकल एनर्जी यूज होती है केमिकल एनर्जी की कन्वर्जन के लिए हो रही होती है। तो हम लोग यहाँ पे क्या करने वाले हैं, हम लोग यहाँ पे सिंपल सिंपल चीजें देखेंगे। Electrolysis में होगा क्या, मान लो Electrolysis है, अब एक सिंपल सी बात बताओ, ये मान लो अगर मैं ये कोई बैटरी ले लिया, इसका एक पॉजिटिव टर्मिनल इधर जोड़ दिया, इधर नेगेटिव जोड़ दिया, और ये प्लस है, ये प्लस है, ये प्लस है, ये प्लस है, माइनस माइनस माइनस, और फिर मैंने बैटरी से इसको जोड़ दिया है। अब यहाँ पे देखोगे, मान लो यहाँ पे सोडियम है या कटायन है, कटायन है, एनायन है। कटायन अगर मैं चार्ज दूंगा तो कटायन क्या होगा, नेगेटिव साइड अट्रैक्ट होगा, एनायन किधर जाएगा, पॉजिटिव साइड जाएगा। तो ये जो मूवमेंट है जो नॉर्मली नहीं होता था, लेकिन because of current, because आपने इलेक्ट्रिसिटी दी, तो अब ये क्या करना शुरू करेंगे, टूटना शुरू करेंगे, और ऐसे रिएक्शंस हम लोग करवाना शुरू करेंगे, और इसी प्रोसेस को हम लोग नाम दे देते हैं Electrolysis बोल देते हैं। इसी प्रोसेस को हम लोग नाम देते हैं Electrolysis, क्योंकि अब आप नॉन स्पॉन्टेनियस रिएक्शंस कराना चाहते हो, आप वो रिएक्शंस कराना चाहते हो जो खुद से नहीं होती। जैसे कोई बोले कि सर पानी को तोड़ना है, पानी को तोड़ के हाइड्रोजन अलग कर दो और ऑक्सीजन अलग कर दो, ये कभी खुद से नहीं होते, लेकिन आप करवाना चाहते हो। ये रिएक्शन तभी पॉसिबल है जब आप पानी को क्या देना शुरू कर दो, इलेक्ट्रिक करंट देना शुरू कर दो। इसी को आप पढ़ते हो, बार बार पढ़ते हो Electrolysis, Electrolysis, Electrolysis जब भी यूज करते हैं, Electrolysis जब भी हम लोग यूज करेंगे, हम लोग दो चीजों के लिए यूज करते हैं, नॉन स्पॉन्टेनियस रिएक्शंस करने के लिए या फिर किसी का डिपोजिशन या कोई इंप्योरिटीज है उसको खत्म करने के लिए। Electrolysis चैप्टर, Electrolysis को दो पोर्शन में पढ़ा जाता है। Electrolysis को दो पोर्शन में पढ़ा जाता है। एक होता है quantitative analysis, quantitative analysis, quantity बताइए, क्वांटिटेटिव एनालिसिस किया जाता है Electrolysis का, जिसमें Faraday's law होता है, जिसमें बताया जाता है कितना क्वांटिटी बनेगा कितना नहीं बनेगा। मतलब इसमें Faraday's law के बारे में बात करेंगे और ये Faraday's law आ जाएगा, ये Faraday's law के बारे में बात करेगा, इसके क्वेश्चंस करेंगे, यही लास्ट न्यूमेरिकल हो जाएगा इस चैप्टर का। लेकिन अगर इसी के बारे में बात करें तो इसका एक हम लोग पढ़ेंगे क्वालिटेटिव एनालिसिस। क्वालिटेटिव एनालिसिस में क्या होता है, क्वालिटेटिव एनालिसिस जब हम लोग करना शुरू करेंगे तो क्वालिटेटिव एनालिसिस में क्या आएगा, product of electric, product of electrolysis. अगर आप Electrolysis कराओगे तो किसका क्या प्रोडक्ट बनेगा ये बात करना शुरू कर दिया जाए, तो इसको बोलते हैं प्रोडक्ट ऑफ Electrolysis. तो ये दो पोर्शन में पूरा का पूरा Electrolysis डिफाइंड है। पहले हम लोग बात करेंगे क्वांटिटेटिव एनालिसिस की, पहले हम लोग बात करेंगे क्वांटिटेटिव एनालिसिस की। क्वांटिटेटिव एनालिसिस में क्या होता है, तो सर पहले Faraday's law जाने से पहले बेसिक बात करते हैं। अगर मैं बोलता हूं quantity of, quantity of current, quantity of, या ऐसा लिख दिया जाए, अगर मैं ऐसे लिख देता हूं I is equals to current is equals to current is equals to क्या होता है, चार्ज पर यूनिट टाइम। तो चार्ज को क्या लिख सकता हूं, I into T. याद रखिएगा चार्ज क्या है, अपने पास कूलम्ब में आता है। चार्ज किस में आता है, कूलम्ब में आता है। I किस में आता है, कैम्पियर में आता है। I किस में आता है, एम्पियर में। और टाइम किस में लेना होता है, सेकंड्स में। याद रखना, हमेशा गड़बड़ मत करना, यूनिट डायमेंशन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Q क्या होगा, कूलम में, I किस में होगा, एम्पियर में, T किस में होगा, सेकंड्स में। किसने बोला sir Q is equals to I into T, ये क्यों पढ़ा रहे हो, क्योंकि यहाँ चार्ज पास किया जाता है। एक सिंपल सा रिएक्शन बता रहा हूँ या सिंपल चीजें बता रहा हूं। अगर एल्यूमिनियम है, एल्यूमिनियम प्लस थ्री है, मैं चाहता हूं एल्यूमिनियम प्लस थ्री एल्यूमिनियम में डिपॉजिट हो जाए, तो सर इसको ऐसा लिख सकता हूं भाई साहब, तीन इलेक्ट्रॉन दूंगा, तीन इलेक्ट्रॉन दूंगा तो क्या हो जाएगा, एल्यूमिनियम डिपॉजिट हो जाएगा। मुझे एक बात बताओ, मैं ऐसा लिख सकता हूं for one mole of, one mole of aluminium deposition, अगर एक मोल एल्यूमिनियम डिपोजिशन कराना है, then sir one mole of aluminium deposition मैं बोल सकता हूं three mole of, three mole of electron is required, three mole of electron is required. ऐसा लिख सकते हैं भाई स्टोइकियोमेट्री। क्यों? क्योंकि सर इसका एक मोल लेंगे तो इसके लिए इसका कितना लेना पड़ेगा, तीन मोल लेना पड़ेगा। इसका एक मोल लेंगे तो इसका कितना लेना पड़ेगा, थ्री मोल्स। और अगर तीन मोल इलेक्ट्रॉन लेते हो तो सर सिंपल सा याद रखना, charge on one mole electron, charge on one mole electron, अगर वन मोल इलेक्ट्रॉन की बात करें, वन मोल इलेक्ट्रॉन की बात करें, charge on one mole electron की बात करें तो वो किसके इक्वल होता है, एक फैराडे के इक्वल होता है, वन फैराडे के इक्वल होता है, वन फैराडे के इक्वल हो जाएगा, एक फैराडे के इक्वल हो जाएगा, या फिर नाइन सिक्स फाइव हंड्रेड कूलम हो जाता है पक्का एक मोल इलेक्ट्रॉन पे। तो मैं ऐसा बोल सकता हूं कि यार एक मोल एल्यूमिनियम डिपोजिशन के लिए या 27 ग्राम एल्यूमिनियम डिपोजिशन के लिए, 27 ग्राम एल्यूमिनियम डिपोजिशन के लिए, for a 27 gram aluminium deposition 3 Faraday charges, 3 Faraday charge is required, 3 Faraday coulomb charge is required, 3 Faraday charge is required. ये लिख सकते हैं हम लोग। अगर आप स्टोइकियोमेट्री समझ रहे हो तो कुछ भी याद करने की जरूरत नहीं है, कुछ भी याद करने की जरूरत नहीं है। प्लीज देख लो अपने पास कोई भी रिएक्शन दी हुई है, कोई भी रिएक्शन दी हुई है। मान लो क्लोरीन है, क्लोरीन को अपने पास ऑक्सीडाइज करना है, दो क्लोरीन है, ये क्या बनाएगा, सी एल टू, और ये क्या करेगा, two electrons. C L minus C L two gas बना रहा है, ये खुद से नहीं जा पाएगा, खुद से नहीं जा पाएगा, तो इसके लिए हम लोग Electrolysis कर रहे हो तो हम इसको लिख सकते हैं कि सर एक मोल क्लोरीन गैस के लिए, एक मोल क्लोरीन गैस के लिए कितने मोल्स इलेक्ट्रॉन्स की रिक्वायर्ड है, टू मोल इलेक्ट्रॉन्स की रिक्वायरमेंट है।
टू मोल इलेक्ट्रॉन्स की रिक्वायरमेंट है, पढ़ लो, सीधा सीधा स्टेटमेंट देख लो भाई, ठीक है। ये देख लो, मैं ऐसा लिख सकता हूं one mole of, for one mole of, for one mole of chlorine gas liberation, अगर एक मोल क्लोरीन गैस चाहिए तो उसके लिए for one mole of chlorine gas liberation हमें कितना चार्ज चाहिए होगा, चार्ज रिक्वायर्ड कितना होगा, चार्ज रिक्वायर्ड कितना होगा sir, charge required two mole of electrons, मतलब चार्ज कितना होगा टू फराडे। एक मोल पे कितना होता है एक फराडे, टू मोल्स पे कितना हो जाएगा दो फराडे, पक्का। तो सर आपको इक्वेशन लिखनी है उसके हिसाब से निकाल दो, आपको इक्वेशन लिखनी है उसके हिसाब से निकाल दो, कहीं भी दिया हुआ है आप चार्ज निकालते रहो, हो जाएगा। तो बस अपने पास ये देखो, एल्यूमिनियम के बारे में हो चाहे किसी के बारे में हो, आप सिंपल सिंपल सा ये निकाल सकते हैं। चार्ज से मास डिपॉजिट होगा, कैसे डिपॉजिट होगा, because of stoichiometry, because of stoichiometry करते रहो। अच्छा, फिर किसने बोला सर यहाँ पे Faraday's law बताओ। Faraday's law बहुत सिंपल सा लॉ होता है भाई। Faraday's law सबसे सिंपलेस्ट लॉज में से एक है। क्या बोलता है कि भैया अमाउंट ऑफ सब्सटेंस कितना डिपॉजिट होगा is proportional to, amount of substance is proportional to the quantity of electric charge pass through the electrolytes. मतलब सर जो अमाउंट ऑफ मास डिपॉजिट होता है, मास जो डिपॉजिट होता है, मास जो डिपॉजिट करते हैं वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्या होता है, चार्ज होता है। मास जो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्या होगा, चार्ज होगा। मतलब मास के बारे में बात करें तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू चार्ज, या चार्ज को क्या लिख सकते हैं आई इंटू टी, और mass deposited is nothing molar mass, sorry Z I T, mass deposited is nothing Z I T. ये देख लो अपने पास, where M is, Z is electrochemical, electrochemical equivalent, where Z is electrochemical equivalent. अब इसका बड़ा फॉर्मूला भी लिख देंगे, टेंशन मत लो। Electrochemical इक्विवेलेंट क्या होता है, तो कुछ नहीं, molar mass upon N F, molar mass upon N F, molar mass upon N F. मुझसे किसने बोला सर मास डिपॉजिटेड का एक फॉर्मूला जेड आई टी होता है, या फिर मैं चाहूं तो मास डिपॉजिटेड का ये भी फॉर्मूला यूज कर सकता हूं, मास डिपॉजिटेड का ये भी फॉर्मूला यूज कर सकता हूं sir, molar mass upon N into F I into T. Sir इसी फॉर्मूले को आपको यूज करना है, इसी फॉर्मूले को आपको यूज करना है और आंसर्स निकालने हैं। इसी फॉर्मूले को आप यूज करो, आंसर्स निकाल दो। सर याद रखना, इसको कोई बोले sir molar mass upon N factor को क्या बोलते हैं, इक्विवेलेंट मास बोलते हैं। यस सर, इक्विवेलेंट मास भी बोल सकते हैं आप, डिवाइडेड बाय क्या हो जाएगा फैराडे। जैसे भी हो आप एग्जाम हॉल में ये क्वेश्चन का आंसर याद कर, ये दिमाग में रखिए कि सर मास डिपॉजिटेड का फॉर्मूला क्या होगा, एम क्या है, where M is molar mass, where M is molar mass, M is molar mass.
N is number of electrons lost और gained, number of electrons lost और गेन्ड, कितना इलेक्ट्रॉन लॉस और गेन कर रहे हो, और आई और टी तो आपको पता ही है पक्का। तो ये देख लो अपने मास डिपॉजिट का सीधा सीधा फॉर्मूला है, mass directly proportional to charge, this is directly proportional to I into T. Simple simple सा क्वेश्चन, जरूरत नहीं आपको, सिंपल सा आपको कुछ ऐसे बहुत ईजी सा क्वेश्चन आता है इसके ऊपर, बहुत ईजी सा, जैसे ये क्वेश्चन पूछ रहा है, number of Faraday is required to liberate 8 gram of hydrogen. भाई 8 ग्राम हाइड्रोजन लिबरेट करना है, कैसे करोगे लिबरेट? अरे भैया दो एच प्लस है, दो एच प्लस को दो इलेक्ट्रॉन्स देते हैं तो वो क्या बना देता है, एच टू गैस बना देता है। यहां से सिंपल सा सोच लो सर, एक मोल या हम बोल सकते हैं 1 मोल एच टू के लिए, भाई सिंपल स्टोइकियोमेट्री यूज करो, 1 मोल एच टू के लिए यहां पे कितना फैराडे की जरूरत है, 2 फैराडे की जरूरत है। 1 मोल एच टू के लिए 2 मोल इलेक्ट्रॉन मतलब 2 फैराडे की जरूरत है। तो सर 8 मोल मतलब 8 ग्राम मतलब क्या हो जाएगा, नंबर ऑफ मोल्स कितने हो जाएंगे सर, 4 मोल्स हो जाएंगे। 4 मोल्स हाइड्रोजन के हैं, एक मोल के लिए 2 फैराडे, 4 मोल हाइड्रोजन के लिए, 4 मोल हाइड्रोजन के लिए कितना हो जाएगा सर, 4 टाइम्स, और कितना हो जाएगा, 8 फैराडे हो जाएगा। कितना हो जाएगा, आंसर क्या आ जाएगा, 8 फैराडे। आपको सीधा सीधा, आपको कुछ करना ही नहीं, इक्वेशन लिखो, कोई सर कोई ये कोई फॉर्मूला Faraday's law ये सब लगाने की जरूरत नहीं, आप सिंपल सा आंसर निकाल सकते हो, सीधा सीधा आंसर निकाल सकते हो कि भैया कुछ नहीं, एक मोल के लिए कितना 2 फैराडे, 4 मोल के लिए कितना चाहिए होगा, 8 फैराडे चाहिए होगा, 4 मोल के लिए कितना चाहिए होगा, 8 फैराडे चाहिए होगा, पक्का। चलो अगला क्वेश्चन देखो क्या बोल रहा है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बताओ कितने इन्वॉल्व होंगे, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन। अगर इलेक्ट्रो डिपोजिशन कराना है 63.5 ग्राम ऑफ कॉपर, कहां से, कॉपर सल्फेट से। पहली बात सर इलेक्ट्रॉन्स तो तब निकालू ना, पहले मुझे ये तो पता चले कॉपर के साथ हुआ क्या है। कॉपर प्लस टू, दो इलेक्ट्रॉन लेगा, क्या बनाएगा, कॉपर। सर आपको कैसे पता चल रहा है कॉपर प्लस टू है, क्योंकि सी यू एस ओ फोर का, सी यू एस ओ फोर का, सी यू एस ओ फोर की बात करेंगे तो कॉपर सल्फेट होगा, कॉपर प्लस टू बनेगा, 2 इलेक्ट्रॉन, सॉरी क्या होगा। अब देखो एक सिंपल सी बात बताओ, इसके एक मोल डिपोजिशन के लिए 1 मोल कॉपर, या फिर इसी को हम लोग लिख दें 63.5 ग्राम ऑफ कॉपर, एक मोल कॉपर डिपोजिशन के लिए कितने मोल्स, कितने फैराडे की जरूरत है, 2 फैराडे की जरूरत है। कितने फैराडे की जरूरत है, 2 फैराडे की जरूरत है। एक मोल कॉपर का कितना होगा, 2 फैराडे, सामने दिया हुआ है। सर कितने इलेक्ट्रॉन्स की जरूरत है, 2 फैराडे या 2 फैराडे, या फिर बोल सकते हैं 2 मोल इलेक्ट्रॉन की जरूरत है। 2 mole electron, charge of 2 mole electron is required. कितने इलेक्ट्रॉन्स की रिक्वायरमेंट है, charge of 2 moles of electron. तो इलेक्ट्रॉन रिक्वायर्ड कितना आ गया, इलेक्ट्रॉन रिक्वायर्ड, चार्ज नहीं निकालना, सिर्फ इलेक्ट्रॉन निकालना है, 2 times N A and 2 times 6.022 into 10 की पावर 23। तो क्या आंसर आ जाएगा, थर्ड आंसर आ जाएगा। क्या आंसर आ जाएगा, थर्ड आंसर आ जाएगा।
ठीक है, थर्ड आंसर आ जाएगा, निकालते रहो। सर आपके ऊपर क्वेश्चंस ऐसे देखो ना, छोटे छोटे हम न्यूमेरिकल्स मिलेंगे, बस अब न्यूमेरिकल्स गए सर आपके लाइफ में, अब अब इससे सारे इजी इजी न्यूमेरिकल्स और थ्योरी वाले पोर्शन आने वाले। ये देख लो मैं क्या बोल रहा हूं कि sir amount of electricity that can deposit 108 gram of silver from silver nitrate solution. Silver nitrate solution में एजी पे कितना चार्ज होगा sir? Plus one, Ag plus electron देगा, क्या बना देगा? एजी बना देगा। एजी प्लस इलेक्ट्रॉन देगा, क्या बना देगा? एजी बना देगा। ये देख लो भाई, एक मोल अपने पास यहां पे इलेक्ट्रिसिटी की बात करें तो कितना होगा? एक फैराडे अपने पास, अगर एक फैराडे की बात करें तो वन फैराडे कितने ग्राम को डिपॉजिट करा रहा है? 108 ग्राम ऑफ सिल्वर डिपॉजिट करा रहा है। तो आंसर क्या आ जाएगा? वन फैराडे क्या करेगा? एक 108 ग्राम सिल्वर डिपॉजिट कर देगा। One faraday 108 gram silver deposit कर देगा, पक्का। अब देख लो सेकेंड लॉ क्या बोलता है, सेकेंड लॉ ऑफ Electrolysis क्या बोला जाता है, फैराडे सेकंड लॉ, कि भैया अगर same quantity of charge pass किया जाए, अगर same quantity of charge pass किया जाए तो Q जो है वो सेम है, Q या I into T वो क्या हो गया, सेम हो गया। जब Q I into T same हो गया अलग अलग इलेक्ट्रोलाइट से, तो जो मास डिपॉजिटेड का फॉर्मूला है, मास डिपॉजिटेड का formula molar mass N F I into T, भाई तेरा ये सेम हो गया, तो मास डिपॉजिटेड अब किसके ऊपर डिपेंड करेगा, ये सेम हो गया। सिंपल सा लॉजिक लगाओ, ये क्या होता है, कांस्टेंट होता है, ये क्या होता है, कांस्टेंट होता है। तो मास डिपॉजिटेड जो होगा वो मास डिपॉजिटेड अब किसके प्रोपोर्शनल हो जाएगा, मास डिपॉजिटेड किसके हो जाएगा, मोलर मास अपॉन एन, या फिर इसी को क्या बोल देंगे, इक्विवेलेंट मास। तो सर यही सेम चीज उन्होंने दे दी कि मास डिपॉजिटेड ऑफ, अगर मास डिपॉजिटेड निकालने जाओगे, mass deposited of A is to B निकालने जाओगे तो वो क्या हो जाएगा, equivalent mass of A upon equivalent mass of B. सीधा सीधा आंसर आएगा कि सर आपका करंट और टाइम सेम हो गया, करंट और टाइम सेम हो गया, आई इंटू टी सेम हो गया, फैराडे कांस्टेंट है, तो मास डिपॉजिटेड किस पे, ये स्मॉल एम का मतलब क्या है, मास डिपॉजिटेड है भाई। ऐसा मत कर देना कि सर एम और एम कैंसिल आउट कर दिया, दोनों में फर्क है। मास डिपॉजिटेड क्या हो गया, ये इक्विवेलेंट मास के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, तो मास डिपॉजिटेड का जो रेशियो होगा वो इक्विवेलेंट मास का रेशियो होगा, मास डिपॉजिटेड का जो रेशियो होगा इक्विवेलेंट मास का रेशियो हो जाएगा। तो बस यही होगा, ठीक है। अगर यही होगा अपने पास तो Faraday's लॉ करते रहो। फैराडे सेकंड लॉ बहुत सिंपल सा, जैसे अब देखो क्वेश्चन ये है कि सर थ्री फैराडे पास कर दिया, थ्री फैराडे पास कर दिया, यहां तो मास की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। थ्री फैराडे पास कर दिया किससे, एल्यूमिनियम प्लस थ्री से, एल्यूमिनियम प्लस थ्री से, कॉपर प्लस टू से और एन ए प्लस वन से।
अब थ्री फराडे देखना एक बार, इसके ऊपर थ्री इलेक्ट्रॉन मिलेंगे तो इसका कितना होगा, एक मोल। इसके ऊपर देखोगे इसके कितने होंगे, दो इलेक्ट्रॉन्स होंगे तो इसका कितना बनेगा, एक मोल। इसके ऊपर देखोगे एक इलेक्ट्रॉन ही क्या बना देगा सर, सोडियम बना देगा। अगर थ्री फराडे पास करोगे तो इसका तो कितना बनेगा, एक मोल, इसका कितना बन जाएगा, तीन मोल। क्यों? क्योंकि सर एक फराडे से एक मोल तो तीन फराडे से तीन मोल, इसके दो फराडे से एक मोल तो तीन से कितना हो जाएगा, वन पॉइंट फाइव मोल। सीधा सीधा आंसर आ जाएगा वन, वन पॉइंट फाइव और कितना आ जाएगा, three moles, one, one point five और थ्री मोल्स। ठीक है, तो ऐसे ऐसे क्वेश्चंस कर ले भाई। One, one point five, three moles, aluminium, copper और सोडियम की बात कर रहा है, कैसे कर रहा है? अरे सर सीधा सीधा इक्वेशंस देख लो, इसके इक्वेशंस में देख लो, इसका थ्री फराडे से एक मोल आ रहा है, इसका टू फराडे से एक मोल आ रहा है, तो तीन फराडे से वन पॉइंट फाइव और इसके एक फराडे से एक मोल आ रहा है, तो तीन फराडे से कितना हो जाएगा, थ्री मोल्स। आंसर निकाल ले भाई। ये देख कोई भी क्वेश्चन दिख रहा हो, मान लो same amount of electricity pass हुई किसके थ्रू, एल्यूमिनियम और NaCl के, 1.8 ग्राम ऑफ एल्यूमिनियम लिबरेट हुआ एक में, तो sir mass of sodium liberated, mass of aluminium liberated, ये जो होंगे वो किसके रेशियो के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होंगे, इक्विवेलेंट मास के। मास ऑफ सोडियम नहीं पता, यही तो निकालना है, divide by mass of aluminium कितना है 1.8, इक्विवेलेंट मास ऑफ सोडियम कितना होगा, उसका molar mass divide by N factor 23 divide by 1, और इसका कितना हो जाएगा, अगर इसका देखें तो 27 डिवाइड बाई कितना हो जाएगा 3, तो ये कितना हो गया 23 बाई 9 हो गया। मास ऑफ सोडियम निकालने जाओगे ये कितना हो जाएगा 23 बाई 9 इंटू 1.8, सर ये कितना हो जाएगा डिवाइड बाई 10, ये 46 बाई 10, 46 बाई 10 इज 4.6 ग्राम, कितना हो जाएगा 4.6 ग्राम। तो आंसर निकाल दो, आंसर कितना आ जाएगा 4.6 ग्राम आ जाएगा, आंसर कितना आ जाएगा 4.6 ग्राम आ जाएगा। अब ये छोटे छोटे क्वेश्चंस देख लो, उसके हिसाब से करते रहो, उसके हिसाब से करते रहो। जैसे ये दिया जा रहा है, ये दिया जा रहा है कि सर क्या स्ट्रेंथ होगी करंट की, क्या स्ट्रेंथ होगी करंट की जिसमें 10 gram chlorine from sodium chloride liberate कराना है, 10 ग्राम क्लोरीन लिबरेट कराना है अगर एक घंटे में, एक घंटे को पहले तो किसमें कन्वर्ट करना है, सेकंड में। तो सर एक घंटे में, एक घंटे में कितने सेकंड्स होते हैं, 60 मिनट इंटू 60 कितने हो जाएँगे, 3600 सेकंड्स। 10 ग्राम क्लोरीन चाहिए, 10 ग्राम क्लोरीन चाहिए भाई, देख लेना, 10 ग्राम क्लोरीन चाहिए, 10 ग्राम क्लोरीन चाहिए। एक बात बताओ, क्लोरीन का इक्वेशन लिखो, Cl माइनस है, Cl माइनस है, Cl माइनस है, प्लस एक दो इलेक्ट्रॉन्स, टू Cl माइनस, दो इलेक्ट्रॉन्स, ये कितना हो जाएगा, Cl2 बनाएगा। 71 ग्राम के लिए, 71 ग्राम के लिए कितना फैराडे चाहिए, दो फैराडे चाहिए। तो सर 10 ग्राम के लिए कितना चाहिए, मास डिपॉजिटेड, मास डिपॉजिटेड इस सिंपल सा कर देता हूँ, मास डिपॉजिटेड कितना हो जाएगा, molar mass, molar mass upon N F I into T, मास डिपॉजिट कितना है 10, सर ये मोलर मास कितना हो गया 70, two into nine six five hundred, और आई की वैल्यू निकालनी है, टाइम की वैल्यू कितनी है 3600, ये cancel out cancel out, current की वैल्यू निकालनी है, करंट कितना आ जाएगा, इसको सॉल्व करने जाएंगे, करंट कितना आ जाएगा, तो सर ten into two into nine six five upon upon thirty six into क्या हो जाएगा seventy one, thirty six into seventy one, ये ट्वेंटी हो गया, twenty into nine sixty five upon thirty six into seventy one, तो आंसर निकालने जाओगे कितना हो जाएगा यार, थर्टी सिक्स से और सेवन ही आंसर है तो सेवन पॉइंट ही समथिंग आएगा। अब सेवन पॉइंट निकालना पड़ेगा यार, ज़्यादा ही गंदा कैलकुलेशन हो गया क्या, कितना हो रहा है यार, कैलकुलेटर यूज़ कर लो भाई, अब टाइम रात हो रही है, जल्दी से जल्दी यूज़ किया जाए। आ, कितना हो जाएगा twenty into nine six five divide by thirty six divide by divide by seventy one, seven point five five क्या हो जाएगा सेवन पॉइंट फाइव फाइव, कितना आ जाएगा seven point five five, first answer आ जाएगा। तो क्वेश्चन करते रहो, जब भी क्वेश्चंस आए तो फॉर्मूला लगा लो, उसके हिसाब से क्वेश्चंस कर लो भाई, जितना हो सकता है जितना हो सकता है उसके हिसाब से क्वेश्चंस करते चले जाइए। जैसे आप कहीं पे कुछ क्वेश्चंस दिए हुए हैं, जैसे यहाँ पे देखोगे, यहाँ पे अपने पास ये क्वेश्चन दिया हुआ है, ये क्वेश्चन दिया जा रहा है, ये क्वेश्चन दिया जा रहा है, क्या बोला जा रहा है कि सर 0.1 है फैराडे यूज कर रहे हैं निकल के ऊपर, निकल नाइट्रेट है, निकल नाइट्रेट में निकल के ऊपर क्या चार्ज होगा प्लस टू। इसको क्या बोल रहे हैं कि सर आपका निकल का डिपोजिशन कराना है तो निकल किस में पहुंच जाएगा, एन आई इसमें पहुंच जाएगा। सर टू फैराडे से, टू फैराडे से कितना बन रहा है, एक मोल बन रहा है, तो सर 0.1 फैराडे से कितना बन जाएगा, 0.1 फैराडे से कितना बन जाएगा सर one upon two into zero point one, Faraday से फैराडे कैंसिल, 0.05 मोल बन जाएगा, सीधा सीधा आंसर आ जाएगा। यूनिटरी मेथड लगा दो, आंसर अपने पास आ गया। तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, ठीक है, ये हमारे पास क्या आ जाएगा, सिंपल सा रूल्स लगाना है, सिंपल सा रूल लगाना है कि भैया तुम सिंपल सा रूल लगा लो, Faraday's electrolysis, Faraday's second law, Faraday's first law, दोनों के अंदर एक ही बात को बस अलग-अलग तरीके से कहा जा रहा है और कुछ भी नहीं है। तो चैप्टर का जो न्यूमेरिकल पोर्शन है वो सारा कुछ अब फिनिश हो चुका है, चैप्टर का न्यूमेरिकल पोर्शन अब सब कुछ फिनिश हो चुका है। बचा हुआ पोर्शन कौन सा है, तो अब थ्योरेटिकल पोर्शन बचा हुआ है, थ्योरी थ्योरी वाली चीजें बची हुई हैं, थोड़ा सा देख लो अपने पास, थोड़ी सी थ्योरी बची हुई है उसको खत्म करते फिर चैप्टर अपने एंडिंग पे आ जाएगा। क्या हो रहा होता है, एक सिंपल सा तरीका बताता हूँ। हम लोगों ने शायद आज Electrochemical series रटने की कोशिश करी। Electrochemical series में क्या पढ़ा कि सर याद करो, सर लेकर भारत सरकार का नाम, लेकर भारत सरकार का नाम, लेकर भारत सरकार का नाम, मांगो ऑल मिनरल वाटर, लेकर भारत सरकार का नाम, मांगो ऑल मिनरल वाटर, जिद करो जिद करो, फिर चाहे सीएम हो चाहे डीएम हो, सर कोई कोई नहीं सुनने वाला, अब तो बस प्रभु ही है, प्रभु है, कोई नहीं सुनने वाला, बस प्रभु है। क्यों इंडिया आगे होगा, क्यों इंडिया आगे होगा ब्रो, क्यों इंडिया आगे होगा ब्रो, जब पटना और कलकत्ता, पटना और कलकत्ता में, पटना और कलकत्ता में, पटना और कलकत्ता में, पटना और कलकत्ता में, पटना और कलकत्ता में गोल्ड फेंक कर, गोल्ड फेंक कर पानी लिया जा रहा है। हमने ये पढ़ा हुआ है। अब यहाँ पे देख लो, अब यहाँ पे देख लो, जो हाइड्रोजन के ऊपर था उनकी देख लो रिएक्टिविटी अपने पास, जो हाइड्रोजन के नीचे है, जैसे मैंने बोला ना कि जिसका याद रखो इधर से इधर आ रहे, बार बार लिख रहा हूं कि सर यहाँ पे क्या हो रहा है, रिडक्शन पोटेंशियल इंक्रीज कर रहा है, ऑक्सीडेशन पोटेंशियल क्या हो रहा है, डिक्रीज कर रहा है। रिडक्शन पोटेंशियल बढ़ता है मतलब सर तुम्हारी क्या हो जाएगी, ऑक्सीडाइजिंग पावर बढ़ेगी। तो सबसे अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कौन है सर, सबसे अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कौन सा है, स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट ये है। ऑपोजिट, अपोजिट देख लो सर, रिड्यूसिंग एजेंट सबसे अच्छा कौन सा होगा, स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट कौन सा होगा, ये होगा। मतलब ऊपर वाले नीचे वाले को रिड्यूस कर सकते हैं, नीचे वाले ऊपर वाले को क्या कर सकते हैं, ऑक्सीडाइज कर सकते हैं, नीचे वाले ऊपर वाले को क्या कर सकते हैं, ऑक्सीडाइज कर सकते हैं। इन्हीं सब चीजों का यूज करना है, इन्हीं सब चीजों का यूज करना है और उसके ऊपर हमें काम करना है। बस देख लो भाई, अब जो यूज करने वाले हैं, अब सिंपल सा लास्ट टॉपिक्स है, उनके बाद हमारा चैप्टर बैटरी वैटरी आएगी, बहुत जल्दी खत्म हो जाएगा। तो लास्ट टॉपिक को देख लो। लास्ट टॉपिक क्या बोल रहा है, product of electrolysis. Product of electrolysis क्या बोलता है कि भाई Electrolysis जब करने जाओगे, इसको बोलते हैं, अभी तक मार्क्स निकाल रहे थे कितने मास आ रहे हैं कितना नहीं आ रहा, अब क्या निकाल रहे हैं, अब क्वांटिटेटिव एनालिसिस कर रहे हैं कि सर क्वालिटेटिव नहीं, सॉरी क्वांटिटेटिव एनालिसिस बंद कर दिया, अब हम कर रहे हैं क्वालिटेटिव एनालिसिस। क्वालिटेटिव एनालिसिस क्या होता है, तो भैया कुछ नहीं, वो ये बताना चाह रहे कि किसका क्या प्रोडक्ट बनेगा, किसके ऊपर डिपेंड करता है, depends on the nature of material जिसके ऊपर आप Electrolysis कर रहे हो, और दूसरा किस टाइप के इलेक्ट्रोड्स यूज कर रहे हो। अगर Electrode इनर्ट है, अगर Electrode इनर्ट है तो उसको कोई मतलब नहीं, वो कोई भी रिएक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करेगा, वो आपके रिएक्शन में कुछ पार्टिसिपेशन नहीं करेगा। लेकिन अगर इनर्ट Electrode क्या हो गया, रिएक्टिव हो गया, अगर Electrode रिएक्टिव हो गया तो वो रिएक्शन में पार्टिसिपेट करेगा, वो रिएक्शन में पार्टिसिपेट करेगा। तो ये देख लेना, मैंने बोला कि सर प्रोडक्ट ऑफ Electrolysis किस पे डिपेंड करता है, नेचर ऑफ मटेरियल पे। ये थ्योरेटिकल क्वेश्चंस आ सकते हैं, कभी भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ये ट्राई करना भाई। प्रोडक्ट ऑफ Electrolysis ये सब किस पे डिपेंड करता है, Electrode का, Electrode जो होता है इनर्ट होगा, क्यों, क्योंकि सर वो रिएक्शन में पार्टिसिपेट नहीं कर रहा है। पक्का अच्छा, इसमें देखोगे और छोटी छोटी चीजें क्या ऐड कर दी जाएंगी। जैसे अगर तुमसे कोई बोल दे कि सर प्रोडक्ट ऑफ Electrolysis क्या होता है, डिफरेंट डिफरेंट हो सकता है, डिपेंड करता है कि सर प्रोडक्ट ऑफ Electrolysis किस पे डिपेंड करता है, depend on the different oxidising and reducing agent present in the electrolytic cell and their standard electrode potential. मतलब ये डिपेंड करता है सामने वाले का स्टैंडर्ड Electrode potential क्या है। एक सिंपल सी बात बताओ, मैंने अभी थोड़ी देर पहले ही बताया था कैथोड पे किसको लेना चाहोगे, चॉइस ऑफ कैथोड कौन सा होगा तुम्हारा, चॉइस ऑफ कैथोड कौन सा, कैथोड पे किस रिएक्शन को करवाओगे सर, जिसका रिडक्शन potential क्या हो, हाईएस्ट हो, जिसका रिडक्शन potential क्या हो, हाई हो। सर चॉइस ऑफ एनोड किसका लोगे, सर एनोड का चॉइस कौन सा होगा, एनोड चॉइस कौन सा लोगे, एनोड कौन से चॉइस पे लोगे जिसका ऑक्सीडेशन potential क्या हो, हाई हो। अगर मेरे पास मुझे पता चल गया कि यार दो तीन लोग हैं, अगर मुझे पता चल गया दो तीन लोग हैं और दो तीन लोगों में से सर मुझे ये देखना है किसको कैथोड लूं, तो मैं कैथोड किसको लूंगा जिसका रिडक्शन potential क्या होगा, हाई होगा। एनोड किसको लूंगा जिसका ऑक्सीडेशन potential क्या होगा, हाई होगा। सर देख लो, मैंने बोला कैथोड किसको लूंगा जिसका रिडक्शन potential हाई हो और एनोड किसको लूंगा जिसका ऑक्सीडेशन potential हाई हो। तो ये चीजें यहां पे देख लेना, ये चीजें देख लेना। जब भी इलेक्ट्रोकेमिकल Electrolysis करते हो तो Electrolysis टाइम पे कैथोड देख लो या फिर एनोड देख लो। अब तुम बोलो सर मुझे किसका याद रहेगा किसका नहीं याद रहेगा, उसी के लिए ये ट्रिक बताई गई है ना, उसी के लिए ये ट्रिक बताई गई है कि कॉपर है तो हाइड्रोजन के रेस्पेक्ट में, सिल्वर है तो उसके रेस्पेक्ट में, इसी के लिए ये ट्रिक बताई गई है। इवन आपको लगता हो तो यहाँ क्लोरीन के बाद भी आप ऐड कर सकते हो कि सर सी एल टू के बाद अगर चाहोगे, क्लोरीन के बाद सी एल माइनस हो गया, सी एल माइनस के बाद कौन आ जाता है, ओ एच माइनस आ जाता है, फिर नाइट्रेट आ जाता है। एक दो चीजें याद कर सकते हो अगर आप चाहोगे तो। सर ऐसे ऐसे चल रहा होता है, ठीक है, इसके और इसके बीच में। लेकिन हाँ निगेटिव वाला हम लोग याद नहीं रखते, अदरवाइज प्रोडक्ट ऑफ Electrolysis लिखना सबसे आसान हो जाएगा, सबसे आसान हो जाएगा। कैसे, तो देख लो, मुझे बोला गया सर एक काम करते, कैथोड का चॉइस एनोड का चॉइस आपको पता चल गया, तो भैया एक काम करते हैं Electrolysis लिखना शुरू करते हैं। जैसे मान लो, अब देख लो, अब ये सीरीज दी हुई है, ये सीरीज दी हुई है जो एनसीईआरटी में दी हुई थी हमें, हमें एनसीईआरटी में यही सीरीज तो थी जिसको हमने याद करने की कोशिश करी है। इसकी वैल्यूज हमें याद नहीं होंगी, इसकी वैल्यूज हमें याद नहीं होंगी, लेकिन मुझे एक चीज पता चल गई है कि भैया मैं जब भी Electrolysis करूंगा तो मैं उस कैथोड को, कैथोड पे उसको सेलेक्ट करूंगा जिसका Electrode potential क्या हो, रिडक्शन potential हाई हो, और एनोड उसको लूंगा जिसका ऑक्सीडेशन potential हाई हो। आपके पास ऑप्शन है, जैसे देखो मुझे किसने बोला कि sir electrolysis of, electrolysis of, electrolysis of molten, अगर Electrolysis ऑफ मोल्टेन NaCl दिया गया है तो मोल्टेन NaCl का मतलब क्या होगा कि सर Na प्लस है आपके पास और Cl माइनस है, Na प्लस है और Cl माइनस है, सर क्या हो सकता है, एनोड पे क्या करना है, ऑक्सीडेशन ही तो करना है। एनोड का मतलब क्या होता है, ऑक्सीडेशन।
एक बात बताओ, कौन ऑक्सीडाइज हो सकता है? कौन ऑक्सीडाइज हो सकता है? क्लोरीन ही ऑक्सीडाइज हो सकता है ना भाई, क्लोरीन ऑक्सीडाइज हो सकता है। कैसे सर? ये क्या करे, इलेक्ट्रॉन लूज कर दे। क्लोरीन ऑक्सीडाइज हो सकता है जब इलेक्ट्रॉन क्या करना शुरू करे, दो क्लोरीन है, ये Cl2 बना दे, दो इलेक्ट्रॉन्स लेके चला जाए। क्लोरीन गैस लिबरेट होगा कहां पे? एनोड पे। क्लोरीन गैस लिबरेट होगा कहां पे? एनोड पे। क्यों? क्योंकि सर मोल्टेन है, पानी वानी कुछ नहीं है, अकेला मोल्टेन है। तो अकेले मोल्टेन के केस में क्या होगा? अकेला क्लोरीन होगा, अकेला सोडियम होगा। कैथोड पे जाओगे सर, क्लोरीन का कैथोड पे क्लोरीन का रिडक्शन पॉसिबल नहीं था, सिर्फ और सिर्फ क्या है, उसका ऑक्सीडेशन ही पॉसिबल है, तो इसलिए हमने उसका ऑक्सीडेशन कर दिया। सोडियम के साथ देखोगे तो भाई साहब सोडियम अलग लेवल पे बैठा हुआ है। सोडियम बोल रहा है कि यार मुझे ना भाई रिड्यूस कर दो, मैं क्या बनाऊंगा, सोडियम बना दूंगा, सोडियम सॉलिड बना दूंगा। तो ये भाई अलग ही, अगर टू से मल्टीप्लाई कर दो ये टू बन जाएगा। मोल्टन के केस में कोई टेंशन है नहीं, एनायन अपने आप को ऑक्सीडाइज करेगा, कैटायन अपने आप को रिड्यूस करेगा। ये मोल्टन स्टेट में Electrolysis लिखना सबसे आसान काम होगा, मोल्टन स्टेट में Electrolysis लिखना सबसे आसान काम होगा। लेकिन अगर वही बात बोला जाए, अगर यही बात बोला जाए Electrolysis ऑफ एक्वस का बोला जाए, एक्वस में टेंशन होती है, क्योंकि एक्वस के टेस्ट में, एक्वस के केस में एक्वस सॉल्यूशन अगर बोलता मैं, एक्वस NaCl अगर मैं बोलता, अभी निकालूंगा भी, अगर एक्वस NaCl solution बोलता भाई साहब, तो पता है यहां पे क्या हो जाता, Na प्लस तो होता ही होता, Cl माइनस भी होता, लेकिन पानी भी आ जाता, और पानी खुद को अगर ऑक्सीडाइज करता है तो सर ऑक्सीडाइज करेगा तो O2 गैस बना देगा, अगर ऑक्सीडेशन में जाएगा तो O2 गैस करेगा, और रिडक्शन में जाएगा तो हाइड्रोजन गैस लिबरेट करता है। तो अब यहां पे चूज करना पड़ता है, अब यहां पे चूज करना पड़ता है। जब Electrolysis का प्रोडक्ट लिखना चाहते हो तो आप यहां से चूज करना शुरू करते हो, क्योंकि आपके लिए दिक्कत कहां आती है, मोल्टन में नहीं आती। मोल्टन में तो एक ही चीज है, क्लोरीन है, सोडियम है, उसी के ऊपर गेम खेलना है। लेकिन सर आपको चूज कब करना पड़ता है, जब एक्वस कंडीशन में होते हो, और एक्वस कंडीशन में ऐसी ऐसी चीजें होती है। उसमें भी ये देख रहे होते हो आप, उसमें ये देखते हो कि भैया एक काम कर लेते हैं, जिसका पॉजिटिव है, जिसका पॉजिटिव है उसको पॉजिटिव लो, जिसका नेगेटिव है मतलब कैथोड उसको लो जिसका रिडक्शन पोटेंशियल हाई हो, एनोड उसको लो जिसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल हाई हो, पक्का। तो ये देख लो। अब जैसे मैं स्टार्ट करता हूं, मान लो मुझे किसी ने बोला कि सर इसका एक्वस कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन बनाना है, ध्यान से देखना, एक्वस कॉपर सल्फेट, पहले ये देखो कौन कौन से आयन है, कॉपर प्लस टू है, सल्फेट है, और सर क्या है, पानी भी तो है। एक्वस का मतलब ये तीनों होंगे। अब सर एक काम करते हैं, मुझे किसने बोला कि सर Electrolysis कर देते, Electrolysis करने गए तो कैथोड पे क्या होगा, कैथोड पे क्या हो सकता है, कॉपर खुद को रिड्यूस करे या वाटर खुद को रिड्यूस करे। कॉपर खुद को रिड्यूस कर सकता है, कैसे? कॉपर ने रिड्यूस किया। कैथोड पे एक बात बताना, कैथोड पे क्या देखते हो तुम स्टैंडर्ड में, क्या देखते हो सर? हाईएस्ट रिडक्शन पोटेंशियल देखते हो, हाईएस्ट रिडक्शन पोटेंशियल देखते हो। कैथोड पे रिडक्शन पोटेंशियल क्या होना चाहिए, हाई होना चाहिए। देखना किसका रिडक्शन पोटेंशियल हाई है, किसका रिडक्शन पोटेंशियल हाई है, कॉपर का, मतलब ये रिएक्शन होगी, इस रिएक्शन को नहीं करने वाले। तो कॉपर का, कॉपर सल्फेट का जब करोगे, कॉपर सल्फेट का करोगे तो उस केस में कैथोड पे क्या डिपॉजिट होगा, कॉपर, वाटर डिपॉजिट नहीं होगा।
सर एनोड पे जाओगे तो एनोड पे क्या देखते हो, ऑक्सीडेशन potential किसका हाई है। सर यहाँ वाटर का ऑक्सीडेशन potential देखो और इसका ऑक्सीडेशन potential देखो, कौन सी वैल्यू बड़ी है, कौन सी वैल्यू बड़ी है। सर वाटर का ऑक्सीडेशन potential वैल्यू हाई है, सर इसका क्या होगा, कम। तो देख लो, मैंने बोला कॉपर सल्फेट का करने जाओ, या तो आप याद करके जाओ या तो याद करने की जरूरत ही नहीं है। याद करने की जरूरत ही क्यों है भाई, सीधा सीधा आपको अगर Electrochemical series याद है तो उसी से हो जाएगा। यहाँ पे वैल्यूज याद है तो बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। इसके एक्सेप्शंस देख लेना, इसके एक्सेप्शंस जो एनसीईआरटी में है उसकी जरूरत होगी, ठीक है ना, उसकी जरूरत होगी, ठीक है। तो ये देख लेना मैं क्या बोल रहा हूं, ठीक है। ये देख लो, मैंने बोला कि सर ओवरऑल रिएक्शन ऐसा दिख रहा है, ऑक्सीजन गैस लिबरेट हो रही है और कॉपर कहां लिबरेट हो रहा है, कैथोड पे। ऑक्सीजन गैस कहां लिबरेट हो रहा है, एनोड पे। अच्छा फिर देखो, मान लो ऐसा दे दिया गया, अब कॉपर का ही Electrode है, मतलब कॉपर का अपना Electrode है। ये देखो इससे पहले कौन सा Electrode था, नहीं कुछ मेंशन है, मतलब यहाँ पे इनर्ट Electrode था। इनर्ट Electrode मतलब कि सर वो Electrode जो होगा ना वो पार्टिसिपेट नहीं करेगा। कॉपर प्लस टू है तो उसको सिर्फ और सिर्फ रिड्यूस ही होना है, कॉपर नहीं है। लेकिन हाँ यहां पे देखना, अब जैसे ही मैंने कॉपर Electrode लिया मेरे पास क्या आ गया, कॉपर प्लस टू आ गया, सल्फेट तो है ही है, प्लस क्या आ जाएगा, कॉपर भी आ जाएगा और पानी तो है ही है। ये कॉपर कहां से आ गया, because of copper. ये कहां से आया, Electrode से। ये देख लो क्या क्या चेंजेस आ रहे हैं। और अब मुझे बोला गया सर अब बताइए, पहले वाला रिएक्शन तो सेम ही है, तो पहले वाला तो कॉपर ही करेगा, इसकी जरूरत होगी नहीं, वाटर वाला होगा ही नहीं। क्यों? क्योंकि सर रिडक्शन potential कंपेयर करके देख लो, रिडक्शन potential किसका हाई है, कॉपर का हाई है। सर अगर मैं ऑक्सीडेशन potential की बात करूं, कैथोड पे मैं रिडक्शन potential देख रहा हूं, अगर कैथोड पे रिडक्शन potential देख रहा हूं तो एनोड पे क्या देखूंगा, ऑक्सीडेशन potential, और वो किसका ज्यादा दिख रहा है, मुझे सबसे ज्यादा ऑक्सीडेशन potential किसका दिख रहा है, कॉपर का, इन लोगों का नहीं दिख रहा, तो मेरा सर कॉपर ही डिपॉजिट होगा, कॉपर ही क्या हो रहा होगा, डिसॉल्व होगा, कॉपर ही क्या हो जाएगा, डिपॉजिट। इसी को, इसी को अपने पास क्या बोल रहे होते हैं, इसी को हम लोग बोलते हैं इलेक्ट्रोलिटिक रिफाइनिंग बोलते हैं, इलेक्ट्रोलिटिक रिफाइनिंग बोलते हैं, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोलिटिक रिफाइनिंग बोलते हैं, इलेक्ट्रोलिटिक रिफाइनिंग बोल देते हैं कि भाई अपना ही मेटल डिपॉजिट होगा, अपना ही मेटल क्या होगा, अपना ही मेटल डिपॉजिट होगा, अपना ही मेटल क्या हो रहा होगा, डिसॉल्व होगा, इसी को इलेक्ट्रोलिटिक रिफाइनिंग बोल देते हैं। फिर किसने बोला सर और कोई, तो भाई अब ऐसे भरे पड़े होंगे, कोई भी उठा कर लो, AgNO3 है, अपना ही मेटल Electrode है, तो अपना मेटल जब Electrode होता है तो सेमी मेटल क्या होता है, डिसॉल्व होता है, और सेमी मेटल क्या हो रहा होता है, आंख बंद करके रिएक्शन कर लो। सर देख लो इन दोनों में कौन सी वैल्यू बड़ी है, ये वाली, इन दोनों में कौन सी वैल्यू बड़ी है, ये वाली, तो ऐसे ऐसे कर लो, कोई दिक्कत नहीं, सेम रिएक्शंस को कोई दिक्कत नहीं। लेकिन इसमें इंपॉर्टेंट तीन केसेस हैं, इसमें इंपॉर्टेंट तीन केसेस हैं, कौन कौन से इंपॉर्टेंट केसेस हैं तो वो देखो, इसमें इंपॉर्टेंट कौन कौन से तीन केसेस हैं। पहला जो अपने पास एनसीईआरटी में भी है और मेरे लिए भी स्टार मार्क्ड है, ये देख लेना, aqueous H2SO4 solution, aqueous H2SO4 solution, aqueous H2SO4 में क्या होगा होगा तो सर यहां H plus होगा, सल्फेट माइनस टू होगा और क्या होगा, वाटर होगा, यही होगा शायद। तो सर H प्लस कैथोड पे एक ही ऑप्शन है तो यही ऑप्शन बचेगा। सल्फेट एनोड पे बात करते हैं तो एनोड पे दो ऑप्शंस हैं, इसको और इसको। यहां पे नॉर्मल केस में किसकी वैल्यू ज्यादा होगी, माइनस वन पॉइंट टू थ्री, तो नॉर्मल केस में ये होगा, ये नहीं होगा, ये होगा, ये नहीं होगा। तो सर यहाँ पे कैथोड पे देख लो सर, हाइड्रोजन गैस लिबरेट होता है, एनोड पे ऑक्सीजन गैस लिबरेट होता है। लेकिन एनसीईआरटी की ये लाइन है भाई साहब, ये एनसीईआरटी की लाइन से बता रहा हूँ, एनसीईआरटी की लाइन है, ये क्या बोल रहा है कि मुझे ये रिएक्शन करवानी है, ऊपर की रिएक्शन करवानी है, तो उसके लिए ऑप्शन क्या है, या तो करंट इंटेंसिटी बढ़ा दो या फिर सल्फेट की कॉन्सेंट्रेशन बढ़ा देना। ये भैया एनसीईआरटी के अंदर है सर, आपको याद रखना है। नॉर्मल H two S O four, तीन लोगों का केस याद रखना है, तीन लोगों का केस याद रखना है, ठीक है, तीन लोगों के केस याद रखने हैं, कौन कौन से, एक्वस H two S O four, क्योंकि एनसीईआरटी में ये लाइंस ऐड की गई हैं। Aqueous H two S O four normal case में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन गैस लिबरेट होता है, बट अगर आप चाहें तो अगर करंट की डेंसिटी आप बढ़ा देंगे या सल्फेट की कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा बढ़ा देंगे, कॉन्क H two S O four ले लेंगे, उस केस में कौन सा चीज लिबरेट होगा, एच टू ओ एट। ये कंडीशन याद रखना, ये कंडीशन याद रखना, ठीक है, ये कंडीशन दिमाग में रखना। उसके बाद अगर मेरे से बोला जाए तो दूसरा इंपॉर्टेंट जो होता है वो है मेरे लाइफ में सर NaCl वाला। NaCl काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, NaCl काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। NaCl क्यों सर, इसका कैथोड बहुत सिंपल सा होता है। कैथोड पे किसकी वैल्यू ज्यादा है, इन दोनों में किसकी वैल्यू ज्यादा है, रिडक्शन पोटेंशियल में किसकी वैल्यू ज्यादा है सर, वाटर का। तो वाटर क्या करेगा, हाइड्रोजन गैस लिबरेट करेगा। वाटर क्या करेगा, हाइड्रोजन गैस लिबरेट करेगा। वाटर क्या करेगा, हाइड्रोजन गैस लिबरेट करेगा। ठीक है, कैथोड पे कोई दिक्कत नहीं, मेजर इंपॉर्टेंट एनोड पे होता है। इन दोनों का पोटेंशियल देख के कौन सा वैल्यू बड़ा लग रहा है, ये वैल्यू बड़ा लग रहा है, लेकिन सर पता है ये रिएक्शन नहीं होता, ये रिएक्शन होता है। क्यों? क्योंकि सर ये रिएक्शन जो होती है ना, ये रिएक्शन जो होती है काइनेटिकली जो होती है, काइनेटिकली केमिकल काइनेटिक्स की बात करें, काइनेटिकली वेरी स्लो होती है, बहुत स्लो रिएक्शन होती है, very slow. So extra potential is, so extra potential is applied, extra potential is applied, extra potential या ओवर वोल्टेज इसी को बोल देते हैं, over voltage is applied, over voltage is applied, over voltage is applied to speed the reaction, speed up the reaction. And इसीलिए वो एक्स्ट्रा वोल्टेज जो होता है उसके चक्कर में ये क्या हो जाएगा, ई नॉट की वैल्यू जो होती है 1.23 और इसमें कुछ और एक्स्ट्रा वोल्टेज देना पड़ जाता है, एंड दैट्स वाई इसकी वैल्यू कितनी हो जाती है 1.46 वोल्ट। और इसीलिए देख लो ओवरऑल वोल्टेज देखोगे तो माइनस वन पॉइंट थ्री सिक्स और माइनस वन पॉइंट फोर कौन सी वैल्यू बड़ी होगी? माइनस वन पॉइंट थ्री सिक्स। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये रिएक्शन, आपको एनसीईआरटी में मिलेगी। ये आपको रिएक्शन कहाँ मिलेगी सर? क्लोरीन गैस की प्रिपरेशन में मिल जाएगी। क्लोरीन गैस की प्रिपरेशन जब भी करते हैं तो H two N A C L का सॉल्यूशन लेते हैं और उसकी Electrolysis कर देते हैं। क्लोरीन गैस कहाँ मिलता है? एनोड पे मिल जाता है। तो भैया देख लो, ये वाली चीजें अपने को रटनी ही नहीं है। सिंपल सिंपल सा लॉजिक लगाओ। एक्स्ट्रा वोल्टेज ओवर potential का कॉन्सेप्ट दिया हुआ है भाई साहब, ओवर वोल्टेज या ओवर potential का कॉन्सेप्ट दिया हुआ है कहां पे? एनसीईआरटी में दिया हुआ है। इसीलिए बोल रहा हूं अपने को सिंपल सा नॉर्मल लॉजिक लगाओ और ट्राई करो। एच टू एस ओ फोर का याद रखना है, एन ए सी एल का याद रखना है। और एन ए सी एल का एक केस और है, एन ए सी एल का एक केस और है कि अगर बहुत डाइल्यूट सॉल्यूशन कर दिया, अगर बहुत डाइल्यूट सॉल्यूशन कर दिया, देखो भाई यहां तो क्लियर है, लेकिन यहां पे देखोगे तो अब की बार क्लोरीन ना होके क्या हो जाएगा? वाटर हो जाएगा। अगर बहुत ज्यादा डाइल्यूट सॉल्यूशन दे दिया तो अब की बार पानी क्या हो जाएगा? ऑक्सीडाइज हो जाएगा। रीजन कि इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, इसकी वैल्यू वेरी डाइल्यूट सॉल्यूशन में इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी सर? ग्रेटर देन 1.46 हो जाएगी। सर ग्रेटर देन कितनी हो जाएगी इसकी वैल्यू जो होगी, इसकी वैल्यू जो होगी वो ग्रेटर देन क्या हो जाएगी? 1.46 हो जाएगी। ग्रेटर देन क्या हो जाएगी? 1.46 हो जाएगी। ठीक है, तो ये चीजें याद रखना सर, ये याद रखना अपने पास वेरी डाइल्यूट कंडीशन। NaCl के तीन केसेस हैं और तीनों के तीनों बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। NaCl में अगर मरकरी Electrode आ गया तो मरकरी का भाई अलग लेवल है। सर ये कहानी पहले की है, ये कहानी हमने पहले कर रखी है। यहां तो हमें पता चल गया कि सर किसको भाव देंगे, यहां क्लोरीन होगा, ये नहीं होगा नॉर्मल केस में, लेकिन यहां पे अलग ही लेवल चल रहा हो। सर अब की बार जो देखोगे तो अब की बार क्या बनेगा? सोडियम क्या करेंगे? सोडियम Electrode है, सोडियम Electrode है तो सोडियम Electrode सर सोडियम क्या करता है? मरकरी के साथ सोडियम अमलगम बना लेता है, और इसीलिए यहां पे देखोगे सोडियम अमलगम बनना शुरू हो जाता है। ये जो सोडियम का रिएक्शन है वो बनना शुरू हो जाता है। तो ये इंपॉर्टेंट है, देख लेना अपने पास। यहां पे सोडियम सॉलिड है और इसकी क्या हो जाती है? वाटर ऑक्सीडाइज नहीं करता है। तो मेरे पास तीन लोग हैं, मेरे पास तीन लोग हैं, ठीक है, कि मेरे पास तीन लोग हैं, मैं तीनों का बता देता हूं कौन कौन से लोगों का याद रखना है। ये देख लो, NaCl, NaCl अगर नॉर्मल केस है, नॉर्मल केस है, अगर नॉर्मल कोई पूछे तो नॉर्मल केस में कैथोड पे देखोगे और एनोड पे देखोगे, कैथोड पे देखोगे और एनोड पे देखोगे तो NaCl cathode पे Cl minus क्या कर रहा होगा? <clears throat> Cl minus क्या करेगा सर? C देखो ना अपने पास कहाँ गया, हम्म, एनोड पे ना, हाँ ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा होगा, यहाँ हाइड्रोजन गैस लिबरेट होगा, यहाँ हाइड्रोजन गैस लिबरेट होगा और यहाँ पे क्या हो जाएगा Cl2 gas. अगर NaCl बहुत डाइल्यूट आ गया, NaCl very dilute आ गया, बहुत डाइल्यूट आ गया, तो उस केस में बस ये चार्ट याद रखना सर, यहाँ पे क्या हो जाएगा, हाइड्रोजन गैस तो लिबरेट होगा ही होगा, लेकिन यहाँ पे कौन सा गैस लिबरेट होगा, ऑक्सीजन गैस। और अगर NaCl किसके साथ आ गया, मरकरी Electrode के साथ आ गया तो इस केस में मरकरी Electrode के केस में याद रखिएगा यहाँ पे सोडियम अमलगम होगा, सोडियम का एलॉय होगा और इधर कौन सा हो जाएगा, क्लोरीन गैस हो जाएगा। सोडियम अमलगम होगा और कौन सा हो जाएगा, क्लोरीन गैस। H2SO4 अगर डाइल्यूट रखते हो, H2SO4 अगर डाइल्यूट रखते हो तो एनोड पे तो हाइड्रोजन गैस लिबरेट होगी और इधर क्या हो जाएगी, ऑक्सीजन गैस लिबरेट होगी। लेकिन अगर मैं बात करूं H2SO4 concentrated हो गया, H2SO4 अगर कॉन्क हो गया तो उस केस में याद रखना इधर क्या हो जाएगा, H2 gas होगा, लेकिन इधर क्या हो जाएगा, S4O8 minus two आ जाएगा। तो ये छोटी छोटी चीजें हैं। बस ये जो टेबल है ना भाई साहब, एनसीईआरटी में बहुत ज्यादा मतलब अलग तरीके से इस तरह से टेबल के फॉर्म में नहीं मिलेगा, आप इसको बस याद रखिएगा, आपका सारा एग्जाम का मतलब मेजर पोर्शन फिनिश हो जाएगा। बाकी बेसिक कॉन्सेप्ट तो वही है, बाकी बेसिक कॉन्सेप्ट तो वही है। बेसिक कॉन्सेप्ट क्या बोल रहा है कि भैया NaCl हो या फिर आ, कोई भी कॉन्सेप्ट ले लो, NaCl हो चाहे कोई भी, उसके केस में देख लो, पक्का हो जाएगा सर, हो गया। चलो अब ये छोटे छोटे कॉन्सेप्ट खत्म करो। मुझे किसने बोला सर अब देखो ये पूरा का पूरा एक चार्ट दे दिया है, वही है कि कॉन्क H2SO4 में क्या होगा, तो यहाँ H two O eight two minus होगा, H two O eight two minus होगा, उधर हाइड्रोजन गैस होगा। आपकी मर्जी है, आप चाहो तो इस चार्ट को भी देख सकते हो, लेकिन हाँ उतने की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको, इसकी जरूरत नहीं है। अब लास्ट टॉपिक पे आते हैं जो कि फिर से अगेन थ्योरी वाला पोर्शन है। बैटरीज के बारे में बात कर लेते हैं, फिर कहानी फिनिश कर लेंगे। बैटरीज के बारे में बात करेंगे तो बैटरी कितने टाइप की होती है, दो टाइप की बैटरीज होती हैं, एक प्राइमरी बैटरी होती है और एक सेकेंडरी बैटरी होती है। एक प्राइमरी बैटरी होती है, एक क्या होती है, सेकेंडरी बैटरी होती है। प्राइमरी वो है जिसको बार बार यूज नहीं कर सकते, बार बार यूज नहीं कर सकते। सेकेंडरी वो है जिसको बार बार रिचार्ज कर सकते हो, वो वाली चीजें क्या होती है, बार बार रिचार्ज कर सकते हो, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, सेकेंडरी बैटरी बोलते हैं। प्राइमरी और सेकेंडरी में डिफरेंस देख लो। प्राइमरी बैटरी में सिर्फ दो ही एग्जाम्पल्स हमें पढ़ने हैं, उन दो एग्जाम्पल्स को देख लेते हैं, उन दो एग्जाम्पल्स को देख लेते हैं। इसमें क्या होता है, पहला प्राइमरी में क्या है, लेक्लेंचे और ड्राई सेल। लेक्लेंचे और ड्राई सेल सबने अपनी लाइफ में बैटरी के रिमोट के अंदर बैटरीज डाली हैं, सबको पता है रिमोट के अंदर इस सब के अंदर कि हाँ भाई क्या हो रहा होता है। तो ये रिमोट वाली बैटरीज को ही क्या बोलते हैं, लेक्लेंचे और ड्राई सेल। इसमें क्या बोला जाता है कि भैया ये प्राइमरी बैटरी है, जो याद करना है या तरीका जो होता है ना भाई साहब, देखो क्वेश्चन आए नहीं है ना, मतलब आने के चांसेस बहुत कम होते हैं, लेकिन हाँ भाई जब आ जाएँगे तो उसके बाद हमारे पास ऑप्शन नहीं। सिंपल सा है कि आप बार बार देख लो, इन चीजों को देख लो और उसके हिसाब से निकाल लेना, ठीक है, और कुछ नहीं। सर एनोड किसका होता है, कैथोड किसका होता है, इसका इलेक्ट्रोलाइट, इसका कंस्ट्रक्शन याद रखना कि ये इरिवर्सिबल है, गैल्वेनिक सेल है, कहाँ यूज होता है सर, हमारे ट्रांजिस्टर्स में यूज होता है, क्लॉक्स में यूज होता है, ड्राई सेल ऐसा ऐसा हो रहा होता है, ठीक है। इसके रिएक्शंस देखोगे तो यहाँ रिएक्शन एनसीईआरटी में दी हुई है, इसलिए हमें भी पता होना चाहिए कि भाई इसके रिएक्शंस में इलेक्ट्रॉन इन्वॉल्व हैं, and that's why electron involve हैं, इसका वोल्टेज क्या होता है 1.5 वोल्ट। इवन आगे एक लाइन लिखी हुई है एनसीईआरटी में कि भैया जो अमोनिया बनता है वो किससे कंबाइन कर जाता है, जिंक से। और आज के टाइम पे ये कॉम्प्लेक्स भी पता होता है अपने को, आज के टाइम पे ये कॉम्प्लेक्स भी पता होता है।
इसीलिए रिएक्शन इरिवर्सिबल हो जाता है, बिकॉज जो अमोनिया बनेगा वो कहाँ चला जाएगा, किसी ना किसी साथ कॉम्प्लेक्स बना लेगा और ये रिएक्शन क्या हो जाती है, इरिवर्सिबल। तो ये देख लो, ये लेक्लेंचे और ड्राई सेल का कंस्ट्रक्शन। दूसरा, दूसरा जो हमारे लिए आता है वो होता है मरकरी सेल, या इसी को हम लोग क्या बोल देते हैं, बटन सेल। किसके लिए यूज होता है, low but low current density devices के लिए, लो करंट डिवाइसेस के लिए। भाई साहब इसकी भी रिएक्शंस दी हुई हैं, एनसीईआरटी में एक लाइन लिखी हुई है कि सर ये ऐसी बैटरी है जिसका आपका वोल्टेज क्या रहता है, ओवरऑल क्या रहता है, कांस्टेंट रहता है। जैसे बैटरी का देखोगे, वॉच का बैटरी का देखोगे, घड़ियों में देखोगे क्या हो रहा होता है, क्या हो रहा होता है, वॉच की बैटरी इन सब में क्या हो रहा होता है कि भाई यहां से, यहां से क्या कर रहे होंगे कि सर सडनली क्या होगा, सडनली वॉच बंद हो जाएगी, सडनली वो काम करना बंद हो जाता है, कैलकुलेटर काम करना बंद हो जाता है। इनके केस में क्या हो रहा होता है कि भैया इनके केस में पूरा का पूरा सेल पोटेंशियल जो होता है, सेल कांस्टेंट जो होता है अप्रोक्सीमेटली, ये पूरी लाइफ जब तक इनकी लाइफ होती है इसकी रिएक्शन क्या, वोल्टेज जो होता है वो हमेशा क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। वोल्टेज जो रहेगा हमेशा क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। Concentration, ठीक है, Concentration इनका चेंज नहीं करता बिकॉज इनके रिएक्शन में कोई आयंस इन्वॉल्व नहीं है। तो भैया प्राइमरी बैटरी में दो ही हैं। प्राइमरी बैटरी की बात करोगे, अगर प्राइमरी बैटरी की बात करते हो तो प्राइमरी बैटरी में बात करेंगे तो प्राइमरी बैटरी सिर्फ दो हैं। इनका कंस्ट्रक्शन लेक्लेंचे सेल, एक लेक्लेंचे सेल आ जाएगा और दूसरा मरकरी सेल। इन दोनों के केस में आपको बस कंस्ट्रक्शन देखना है, आपको कंस्ट्रक्शन देखना है और नॉर्मल थोड़ी थोड़ी बातें पता होनी चाहिए, आंसर आ जाएगा। अब देख लास्ट चीज, प्राइमरी बैटरी के बाद क्या आता है, सेकेंडरी बैटरी। सेकेंडरी बैटरी कौन सी है जिनको बार बार आप यूज कर सकते हो, जो आपकी इन्वर्टर की बैटरीज हैं, जो इन्वर्टर की मोबाइल की बैटरीज हैं। तो सर इन्वर्टर के अंदर जो बैटरी यूज होती है वो कौन सी होती है, that is known as lead storage battery. Lead storage battery कहाँ यूज होती है, जो कार्स में यूज होती है, इन्वर्टर्स में यूज होती है। आपने इस बैटरी को देख रखा होगा, ऐसा ऐसा दिखता है। सर इसमें देख लो एनोड ऐसा होगा, कैथोड ऐसा होगा, इलेक्ट्रोलाइट्स ऐसे यूज करेंगे। आपने सबने देख रखा होगा ये वाली बैटरीज जो हमारी गाड़ियों में उन सब में यूज होता है, ठीक है ना। उसके केस में देखते हैं, वहां पे भी रिएक्शंस देखोगे तो इनकी रिएक्शंस जो होती हैं चार्जिंग की अलग होती हैं, डिस्चार्जिंग की अलग होती हैं। याद रखना इनकी चार्जिंग जब होगी, चार्जिंग करते टाइम, चार्जिंग करते टाइम जो प्राइमरी बैटरीज हैं, प्राइमरी बैटरी चार्जिंग टाइम कैसे बिहेव करती हैं, behaves as, behaves as electrolytic cell, behaves as electrolytic cell. जब चार्जिंग करते हैं तो उस टाइम पे किसकी तरह बिहेव करता है, इलेक्ट्रोलिटिक सेल की तरह। और डिस्चार्जिंग के टाइम पे किस तरह बिहेव करते हैं, डिस्चार्जिंग के टाइम पे कैसा बिहेव करते हैं ये लोग, electrochemical type, behaves as electrochemical cell, behaves as electrochemical cell. तो ये देख लो अलग अलग तरीके से ये लोग बिहेव कर रहे हैं। मतलब यही बंदा जब चार्ज होगा तो इलेक्ट्रोलिटिक सेल की तरह होगा, जो रिएक्शंस होंगी वो ऐसी होंगी, जैसे ही डिस्चार्जिंग करना शुरू करोगे रिएक्शन सारी चेंज हो जाएंगी। जो कैथोड है वो एनोड हो जाएगा, एनोड कहीं और चला जाएगा। तो ये चीजें।
देख भाई, इसके बाद लास्ट अपने पास निकल कैडमियम स्टोरेज सेल। ये एनसीईआरटी में इतने कंस्ट्रक्शन तो नहीं दिया हुआ है, लेकिन पता होना चाहिए एनोड क्या है, कैथोड क्या है, इलेक्ट्रोलाइट क्या है। ऐसी बैटरीज होती हैं इनके अंदर, बहुत हाईली एफिशिएंट होती हैं, बहुत हाईली एफिशिएंट होती हैं, और बहुत हाई एफिशिएंट के साथ जैसे बहुत अच्छी अच्छी गाड़ियों में यूज करते हैं जिनकी बैटरी वैटरी लाइफ बहुत लंबी हो जाती है। इनकी लाइफ जो होती है बहुत लंबी होती है। इनकी लाइफ जो होती है नॉर्मल लेड स्टोरेज बैटरी से, नॉर्मल लेड स्टोरेज बैटरी से, लेड स्टोरेज बैटरी से क्या होती है, ज़्यादा होती है। नॉर्मल लेड स्टोरेज बैटरी से क्या होती है, ज़्यादा होती है, पक्का। अब छोटी चीजें और रहती हैं उसको खत्म करो। बैटरीज में एक चीज और आती है, that is known as fuel cells. Fuel cells क्या है, जो किसकी कंबशन को, सर फ्यूल्स की सेल्स को, फ्यूल की एनर्जी को, कंबशन ऑफ फ्यूल्स, इसको किसमें कन्वर्ट कर दे, बैटरी में। ये पॉल्यूशन फ्री होती हैं एंड वेरी हाई एफिशिएंसी, मतलब ये सोच लो ना इनकी एफिशिएंसी 70% के आसपास है। इनकी एफिशिएंसी किसके आसपास है, 70% के आसपास है। तो फ्यूल सेल्स इसके ऊपर चल रही होती है, ठीक है। ये देखो, अब देखो फ्यूल सेल्स में देखोगे तो मोस्टली जो सबसे ज्यादा यूज होने वाला फ्यूल सेल है जो रॉकेट को भी चला देता है वो क्या है, हाइड्रोजन ऑक्सीजन फ्यूल सेल। किससे बन रहा होता है, इलेक्ट्रोड्स किससे मिलके बने होते हैं, पोरस, ग्रेफाइट, इन सब के साथ इलेक्ट्रोलाइट्स ये यूज करते हैं। नॉर्मल रिएक्शन होती है, एक साइड से ऑक्सीजन एक साइड से हाइड्रोजन मिलते हैं, रिएक्शंस होती हैं और अपने पास बैटरीज में मतलब बहुत सारी एनर्जी प्रोड्यूस कर रहे होते हैं। तो फ्यूल सेल्स कुछ नहीं, ग्रीन बैटरीज हैं जिनसे आपको पॉल्यूशन नहीं होगा, बहुत सारा फायदा होगा, एफिशिएंसी भी अच्छी होती है। लास्ट थिंग, जैसे ये देखोगे ऑक्सीडेशन हाफ ये होता है, रिडक्शन हाफ ये होता है, ओवरऑल रिएक्शन ये होती है, वोल्टेज काफ़ी अच्छी हो जाती है, ईएमएफ ऑफ द सेल काफ़ी अच्छी होती है। तो ये सब छोटी छोटी चीज़ें हैं जो आप कर सकते हो। बस खत्म करते हैं। अब देखो last is corrosion. Corrosion NCERT में दिया हुआ है इसलिए हमें पढ़ लेना है। एनसीईआरटी में क्या दिया है कि भैया कोरोजन में क्या होता है कि आप देखोगे आयरन क्या करता है, खुद को ऑक्सीडाइज करता है। कोरोजन अपने पास क्या हो रहा था, ऑक्सीडेशन कर रहा होता है, और जहां ऑक्सीडेशन और जहां रिडक्शन होता है वहीं पे आप बैटरी बना सकते हो। जहां ऑक्सीडेशन और जहां रिडक्शन होता है वहीं पे आप बैटरीज बना सकते हो। तो ये बैटरीज बनाने का एक तरीका है। आप चाहोगे तो कोरोजन से भी वोल्टेज जनरेट कर सकते हो। कोरोजन को फिनिश करने के लिए आप बचपन से पढ़ते आ रहे होगे कोरोजन कैसे कैसे डिपेंड करता है कि सर ज्यादा रिएक्टिव मेटल है तो कोरोजन जल्दी हो जाएगा, कम रिएक्टिव मेटल है तो कोरोजन कम होगा। और कोरोजन को बचाने के लिए एक दो टेक्निक्स आजमाते हैं हम लोग, जिसको हम लोग बोलते हैं इलेक्ट्रोप्लेटिंग। एक दो टेक्निक्स अपनाते हैं जिसको हम लोग बोलते हैं इलेक्ट्रोप्लेटिंग। सॉरी, इसको, इसको क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोप्लेटिंग। तो ये छोटी छोटी चीजें हैं कोरोजन को फिनिश करने के लिए, ठीक है ना। तो अब अपने पास जैसे, अ, कोरोजन की बात करें तो कोरोजन को प्रिवेंट करने के लिए कौन-कौन से तरीके हो सकते हैं, तो या तो आप इलेक्ट्रोप्लेटिंग कर दो, या फिर आप पेंट कर दो, पेंट से भी बचा सकते हो, गैल्वेनाइजेशन से भी बचा सकते हो, मतलब टिन मेटल का गैल्वेनाइजेशन लगा दो। सर एंटी रस्ट सॉल्यूशन आजकल के टाइम पे आते हैं, उनको यूज कर लो, या फिर कैथोडिक प्रोटेक्शन लगा के भी कर सकते हो। तो ये छोटे छोटे तरीके हैं जहां से आप गैल्वेनाइजेशन ये सब कर करके कोरोजन को बचा सकते हो। तो भाई चैप्टर के एंड तक आते आते मेरे पास सिर्फ चार चीजों में, चार टॉपिक्स में मेरा पूरा चैप्टर फिनिश हो चुका है। मैंने Electrochemical cell की बात कर ली है, मैंने Electrochemical cell की बात कर ली है, इलेक्ट्रोलिटिक सेल की बात कर ली है, electrolytic cell की बात कर ली है, Conductance की बात कर ली है, ये सारी कहानी हमने फिनिश कर रखी है और वो भी साढ़े पाँच घंटे छः घंटे के अंदर ही कर लिया है। तो ट्राई करना, ट्राई करना कि भैया ये सब चीज़ें, सेक्रीफाइशियल Electrode वो है जो अपने आप को सेक्रीफाइस करता है एज कंपेयर टू आयरन और इन सब के लिए, ठीक है। बस बैटरीज का potential, बैटरीज के बारे में जान लेना क्योंकि एनसीईआरटी में है, जब चाहे वो पूछ सकता है, जितनी बार हो सकती है उतनी बार रिवीजन करो। चैप्टर्स के शुरुआत में न्यूमेरिकल था, जो Electrochemical cell शुरुआत के हमने तीन घंटे में जो किया वो इंपॉर्टेंट था, उसके बाद के न्यूमेरिकल्स बहुत सिंपल सिंपल से थे, बाद में Electrolysis आया, बाद में ये सब चीज़ें हुई, बहुत सिंपल से रिएक्शंस हैं। ओवरऑल अगर ब्रेक का टाइम हटा दे तो पाँच घंटे का चैप्टर हमने बना दिया है इसको, फाइव आवर्स में ये चैप्टर कंप्लीट हो रहा है। थोड़ी सी चीज़ें आप सबको Electrochemical series का वो भी बता दिया गया है और ट्रिक भी बता दिया गया है, उसको फॉलो करो, ट्राई करो, Electrochemical series इन सब का यूज़ किया जाए। इस चैप्टर के मिनिमम दो क्वेश्चन रहने हैं, तो अपने अंदर से एक क्वेश्चन पूछो, पाँच घंटे के अंदर, फाइव आवर्स के अंदर आपको दो क्वेश्चंस करा के जा रहा हूं मैं, और मैं इस बात की गारंटी लेता हूं कि बेटा क्वेश्चंस तो आएंगे पक्का, तो ट्राई करो। और हाँ, अगली क्लास में हम लोग सॉल्यूशंस करने वाले हैं, चैप्टर हम लोग फिनिश, मतलब एक एक करके अब फिनिश हो जाएगा। सॉल्यूशन और सॉलिड स्टेट के बाद मुझे लगता है कि ऑलमोस्ट सारे चैप्टर्स हो चुके हैं, एक रिडॉक्स और सरफेस का एक दिन में आएगा, वो फिनिश भी हो जाएगा। ओके, हाँ भाई चलो बढ़िया, और बहुत बहुत thank you सबको जो लोग पढ़ाई कर रहे थे, जो लोग कमेंट कर रहे थे उनको भी thank you भाई, आप थे तो हमें लग रहा था कि कुछ चल तो रहा है, ठीक है, अगर आप नहीं होते तो हमें ये फील नहीं होता। जब पढ़ रहे थे शांति से पढ़ रहे थे भैया आप, अच्छी बात है, पाँच घंटे के अंदर फिनिश कर लिया आपने चैप्टर, दो क्वेश्चंस का चैप्टर आपका फिनिश्ड है। अगली क्लास में हम लोग ऐसे ही तीन चार घंटे के अंदर फिर से सॉल्यू, अब ये सबसे बड़ा चैप्टर खत्म हो गया, आयनिक, केमिकल इक्विलिब्रियम, थर्मोडायनेमिक्स और ये, ये चैप्टर्स अगर फिनिश हो गए electrochemistry, तो अब इसका सारे छोटे छोटे चैप्टर्स होंगे और वो बहुत आसानी से खत्म हो जाएंगे। ओके, तो चलो अब हम लोग, हाँ हाँ पक्का मिलेंगे भाई, यकीन वाले बैच में मिलेंगे, लेकिन पहले इलेक्शन ये, ये वाला एग्ज़ाम तो क्लियर कर लेते हैं यार, ठीक है, ये एग्ज़ाम ट्राई करते हैं ना यार, कौन जानता है किस्मत कब बाजी मार जाए, ठीक है, तो किस्मत बाजी मार जाए तो यकीन की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी अगले वाले session की। ओके हाँ भाई कोई दिक्कत नहीं, अब खाना खाएंगे यार, अब तो हो गया, फिनिश कर दिया तो अब खाना खाएंगे ना। ओके thank you भाई, तुम लोग बस अपनी तरफ से कोशिश करो, ठीक है ना, कोशिश करते रहो, जहाँ पे जो चैप्टर अच्छा होगा वो वहाँ पे टाइम देना पड़ेगा, प्रैक्टिस बढ़ाओ, आंसर्स आएंगे, क्वेश्चंस, क्वेश्चंस करोगे आंसर्स आएंगे, क्वेश्चन से सीखोगे, शानदार चीज़ें होती जाएंगी। ओके चलो भाई, तो चलो एंजॉय करते हैं। कौन है भाई, गाना सुनाइए ना, गाना सुनाइए ना, अरे ब्लेसिंग्स ही ब्लेसिंग्स है भाई तुम्हारे सामने, तुम्हारे लिए हमेशा ही है, ठीक है, लगातार मैसेज कर रहा है, ठीक है, हर्ष शुक्ला तरफ से आपको बहुत बहुत धन्यवाद। ओके ठीक है, thank you भाई, चलिए ठीक है भाई, ओके, मिलते हैं अगले सैटरडे को, और सैटरडे के वाले Ummeed में हम लोग पढ़ेंगे सॉल्यूशन, और वो सॉल्यूशन टॉपिक बहुत सिंपल सा है, जिन लोगों को आता होगा जरूरी नहीं कि आपको क्लास करनी ही करनी है, आप कर सकते हो, बस क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर लेना। ओके चलो।